स्पेक है जी है खड़े काठके घोडे की तरह मुश्किल में बाजार देखो महगाई की मार देखो पड़ रही पीठ पे कोडे की तरह गट बंधन को है मौका अब मार रही है चौका जितनी गलती करोगे उसका लाब इनको मिलेगा अर देखो आप अर जटका लगा रे मोदी जी की सरकार में जटका लगा रे साबदान रही है जटका जटका लग सकता आपको देखो मोदी जी और हमारी सरकार जो भी है पूरी तरह से सरकार जनता के समवाद के साथ काम करती है अगर पिछले देड़ मैंने के काम को देखें जब नौ साल पूरे हुए थे जिस तरह से एक-एक कार्यकरता एक-एक पदादिकारी एक-एक मंत्री एक-एक में लोगों उसके साथ मिल के काम कर रहे हैं उनसे सवाद कर रहे हैं और यहीं बात स्टेटेजी के रूप में हम 2024 के लिए आगे लेके जाएंगे एक मेरे मित्र ने कविता लिखी थी मैं दो दोहा सुना देता हूं आम आदमी की अगर नहीं सुनोगे बात तो जनता ही समझा देगी क्या है अपनी अब गोपाल जी को मैं सिरब एक साहित्थिक माध्यम से जबाब दे रहा हूं कि जब कष्टी साबितो सालिम थी साहिल की तमन्ना किसको थी वाँ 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 जब कष्टी यानि मोदी जी जब 14 वाले मोदी जी 19 वाले थे जब कष्टी साबितो सालिम थी साहिल की तमन्ना किसको थी अब ऐसी शिकष्टा कष्टी में साहिल की तमन्ना कौन थी अब ये कष्टी शिकष्टा हो गई है नहंगाई की मार है डूबती सरकार है महिलाए नगन होकर के क्या मनिपुर में आपके सामने कह नहीं सकतें निं बच्चों के सामने पूरा सप्रेश को नहीं करने और और किसी बोलना हो तो ठीक कि नहीं मैं आवाज है अरे यहां वहां सारे जहां में यह आवाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिंदाबाद अरे सारे देशवासियों को मोदी जी पे नाज है सारे देश वासियों को मोदी जी पे नाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाब के कहती है दुनिया ये सारी हो रही चर्चा तुम्हारी एक मोदी हां हां मोदी सब पे है भारी अरे आपके ही सर पे तो 24 का ताज है आपके ही सर पे तो 24 का ताज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद कितने फूसे अगरवाल साब के यहां वहां दूसरा सुनो के राम का मंदिर बना के धारा सतर को हटा के घर में दुश्मन हां जी दुश्मन को यूं हरा के आपने बचाई ये भारत की लाज है आपने बचाई ये भारत की लाज है मोदी जी ओ मोदी तुम जिन्दाबाद यहां वहां सारे जहां में ये आवाज है यहां वहां सारे बहुत नजदीक से भी देखने पर बड़ी से बड़ी चीज भी छोटी दिखाई देती है गठबंदन की एक पार्टी है आमादमी पार्टी बाजपा की कई नेताओं को मैंने सुना उनको कह रहे जी सुपारी जैसी पार्टी है तब कविता पढ़ता हूँ आनन लेना सुनना मज़ा आएगा इस सुपारी ने 2015 से चैलेंज ले रखा है तूट तो रही नहीं जबड में दर्द अलग दे रखा है दिल्ली हो या पंजाब इसी सुपारी के चक्कर में भाजपा अपना वजूद खो रही है देखियेगा कहीं ये सुपारी चुइंगं तो नहीं आठ साल से चबाए जारें खतमी नहीं हो रही है और एक पंग्ती देता हूँ आप सब तरक के बच्चे हैं उसको पकड़ना आप कोई खतमी नहीं हो रही है छोटी चीजों को हलके में नहीं लेना चाहिए वरना परिणाम बाद में नजर आता है आदमी पहाड पर तो बैट सकता है पर छोटी सी सूई पर नहीं बैट पाता है आपको ज्यादा वोट मिले अभी ये दिल्ली वाले मुद्दे पे आपको ज्यादा के आधार पे आप बड़े हैं पर ये भी तो सच है कि इत्ती सी पार्टी के पक्ष में भी 103 वोट पड़े हैं और एक तथ्य बताता हूं बहुत आनंद आएगा आपको सुनके भाजपा ने तो मजाक उड़ा दिया जबकि 24 में सीधी लडाई भी नहीं है और NDA में जिन-जिन को शामिल किया है उनमें से कई पार्टियां तो सुपारी की एक चौथाई भी नहीं है और अंतिमपंति दे रहा हूं पार्टी छोटी है तो क्या हुआ पॉलिटिक्स में किसी को इगनोर नहीं किया जाता है चीटी हाती की सून में घुस जाए तो हाती भी परेशान हो जाता है भाब भाब धन्यवाद बहुत आवाद देखे हमारी लडाई ना आप से है ना कॉंग्रेस से ना किसी अपोजिशन के और किसी पार्टी से इनकी आ ना किसी ना कि करते भी चलो बढ़ते भी चलो बाजू भी बहुत है सर भी बहुत और चलते ही चलो के अब डेरे मंजिल पर ही डाले जाएंगे क्या बात बढ़िया बहुत बढ़िया कमल नाज जी को देखा आपने वो शरन में पहुच गए उनके तो मैं कॉंग्रेस से मुखातिफ होता हूं कि बागेश्वर सरकार का दामन थामे तो अंग निकले हैं नतमस तक दिख रहे हैं डाले भगवा सा रंग निकले हैं कमल खुलाने वाले के संग निकले हैं थोड़ा कंशीजन है तो मैं आदरनी से पूछना चाहता हूं कि कमल जी की कॉंग्रेस दिरेंद्र सास्त्री से मिली आप इस घठना पे मन्थन करेंगे क्या? करेंगे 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 कमल जी की कॉंग्रेस कमल जी की कॉंग्रेस मैं पूछ रहा हूं कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंदर सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मन्थन करेंगे क्या या चुनाव जीतने की रणीती है हुजूर जूट मूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या भूठ मूठ गंगा जी से आचमन करेंगे क्या सिर्फ हिंदूओं को भर्माने का ही सोचे हैं या सच यहां मन से समर्पन करेंगे क्या नेता जी बताईए कि वोट पाने के लिए ही आप हिंदू राष्ट का समर्थन करेंगे भारत एक संविधान के से संपन्न रास्ट है हमारे देश का धर्म संविधान है सबसे बड़ी बात यह हमारे देश का धर्म संविधान है और भगवा रंग भगवा रंग किसी की बपोती नहीं है किसी की भी बपोती नहीं है भगवा रंग सांती का प्रेम का महबबत का संतत्तु का सूफिज्म का प्रतीक है इसलिए रंगों की राजनीती मंच पर नहीं होनी चाहिए कमल नाज जी भी आध्यात्मिक है आप भी हे आध्यात्मिक राष्ट की तरुप चलिए संमयधानी क्राष्ट की तरफ चलिए बाकि सब बात हिंदू और मुसलमान की मत कीजिए यिसste five मुसलमान की accept नहीं करती है चलिए आप स्पश्ट रूप से अपनी बात को अपने विचारों को रखिए अगर आप क्या आपके विबिन पहलूओं पे क्या विचार है उसमें डिल्डॉल करते हैं तो वही कंफ्यूज कर देते चलिए तो अब मैं कंफ्यूजन वाली बात नहीं करता हूं कोई धार्मिक बात नहीं करता हूं सीधे सीधे कुछ सवाल जो पूछना चाहिए उधर से भी पूछे जाते हैं और इधर भी हम लोग सिर्फ इसलिए बैठे से लिए शो का नाम है लपेटे मे नेता जी लपेटे में आई ये और गजल के मार्फत कहता हूं तो आपकी तबज्यों चाहिए दाद तो मिलेगी नहीं दाद इधर सुरेंसर आप से चाहिए चला सियासत से जो है वोटर च्छका न डाले सवाल ये है और एक शेर पूरे देश का बहुत दिन हो गए करीब दो महीने से इस समस्या से जूज रहे हैं तो आज रिपीट कर रहा हूं इसको ये जो टमाटर उतर के नीचे न आ रहा है कई दिनों से यही टमाटर तुम्हारी चटनी बना न डाले सवाल ये यही टमाटर तुम्हारी चटनी बना न डाले सवाल ये है और एक सवाल और भी ऐसे टमाटर ही नहीं जान ले रहा है कुछ शीजें और ले रहे हैं ये मिर्च तीखी अभी एक बड़ा बड़िया फोटो आया था उसमें एक दिवाल पे मिर्च लगी थी किसी ने बड़ा अच्छा लेखा कि मिर्च में ये खासियत होती कहीं भी लग जाती है ये मिर्च तीखी ये जर्द जीरा ये सर्द लहसुन ये कुद्ध अदरक यही मसाला चुनाव को संसना न डाले सवाल ये है था जिस को रोका वो शेर बबबर पलट के संसद में आ गया है वो शेर बबबर तुम्हारी कुर्सी ला न डाले सवाल ये है वो शेर बबर एक दिरस मैंने ये दिखा था कि कांग्रेस के अद्धरक्ष जव तक कडि रहे जब तक है और बैठ नहीं गये रावल जी पहां और एक कुर्सी भी ढूंडी गई और अविस्वाज पर आप मत बोला आपके भी आलत यही हैं मैं बोलूगा और अविस्वाज प्रस्ताप पर भी कुछ में कहूंगा अब सुनिए तेरा जवाब है पहले जब से सुप्रीम कोट का फैसला आया है कांग रेसी जस्न मना रही है मिठाईयों के दोर चल लही है चमचे पॉपकॉर्ण की तरह उचल लही है यह किसकी तीन लाब देगा चमचे पॉपकॉर्ण की तरह उचल लें सुरे राजपू जी कितना धमाल मचाया है बाई कोट ने राहूल को जेल जाने से रोका है प्रदान मंत्री नहीं बनाया है साधारन मेंबर बड़ा यह अदक्छ बड़े रहे राउल जब तक बैठ नहीं गए तब तक खडगे जी खड़े रहे तो यह कांगरेशी एक बड़िया बात लाता हूं तारीख और उस पर धखना एक प्यांग तो कांगरेशी बोला आप भाजपा के बेद नहीं खोलते यह कांगरेशी बोला, भाजपा के भेद नहीं खोलते, मोदी जी के आगे नड़ा जी भी तो नहीं बोलते, मैंने कहा, कांगरेशी तुम्हारे ब्रह्म के बादल बहुत गने हैं। भाई मोदी जी तो 2014 से पीए में, राउल जी तो 4 अगस्त 2023 को MP बने हैं। कितना पसीना भाए हैं। यह कभी कितना पसीना भाए हैं। खड़गे जी कांगरेश के अध्यक्ष हैं। यह बात भी अब उनको हम बताने जाएं। सुरेन जी मैं हूँ। अभी मैं खुछ मिनट हूँ। और उनको जवाब मैं देता हूँ। यह दरसलने के अंदर का डर बोल रहा है। हुई सुनवाई देखो बैख हुआ भाई नए जोश में अब की दफा। कहीं न कर दे सफा। डरी हुई है भाजपा। फ़र सबूर्ट। और यह कर गया रहे हैं। अपने विकास कार नहीं किना रहे हैं। राहुल को कोसने के चकर में दिन रात राहुल का नाम जपा। कहीं न कर दे सफा। डरी हुई है भाजपा। सुन लिजे। यह कांग्रेसी बोला है। कि गर जेगा रोज तुम पर संसद में तुम फसोगे। जितना उचल रहे हो उतना ही तुम धसोगे। ओ सावा, ओ सावा। मुझे देखो। कि सदमे में सब तुम्हारा। घर अब तो दिख रहा है चेहरे पे हार वाला। डर अब तो दिख रहा है ओ शावा, ओ शावा, ओ शावा, ओ शावा। फिर चेहरे जनता है तंग बुरे आपके है ढंग सब जूटी लगे बतियां। बुझने लगी है सथा वाली है तुम्हारी अब सारी मौ्बत्यान। कहीं न कर दे सफा, कहीं न कर दे सफा, हाँ, दरी हुई है वाजपा। आकने प्ला। Thank you, thank you, thank you. कुरसी पे जाके भी कुछ न कर पाओगे किसे बहने हो कि कुरसी पे जाके भी कुछ ना कर पाओगे जो डराए पडोसी तो डर जाओगे आपकी आदते ना बदल पाएंगी जो मिलेगा वही आप चर जाओगे जो मिलेगा वही आप चर जाओगे और सुनिए जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हें कितने गढ़ बंदन बना लो जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हें ना एजेंडा जिताए ना नारा तुम्हें अपनी कमियों को ना ढूंड पाए कभी इसलिए जनताने है नकारा तुम्हें इसलिए जनताने है नकारा तुम्हें देखो आपको बताओं हम लोग डरने वाले लोग नहीं है डराने वाले लोग है अज तक अगर डराया है एक पाकिस्तान के दो पाकिस्तान बनाए गोवा को अपने में शामिल किया सिक्कम को अपने में शामिल किया और जिस चीन की आप बात कर रहे थे कि वहां पे लाला लाके दिखाएंगे हमने उनको जूला नहीं जूलाया मैं कुछ बाते बताता हूँ बीजेपी को और किन किन चीजों की उम्मीद नहीं है जो हो रहा है वो सुनो आप सर बीजेपी ने सोचा सदस्यता खत्म हुई राहुल जी की बीजेपी ने सोचा सदस्यता खत्म हुई अब कॉंग्रेस की इज़त धुल जाएगी पर भाजप उम्मीद तो ये भी नहीं थी कि महेंगाई जैसी चवनी बात मुद्दों की लिस्ट में जुड सकती है और इड्डिया गठबंदन की मजबूती देखकर बीजेपी की नींद उड़ सकती है बीजेपी की नींद उड़ सकती है क्या पता नाराज साथी भी एक एक कर बिछुडने लग जाएं अभी तो सिर्फ नींद उड़ रही है हो सकता है इलेक्षन तक तोते उड़ने लग जाएं भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी एक पंक्ती कहता हूँ बात अच्छी लगा तो समर्थन जरूर करना इसका भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी पर अवकाद दिखाना बेटे को सेट दामाद को भेंट जैसी भाषा की उम्मीद भी नहीं रही होगी उम्मीद भी नहीं रही होगी भाजपा सोच रही होगी कि हवाबाजी से ही काम चल जाएगा पर जन्ता की उम्मीद पे खरे नहीं उतरे तो चुनाओं में परिणाम भी उम्मीद के मुताबिक नहीं आएगा बहुत बहुत धन्यवाद बहुत आबाद अभी एक खोटा सा वीडियो वाइरल हुआ था उसमें प्रेस कॉन्फरेंस चल लही है और नितीश जी बार-बार राहुल जी को कह रहा है कि थोड़ा बोल दीजिए ना कि अगुआ बनने का शौक छूटा है नितीश जी का घूट अपमान का वो घोट के ही रह गए सोचते हैं गलती हुई जो कहा बोलने को प्रेस कॉन्फरेंस में जो राहुल जी से कह गए राहुल जी तो कुछ भी न बोले रिक्वेस्ट पे भी सभी अर्मान जो थे दिल के वो बह गए आप बोल दीजिए ना थोड़ा बोल दीजिए ना प्लीज बोल दीजिए ना कहते गौरों नहीं प्रताप ना आघाज नया होगा का से होगा गौरों नहीं प्रताप ना आघाज नया होगा फिर किस तरह से आपका अंजाम नया होगा प्रताब ना आगाज नया होगा फिर किस तरह से आपका हंजाम नया होगा 24 के चुनाओं में विपक्षियों के पास सब काम पुराने रहेंगे नाम नया होगा अच्छा इन लोगों के काम भारती जंता पालिटिक कैसे है शोर तो बहुत मसता है ये हो गया वो हो गया लाइन से गिनाएंगे लेकिन एक्चुली होता क्या है वो मैं आपको बता रहा हूं सुरेंजी आपका साथ साथ चाहिए बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस और इस पंक्ति पर आप सब की तालिया जोरदार उठें बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस के जैसे घूंगट में कोई दुलहन हसीन हो ऐसे काम है बस दिखते नहीं है दिखता कुछ बहुत घटारा पुरानी कोई मशीन हो ऐसे काम है बस ना बेल बूटे महबतों के ना पेड़ पौधे मुरवतों के के जैसे बंजर उजाड कोई जमीन हो ऐसे काम है बस पढ़े लिखोंसा कोई सली का कोई नतीजा नजर ना आए के बाद दस्मी के पास मेट्रिक जहीन हो ऐसे काम है अब इजिए हमारे से भी करें इस बात है बहुत बढ़िया आपको तो इसकी बाती पसंद नहीं आ रही ती दरी आजाओ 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 अब चुना प्रचार सुरू ही हो चुगा है दो तीन चार स्टेटों में चुगा है सिवराज चवान जी आया थे बुंदेल खंड और उन्होंने यह का था के बुंदेल खंड का विकास कांगरेस ने रोका था अब अब सुनिये लुपाल जी भाजपा जूट पर पेर गाड़ती है अच्छा जी भाजपा जूट पर पेर गाड़ती है बर्तमान में कामजीरों है इसलिए गड़े मुद्दे उखारती है वो ही पुराणी वो कैसे वा हमामा जी वा इसलिए जनता की कवर की इतनी पतली गली क्या कहने है वा मामा जी नता की कवर की इतनी पतली गली राहुल की सदसिता की ख़बर 20 मिनिट में मिल गई और बुंदेल खंड का विकास कांग्रेस ने रोका था ये ख़बर 20 साल बाद मिली भाजपा फिर वही गाना पाकिस्तान ये वो फिर वही गाना नेरू का जमाना कांग्रेस का बहाना बात बात में पाकिस्तान हिंदू मुसलमान यार पुरानी ही कैसिट बज रही है पुरानी ही कैसिट बाजपा पुरानी ही और एक बात कहता हूं समझ में आज़ा तो हो करके पुरानी ही कैसिट बजा रही है भाई उसमें कुछ नए जमलेई बना लो वो मेक इन इंडिया किस काम आ रही है इस बार वही तीन पात ढाक एक मौबरा है ना आप समझते होंगे ढाक के तीन पात इस बार वही तीन पात ढाक करोगे तुम नए जमले तक तो गड़ नहीं पा रही हो अजय करोगे और अन्तमे में यही कहुँगा चारो और तरह तरह दंगों के भजीते नहीं बचा सके और तारी बजाना तुम और किसको कहां बचाओगे तुम अपने लाए हुए चीते नहीं बचा सके अच्छा बात है अच्छा बात है बहुत बढ़ियो पाजी बहुत बढ़ियो देश डू बडू बकांग रेस के वादों में यही सच है और मों सचाने वाला है सुनिये असली चेहरा यही है सुनिये समर्थे म्युवा पीडी का है सच के लिए देश डूबा डूबा कांग रेस के वादों में कूब लूटा लूटा इनकी फरेभी बातों ने दम जिसके पसीने में छपन इंची सीने में देश में तरक्की की फसलें जिसने बोधी कुछ नहीं कह रहा आप बिल्कुल बढ़िया कह रहा आप बस मोधी की चीए गोधी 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 राहुल जी विदेशों में जाकर बड़ी प्लानिंग करें गलत टाकिंग करें संसद में चलाएं अखियां कभी अभी स्लीपिंग करें वो किस फ्लाइंग करें ऐसे ही इशारों से दूर हैं किनारों से हरकतों को देख कर सारी जनतारों दी मोदी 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 हां इंडिया पे नाम रख देने से ना कुछ होना सुनो है बस रोना सुनो ब्रश्टाचारी मिले हैं आपस में ना कुछ पाना सुनो है बस खोना सुनो अरे खामखा है चकर में कोई न जिसके ठकर में फिर से अंगा में के लिए तो यार खामखा है चकर में कोई न जिसके ठकर में जिसने धंग से अप पोजीशन की इज़त धो दी मोदी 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 हाँ के बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहुल थोड़ी धीर धरो कभी लाल किले से भाशन होगा राहुल थोड़ी धीर धरो बोले और क्या होगा के इंडिया गेट पे अगले बरस हम जनगन मन गाएंगे चीफ गेश्ट सिरी बाइडन होंगे पुतिन भी संग आएंगे नयवाला संसद भवन होगा राहुल थोड़ी धीर धरो बोले कैसे जीतेंगे के केजू ममता लालू टीपू सब हैं अपने साथ उद्धव के संग निति से चलेंगे सब से आगे हात और पंजे के संग जन जन होगा राहुल थोड़ी धरो और एक बात और कहीं मैंने फील कैसी आती है फील मैंने फील बताई पीछे पीछे कैबिनेट और आगे आप चलोगे रोज रोज फीते काटोगे मन की बात करोगे हाथों में भारत रतन होगा राहुल थोड़ी धीर धरो अंतिमोर सुलो साब एक राय विशेश दिये मैंने उनको के जीत के तुम सबसे पहले शिरिधाम अयोध्या जाना ये काम कर ले ना ये प्रॉमिस है के जीत के तुम सबसे पहले शिरिधाम अयोध्या जाना काशी जाकर भोले बाबा का दर्शन कर आना और शिरी शाम प्रेभू का किर्टन होगा राहुल थोड़ी धीर धर बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहुल जी थोड़ी धीर धर इन्हों ने तो राहुल जी पर भविश्वानी कर दी एक भविश्वानी राहुल जी पर और है वो आप सुनो आपको आनन्द आएगा सजा हुई बाहर गए रोक लगी अंदर आए फिर बाहर हो गए तो उनका दिल क्या कहेगा 24 तक प्रॉब्लम सॉल्व होगी कि ये इनकमिंग आउट गोइंग लगा रहेगा आप अभा से लगा रहेंगा आप बड़ा दम लुग रहे थे कि वोटिंग मेंट धिंगे में यहां साथियों ने पहले ही मौके पे गोली दे दी, बाद में क्या-क्या गुल खिलाएंगे? बाद में क्या-क्या गुल खिलाएंगे? अच्छे, एक बात आपको बताता हूँ, बड़ी मज़दार बाता जी नेताओं के फॉलोवर्स होते हैं, लेकिन राहुल जी के फैन्स हैं, उनके फैन्स हैं, मैं बता रहूँ आपको, ये नई थे तो मज़ा नहीं आ रहा था उनके आते ही फैन्स का चहरा खिल गया, भाई ने एक बाशन क्या दिया, लोगों को कितना मसाला मिल गया? कितना कितना मसाला मिल गया, राहुल जी का तो ठीक है, पर दूसरे नेताओं को खामियाजा भरना पड़ रहा है, सोचा था ये आएंगे तो हम अटेक करेंगे, यहां तो पहले ही दिन से डिफेंड करना पड़ रहा है अई कबाल, बहुत अच्छे डिफेंड करना पड़ रहा है और इनका पुराना बयान याद करना, डिफेंड करना पड़ रहा है उन्होंने कहा था भाशन से भूकम पाएगा अभी तो पूरा गठबंधन हिलेगा, जप्पी देना, आँख मारना, फ्लाइंग किस तो देख लिया, भगवान जाने या मुहबबत की दुकान में क्या-क्या देखने को मिलेगा बहुत है गन्यवाद, बहुत है ऐसा है मित्र बिल्कुल सही कई, महबबत की दुकान में महबबती देखने को मिलेगी, जहां पर एक बड़ा सा पुराना सा गाना था, कि आचल के तुझे मैं लेके चलू इस ऐसे गगन के तले, जहां गम भी नहूं, आसू भी नहूं, बस प्यार ही प्यार पले, यह राहुल जी का गाना है, यह महबबत की दुकान है, और आगे आने वाले समय में सब लोगों को ऐसे गगन के तले ले जाएंगे, जहां मनिपूर नहीं होगा, यह जो है ना गाना, जो प्यार किया तो ठीक किया, इजहार किया तो ठीक किया, वह इ ये तो आपने 60 साल किया होता, तो इतने ये दिन देखने को मिलते ही नहीं आपको. सिर्फ बाते हैं भई साब, सिर्फ बातों के बताशे फैकती है भाजपा, राजनीतिक रोटियां बस सेकती है भाजपा, ध्यान बगुला भगत बन, गिध द्रिश्टी से सदा, किसी तरह गदी मिले ये देखती है भाजपा. किस तरह गदी मिले ये देखती है भाजपा, ये बार-बार साहब कह रहे थे किसी फ्लाइंग, फ्लाइंग, किसी पता नहीं कहा कहा अंडबन, मैं एक छंद देता हूँ सुनियेगा, ये इंडिया की भी चर्चा कर रहे थे, जीतने के लिए सामदाम दंड भेद होगा, फिर लोक तंत्र का खयाल कब लाओगे? प्रस्टन है, जीतने के लिए सामदाम दंड भेद होगा, फिर लोक तंत्र का खयाल कब लाओगे? राहुल जी के पीछे हाथ धोके ही पड़े रहे तो देश को समस्याओं का हल कब दिलाओगे? देश को समस्याओं का हल कब दिलाओगे? कहा कहा कौन-कौन फ्लाइंग करेगा और किस-किस-किस पे सवाल यू उठाओगे? कहा कहा कौन-कौन फ्लाइंग करेगा और किस-किस-किस पे सवाल यू उठाओगे? चाहे जितना लगा लो ज़ोर कुछ होगा नहीं, 24 में इंडिया को रोक नहीं पाओगे, 24 में इंडिया को रोक नहीं पाओगे, इसमें रोकना है ना आज रोकना है इन्हें नाम बदलने से कुछ नहीं होगा हम तो भारत के इंडिया के साथ बिल्कुल सही बात है और ये जो इंडिया बनी है इसमें कैसे कैसे लोग हैं मैं कुछ शेर सुना करके समाफ करता हूं मन में कुछ के डलहौजी कुछ अंदर से मैकाले हैं गट बंधन के नए दौर में काफी गड़बड जाले हैं और जो बात हमारे गोपाल भाई साब कह रहे तो मैं उसी बात को नए अंदाज में कहता हूं नाम इंडिया रखकर कोई आर्या वर्त नहीं होता जरा इशारे देखो लक्षण अब भी इटली वाले हैं मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद मिसरा सुनो तुकला के मुझ से मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद गट बंधन के सारे योद्धा सच में बड़े निराले हैं दो शेर और सुन्दी जे फिर आपके जवाब मेरे गाउं के बुढ़े कहते हैं गट बंधन अच्छा है बस चीटी भर सचाई है हाथी बर गोटा ले बस चीटी भर सचाई है बहुत शुक्रिया और शेर आफिर इसको दूर कर लीजेगा कि ताल मेल की कमी नजर आती है सरजी आपस में ऐसे तो 24 चुनाओं में राज तिलक के लाले बहुत शुक्रिया दो नाइने सुन लीजे फहमिदार याज ने लिखी थी मैंने नहीं कुछ लोग तुमें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने रहजन चोरों को कहते है यो बात आ गई मोदी जी वाली इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहां हो सकता है कुछ लोग तुमें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहां हो सकता है कुछ और तो अक्सर होता है पर इसका जवाब सुन लिजे इंडिया से पर हम इस पल में जिन्दा है ये पल हम में जिन्दा है ये वक्त नहीं फिर आएगा तुम अपनी करनी कर गुजरो जो होगा देखा जाए क्या बाता है ये मैं तो इसना कह रहा हूं नाम बदलने से खुछ हुआ जी आप सौगत कर रहे हैं सर मैं करूंगा दरसल क्या है आज कर लोग बेवफा बहुत हो गया है अब गोपाल जी तब का इसारा कर गए थे अब लोटे मैं इंतजार में बूड़ा हो गया हूं लग नहीं रहें लेकिन आप बुड़े हैं सर अभी राजबू जी आपके संदीप दिक्षित जी ने एक बात कही पत्रकार ने पूछा गठमंदन के बारे में तो उन्होंने का जी का वो जंगल की तरह से जिसमें आती भी होते हैं सेर भी होते हैं और गीदड़ भी होते है और केजरी वाल कि आप पाइटी को दमगीदड़ भी नहीं मानते हैं यह यह कहा उन्हें पैसे बात यह ताली की थी पर तुम कब बजाओगे मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूँ मेरी कही बात फलेगी मैंने इसी सो में कह दिया था कांगरेस और आप पार्टी में सबसे पहले जूतों में दाले बटेगी आप कहां बटे में जुत उन आप क्या पात्र चुना के आपको अलका इंचा चेका SUS आलमानकर मुझे तांते हो यह जंगल में शेर भी है वे खुद को शेर मानकर मूँचे तांते हो चलो आप पार्टी को तो गीधड़ भी नहीं मानने पर बाकी सब को गीधड़ ही मानते हो तो भाई एकटी होने का पाल तो रहे हो गमंड अब इसमें एक सब्दाएगा फलाने पू समझ लेना में का कह रहा हूं एकटे होने का पाल तो रहे हो गमंड क्या सेर का सिकार कर लेगा यह फलानों का जुंड प्लैनों दोनों, दोनों, च्छा बच्चे ज़्याज़ा समजयाँगे कांङ्रेश भुक दूमट त्र committees भाजपा पबजी और कांग्रेस फेस्बुक. बताता हूं कैसे? खेल नकली, लेकन रेजल्ट असली है. खेल नकली, लेकन रेजल्ट असली है. पबजी पर तो साधी बिवा होने लग गए. लेकिन फेस्बुक पर तो पता ही नहीं चला है के ये बबलू है, के बबली है. अच्छा है. रही बाद गठबंदन की? तो वो मजधार में है. सर अगर मैं शुरुआत में ओपिनर को ज्यादा टाइम बिलता है, मैं एक मिनट लेता हूं. मजधार मैंने सब्द लिया है, एक नाव में तीन बैठेते, एक श्याणा बैठा था, एक बंदर था, एक उंट था. श्याणे ने सुभाब के अनुसार बंदल को उंगली की, बंदर सुभाब के अनुरूप उंट पे जा बैठा, उंट सुभाब से करवट ले गया और नाव डूब गई. हाँ. तो इस बात का त्याहा रखना. गटबंधन की नहप मजदार में हैं, दूर दूर तक जमी नहीं है, और कांगरेस में भी श्याणों की कमी नहीं है. आँ. मैं लास्ट में कहता हूं, मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूं, चोबीस में यद गठबंधन गोता खाएगा, तो देख लेना उसे कोई कांगरेसी श्याणा हीं डुबाएगा. आपने कहा कॉंग्रेस में स्यानों की कमीनिये जरा स्यानिये की उनकी डेफिनेशन तो बता दो अब ये उंगली करी थी सुनी नहीं ते क्या आप सुनिए पौजदार जी ने बहुत शांदार बाते हैं पहली चीज तो उन्होंने गडबंधन की बात कर दी बना कैसे तो लोग कहते हैं कि फिराक ने कहा था और फिराक का नाम रगपती सहाय था कोई मौमिन खान नहीं थे पहले बता तो ठीक है कि सर जमीने हिंद पर अक्वाम आलम के फिराक काफिले बस्ते गए हिंदुस्ता बनता गया तो बच्चो ये गडबंधन नवारा ऐसे हैं पौसदार जी कभी हैं तो कभी के रूप में जबाब दे रहे हैं दूसरा आपने का आप फलित जोट्सी हो तो आपके अंदर तो वही मोदी वाला हैंकार आ गया कि मुझसे मोहता अधो के गुफ्तुगू करना मेरा सिलसिला अल्लामिया तक है अधामिया मोदी जी हो गया वात आप समझो फॉसदार जी हमारे गडबंधन की तो चिंता छोड़ दो हमारा गडबंधन तो अभी तक एक है लेकिन आप यह जो इनका गडबंधन है जिनकी तरह बाप बैठे ह तो इनके गडबंधन ने अभी चार दिन पहले एक पार्टी भाग गई 38 थी 37 गई मनिपूर वाली एक पार्टी कुकी नेशनल अलाइंस जो है वह भाग गया तो नाव में इनकी छेद हो रहा है कि 24 के चुनाओं में आपको यही बात कहनी पड़ेगी लेकिन आप हमारी तरफ से कहो गए गडबंधन जो गडबंधन है वो पूरी तरह से अगर पिछला इतिहास अगर आप देखेंगे तो ठक बंदन के अलावा कुछ नहीं है गोपाल जी आज मुझे आपको सचेत करने क कि तरफ हूँ आज और मैं सही मुद्व पर दिल है कि मानता नहीं कभी हो तो संत्रल बनाने जरूरी है और मेरे युवा साथियों बहुत अच्छा गाना है इंजॉय करना और आपको पहली बार लगेगा कि राजनीती में भी इंजॉय होता है अब सुना राय बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी अब ना जादा अहम में बहना मतमोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा रे आगे जो लाइन आगी पूरा अंगा मा अब ना जादा अहम में बहना मतमोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा रे हाई जटका, ओए जटका, ओए जटका, जटका, अरे जटका लगा रे, मोदी जी की सरकार में, जटका लगा रे, मोदी जी की सरकार में, जटका लगा तगडा, लगा जटका लगा हाई हाई जटका लगा रे, रोज नहीं मिस्टेक है जी, वादा प्रोमिस फेक है जी, है गोड़े की तरहा मुश्किल में बाजार देखो महगाई की मार देखो पड़ रही पीठ पे कोड़े की तरहा गट बंधन को है मौका अब मार रही है चौका जितनी गलती करोगे उसका लाब इंको मिलेगा अरह देखो आप गट बंधन ओन को है मौका , अब मार रही है चोका . फिर मत कहना जनताने क्यों दिया दगारे अर जटका लगा रे मोदि जी की सरकार में जटका लगा रे सअब नहीं एंज़को नमारी सरकार जो भी है पूरी तरह से सरकार जनता के समवाद के साथ काम करती है अगर पिछले देड़ मैंने के काम को देखें जब नौ साल पूरे हुए थे जिस तरह से एक-एक कारेकरता एक-एक पदाधिकारी एक-एक मंत्री एक-एक MP काम कर रहे हैं उनसे सवाद कर रहे हैं और यहीं बात स्ट्रेटेजी के रूप में हम 2024 के लिए आगे लेके जाएंगे एक मेरे मित्र ने कविता लिखी थी मैं दोहा सुना देता हूं आदमी की अगर नहीं सुनोगे बात तो जनता ही समझा देगी क्या है अपनी ओकार अब ग कि जब कष्टी साबितो सालिम थी साहिल की तमन्ना किसको थी जब कष्टी यानि मोदी जब 14 वाले मोदी जी 19 वाले थे जब कष्टी साबितो सालिम थी साहिल की तमन्ना किसको थी अब ऐसी शिकष्टा कष्टी में साहिल की तमन्ना कौन थी अब ये कष्टी शिकष्टा हो हो रहा है मणिपूर में आपके सामने कह नहीं सकते इन बच्चों के सामने पूरा देश चर्मसार है और मोदी जी को हैंकार है और किसी को बोलना हो तो ठीक है नहीं मैं खरू शुरू तो हिंसा का इसा बन जागा चल शुरू यह कह रहा था मोदी जी का नाम नहीं है कि यहां वहां सारे जहां में यह आवाज है अरे यहां वहां सारे जहां में यह आवाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद अरे सारे देश वासियों को मोदी जी पे नाज है सारे देश वासियों को मोदी जी पे नाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद के कहती है दुनिया ये सारी हो रही चर्चा तुम्हारी एक मोदी हां हां मोदी सब पे है भारी अरे आपके ही सर पे आपके ही सर पे तो 24 का ताज है कितने फूसे अगरवाल साब के यहां वहां दूसरा सुनो के राम का मंदिर बना के धारा सतर को हटा के घर में दुश्मन हाजी दुश्मन को यू हराण के आपने बचाई ये भारत की लाज है मोदी जी ओ मोदी तुम जिंदाबाद यहां वहां सारे जहां में ये आवाज है बहुत नजदीक से भी देखने पर बड़ी से बड़ी चीज भी छोटी दिखाई देती है गठबंदन की एक पार्टी है आमादमी पार्टी बाजपा की कई नेताओं को मैंने सुना उनको कहरे जी सुपारी जैसी पार्टी है तब कविता पढ़ता हूं आनन लेना सुनना मजा आएगा इस सुपारी ने 2015 से चैलेंज ले रखा है तूट तो रही नहीं जबडे में दर्द अलग दे रखा है दर्द अलग दे रखा है दिल्ली हो या पंजाब इसी सुपारी के चक्कर में भाजपा अपना वजूद खो रही है देखिएगा कहीं ये सुपारी चुइंगन तो नहीं आठ साल से चबाए जा रहे हैं खतमी नहीं हो रही है और और एक पंग्ती देता हूं आप सब तर्क के बच्चे हैं उसको पकड़ना आप कोई खतमी नहीं हो रही है छोटी चीजों को हलके में नहीं लेना चाहिए वरना परिणाम बाद में नजर आता है आदमी पहाड पर तो बैठ सकता है पर छोटी सी सुई पर नहीं बैठ पाता है आपको ज्यादा वोट मिले अभी ये दिल्ली वाले मुद्दे पर आपको ज्यादा वोट मिले वो तो मिल नहीं थे क्योंकि संख्या के आधार पे आप बड़े हैं पर ये भी तो सच है कि इत्ती सी पार्टी के पक्ष में भी एक सो तीन वोट पड़े हैं एक सो तीन वोट पड़े हैं और एक तथ्य बताता हूं बहुत आनंद आएगा आपको सुनके भाजपा ने तो मजाक उड़ा दिया जबकि 24 में सीधी लडाई भी नहीं है और NDA में जिन-जिन को शामिल किया है उनमें से कई पार्टियां तो सुपारी की एक चौथाई भी नहीं है पार्टिय चोटी है तो क्या हुआ पॉलिटिक्स में किसी को इगनोर नहीं किया जाता है चीटी हाथी की सून में घुस जाए तो हाथी भी परेशान हो जाता है बहुत धन्यवाद देखें हमारी लड़ाई ना आपसे हैं ना कॉंग्रेस से ना किसी अपोजिशन के और किसी पार्टी से इनकी आपस की लड़ाई है इन में पहले तै होने दिजे कि कौन सुपारी है कौन आती है कौन चीटी है तब फिर हमारे सामने लड़ाई होगे यहां पर तो गोपाल जी हम तो लड़ेंगे भी भिड़ेंगे भी और जीतेंगे भी पुरानी सी बात थी न कि करते भी चलो बढ़ते भी चलो बाजू भी बहुत है सर भी बहुत और चलते ही चलो कि अब डेरे मंजिल पर ही डाले जाएंगे क्या बात बढ़िया बहुत बढ़िया कमल नाज जी को देखा आपने वो शरन में पहुच गए उनके तो मैं कॉंग्रेस से मुखातिफ होता हूं कि बागेश्वर सरकार का दामन थामे तो अंग निकले हैं नतमस तक दिख रहे हैं डाले भगवा सा रंग निकले हैं राजद क तो ये डर है कि तूट न जाए गठ बंधन कमल नाज जी कमल खिलाने वाले के संग निकले हैं थोड़ा कंफ्यूजन है तो मैं आदर्नी से पूछना चाहता हूं कि कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंद्र सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मन्थन करेंगे क्या नहीं करेंगे करेंगे कमल जी की कॉंग्रेस कमल जी की कॉंग्रेस मैं पूछ रहा हूं कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंद्र सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मन्थन करेंगे क्या या चुनाव जीतने की रणीती है हुजूर जूट मूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या जूट मूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या सिर्फ हिंदू को भर्माने का ही सोचे हैं या सच यहां मन से समर्पन करेंगे क्या नेता जी बताईए की वोट पाने के लिए ही आप हिंदू राष्ट का समर्थन करेंगे भारत एक सम्मिधान के से संपन्न रास्ट है हमारे देश का धर्म सम्मिधान है सबसे बड़ी बात यह कि हमारे देश का धर्म सम्मिधान है और भगवा रंग भगवा रंग किसी की बपोती नहीं है किसी की भी बपोती नहीं है भगवा रंग भगवा रंग सांती का प्रेम का महबत का संतत्तु का सुफिज्म का प्रतीक है इसलिए रंगों की राजनीती मंच पर नहीं होनी चाहिए कमल नाज जी भी आध्यात्मिक है आप भी आध्यात आध्यात्मिक राष्ट की तरफ चलिए समयधानिक राष्ट की तरफ चलिए बागी सब बात हैं हिंदू और मुसल्मान की मत कीजिए लेकिन बजरनबली को गला गालिया देंगे एक जगह जन्युधारण कर लेंगे दूसरी जगह यह जो कन्फ्यूजन है ना यह कन्फ्यूजन देश के लिए आज के समय में जन्ता इसको एकसेप्ट नहीं करती है चलिए आप स्पश्ट रूप से अपनी बात को अपने विचारों को रखिए अगर आप क्या आपके विबिन पहलूं पे क्या विचार है उसमें डिल्डॉल करते हैं तो वही कन्फ्यूज कर देते जन्ता चलिए तो अब मैं कन्फ्यूजन वाली बात नहीं करता हूं कोई धर्मिक बात नहीं करता हूं सीधे सीधे कुस्स सवाल जो पूछना चाहिए उधर से भी पूछा जाते हैं और इधर भी हम लुग सिर्फ इसलिए बठें से लिए शो स्यासत से जो है वोटर छका न डाले सवाल यह है कमिंग इलेक्षन में यह हुकूमत गिरा न डाले सवाल यह है और एक शेर पूरे देश का बहुत दिन हो गए करीब दो महीने से इस समस्या से जूज रहे हैं तो आज रिपीट कर रहा हूं इसको यह जो टमाटर उतर के नीचे न आ रहा है कई दिनों से यही टमाटर तुम्हारी चटनी बना न डाले सवाल यह यही टमाटर तुम्हारी चटनी बना न डाले सवाल यह है और एक सवाल और भी ऐसे टमाटर ही नहीं जान ले रहा है कुछ चीजें और ले रहे हैं यह मिर्च तीखी अभी एक बड़ा बड़िया फोटो आया था उसमें दिवाल पे मिर्च लगी थी किसी ने बड़ा अच मिर्च तीखी यह जर्द जीरा 800 रुपए किलो ऐसर हम लोग तो लहीं नहीं पा रहे हैं यह मिर्च तीखी यह जर्द जीरा यह सर्द लहसुन यह कृद्ध अधरक यही मसाला चुनाव को संसना न डाले सवाल यह है था जिस को रोका वो शेर बबबर पलट के संसद में आ गया है वो शेर बबबर तुम्हारी कुर्सी हिला न डाले सवाल यह वो शेर बबबर एक द्रस मैंने यह देखा था कि कांगरेस के अधरक्ष जब तक कड़े रहे जब तके वो बैठने गई रावल जी पहां और एक कुर्सी भी ढूंडी गई और अविस्वास पर आप मत बोला आपके भी आलत यही हैं मैं बोलूंगा और अविस्वास प्रस्ताप पर भी कुछ में कहूंगा अब सुनिए तेरा जवाब है पहले जब से सुप्रीम कोट का फैसला आया है कांग रेसी जस्न मना रही है मिठाईयों के दोर चल रही है चमचे पॉपकॉर्ण की तरह उचल रही है कितना दमाल मचाया है बाई कोट ने राहुल को जेल जाने से रोका है प्रदान मंत्री नहीं बनाया है साधारन मेंबर बड़ा या अदक्ष बड़े रहे राउल जब तक बैठ नहीं गए तब तक खडगे जी खड़े रहे लुकिए उचला हम ही वाजबाल है अद Never mehr in the इस एक भड़ी है बड़िया ब़त लाता हुता हम तारीख और उस पंद्रिया झखना एग तो कांगरेसी बोला आप भाजपा के वेद नहीं खूलते यह कांगरेशी बोला, भाजपा के भेद नहीं खोलते, मोधी जी के आगे नड़ा जी भी तो नहीं बोलते, मैंने कहा, कांगरेशी तुम्हारे ब्रह्म के बादल बहुत गने हैं। भाई मोधी जी तो 2014 से पीए में, राउल जी तो 4 अगस्त 2023 को MP बनें। कितना पशीना बहा हैं। यह कभी कितना पशीना बहा हैं। खड़गे जी कांगरेश के अध्यक्ष हैं। यह बात भी अब उनको हम बताने जाएं। सुरेन जी मैं हूँ। अभी मैं कुछ मिनट हूँ। और उनको जवाब मैं देता हूँ। यह दरसलने के अंदर का डर बूल रहा है। हुई सुनवाई देखो बैख हुआ भाई नए जोश में अब की दफा। कहीं न कर दे सफा। डरी हुई है भाजपा। फ़र सबूल। और यह कर गया रहे हैं। अपने विकास कार नहीं किना रहे हैं। राहुल को कोसने के चकर में दिन रत। राहुल का नाम जपा। राहुल को कोशने के चकर में दिन रत। राहुल का नाम जपा। कहीं न कर दे सफा। कहीं न कर दे सफा। तरी हुई है भाजपा। अथ सुन लीजे, यह कांग्रेसी बोल ला है। कि गर जेगा रोज तुम पर संसद में तुम फसोगे जितना उचल रहे हो उतना ही तुम धसोगे ओ सावा कि सदमे में सब तुम्हारा घर अब तो दिख रहा है चेहरे पे हार वाला डर अब तो दिख रहा है ओ शावा ओ शावा ओ शावा ओ शावा फिर से देखिए जनता है तंग बुरे आपके है ढंग सब जूटी लगे बतियां बुझने लगी है सता वाली ये तुम्हारी अब सारी मुम्बतियां कहीं न कर दे सफा कहीं न कर दे सफा हाँ दर हुई है वाजपा दर हुई है वाजपा आपने बोला तेंक यू तेंक यू तेंक यू कुरसी पे जाके भी कुछ न कर पाओगे किसे बोले हुई के कुरसी पे जाके भी कुछ न कर पाओगे जो डराए पडोसी तो डर जाओगे आपकी आदते ना बदल पाएंगी जो मिलेगा वही आप चर जाओगे जो मिलेगा वही आप चर जाओगे और सुनिए कितने गढ़ बंदन बना लो जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हें ना एजन्डा जिताए ना नारा तुम्हें अपनी कमियों को ना ढूंड पाए कभी इसलिए जन्दा ने है नकारा तुम्हें देखो आपको बताओं हम लोग डरने वाले लोग नहीं है डराने वाले लोग है सुन लीजिये आज तक अगर डराया है एक पाकिस्तान के दो पाकिस्तान बनाए गोवा को अपने में शामिल किया सिक्कम को अपने में शामिल किया और जिस चीन की आप बात कर रहे थे कि वहाँ पे लाला लाखे दिखाएंगे हमने उनको जूला नहीं जूलाया मैं कुछ बाते बताता हूँ बीजे पी को और किन किन चीजों की उम्मीद नहीं है जो हो रहा है वो सुनो आप सर बीजे पी ने सोचा सदस्यता खत्म हुई राहुल जी की बीजे पी ने सोचा सदस्यता खत्म हुई अब कॉंग्रेस की इज़त धुल जाएगी पर भाजपा क उम्मीद नहीं थी कि राहूल जी की वापसी होगी और मोबबत की दुकान फिर से खुल जाएगी फिर से खुल जाएगी उम्मीद तो ये भी नहीं थी कि महंगाई जैसे चवन्नी बात मुद्दों की लिस्ट में जुड़ सकती है और इड्डिया गठबंदन की मजबूती देखकर बीजेपी की नींद उड़ सकती है बीजेपी की नींद उड़ सकती है क्या पता नाराज साथी भी एक एक कर बिछुडने लग जाएं अभी तो सिर्फ नींद उड़ रही है हो सकता है इलेक्षन तक तोते उड़ने लग जाएं भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी एक पंक्ती कहता हूँ बात अच्छी लगा तो समर्थन जरूर करना इसका भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी पर अवकाद दिखाना बेटे को सेट दामाद को भेंट जैसी भाषा की उम्मीद भी नहीं रही होगी उम्मीद भी नहीं रही होगी भाजपा सोच रही होगी कि हवाबाजी से ही काम चल जाएगा पर जनता की उम्मीद पे खरे नहीं उतरे तो चुनाओं में परिणाम भी उम्मीद के मुताबिक नहीं आएगा बहुत बहुत धन्यवाद बहुत आबाद वीडियो वाइरल हुआ था उसमें प्रेस कॉंफरेंस चल लगी है और नितीश जी बार-बार राहुल जी को कह रहा है कि थोड़ा बोल दीजिए ना कि अगुआ बनने का शौक छूटा है नितीश जी का घूट अपमान का वो घोट के ही रह गए सोचते हैं गलती हुई जो कहां बोलने को प्रेस कॉंफरेंस में जो राहुल जी से कह गए राहुल जी तो कुछ भी नא बोले रिक्वेस्ट पर भी सभी अर्मान जो थे दिल के वो बह गएं आप बोल दीजिये ना थोड़ा बोल दीजिये ना गर गया स्वार्व नहीं प्रताप, न आगाज न. प्रताप, न आगाज न. नाम नाया होगा फिर किस तरह से आपका हंजाम नाया होगा चौबीस के चुनाओं में विपक्षियों के पास सब काम पुराने रहेंगे नाम नाया होगा अचा इन लोगों के काम भारती जनता पालिटिक कैसे है शोर तो बहुत मस्ता है यह हो गया वह हो गया लाइन से गिनाएंगे लेकिन एक्चुली होता क्या है वह मैं आपको बता रहा हूं सुरेंजी आपका साथ चाहिए बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस और इस प मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस के जैसे घूंगट में कोई दुलहन हसीन हो ऐसे काम है बस दिखते नहीं है दिखता कुछ भी नहीं है के जैसे घूंगट में कोई दुलहन हसीन हो ऐसे काम है बस आवाज करती हो खूब लेकिन जो काम करती नहीं हो बिलकुल अवाज करती हो खुब लेकिन जो काम करती नहीं हो बिलकुल बहुत घटारा पुरानी कोई मशीन हो ऐसे काम है बस ना बेल बूटे महबतों के ना पेड़ पौधे मुरवतों के के जैसे बंजर उजाड कोई जमीन हो ऐसे काम है बस पढ़े लिखोंसा कोई सलीका कोई नतीजा नजर ना आए के बाद दस्वी के पास मेट्रिक जहीन हो ऐसे काम है आपको तो कि बाती पसंद नहीं आरी ति इधर ही आजाओ अब चुना प्रचार शुरू ही हो चुगा दो तीन चार श्टेटों में चुहाए सिवराज चवान जी आया थे बुंदेल खंड और उन्होंने यह का था के बुंदेल खंड का विकास कांगरेस ने रोका था अब सुनिए भाजपा जूट पर पैर गारती है भाजपा जूट पर पैर गारती है बरतमान में काम जीरों है इसलिए गड़े मुद्दे उखारती है वह पुराणी वह कैसे था वह मामा जी वह वह मामा जी वह जनता की ख़वर की इतनी पतली गली राहुल की सदसिता की ख़वर 20 मिनिट में मिल गई और बुंदेल खंड का बिकास कांगरेस ने रोका था ये ख़वर 20 सालबाद मिली भाजपा फिर वही गाना पाकिस्तान ये वह फिर वही गाना नेरू का जमाना कांगरेस का बहाना बात बात में पाकिस्तान हिंदू मुसल्मान यार पुरानी ही कैसिट बज रही है पुरानी ही कैसिट बाजपा पुरानी ही और एक बात कहता हूं समझ में आज़ा तो हो करके पुरानी ही कैसिट बजा रही है भाई उसमें कुछ नए जुमलेई बना लो वो मेक इन इंडिया किस काम आ रही है किस काम आ रही है इस वार वही तीन पात ढाक एक एक मुआबरा है ना आप समझते होंगे ढाक के तीन पात इस वार वही तीन पात ढाक करोगे तुम नए जुमले तक तो गड़ नहीं पा रही हो अर अंत में यही कहूंगा चारो और तरह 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 दंगों की भजीते नहीं बचा सके और ताडी बजाना तुम और प्रसुकों कहां बचाओगे तुम अपने लाए हुए चीते नहीं बचा सके है यह यही सच है और वो सचाने वाला है सुनिए समर्ते युवापीडी का है सच के लिए देश डूबा डूबा कांगरेस के वादों में खूब लूटा लूटा इनकी फरेभी बातों ने दम जिसके पसीने में चपन इन्ची सीने में देश में तरक्की की फसलें जिसने बोधी मुदी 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 मुद अभी स्लीपिंग करे, वो किस फ्लाइंग करे ऐसे ही इशारों से, दूर है किनारों से हरकतों को देख कर सारी जनता रोदी मोदी, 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 हाँ इंदिया पे नाम रख देने से ना कुछ होना सुनो, है बस रोना सुनो ब्रष्टाचारी मिले हैं आपस में ना कुछ पाना सुनो, है बस खोना सुनो अरे खामखा है चकर में, कोई न जिसके ठकर में फिर से एंगा में के लिए तो यार खामखा है चकर में, कोई न जिसके ठकर में जिसने धंग से अपोजीशन की इजद्धो दी मोदी, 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 हाँ मस्ती की पैरोडी सुनिये साब और आपके चेरों पर मुस्कुराट की गारंटी है, सुनिएगा के बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहुल थोड़ी धीर धरू कभी लाल किले से भाशन होगा राहुल थोड़ी धीर धरू बोले और क्या होगा के इंडिया गेट पे अगले बरस हम जनगन मन गाएंगे चबी जन्वरी को के अगले इंडिया गेट पे अगले बरस हम जनगन मन गाएंगे चीफ गेस्ट सिरी बाइडन होंगे, पुतिन भी संग आएंगे नए वाला संसद भवन होगा, राहुल थोड़ी धीर धरो नए वाला संसद भवन होगा, राहुल थोड़ी धीर धरो बोले कैसे जीतेंगे, केजू ममता लालू टीपू सब हैं अपने साथ उद्धव के संग नितिस चलेंगे सब से आगे हाथ और पंजे के संग जन जन होगा राहुल थोड़ी धीर धरो और एक बात और कहीं मैंने, फील कैसी आती है फील, मैंने फील बताईए पीछे पीछे कैबिनेट और आगे आप चलोगे पीछे पीछे कैबिनेट और आगे आप चलोगे रोज रोज फीते काटोगे मन की बात करोगे हाथों में भारत रहतन होगा राहूल थोड़ी धीर धर अंतिम और सुल्व साहब एक राय विशेश दिये मैंने उनको के जीत के तुम सबसे पहले शिरिधाम अयोध्या जाना काशी जाकर भोले बाबा का दर्शन कर आना और शिरिशाम प्रेभू का किर्तन होगा राहूल थोड़ी धीर धर बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहूल जी थोड़ी धीर धर बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहूल जी थोड़ी धीर धर बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहूल जी थोड़ी धीर धर बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहूल जी थ अंदर आए फिर बाहर हो गए तो उनका दिल क्या कहेगा चौबिस तक प्रॉब्लम सॉल्व होगी कि ये इनकमिंग आउट गोइंग लगा रहेगा यह लगा रहेगा आप बड़ा दम भर रहे थे कि वोटिंग में एकता दिखाएंगे यहां साथीयों ने पहले ही मौके पर गोली दे दी, बाद में क्या-क्या गुल खिलाएंगे अच्छे एक बात आपको बताता हूँ, बड़ी मुश्दार बात आजी नेताओं के फॉलोवर्स होते हैं लेकिन राहुल जी के फैन्स हैं, उनके फैन्स हैं मैं बता रहूं आपको ये नई थे तो मज़ा नहीं आ रहा था उनके आते ही फैंस का चहरा खिल गया भाई ने एक भाशन क्या दिया लोगों को कितना मसाला मिल गया कितना कितना मसाला मिल गया राहुल जी का तो ठीक है पर दूसरे नेताओं को खामियाजा भरना पड़ रहा है सोचा था ये आएंगे तो हम अटेक करेंगे यहां तो पहले ही दिन से डिफेंड करना पड़ रहा है डिफेंड करना पड़ रहा है और इनका पुराना बयान याद करना डिफेंड करना पड़ रहा है उन्होंने कहा था भाशन से भूकम पाएगा उनके भाशन से भूकम पाएगा अभी तो पूरा गठ बंधन हिलेगा जपी देना आख मारना फ्लाइंग किस तो देख लिया भगवान जाने ये मुहबबत की दुकान में क्या क्या देखने को मिले देखने को मिलेगी जहां पर एक बड़ा पुराना सा गाना था कि आचल के तुझे मैं लेके चलू इस ऐसे गगन के तले जहां गम भी नहूं आसू भी नहूं बस प्यार ही प्यार पले ये राहुल जी का गाना है ये महबत की दुकान है और आगे आने वाले समय में सब लोगों को ऐसे गगन के तले ले जाएंगे जहां मणईपूर नहीं होगा यह जो है ना गाना जो प्यार किया तो ठीक किया इज스al taking become भी अगर अगर आप आप लोग प्यार ही कर लेते तो सच बात यह है फिर तो मुभबत की दुकान खोलने की जरूरते नहीं पड़ती यह जोरिये नहीं को मिलते ही नहीं आपको सिर्फ बातों के बताशे भैकती आ भाजपा सिर्फ बातों के बताशे भैकतीय है भाजपा राजनीतिक रोटियां ज्रिश्टि से सदा किसी तरह गद्धी मिले यह देखती है बार बार साहब कह रहे ते किसीं फ्लाइंग फ्लाइंग किसीं पता नहीं कहा क्या अंडबन मैं एक छंद देता हूं सुनियेगा इंडिया की भी चर्चा कर रहे थे जीतने के लिए सामदाम दंड भेद होगा फिर लोक तंत्र का खयाल कब लाओगे प्रस्टन है जीतने के लिए सामदाम दंड भेद होगा फिर लोक तंत्र का खयाल कब लाओगे राहुल जी के पीछे हाथ धोके ही पड़े रहे तो देश को समस्याओं का हल कब दिलाओगे कहा कहा कौन कौन फ्लाइंग करेगा और किस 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 पे सवाल यू उठाओगे कहा कहा कौन कौन फ्लाइंग करेगा और किस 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 पे सवाल यू उठाओगे चाहे जितना लगा लो जो और कुछ होगा नहीं 24 में इंडिया को रोक नहीं पाओगे इंडिया को रोक नहीं पाओगे डितना है इनफेर में आज रोकना है इन्हें नाम बदलने से कुछ डेंडीया के साथ norm बिलकुल सही बात है और यह जो इंडिया बनी हैं इसमें कैसे कैसे लोग हैं मैं कुछ शेयर सुना जाले हैं गट बंधन के नए दौर में काफी गडबड जाले हैं अब जो बात हमारे गोपाल भाई साब कह रहे तो मैं उसी बात को नए अंदाज में कहता हूं नाम इंडिया रखकर कोई आर्या वर्त नहीं होता जरा इशारे देखो लक्षण अब भी इटली वाले हैं मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद मिसरा सुनो, तुकला के मूं से मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद, गट बंधन के सारे योद्धा सचमे बड़े निराले हैं मीरे गाउं के बूढ़े कहते हैं गठबंधन अच्छा है। ताले हैं ताल मेल की कमी नजर आती है सर जी आपस में ताल मेल की कमी नजर आती है सर जी आपस में ऐसे तो 24 चुनाओं तुमें राज तिलक के लाले बहुत शुक्रिया दो लाइने सुन लीजिए इर्शाद फहमिदार याज ने लिखी थी मैंने नहीं कुछ लोग तुम्हें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने रहजन चोरों को कहते है यो बात आ गई मोधी जी वाली इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहां हो सकता है पर हम इस पल में जिन्दा है ये पलहम में जिन्दा है ये वक्त नहीं फिर आएगा तुम अपनी करनी कर गुजरो जो होगा देखा जाए क्या बाता है तो इसना कह रहा हूं नाम बदलने से खुछ हुआ है अजी सदार जी आप शौकत कर रहे हैं सर मैं करूंगा दरसल क्या है आज कर लोग बेवफा बहुत हो गया है अब गोपाल जी तब का इसारा कर गए थे अब लोटे मैं इंतजार में बूड़ा हो गया हूं लग दी रह लेकिन आप बूड़े हैं सर अभी राजबुजी आपके संदीप दीक्षित जी ने एक बात कही पत्रकार ने पूछा गठमंदन के बारे में तो उन्होंने का जेगा वो जंगल की तरह से है जिसमें आती भी होते हैं श कहा उनने हैं वैसे बात यह ताली की थी पर तुम कब बजाओगे मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूं मेरी कही बात फलेगी मैंने इसी सो में कह दिया था कांगरेस और आप पार्टी में सबसे पहले जूतों में दाले बटेगी कहां बटेगी जूतों में आहां क्या पात्र चुना है यह वावराय भे अच्छा चुछ खुद को शेर मानकर मुछे तांते हो यह जंगल में शेर भी है कुछ खुद को शेर मानकर मुछे तांते हो चलो आप पार्टी को तो गीधड़ भी नहीं मानने पर बाकी सब को अब बाजी तो भाई एकठी होने का पाल तो रहे हो गमंड अब इसमें एक सब्दाएगा फलाने भू समझ लेना में का कह रहा हूं एकटे होने का पालतो रहे हो घमंड क्या सेर का सिकार कर लेगा ये फलानों का जुंड ये फलानों का जुंड दोनों आप बच्चे जाजा समझेंगे दोनों गठबंदन की हालत बताता हूं कैसी है भाजपा लुक-लुक कांग्रेस धुक-धुक भाजपा लुक-लुक कांग्रेस धुक-धुक भाजपा पपजी और कांग्रेस फेस्बुक बताता हूं कैसे खेल नकली लेकन रेजल्ट असली है खेल नकली लेकन रेजल्ट असली है पपजी पर तो साधी बिवा होने लग गए लेकन फेस्बुक पर तो पता ही नहीं चलना आए कि यह बबलू है कि अ यह अ चाहिए रही बाद गठ्ट बंधन की तो वो मजधार में है सरे अगर मैं सुरूआत में ओपिनर को ज्यादा टाइम बिलता है मैं एक मिनट लेता हूं मजधार मैंने सब्सक्राइब लिए एक नाम में तीन बैठे थे एक सियाना बैटा एक बंदर था, एक उंट था, श्याडे ने सुभाब के अनुसार बंदल को उंगली की, बंदर सुभाब के अनुरूप उंट पे जा बैठा, उंट सुभाब से करवट ले गया और नाप डूब गई, तो इस बात का त्यां रखना, गटबंदन की नाप मजदार में है, दूर दूर तक जमी नहीं है, और कांगरेश में भी श्याणों की कमी नहीं है, वाँ, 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 लास्ट में कहता हूं, मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूं, ताली वजाना को पाल जी रंग से, मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूं, चो आपने कहा कॉंग्रेस में स्यानों की कमीनिये जरा स्यानिये की उनकी डेफिनेशन तो बता दो अभी उंगली करी थी सुनी नहीं ते क्या पॉसदार जी ने बहुत शांदार बाते पहली चीज तो उन्होंने गड़बंधन की बात कर दी बना कैसे तो लोग कहते हैं कि फिराक ने कहा था और फिराक का नम रगुपती सहाय था कोई मौमिन खान नहीं थे पहले बता तो ठीक है कि सर जमीने हिंद पर अक्वाम आलम के फिराक काफिले बस्ते गए हिंदुस्ता बनता गया बच्चो ये गड़बंधन रवारा ऐसे बातार जी के रूप में जबाब दे रहे हैं दूसरा आपने का फलित जोट्सी हो तो आपके अंदर तो वही मोदी वाला हैंकार आगया कि मुझसे मोहताथ होके गुफ्तगू करना मेरा सिलसिला अल्लामिया तक है अल्लामिया कहीं मोदी जी हो गए क्या बात आप समझो फॉसदार जी की तो चिंता छोड़ दो हमारा गडबंधन तो अभी तक एक है लेकिन आप यह जो इनका गडबंधन है जिनकी तरह बाब बैठे हो इनके गडबंधन ने अभी चार दिन पहले एक पार्टी भाग गई 38 थी 37 रह गई मनिपूर वाली एक पार्टी कुकी नेशनल अलाइंस जो है वह भाग गया तो नाओं में इनकी छेद हो रहा है कि 24 के चुनाओं में आपको यही बात कहनी पड़ेगी लेकिन आप हमारी तरफ से कहो गड़ा गडबंधन जो गडबंधन है वह पूरी तरह से अगर पिछला इतिहास अगर आप देखेंगे तो ठक बंधन के इतना क्यों इसके चारों बोले है अगर अगर दिल है कि मानता नहीं मैं कभी हो तो संतुल बनाने ज़रूरी है सुनिए गुपाल जी ज्यादों कॉंफिदेंस पे रहना भी नीची है और मेरे युवासातियों बहुत अच्छा गाना है इंजॉय करना और आपको पहली बार लगेगा कि राजनीती में भी इंजॉय होता है अब सुनना जी राय बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी लिक्के ले-ले-ले-ले-ले-ले-ले-ले-ले-ले-ले-ले-ले-ले-ले-ले-ले-ले-ले-ले-ले-ले- फांस बढ़ी बन जाएगी अब ना जादा आगे जो लाइन आगे पूरा अंगा मा अब ना जादा आखं में बहना मत मोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा जटका? ओई जटका? ओई जटका? जटका? अरे जटका लगा रे मोदी छी की सरकार में जटका लगा रे रोज नई miss take है जी monopoly था कौने खढ़े काठके घोडे की तरह मुश्किल में बाजार देखो महगाई की मार देखो पड़ रही पीठ पे कोडे की तरह गट बंधन को है मौका अब मार रही है चौका जितनी गलती करोगे उसका लाब इनको मिलेगा अर देखो आप गट बंधन को है मौका अब मार रही है चौका फिर मत कहना जनता ने क्यों दिया दगारे अर जटका लगारे मोदी जी की सरकार में जटका लगारे साफदान रही है जटका जटका लग सकता आपको मोदी जी और हमारי सरकार जो भी है पूरी तरह से सरकार, जनता के समवाद के साथ काम करती है अगर पिछले देड़ मैने के काम को देखें जब 9 साल पूरे हुए थे जिस तरह से एक-एक कारेकरता, एक-एक पदादिकारी, एक-एक मंतरी, एक-एक MP, कॉंस्ट्वेंसी में लोगों उसके साथ मिल के काम कर रहे हैं, उनसे समवाद कर रहे हैं, और यही बात स्ट्रेटेजी के रूप में हम 2024 के लिए आगे लेके जाएंगे. एक मेरे मित्र ने कविता लिखी थी, मैं दोहा सुना देता हूँ, आम आदमी की अगर नहीं सुनोगे बात, तो जनता ही समझा देगी क्या है अपनी अवकावाद कर रहे हैं। जब कष्टी साबितो सालिम थी, साहिल की तमन्ना किसको थी, अब ऐसी शिकष्टा कष्टी में साहिल की तमन्ना कौन थी, अब ये कष्टी शिकष्टा हो गई है, महगाई की मार है, डूपती सरकार है, महिलाए नगन होकर के क्या वो हो रहा है, मनिपुर में आपके सामने क सstar है और मोदी जी को हैंकार है or किसी को बोलना हो तो ठीक है मैं अघ्रू शुरू्ओ हिनसा का इसा बन जागा चल बहुत करता मोदी जी का नाम नहीं है त्रव क्या पता सुनो के यहां महा सारे जहां में ये आवाज है अरे यहां वहां सारे जहां में ये आवाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद अरे सारे देशवासियों पे सारे देशवासियों को मोदी जी पे नाज है सारे देशवासियों को मोदी जी पे नाज है जिन्दाबाब के कहती है दुनिया ये सारी हो रही चर्चा तुम्हारी एक मोदी हाँ हाँ मोदी सब पे है भारी अरे आपके ही सर पे आपके ही सर पे तो चौबिस का ताज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाब कितने फूसें अगरवाल साब के यहां वहां के राम का मंदिर बना के धारा सतर को हटा के घर में दुश्मन हाजी दुश्मन को यू हरा के आपने बचाई ये भारत की लाज है आपने बचाई ये भारत की लाज है मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद आध मोदी जी तुम जिंदाबाद यहां वहां सारे जहां में ये आवाज है यहां वहां सारे आज कल कैया है भाजपा ने अपना कद इतना उंचा सोंच लिया है कि बहुत नजदीक से भी देखने पर बड़ी से बड़ी चीज भी छोटी दिखाई देती है गठबंदन की एक पार्टी है आमादमी पार्टी बाजपा की कई नेताओं को मैंने सुना उनको कह रहे जी सुपारी जैसी पार्टी है टीसी पार्टी है तब कविता पढ़ता हूं आनन लेना सुनना मज़ा आएगा इस सुपारी ने 2015 से चैलेंज ले रखा है तूट तो रह ही नहीं जबड़े में दर्द अलग दे रखा है दिल्ली हो या पंजाब इसी सुपारी के चक्कर में भाजपा अपना वजूद खो रही है देखिएगा कहीं ये सुपारी चुइंगं तो नहीं आठ साल से चबाए जारें खतमी नहीं हो रही है और एक पंक्ती देता हूँ आप सब तरक के बच्चे हैं उसको पकड़ना आप कोई खतमी नहीं हो रही है छोटी चीजों को हलके में नहीं लेना चाहिए वरना परिणाम बाद में नजर आता है आदमी पहाड पर तो बैठ सकता है पर छोटी सी सुई पर नहीं बैठ पाता है कि छोटी सी सुई पर नहीं बैठ पाता है आपको ज्यादा वोट मिले अभी ये दिल्ली वाले मुद्दे पर आपको ज्यादा वोट मिले वो तो मिल नहीं थे क्योंकि संख्या के आधार पे आप बड़े हैं तर ये भी तो सच है कि इत्ती सी पार्टी के पक्ष में भी एक सो तीन वोट पड़े हैं और एक तथ्य बताता हूं बहुत आनंद आएगा आपको सुनके भाजपा ने तो मजाक उड़ा दिया जबकि चौबिस में सीधी लडाई भी नहीं है और एंडिये में जिन जिन को शामिल किया है उनमें से पार्टियां तो सुपारी की एक चोथाई भी नहीं है और अंतिमपन्ती दे रहा हूं पार्टी छोटी है तो क्या हुआ पॉलिटिक्स में किसी को इग्नोर नहीं किया जाता है चीटी हाती की सून में घुस जाए तो हाती भी परेशान हो जाता है बहुत धन्यवाद बहु देखें हमारी लड़ाई ना आप से हैं ना कॉंग्रेस से ना किसी अपोजिशन के और किसी पार्टी से इनकी आपस की लड़ाई है इन में पहले तैह होने दीजे कि कौन सुपारी है कौन आती है कौन चीटी है तब फिर हमारे सामने लड़ाई होगे यहां पर तो गोपाल के अब डेरे मंजिल पर ही डाले जाएंगे क्या बात बढ़िया बहुत बढ़िया कमल नाज जी को देखा आपने वो शरन में पहुंच गया उनके तो मैं कॉंग्रेस से मुखाटिफ होता हूं कि बागेश्वर सरकार का दामन ठामे तो अंग निकले हैं नतमस तक दिख रह हैं राजद को ये डर है कि तूट न जाए गठ बंधन कमल नाज जी कमल खिलाने वाले के संग निकले हैं थोड़ा कंफ्यूजन है तो मैं आदर्नी से पूछना चाहता हूं कि कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंद्र सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मन्थन करेंगे क्या कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंद्र सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मन्थन करेंगे क्या या चुनाव जीतने की रणीती है हुजूर जूट मूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या सिर्फ हिंदूओं को भर्माने का ही सोचे हैं या सच यहां मन से समर्पन करेंगे क्या नेता जी बताइए कि वोट पाने के लिए ही आप हिंदू राष्ट का समर्थन करेंगे भारत एक संभिधान के से संपनरास्थ है हमारे देश का धर्म संमिधान है सबसे बड़ी बात यह हमारे देश का धर्म संभिधान है और भगवा रंग भगवारं किसी की बपोती नSeland की बैपाई यह ख़़ीया खी आब बी आद्ध्यात्मिक वह और हम भी आद्ध्यात्मिक राश्ट fajn प्ति चलिये संवेद्हाणिक की तरफ चलिए दिया। बागी सब बात हिंदो हमोंत की भान कि लेकिन बजरनबली को गालिया देंगे एक जगह जनेउधारण कर लेंगे दूसरी जगह यह जो कन्फ्यूजन है ना यह कन्फ्यूजन देश के लिए आज के समय में जनता इसको एकसेप्ट नहीं करती है आप स्पष्ट रूप से अपनी बात को अपने विचारों को रखिए अगर आप क्या आपके विबिन पहलूँँ पे क्या विचार है उसमें डिलडॉल करते हैं तो वहीं कन्फ्यूज कर देते जनता चलिए तो अब मैं कन्फ्यूजन वाली बात नहीं करता हूं कोई धार्मिक बात नहीं करता हूं सीधे सीधे को सवाल जो पूछना चाहिए उ अधिधर सुरेंद सर आप से चाहिए सुने आगा चला सियासत से जो है वोटर छका न डाले सवाल ये है कमिंग इलेक्षन में ये हुकूमत गिरा न डाले सवाल ये है करीब दो महीने से इस समस्या से जूज रहे हैं तो आज रिपीट कर रहा हूं इसको ये जो टमाटर उतर के नीचे ना आ रहा है कई दिनों से यही टमाटर तुम्हारी चटनी बनाना डाले सवाल ये और एक सवाल और ये जान ले रहा है कुछ चीजें और ले रही है ये मिर्च तीखी अभी एक बड़ा फोटो आया था उसमें एक दिवाल पे मिर्च लगी थी किसी ने बड़ा अच्छा लेखा कि मिर्च में ये खासियत होती कहीं भी लग जाती है ये मिर्च तीखी यहां भी लग सकती है यहां भी लगेगी ये मिर्च तीखी ये जर्द जीरा ये सर्द लहसुन ये कृद्ध अदरक यही मसाला चुनाव को संसना न डाले सवाल ये ह थाजिस को रोका वो शेर बबर पलट के संसद में आ गया है वो शेर बबर तुम्हारी कुर्सी हिला न डाले सवाल ये वो शेर बबर एक द्रस मैंने ये देखा था कि कांगरेश के अद्धक्ष जव तक खड़े रहे जव तक वो बैठने गई रावल जी पहां और एक कुर्सी भी ढूंडी गई और अवेश्वास पर आप मत बोला आपके भी आलत यही हैं मैं बोलूंगा और अवेश्वास प्र पहले जब से सुप्रीम कोट का फैसला आया है जब से सुप्रीम कोट का फैसला आया है कांगरेशी जस्न मना रही हैं मिठाईयों के दौर चल नहीं हैं चम्चे पॉपकॉर्ण की तरह उचल नहीं है पॉपकॉर्ण की तरह उचल ने सुरे राजपू जी कितना धमाल मचाया है बाई कोट ने राहुल को जेल जाने से रोका है प्रदान मंत्री नहीं बनाया है साधारन मेंबर बड़ा या अदग्छ बड़े रहे रावल जब तक बैठ नहीं गए तब तक खडगे जी खड़े रहे तो यह कांगरेशी एक बड़िया बात लाता हूं तारीख और उस पर ज्यान दगना एक ब्यंग है तो कांगरेशी बोला आप भाजपा के बेद नहीं खोलते यह कांगरेशी बोला यह कांगरेशी बोला बाजपा के बेद नहीं खोलते मोधी जी के आगे नड़ा जी भी त नहीं बोलते, मैंने कहा कांगरेशी तुम्हारे भ्रह्म के बादल बहुत गने हैं, भाई मोदी जी तो 2014 से पीए में, राउल जी तो 4 अगस्त 2023 को MP बने सुरेंजी समझ गहें बातों हो, भाई यह, नहीं आप बताइये, अमी से उम्मीद आप भी कर रहे थे, वो भी कर रहे थे, यह कभी कितना पशीना बहाएं, यह कभी कितना पशीना बहाएं, खड़गे जिए कांगरेश के अध्यक्ष हैं, यह बात भी अब उनको हम बताने ज मैं अब लिए दो हुँ धाल कि अलगा हुए दो जवाब यह दरसल ने की अं inward का डरन ही सुन वाई देख बैख हुआ भाई नए जोश में अब की दफा हाह हुई सुन वाइदेख बैख हुआ भाई नए जोश में अप की दफा कहीं कहीं न करदे सफा कहीं न करदे सफा डरी हुई है बाजफा अश्ना का न जब फ्रहा सर्पोर्ट अपने विकास कार नहीं किना रहे हैं राहुल को कोसने के चकर में दिन रात राहुल का नाम जपा राहुल को कोसने के चकर में दिन रात राहुल का नाम जपा कहीं न कर दे सफा, कहीं न कर दे सफा, डरी हुई है भाज़पा असुली जे, ये कांग्रेसी बोला है कि गर जेगा रोज तुम पर, संसद में तुम फसोगे जितना उचल रहे हो, उतना ही तुम धसोगे ओ सावा, ओ सावा मज़ देखो, कि सदमे में सब तुम्हारा घर अब तो दिख रहा है, चेहरे पिहार वाला डर अब तो दिख रहा है, ओ शावा, ओ शावा ओ शावा, ओ शावा, फिर से देखिए जनता है तंग बुरे आपके है ढंग सब जूटी लगे बतियां बुझने लगी है सत्था वाली ये तुम्हारी अब सारी मुंबतियां कहीं न कर दे सफा कहीं न कर दे सफा हाँ दरी हुई है वाजपा कुरसी पे जाके भी कुछ न कर पाओगे किससे बहने हैं कुछ न कर पाओगे जो डराए पडोसी तो डर जाओगे आपकी आद ते ना बदल पाएंगी जो मिलेगा वही आप चर जाओगे जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हें कितने गढ़ बंदन बना लो जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हें अपनी कमियों को ना ढूंड पाए कभी इसलिए जनता ने है नकारा तुम्हें देखो आपको बताओं हम लोग डरने वाले लोग नहीं है डराने वाले लोग हैं अज तक अगर डराया है एक पाकिस्तान के दो पाकिस्तान बनाए गोवा को अपने में शामिल किया सिक्कम को अपने में शामिल किया और जिस चीन की आप बात कर रहे थे जिस चीन की आप बात कर रहे थे कि वहाँ पर लाला लाखे दिखाएंगे हमने उनको जूला नहीं जूलाया मैं कुछ बाते बताता हूँ बीजेपी को और किन-किन चीजों के उम्मीद नहीं है जो हो रहा है वो सुनो आप सर बीजेपी ने सोचा सदस्यता खत्म हुई अब कॉंग्रेस की इज़त धुल जाएगी पर भाजपा को उम्मीद नहीं थी कि रहुल जी की वापसी होगी और मोहबद की दुकान फिर से खुल जाएगी फिर से खुल जाएगी उम्मीद तो ये भी नहीं थी कि महंगाई जैसी चवन्नी बात मुद्दों की लिस्ट में जुड सकती है और इड्डिया गठबंधन की मजबूती देखकर बीजेपी की नींद उड सकती है बीजेपी की नींद उड सकती है क्या पता नाराज साथी भी एक एक कर बिछुडने लग जाएं अभी तो सिर्फ नींद उड रही है हो सकता है इलेक्षन तक तोते उडने लग जाएं भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी एक पंक्ती कहता हूँ बात अच्छी लगा तो समर्थन जरूर करना इसका भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी पर अवकाद दिखाना, बेटे को सेट, दामाद को भेंट जैसी भाषा की उम्मीद भी नहीं रही होगी उम्मीद भी नहीं रही होगी, भाजपा सोच रही होगी कि हवाबाजी से ही काम चल जाएगा पर जनता की उम्मीद पे खरे नहीं उतरे, तो चुनाओं में परिणाम भी उम्मीद के मुताबिक नहीं आएगा बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत आबाद अभी एक खोटा सा वीडियो वाइरल हुआ था, उसमें प्रेस कॉंफरेंस चल लगी है और नितीश जी बार-बार राहूल जी को कह रहा है कि थोड़ा बोल दीजिये ना कि अगुआ बनने का शौक छूटा है नितीश जी का घूट अपमान का वो घोट के ही रह गए सोचते हैं गलती हुई जो कहा बोलने को प्रेस कॉंफरेंस में जो राहूल जी से कह गए राहूल जी तो कुछ भी न बोले रिक्वेस्ट पे भी सभी अर्मान जो थे ॡिल के वो बैह गए आप बोल दीजिये ना थोड़ा बोल दीजिये न प्लीज बोल दीजिए ना कहते हैं रहे हैं प्लीज गोरों नहीं प्रताप ना आघाज नया होगा का से होगा गोरों नहीं प्रताप ना आघाज नया होगा फिर किस तरह से आपका अंजाम नया होगा प्रताब ना आगाज नया होगा फिर किस तरह से आपका हंजाम नया होगा 24 के चुनाओं में विपक्षियों के पास सब काम पुराने रहेंगे नाम नया होगा अच्छा इन लोगों के काम भारती जन्ता पालिटिक कैसे है शोर तो बहुत मसता है ये हो गया वो हो गया लाइन से गिनाएंगे लेकिन एक्चुली होता क्या है वो मैं आपको बता रहा हूं सुरेंजी आपका साथ चाहिए बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस और इस पंक्ति पर आप सब की तालियां जोरदार उठें बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस के जैसे घूंगट में कोई दुलहन हसीन हो ऐसे काम है बस आवाज करती हो खूब लेकिन जो काम करती नहीं हो बिलकुल बहुत खटारा पुरानी कोई मशीन हो ऐसे काम है बस आवाज करती हो खूब लेकिन जो काम करती नहीं हो बिलकुल बहुत खटारा पुरानी कोई मशीन हो ऐसे काम है बस ना बेल बूटे महबतों के ना पेड़ पौधे मुरवतों के के जैसे बंजर उजाड कोई जमीन हो ऐसे काम है बस पढ़े लिखोंसा कोई सली का कोई नतीजा नजर ना आए के बाद दस्वी के पास मेट्रिक जहीन हो ऐसे काम है आपको दो कि बाती पसंद नहीं आरी ति इसरी आजाओ अब चुना प्रचार शुरूई हो चुगा दो तीन चार श्टेटों में चुहाए शिवराज चवांजी आया थे बुंदेल खंड और उन्होंने यह का था के बुंदेल खंड का विकास कांगरेस ने रोका था अब सुनिए भाजपा जूट पर पैर गारती है भाजपा जूट पर पैर गारती है बरतमान में कामजीरों हैं इसलिए गड़े मुद्दे उखारती है वो ही पुराणी वो कैसे वह मामा जी वह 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 मामा जी वह जनता की खवर की इतनी पतली गली राहुल की सदसिता की खवर बीस मिनिट में मिल गई और बुंदेल खंड का बिकास कांग्रेस ने रोका था ये खवर बीस साल बाद मिली भाजपा फिर वही गाना पाकिस्तान ये वह फिर वही गाना नेरू का जमाना कांग्रेस का बहाना बात बात में पाकिस्तान हिंदू मुसल्मान यार पुरानी ही कैसेट बज रही है पुरानी ही कैसेट बाजपा पुरानी ही और एक बात कहता हूं समझ में आज़ा तो हो करके पुरानी ही कैसेट बजा रही है भाई उसमें कुछ नए जुमलेई बना लो वो मेक इन इंडिया किस काम आ रही है पुरानी ही है कि इस बार वही तीन पात ढाक एक मुआबरा आप समझते होंगे ढाक के तीन पात इस बार वही तीन पात ढाक करोगे तुम नए जुमले तक तो गड़ नहीं पा रही हो विकास क्या और अन्त में मैं यही कौँगा चारो और तरह तरह दंगों की भजीते नहीं बचा सके और तारी बजाना तुम और किसको कहां बचाओगे तुम अपने लाए हुए चीते नहीं बचाओगे और यही सच है और मों सचाने वाला है असली चेहरा यही है सब्सक्राइब युवापीडी का है सच के लिए देश डूबा डूबा कांगरेस के बादों में कूब लूटा लूटा इनकी फरेभी बातों ने दम जिसके पसीने में चपन इन्ची सीने में देश में तरक्की की फसलें जिसने बोधी मूधी Lei कुछ नहीं कह रहा आप बिलकुल बढ़िया कहरे रहां बस मूधी कीज़ गूदी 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 मूदी गूदी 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 इसरा सब्सक्रियस लाहूली जी विद्यजों में जाकर बड़ी प्लानिंग करे, गलत टाकिंग करे, संसद में चलाएं अखियां कभी, अभी स्लीपिंग करे, वो किस प्लाइंग करे, ऐसे ही इशारों से, दूर हैं किनारों से, हरकतों को देख कर सारी जनता रोदी, इंदिया पे नाम रख देने से, ना कुछ होना सुनो, है बस रोना सुनो, ब्रष्टाचारी मिले हैं आपस में, ना कुछ पाना सुनो, है बस खोना सुनो, अरे खामों खाँ है चकर में, कोई न जिसके ठककर में, फिर से यंगा में के लिए तयार, खामखा है चक्कर में कोई न जिसके ठक्कर में जिसने धंग से अप पोजीशन की इजद्धो दी मोदी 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 हाँ बस्ती की पैरोडी सुनिये साथ और आपके चेरो पे मुस्कुराट की गारंटी है सुनियेगा के बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहुल थोड़ी धीर धरो कभी लाल किले से भाशन होगा राहुल थोड़ी धीर धरो बोले और क्या होगा के इंडिया गेट पे अगले बरस हम जनगन मन गाएंगे चैब भी जन्वरी को के अगले इंडिया गेट पे अगले बरस हम जनगन मन गाएंगे चीफ गेष्ट सिरी बाइडन होंगे, पुतिन भी संग आएंगे नए वाला संसद भवन होगा, राहुल थोड़ी धीर धरो नए वाला संसद भवन होगा, राहुल थोड़ी धीर धरो बोले कैसे जीतेंगे, केजु ममता लालू टीपू सब हैं अपने साथ उद्धव के संग नितिस चलेंगे सब से आगे हाथ और पंजे के संग जन जन होगा राहुल थोड़ी धीर धरो और एक बात और कहीं मैंने, फील कैसी आती है फील, मैंने फील बताईए पीछे पीछे कैबिनेट और आगे आप चलोगे पीछे पीछे कैबिनेट और आगे आप चलोगे रोज रोज फीते काटोगे, मन की बात करोगे, हाथों में भारत रतन होगा, राहू थोड़ी भीर धरे। काशी जाकर भोले बाबा का दर्शन कर आना, और शिरी शाम प्रेभू का किर्तन होगा, राहू थोड़ी धीर धरे। बहू मत से तुम्हारा मिलन होगा, राहू जी थोड़ी धीर धरे। इन्हों ने तो राहूल जी पर भविश्वानी कर दी, एक भविश्वानी राहूल जी पर ओर है, वो आप सुनो, आपको आनन्द आएगा। सजा हुई, बाहर गए, रोक लगी, अंदर आए, फिर बाहर हो गए तो उनका दिल क्या कहेगा। 24 तक प्राब्लम सॉल्व होगी कि ये इनकमिंग आउट गोइंग लगा रहेगा। ये लगा रहेगा, आप बड़ा दम भर रहे थे कि वोटिंग में एकता दिखाएंगे, यहां साथियों ने पहले ही मौके पर गोली दे दी, बाद में क्या-क्या गुल खिलाएंगे। बाद में क्या-क्या गुन खिलाएंगे, अच्छे एक बात आपको बताता हूँ, बड़ी मज़दार बात है जी, नेताओं के फॉलोवर्स होते हैं, लेकिन राहुल जी के फैंस हैं, उनके फैंस हैं, मैं बता रहूँ आपको, ये नई थे तो मजा नहीं आ रहा था, उनके आते ही फैंस का चहरा खिल गया, भाई ने एक बाशन क्या दिया, लोगों को कितना मसाला मिल गया, कितना कितना मसाला मिल गया, राहुल जी का तो ठीक है, पर दूसरे नेताओं को खामियाजा भरना पड़ रहा है, सोचा था ये आएंगे तो हम अटेक करेंगे, या तो पह और के बाई कबाया अपना याद करना और धिवेंड करना पड़ रहा है उन्होंने कहा था भाशन से भूकम पाएगा, अ उनके भाशन से बूकम पाएगा, अभी तो पूरा गठ बंधन हिलेगा, जब पी देना, आँख मारना, फलाइंग किस तो देख लिया, भगवान जा इसा है मित्र बिल्कुल सही कई महब्बत की दुकान में महब्बती देखने को मिलेगी जहां पर एक बड़ा सा पुराना सा गाना था कि आचल के तुझे मैं लेके चलू इस ऐसे गगन के तले जहां गम भी नहूं आसू भी नहूं बस प्यार ही प्यार पले यह राहूल जी का गाना है ये महब्बत की दुकान है और आगे आने वाले समय में सब लोगों को ऐसे गगन के तले ले जाएंगे जहां मणीपूर नही क्ये कर लेते गुपाल जी नहीं पड़ती है परस एक पर सिर्फ बातों के बताशे पैकती है बाजपा सिर्फ बातों के बताशे फेकती है भाजपा, राजनीतिक रोटियां बस सेकती है भाजपा, ध्यान बगुला भगत बन, गिध दृष्टी से सदा, किसी तरह गद्धी मिले ये देखती है भाजपा किस तरह गद्धी मिले ये देखती है भाजपा, ये बार बार सहब कह रहे थे किसी फ्लाइंग, फ्लाइंग, किसी पता नहीं कहा क्या अंडबन, मैं एक छंद देता हूं सुनियेगा, ये इंडिया की भी चर्चा कर रहे थे, जीतने के लिए साम दाम दंड भेध होगा, फिर लोक तंतर का खयाल कब लाओगे, प्रस्टन है, जीतने के लिए साम दाम दंड भेध होगा, फिर लोक तंतर का खयाल कब लाओगे, राहुल जी के पीछे हाथ धोके ही पड़े रहे तो देश को समस्याओं का हल कब दिलाओगे, देश को समस्याओं का हल कब दिलाओगे, कह कहा कहा कौन कौन फ्लाइंग करेगा और किस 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 पे सवाल यू उठाओगे चाहे जितना लगालो जोर कुछ होगा नहीं 24 में इंडिया को रोक नहीं पाओगी किया इससमें नो आज रोक ना है इन्हें नाम बदलने से कुछ नहीं होगा हम थो बारत के इंडिया के साहरे बिल्कुल सही बात है沐 और यह जो इंडिया बनी है он होग यह कोछ सेयर सुना करके जित्ती तालियां बच्ची हों सब बजा लेना क्योंकि इसके वाश्चों खत्रा मन में कुछ के डल होजी कुछ अंदर से मैकाले हैं गट बंधन के नए दौर में काफी गड़बड जाले हैं अब जो बात हमारे गोपाल भाई साब कह रहे तो मैं उसी बात को नए अंदाज में कहता हूं नाम इंडिया रखकर कोई आर्या वर्त नहीं होता जरा इशारे देखो लक्षण अब भी इटिली वाले हैं जरा इशारे देखो अब भी लक्षण इटिली वाले हैं उन्जा घरत जन्पत के पास है अच्छा मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद मिसरा सुनो तुकला के मुझ से मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद गट बंधन के सारे योद्धा सच में बड़े निराले हैं गट बंधन के सारे योद्धा सच में बड़े निराले हैं दोशेर और सिंदीजे फिर आपके जवाब मेरे गाउं के बूढ़े कहते हैं गट बंधन अच्छा है नई लड़के तो मोधी मोधी कर रहें बहुत शुक्रिया और सेरे आफिर और इसको दूर कर लीजेगा कि ताल मेल की कमी नजर आती है सर जी आपस में ताल मेल की कमी नजर आती है सर जी आपस में ऐसे तो 24 चुनाओं में राज तिलक के लाले बहुत बहुत शुक्रिया दो नाइने सुन लीजे फहमिदार याज ने लिखी थी मैंने नहीं कुछ लोग तुम्हें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने रहजन चोरों को कहते हैं यो बात आगी मोदीजी वाली इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहां हो सकता है कुछ लोग तुम्हें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहां हो सकता है कुछ और तो अकसर होता है पर इसका जवाब सुन लिजे इंडिया से पर हम इस पल में जिन्दा है ये पल हम में जिन्दा है ये वक्त नहीं फिर आएगा तुम अपनी करनी कर गुजरो जो होगा देखा जाए क्या बाता है तो इतना कह रहा हूं नाम बदलने से खुछ हुआ है आजी सदार जी आप सौगत कर रहे हैं सर मैं करूंगा दरसल क्या है आज कर लोग बेवफा बहुत हो गया है अब गोपाल जी तब का इसारा कर गए थे अब लोटे मैं इंतजार में बूड़ा हो गया हूं लग नहीं रहे लेकिन आप बूड़े हैं सर अभी राजबुजी आपके संदीप दीक्षित जी ने एक बात कही पत्रकार ने पूछा गठमंदन के बारे में तो उन्होंने का जेका वो जंगल की तरह से है जिसमें आती भी होते हैं सेर भी होते हैं और गीदर भी होते हैं और केजरी वाल कि आप पाइटी को दम गीदर भी नहीं मानते हैं यह यह कहा उन्हें बैसे बात यह ताली की थी पर तुम कब बजाओगे मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूँ मेरी कही बात फलेगी मैंने इसी सो में कह दिया था कांगरेस और आप पार्टी में सबसे पहले जूतों में दाले बटेगी कि यह ना को अभ कुछ को मानकार मुचा झानते हो घैने जंगल में और जंगल में है अधे को इंग वूचप दॉच्छ कुदको शेर मानकार मुचे तांते हो चलो आप पार्टी को दो गीधड़ मी नहीं माने पर बाकिस लोगड़ ही मानते हो कर इसख कर जो पाजी तो भाई एकटी होने का पाल तो रहे हो घमंड अब इसमें एक सब्दा आएगा फलाने वू समझे लेना में कहा कह रहा हूं एकटे होने का पाल तो रहे हो घमंड क्या सेर का सिकार कर लेगा ये फलानों का जुंड भजपा लुक लुक कांगरेश धुक-दुक कांगरेश धुक दुक, भाजपाप पपजी और कांगरेश फेस्टुक बताता हूं कैसे खेल नकली लेकन रेजल्ट असली है खेल नकली लेकन रेजल्ट असली है पपजी पर तो साधी बिवा होने लग गए लेकिन फेस्टुक पर तो पता ही नहीं चलना है कि यह बबलू है, कि बबली है अच्छा है रही बात गठबंदन की तो वो मजधार में है सर अगर मैं सुरू आत में ओपनर को ज्यादा टाइम बिलता है मैं एक मिनट लेता हूं मैं ने सब्द लिया है, एक नाव में तीन बेठेते एक शियादा था, एक बन्दल था, एक उंट था शियादे ने सुभाब के अनुसार बंदल को उंख ली की बंदल सुभाब के अनुरू नूट पर जा बैठा उंट सुबाब से करवट ले गया और नाप डूब गई तो इस बात का ध्यान रखना गटबंधन की नहप मजदार में हैं दूर दूर तक जमी नहीं है और कांगरेज में भी श्याणों की कमी नहीं है वाँ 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 मैं लाष्ट मरे कहता हूँ मैं फल जोतिष का जोतिषी हूँ ताली वजाणा को पल जी रंसे एप्याव जोतिषी हूँ चौबीस में यद गठ बंदन गोता खायगा तो देख ले ना उसे कोई कांगरेशी शाणा रभाएगा मैं आपने कहा कॉंग्रेस में स्यानों की कमीनिये जरा स्यानिये की उनकी डेफिनेशन तो बता दो अभी उंगली करी थी सुनी नहीं थी क्या पहली चीज तो उन्होंने गडबंधन की बात कर दी बना कैसे तो लोग कहते हैं कि फिराक ने कहा था और फिराक का नाम रगुपती सहाय था कोई मौमिन खान नहीं थे पहले बता तो ठीक है कि सरजमीने हिंद पर अक्वाम आलम के फिराक काफिले बस्ते गए हिंदुस्ता ब पॉसदार जी कभी हैं तो कभी के रूप में जबाब दे रहे हैं दूसरा आपने का फलित जोट्सी हो तो आपके अंदर तो वही मोदी वाला हैंकार आ गया कि मुझसे मोहताथ होके गुफ्तगू करना मेरा सिलसिला अल्ला मिया तक है अल्ला मिया कभी मोदी जी हो गए क्य गटबंधन तो अभी तक एक है लेकिन आप यह जो इनका गटबंधन है जिनकी तरह बाप बैठे हो इनके गटबंधन ने अभी चार दिन पहले एक पार्टी भाग गई 38 थी 37 रहे गई मनिपूर वाली एक पार्टी कुकी नेशनल अलाइंस जो है वो भाग गया तो नाव में इनकी छेद हो रहा है 24 के चुनाओं में आपको यही बात कहनी पड़ेगी लेकिन आप हमारी तरफ से कहो गई गट बंदन जो गट बंदन है वो पूरी तरह से अगर पिछला इतिहास अगर आप देखेंगे तो ठक बंदन के अलावा कुछ नहीं है गोपाल जी आज मुझे आपको सचेत करने के लिए बिठाए गया नहीं मैं कांग्रेस की तरफ हूँ आज और मैं सही मुद्व पर इतना क्यों इसके चारों बोलते है इसके दिल है कि मानता नहीं मैं कभी हो तो संतुल बनाने ज़रूरी है सुने गोपाल जी जादा कॉंफिटेंस पर रहना भी नहीं चाहिए और मेरे युवा साथियों बहुत अच्छा गाना है इंजॉय करना और आपको पहली बार लगेगा कि राजनीती में भी इंजॉय होता है अब सुना राय बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी लिके ले लो लिके ले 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 राय बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी अब ना जादा अहम में बहना मत्मोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा रे अगे जो लाइन आगी पूरा अंगा मा अब ना सादा अहम में बहना मत्मोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा रे हाई जटका, ओए जटका, ओए जटका, जटका अरे जटका लगा रे, मोदी जी की सरकार में, जटका लगा रे, मोदी जी की सरकार में, जटका लगा तगडा, लगा जटका लगा हाई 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 जटका लगा रे, रोज नहीं मिस्टेक है जी, बादा प्रोमिस फेक है जी, है खड़े काठके घोडे की तरह मुश्किल में बाजार देखो महगाई की मार देखो पड़ रही पीठ पे गोडे की तरह गट बंधन को है मौका अब मार रही है चोका जितनी गल्ती करोगे उसका लाब इनको मिलेगा इस अरे देखो आप गट बंधन को को एक मौका अब मार रही है चौका फिर मत कहना जनता ने क्यों दिया दगारे अर जटका लगारे मोदी जी की सरकार में साफ़ान रहिए जटका जटका लग सकता आपको देखो मोदी जी और हमारी सरकार जो भी है पूरी तरह से सरकार जनता के समवाद के साथ काम करती है अगर पिछले देड़ मैंने के काम को देखें जब नौ साल पूरे हुए थे जिस तरह से एक-एक कारेकरता एक-एक पदादिकारी एक-एक मंत्री एक-एक MP काम कर रहे हैं उनसे समवाद कर रहे हैं और यहीं बात स्ट्रेटेजी के रूप में हम 2024 के लिए आगे लेके जाएंगे एक मेरे मित्र ने कविता लिखी थी मैं दो दोहा सुना देता हूं आम आदमी की अगर नहीं सुनोगे बात तो जनता ही समझा देगी क्या है अपनी ओका अब गोपाल जी को मैं सिरफ एक साहित्तिक माध्यम से जबाब दे रहा हूं कि जब कष्टी साबितो सालिम थी साहिल की तमन्ना किसको थी जब कष्टी यानि मोदी जब 14 वाले मोदी जी 19 वाले थे जब कष्टी साबितो सालिम थी साहिल की तमन्ना किसको थी अब ऐसी शिक हो गई है महंगाई की मार है दूपती सरकार है महिलाए नगन होकर के क्या वो हो रहा है मणिपूर में आपके सामने कह नहीं सकते इन बच्चों के सामने पूरा देश चर्मसार है और मोदी जी को हैंकार है और किसी को ब Bonoان हो तो ठीक नहीं मैं खरू शुरू तो हिंसा बन जागा चल शुरू और कहरा था मोदी जी का नाम निया तो क्या पता है कि यढाँ वहां सारे नहीं जा हां में ये आवाज है अं और या हम inhib सारे जाहां में ये आवाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद अरे सारे देशवासियों को मोदी जी पे नाज है सारे देशवासियों को मोदी जी पे नाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद के कहती है दुनिया ये सारी हो रही चर्चा तुम्हारी एक मोदी हाँ हाँ मोदी सब पे है भारी अरे आपके ही सर पे तो चौबिस का ताज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद कितने फूसे अगरवाल साब के यहां वहां दूसरा सुनो के राम का मंदिर बना के धारा सत्तर को हटा के घर में दुश्मन हाँ जी दुश्मन को यूं हरा के आपने बचाई ये भारत की लाज है आपने बचाई ये भारत की लाज है मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद यहां वहां सारे जहां में ये आवाज है यहां वहां सारे बहुत नजदीक से भी देखने पर बड़ी से बड़ी चीज भी छोटी दिखाई देती है गठबंदन की एक पार्टी है आमादमी पार्टी बाजपा के कई नेताओं को मैंने सुना उनको कह रहें जी सुपारी जैसी पार्टी है इस सुपारी ने 2015 से चैलेंज ले रखा है तूट तो रही नहीं जबड़े में दर्द अलग दे रखा है दर्द अलग दे रखा है दिल्ली हो या पंजाब इसी सुपारी के चक्कर में भाजपा अपना वजूद खो रही है देखिएगा कहीं ये सुपारी चुइंगन तो नहीं आठ साल से चबाए जा रहे हैं खतमी नहीं हो रही है और एक पंक्ती देता हूँ आप सब तरक के बच्चे हैं उसको पकड़ना आप कोई खतमी नहीं हो रही है छोटी चीजों को हलके में नहीं लेना चाहिए वरना परिणाम बाद में नजर आता है आदमी पहाड पर तो बैठ सकता है पर छोटी सी सुई पर नहीं बैठ पाता है छोटी सी सुई पर नहीं बैठ पाता है आपको ज्यादा वोट मिले अभी ये दिल्ली वाले मुद्दे पर आपको ज्यादा वोट मिले वो तो मिल नहीं थे क्योंकि संख्या के आधार पे आप बड़े हैं पर ये भी तो सच है कि इत्ती सी पार्टी के पक्ष में भी एक सो तीन वोट पड़े हैं और एक तथ्य बताता हूँ बहुत आनंदा है आपको सुनके भाजपा ने तो मजाक उड़ा दिया जबकि 24 में सीधी लड़ाई भी नहीं है और NDA में जिन जिन को शामिल किया है उनमें से कई पार्टियां तो सुपारी की एक चोथाई भी नहीं है सुपारी की एक चोथाई भी नहीं है और अंतिम पंति दे रहा हूँ पार्टी छोटी है तो क्या हुआ पॉलिटिक्स में किसी को इग्नोर नहीं किया जाता है चीटी हाती की सून में घुस जाए तो हाती भी परेशान हो जाता है बहुत भी धन्यवाद बहुत आवाद देखें हमारी लड़ाई ना आप से ना कॉंग्रेस से ना किसी अपोजिशन के और किसी पार्टी से इनकी आपस की लड़ाई है इन में पहले तै होने दिजे कि कौन सुपारी है कौन आती है कौन चीटी है तब फिर हमारे सामने लड माजू भी बहुत हैं सर भी बहुत और चलते ही चलो के अब डेरे मंजिल पर ही डाले जाएंगे क्या बात बढ़िया बहुत बढ़िया कमल नाज जी को देखा आपने वो शरन में पहुच गए उनके तो मैं कॉंग्रेस से मुखातिफ होता हूं कि बागेश्वर सरकार का दामन थामे तो अंग निकले हैं नतमस तक दिख रहे हैं डाले भगवा सा रंग निकले हैं कमल खुलाने वाले के संग निकले हैं ढूबा घंशूजन है तो मैं आधर्णी से पूछना चाहता हूं कि कमल जी की कंग्रेस दिरेंदर सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मनथन करेंगे क्या कमल जी की कांग्रेस मैं पूछ रहा हूं कमल जी की कॉंग्रेस दिरेंदर सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मन्थन करेंगे क्या या चुनाव जीतने की रणनीती है हुजूर जूट मूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या जूट मूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या सिर्फ हिंदूओं को भर्माने का ही सोच है या सच यहां मन से समर्पन करेंगे क्या निता जी बताईए कि वोट पाने के लिए ही आप हिंदू राष्ट का समर्थन करेंगे यहाँ यह भाई देश का धर्म सम्मिधान है भारत एक संविधान के से संपन्न रास्ट है हमारे देश का धर्म संविधान है सबसे बड़ी बात ये कि हमारे देश का धर्म संविधान है और भगवा रंग भगवा रंग किसी की बपोती नहीं है बगवा रंग संती का प्रेम महबत संततु का सुफिज्म का प्रती इसलिए रंगों की राज़ नीति मंच पर नहीं होनी चाहिए कमल नाज जी भी आध्यात्मिक हैं आप भी आध्यात्मिक हो और हम भी आध्यात्मिक हैं आध्यात्मिक राष्ट की तरफ चलिए सम्मेधानिक राष्ट की तरफ चलिए बागी सब बात हैं हिंदू और मुसल्मान की मत कीजिए लेकिन बजरन बली को गालिया देंगे एक जग आप स्पश्ट रूप से अपनी बात को अपने विचारों को रखिए अगर आप क्या आपके विबिन पहलों पे क्या विचार है उसमें डिल्डॉल करते हैं तो वहीं कन्फ्यूज कर देते हैं चलिए तो अब मैं कन्फ्यूजन वाली बात नहीं करता हूं कोई धार्मिक बात और गजल के मार्फत कहता हूं तो आपकी तबज्यों चाहिए दाद तो मिलेगी नहीं दाद इधर सुरेंसर आप से चाहिए सुनिया है चला सियासत से जो है वोटर च्छका न डाले सवाल ये है हाँ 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 चला सियासत से जो है वोटर च्छका न डाले सवाल ये है कमिंग इलेक्शन में ये हुकूमत गिरा न डाले सवाल ये है और एक शेर पूरे देश का बहुत दिन हो गए करीब दो महीने से इस समस्या से जूज रहे हैं कई दिनों से यह जो टमाटर उतर के नीचे ना आ रहा है कई दिनों से यही टमाटर तुम्हारी चटनी बनाना डाले सवाल ये है यही तमाटर तुम्हारी चटनी बनाना डाले और एक सवाल और भी ऐसे टमाटर ही नहीं जान ले रहा है कुछ चीजें और ले रही है यह मिर्च तीखी अभी एक बड़ा फोटो आया था उसमें दिवाल पे मिर्च लगी थी किसी ने बड़ा अच्छा लिखा कि मिर्च में यह खासियत होती कहीं भी लग जाती है मिर्च नीख है Woah व Hai यहाँ भी लगेगी यह मिर्च थीखी यह जड़ जीरा आटkę सुर्द ल किल वहाइस की यही मसाला चुनावा को संसना डाले सवाल है था जिस को रोका वो शेर बबर पलट के संसद में आ गया है वो शेर बबर तुम्हारी कुर्सी हिला न डाले सवाल यह वो शेर बबर एक द्रस मैंने यह देखा था कि कांगरेश के अध्रक्ष जब तक कड़े रहे जब तक के वो बैठने गए रावल जी पहां और एक कुर्सी भी ढूंडी गई और अविस्वाज पर आप मत बोला आपके वी आलत यही हैं मैं बोलूगा और अविस्वाज प्रस्ताप पर भी कुछ में कहूंगा अब सुनिए तेरा जवाब है पहले जब से सुप्रीम कोट का फैसला आया है कांगरेसी जस्न मना रही है मिठाईयों के दोर चल रही है चमचे पॉपकॉर्ण की तरह उचल रही है कितना दमाल मचाया है बाई कोट ने राहुल को जेल जाने से रोका है प्रदान मंत्री नहीं बनाया है साधारन मेंबर बड़ा या अदक्ष बड़े रही रावल जब तक बैठ नहीं गए तब तक खडगे जी खड़े रही तो यह कांगरेशी एक बड़िया बात लाता हूं तारीख और उस पर ज्यान दखना एक भ्यंग है तो कांगरेशी बोला आप भाजपा के बेद नहीं खोलते यह कांगरेशी बोला यह कांगरेशी बोला बाजपा के बेद नहीं खोलते मोदी जी के आगे नड़ा जी भी त नहीं बोलते मैंने कहा कंग्रेसी तुम्हारे भ्रम के बादल बहुत गने है बहुत बाई मोधी बहुत अच्छे सुरेंजी समझ गए बातों बाई ये नहीं आप बताईए अमी से उम्मीद आप भी कर रहे थे वो भी कर रहे थे ये कभी कितना पशीना बहाएं ये कभी कितना पशीना बहाएं हैं खड़गे जी कांगरेस के अध्यक्च हैं ये बात भी अब उनको हम बतान सुरेन जी मैं हूँ अभी मैं कुछ मिनट हूँ और उनको जवाब मैं देता हूँ यह दरसल निकी अंदर का डरबूल रहा है हुई सुनुवाई देखो बैख हुआ भाई नये जोश में अब की दफा कहीं न कर दे सफा कहीं न कर दे सफा और ये कर गा रहे हैं अपने विकास कार नहीं की ना रहे राहुल को कोसने के चकर में दिन रात राहुल का नाम जपा कहीं न कर दे सफा कहीं न कर दे सफा हाँ डरी हुई है भाज़ता हाँ सुलीजे यह कांग्रेसी बोल ला है कि गर जेगा रोज तुम पर संसद में तुम फसोगे जितना उचल रहे हो उतना ही तुम धसोगे ओ सावा कि सदमे में सब तुम्हारा घर अब तो दिख रहा है चेहरे पे हार वाला डर अब तो दिख रहा है ओ शावा ओ शावा ओ शावा फिर से देखिए जनता है तंग बुरे आपके है ढंग सब जूटी लगे बतियां बुझने लगी है सतावालिये तुम्हारी अब सारी मोंबतियां कहीं न कर दे सफा कहीं न कर दे सफा कुरसी पे जाके भी कुछ न कर पाओगे कुरसी पे जाके भी कुछ न कर पाओगे जो डराए पडोसी तो डर जाओगे आपकी आद तेना बदल पाएंगी जो मिलेगा वही आप चर जाओगे जो मिलेगा वही आप चर जाओगे जो मिलेगा वही आप चर जाओगे और सुनिए जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हें कितने गढ़ बंदन बना लो जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हें ना एजंडा जिताए ना नारा तुम्हें अपनी कमियों को ना ढूंड पाए कभी इसलिए जनता ने है नकारा तुम्हें इसलिए जनता ने है नकारा तुम्हें देखो आपको बताओं हम लोग डरने वाले लोग नहीं हैं डराने वाले लोग हैं सुन लिजिए आज तक अगर डराया है एक पाकिस्तान के दो पाकिस्तान बनाए गोवा को अपने में शामिल किया सिक्कम को अपने में शामिल किया और जिस चीन की आप बात कर रहे थे जिस चीन की आप बात कर रहे थे कि वहाँ पे लाला लाखे दिखाएंगे हमने उनको जूला नहीं जूलाया मैं कुछ बाते बताता हूँ बीजेपी को और किन किन चीजों के उम्मीद नहीं है जो हो रहा है वो सुनो आप सर बीजेपी ने सोचा सदस्यता खत्म हुई अब कॉंग्रेस की इज़त धुल जाएगी पर भाजपा को उम्मीद नहीं थी कि रहुल जी की वापसी होगी और मोहबद की दुकान फिर से खुल जाएगी फिर से खुल जाएगी उम्मीद तो ये भी नहीं थी कि महंगाई जैसी चवन्नी बात मुद्दों की लिस्ट में जुड सकती है और इड्डिया गठबंधन की मजबूती देखकर बीजेपी की नींद उड सकती है बीजेपी की नींद उड सकती है क्या पता नाराज साथी भी एक एक कर बिछुडने लग जाएं अभी तो सिर्फ नींद उड रही है हो सकता है इलेक्षन तक तोते उडने लग जाएं भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी एक पंक्ती कहता हूँ बात अच्छी लगा तो समर्थन जरूर करना इसका भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी पर अवकाद दिखाना, बेटे को सेट, दामाद को भेंट जैसी भाषा की उम्मीद भी नहीं रही होगी उम्मीद भी नहीं रही होगी, भाजपा सोच रही होगी कि हवाबाजी से ही काम चल जाएगा पर जनता की उम्मीद पे खरे नहीं उतरे, तो चुनाओं में परिणाम भी उम्मीद के मुताबिक नहीं आएगा बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत आबाद अभी एक खोटा सा वीडियो वाइरल हुआ था, उसमें प्रेस कॉंफरेंस चल लगी है और नितीज जी बार-बार राहूल जी को कह रहा है कि थोड़ा बोल दीजिये ना कि अगुआ बनने का शौक छूटा है नितीज जी का घूट अपमान का वो घोट के ही रह गए सोचते हैं गलती हुई जो कहा बोलने को प्रेस कॉंफरेंस में जो राहूल जी से कह गए राहूल जी तो कुछ भी न बोले रिक्वेस्ट पे भी सभी अर्मान जो थे दिल के वो बह गए आप बोल दीजीए ना धोड़ा बोल दीजिये ना प्लीज बोल दीजिए ना कहते हैं रहते हैं गोरों नहीं प्रताप ना आघाज नया होगा फिर किस तरह से आपका अंजाम नया होगा के पास सब काम पुराने रहेंगे नाम नया होगा अचा इन लोगों के काम भारती जनता पालिटिक कैसे हैं शोर तो बहुत मस्ता है यह हो गया वह हो गया लाइन से गिनाएंगे लेकिन एक्चुली होता क्या है वह मैं आपको बता रहा हूं सुरेंजी आपका साथ साथ चाहि हैं बस और इस पंक्ति पर आप सब की तालियां जोरदार उठें बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम हैं बस के जैसे घूंगट में कोई दुलहन हसीन हो ऐसे काम हैं बस आवाज करती हो खूब लेकिन जो काम करती नहीं हो बिल्कुल बहुत घटारा पुरानी कोई मशीन हो ऐसे काम हैं बस आवाज करती हो खूब लेकिन जो काम करती नहीं हो बिल्कुल बहुत खटारा पुरानी कोई मशीन हो ऐसे काम है बस ना बेल बूटे महबबतों के, ना पेड़ पौधे मुरवतों के, के जैसे बंजर, उजाड कोई, जमीन हो, ऐसे काम है बस पढ़े लिखोंसा कोई सली का कोई नतीजा नजर ना आए के बाद, पढ़े लिखोंसा कोई सली का कोई नतीजा नजर ना आए, के बाद दस्वी के पास मैट्रिक जहीन हो, ऐसे काम है अब इजी हमारे बात है बहुत बढ़िया आपको तो इसकी बाती पसंद नहीं आ रही तो इधर ही आजाओ आजाओ अब चुना प्रजार सुरू ही हो चुगा है, दो तीन चार इस्टेटों में, चुहाए, सिवराच चवान जी आए थे बुंदेल खंड, और उन्होंने ये का था, के बुंदेल खंड का बिकास कांगरेस ने रोका था, अब सुनिये, भाजपा जूट पर पैरगारती है, बरतमान में काम जीरो हैं, इसलिए गड़े मुद्दे उखारती है, वो ही पुराणी, वो कैसे ट, वाह, मामा जी वाह, वाह, मामा जी वाह, जनता की खवर की इतनी पतली गली, राहुल की सद्सिता की खवर 20 मिनिट में मिल गई, और बुंदेल खंड का बिकास कांगरेस ने रोका था, ये खवर 20 साल बाद मिली, बाद है, पाकिस्तान ये वो, फिर वही खाना, नेरू का जमाना, कांगरेस का बहाना, बात बात में पाकिस्तान, हिंदू, मुसल्मान, यार, पुरानी ही कैसेट बज रही है, पुरानी ही कैसेट, बाज़ पा, पुरानी ही, और एक बात कहता हूं, समझ में आज़ा तो हो करके, पुरानी ही कैसेट बजा रही है, भाई, उसमें कुछ नए जमलेई बना लो, वो मेक इन इंडिया किस काम आ रही है, बहुत की नेम की, बोलें किसका मारे है इस बार वही तीन पात ठाक ओ एक मुआबरा है ना आप समझते होंगे धाक के तीन पात इस बार वही तीन पात ठाक करोगे तुम नए जुमले तक तो गड़ नहीं पा रही हो विकास क्या खाक करोगे और अन्त में मैं यही कऊंगा चारों और तरह तरह दंगों की भजीते नहीं बचा सके और ताड़ी बजाना तुम और किसको कहां बचाओगे तुम अपने लाए हुए चीते नहीं बचाओगे और यही सच है और वो सचाने वाला है असली चेहरा यही है सब्सक्राइब युवापीडी का इस सच के लिए देश डूबा डूबा कांगरेस के बादों में खूब लूटा लूटा इनकी फरेभी बातों ने दम जिसके पसीने में चपन इन्ची सीने में देश में तरक्की की फसलें जिसने बोधी मोदि मोदी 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 कुछ नहीं कह रहा है आप बिल्कुल बढ़िया कह रहे है आप स्मोदी के जिसका गोधी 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 राहुल जी विदेशों में जाकर बड़ी प्लानिंग करे गलट टाकिंग करे संसद में चलाएं अखियां कभी अभी स्लीपिंग करे वो किस फ्लाइंग करे ऐसे ही इशारों से दूर है किनारों से हरकतों को देख कर सारी जनतारों दी मोधी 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 हाँ इंदिया पे नाम रख देने से ना कुछ होना सुनो है बस रोना सुनो ब्रश्टाचारी मिले हैं आपस में ना कुछ पाना सुनो है बस खोना सुनो अरे खाम खाहे चकर में कोई ना जिसके ठकर में फिर से अंगा में के लिए त्यार खामखा है चकर में कोई न जिसके ठकर में जिसने धंग से अपोजीशन की इजद्धो दी मोदी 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 हाँ बस्ती की पैरोडी सुनिया साथ और आपके चेरे पर मुस्कुराट की गारंटी है के बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो कभी लाल किले से भाशन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो बोले और क्या होगा के इंडिया गेट पे अगले बरस हम जनगन मन गाएंगे चीफ गेष्ट सिरी बाइडन होंगे पुतिन भी संग आएंगे नए वाला संसद भवन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो और नए वाला संसद भवन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो बोले कैसे जीतेंगे के केजू ममता लालू टीपू सब हैं अपने साथ उद्धव के संग नितिस चलेंगे सबसे आगे हाथ और पंजे के संग जन जन होगा राहूल थोड़ी धरो और एक बात और कहीं मैंने फील कैसी आती है फील मैंने फील बताई पीछे पीछे कैबिनेट और आगे आप चलोगे रोज रोज फीते काटोगे मन की बात करोगे हाथों में भारत रतन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो अंतिम और सुल्व साहब एक राय विशेस दिये मैंने उनको के जीत के तुम सबसे पहले शिरिधाम अयोध्या जाना काशी जाकर भोले बाबा का दर्शन कर आना और शिरिशाम प्रेभू का किर्तन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहूल जी थोड़ी धीर धरो इन्हों ने तो राहूल जी पर भविश्वानी कर दी एक भविश्वानी राहूल जी पर और है वो आप सुनो आपको आनन्द आएगा सजा हुई बाहर गए रोक लगी अंदर आए फिर बाहर हो गए तो उनका दिल क्या कहेगा 24 तक प्रॉब्लम सॉल्व होगी कि ये इनकमिंग आउट गोइंग लगा रहेगा ये लगा रहेगा आप बड़ा दम भर रहे थे कि वोटिंग में एकता दिखाएंगे यहां सात्यों ने पहले ही मौके पर गोली दे दी बाद में क्या क्या गुल खिलाएंगे लेकिन राहूल जी के फेंस हैं उनके फेंस हैं बटा रहू आपको ये नई थे तो मजा नहीं आ रहा था उनके आते ही फैंस का चहरा खिल गया भाई ने एक बाशन क्या दिया लोगों को कितना मसाला मिल गया कितना कितना मसाला मिल गया राहुल जी का तो ठीक है पर दूसरे नेताओं को खामियाजा भरना पड़ रहा है सोचा था ये आएंगे तो हम अटेक करेंगे यहां तो पहले ही दिन से डिफेंड करना पड़ रहा है डिफेंड करना पड़ रहा है और इनका पुराना बयान याद करना डिफेंड करना पड़ रहा है उन्होंने कहा था भाशन से भूकम पाएगा उनके भाशन से उन्होंने का था उनके भाशन से भूकम पाएगा अभी तो पूरा गठबंधन हिलेगा जप्पी देना आँख मारना फ्लाइंग किस तो देख लिया भगवान जाने या मुहबबत की दुकान में क्या क्या देखने को मिलेगा बहुत है दढ़त है इसा है मिट्र बिल्कुल सही कई दुकान में महबबती देखने को मिलेगी जहां पर एक बड़ा सा पुराना सा गाना था कि आचल के तुझे मैं लेके चलू इस ऐसे गगन के तले जहां गम भी नहूं आसू भी नहूं बस प्यार ही प्यार पले ये राहुल जी का गाना है ये महबत की दुकान है और आगे आने वाले समय में सब लोगों को ऐसे गगन के तले ले जाएंगे जहां मणई पूर नहीं होगा ले जो है न गाना जो प्यार किया तो ठीक किया इजहार किया तो ठीक किया वही इजहार वो संसत में बार-बार debate अगर आप लोग प्यार ही कर लेते के गोपाल जी तो सच बात ये है फिर तो मौबबत की दुकान खोलने की जरूरती नहीं पड़ती है आप छोड़िये भाई साब ये तो आपने 60 साल किया होता तो इतने ये दिन देखने को मिलते ही नहीं आपको सिर्फ बाते हैं भाई साब सिर्फ बातों के बताशे फैकती है भाजपा सिर्फ बातों के बताशे फैकती है भाजपा राजनीतिक रोटियां बस सेकती है भाजपा सिर्फ बातों के बताशे फैकती है भाजपा राजनीतिक रोटियां बस सेकती है भाजपा ध्यान बगुला भगत बन गिध दृष्टी से सदा किसी तरह गद्धी मिले ये देखती है भाज़ा बार बार साहब कह रहे थे किसी फ्लाइंग फ्लाइंग किसी पता नहीं कहा क्या अंड बन एक छंद देता हूं सुनिएगा ये इंडिया की भी चर्चा कर रहे थे जीतने के लिए साम दाम दंड भेद होगा फिर लोक तंत्र का खयाल कब लाओगे राहुल जी के पीछे हाथ धोके ही पड़े रहे तो देश को समस्याओं का हल कब दिलाओगे कहा कहा कौन कौन फ्लाइंग करेगा और किस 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 पे सवाल यू उठाओगे कहा कहा कौन कौन फ्लाइंग करेगा और किस किस पे सवाल यू उठाओगे चाहे जितना लगा लो जोर कुछ होगा नहीं करें के दिशाल भी होग दिल्कुल सही बात है ऊर ये जो इंडिया बनी है इसंने कैसे-कैसे लोग मैं कुछ शेर सुना करता हूं जित्ती तालियां बच्छी ओं सब बजा ले ना क्योंकि इसके वाश्यों खत्राइब मन में कुछ के डल होजी कुछ अंदर से मैकाले हैं गट बंधन के नए दौर में काफी गड़बड जाले हैं अब जो बात हमारे गोपाल भाई साब कह रहे तो मैं उसी बात को नए अंदाज में कहता हूं नाम इंडिया रखकर कोई आर्या वर्त नहीं होता जरा इशारे देखो लक्षण अब भी इटिली वाले हैं अब भी लक्षण इटिली वाले हैं मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद मिसरा सुनो तुकला के मुझ से मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद गड़बंधन वाले मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद गटबंधन के सारे योधा सच में बड़े निराले हैं दोशेर और सिंदीजे फिर आपके जबाब मेरे गाउं के बूढ़े कहते हैं गटबंधन अच्छा है नई लड़के तो मोधी मोधी कर रहे हैं मेरे गाउं के बूढे कहते हैं गठवंधन अच्छा है बस चीटी भर सच्चाई है हाथी भर गोटा लें बस चीटी भर सचाई है बहुत शुक्रिया और शेरे आफिर इसको दूर कर लीजेगा कि ताल मेल की कमी नजर आती है सर जी आपस में ऐसे तो 24 चुनाओं में राज तिलक के लाले बहुत शुक्रिया दो नाइने सुन लीजे फहमिदा रियाज ने लिखी थी मैंने नहीं कुछ लोग तुमें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने रहजन चोरों को कहते हैं यो बात आगी मोदीजी वाली इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहां हो सकता है कुछ लोग तुमें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहां हो सकता है कुछ और तो अकसर होता है पर इसका जवाब सुन लीजे इंडिया से पर हम इस पल में जि आप सवागत कर रहे हैं सर मैं करूंगा दरसल क्या है आज कर लोग बेवफा बहुत हो गया है अब गोपाल जी तब का इसारा कर गए थे अब लोटे मैं इंतजार में बूड़ा हो गया हूँ लग नहीं रहें लेकिन आप बूड़े हैं सर अभी राजबुजी आपके संदीप दिक्षित जी ने एक बात कही पत्रकार ने पूछा गठमंदन के बारे में तो उन्होंने का ये कि वो जंगल की तरह से है जिसमें आती भी होते हैं सेर भी होते हैं और गीधर भी होते हैं और केजरी वाल कि आप पाइटी को दम गीधर भी नहीं मानते हैं ये ये कहा उन्हें बैसे बात ये ताली की थी पर तुम कब बजाओगे मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूँ मेरी कही बात फलेगी मैंने इसी सो में कह दिया था कांगरेस और आप पार्टी में सबसे पहले जूतों में दाले बटेगी में कहां बटेगी जूतों में हा आता ये पात्र चणातों कि आप अचा था है कुद को सेर मानकर मुझे तांते हो यहादि जंगल में फेर भी आइमा कुछ खुद को शेर मानकर मुझे तांते बら चलो आप साथ पार्ठी के तो गीधर भी सेर नहीं," पर सब तो भाई एकटी होने का पाल तो रहे हो घमंड अब इसमें एक सब्दा आएगा फलाने भू समझ लेना में कहा रहा हूं एकटे होने का पाल तो रहे हो घमंड क्या सेर का सिकार कर लेगा ये फलानों का जुंड बच्चे जाजा समझेंगे बटाता हूं कैसी है बाजपा लुक लुक कांग्रेस दुक्दुक बताता हूं कैसे, खेल नकली लेकन रेजल्ट असली है, खेल नकली लेकन रेजल्ट असली है, पबजी पर साधी बिवा होने लग गए, लेकन फेस उबुक पर तो पता ही नहीं चलना है, ये बबलू है, बबली है। अब जब या अच्छा है रही बात गठबंदन की तो वो मजधार में है सर अगर मैं सुरूआथ में ओपिनल को यादा टाइम बिलता है में एक मिनुट लेता हूँ मजधार मैंने सब्सक्राइब लिया है एक नाम में तीन बैठे थे एक श्याणा बैठा था एक बंदर था ए वाड़े ने सुभाव के अनुसार बंदल को उंगली की, बंदल सुभाव के अनुरूप उंट पे जा बैठा, उंट सुभाव से करवट ले गया और नाब डूब गई। तो इस बात का त्या रखना, गटबंधन की नहप मजदार में है, दूर दूर तक जमी नहीं है और कांग्रेस में भी श्यानों की कमी नहीं है। वा वा ओ में लास्ट में कहता हूं मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूं ताली वजहाना कॉपाल जी रंग से मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूं manage में यद गठ बंदन गोता खाएगा तो देख लेना उसे कोई कांग्र 이 मैं डुभाएगा आपने कहा कॉंग्रेस में स्यानों की कमीनिये जरा स्यानिये की उनकी डेफिनेशन तो बता दो अभी उंगली करी थी सुनी नहीं थे क्या आप सुनिये पौजदार जी ने बहुत शांदार बाते पहली चीज तो उन्होंने गड़बंधन की बात कर दी बना कैसे तो लोग कहते हैं कि फिराक ने कहा था और फिराक का नाम रगुपती सहाय था कोई मौमिन खान नहीं थे पहले बता तो ठीक है कि सर जमीने हिंद पर अक्वाम आलम के फिराक काफिले बस्ते गए हिंदुस्ता बनता गया तो बच्चो ये गड़बंधन हमारा ऐसे बनता बात पाउसदार जी कभी हैं तो कभी के रूप में जबाब दे रहे हैं दूसरा आपने का फलित जोट्सी हो तो आपके अंदर तो वही मोदी वाला हैंकार आ गया कि मुझसे मोहताथ होके गुफ्तगू करना मेरा सिलसिला अल्ला मिया तक है अल्ला मिया मोदी जी हो गए क्या ब लेकिन आप यह जो इनका गटबंधन है जिनकी तरह बाब बैठे हो इनके गटबंधन ने अभी चार दिन पहले एक पार्टी भाग गई 38 थी 37 रह गई मनिपूर वाली एक पार्टी कुकी नेशनल अलाइंस जो है वो भाग गया तो नाव में इनकी छेद हो रहा है 24 के चुनाओं में आपको यही बात कहनी पड़ेगी लेकिन आप हमारी तरफ से कहो गई है जट बंदन जो गट बंदन है वो पूरी तरह से अगर पिछला इतिहास अगर आप देखेंगे तो ठक बंदन के अलावा कुछ नहीं है गोपाल जी आज मुझे आपको सचेत करने क कि तरफ हूँ आज और मैं सही मुद्व पर इतना क्यों इसकी चारों बोले है अगरे दिल है कि मानता नहीं मैं कभी हो तो संत्रल बनाने जरूरी है और मेरे युवा साथियों बहुत अच्छा गाना है इंजॉय करना और आपको पहली बार लगेगा कि राजनीती में भी इंजॉय होता है अब सुना राए बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी लिके ले लो लिके ले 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 राए बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी अब ना ज्यादा अहम में बहना मतमोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा रे आगे जो लाइन आगी पूरा अंगामा अब नाजादा अहम में बहना मतमोदी के नामपे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा रे हाई जटका ओई जटका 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 अरे जटका लगा रे मोदी जी की सरकार में जटका लगा रे परे जटका लगा तगड़ा लगा जटका लगा है जटका लगा रे रोज नई mistake है जी बादा promise fake है जी है खड़े काठके गोडे की तरह मुश्किल में बाजार देखो महगाई की मार देखो पड़ रही पीठ पे कोड़े की तरह गट बंधन को है मौका अब मार रही है चोका जितनी गलती करोगे उसका लाब इनको मिलेगा अर देखो आप गट बंधन को है मौका अब मार रही है चोका फिर मत कहना जनता ने क्यों दिया दगारे अर जटका लगारे मोदी जी की सरकार में जटका लगारे साफदान रही है जटका जटका लग सकता आपको देखो मोदी जी और हमारी सरकार जो भी है पूरी तरह से जनता के समवाद के साथ काम करती है अगर पिछले देड़ मैंने के काम को देखें जब नौ साल पूरे हुए थे जिस तरह से एक-एक कारेकरता एक-एक पदादिकारी एक-एक मंतरी एक-एक MP काम कर रहे हैं उनसे सवाद कर रहे हैं और यहीं बात स्ट्रेटेजी के रूप में हम 2024 के लिए आगे लेके जाएंगे एक मेरे मित्र ने कविता लिखी थी मैं दो दोहा सुना देता हूं आदमी की अगर नहीं सुनोगे बात तो जनता ही समझा देगी क्या है अपनी अवकाव अब गोपाल जी को मैं सिरफ एक साहित्तिक माध्यम से जबाब दे रहा हूं कि जब कष्टी साबितो सालिम थी साहिल की तमन्ना किसको थी जब कष्टी यानि मोदी जब 14 वाले मोदी जी 19 वाले थे जब कष्टी साबितो सालिम थी साहिल की तमन्ना किसको थी अब ऐसी शिक हो गई है महंगाई की मार है डूपती सरकार है महिलाए नगन होकर के क्या वो हो रहा है मणिपूर में आपके सामने कह नहीं सकते इन बच्चों के सामने पूरा देश ठर्मसार है और मोदी जी को हेंकार है और किसी को बोलना हो तो ठीक है नहीं मैं खरूँ शुरू तो हिंसा का हिसा बन जागा चल शुरू यह कह रहा था मोदी जी का नाम नहीं है तरह क्या पता सुनो के यहां वहां सारे जहां में यह आवाज है अरे यहां वहां सारे जहां में यह आवाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिंदाबाद मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिंदाबाद अरे सारे देशवासियों पे सारे देशवासियों को मोदी जी पे नाज है सारे देशवासियों को मोदी जी पे नाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिंदाबाद के कहती है दुनिया ये सारी हो रही चर्चा तुम्हारी एक मोदी हां हां मोदी सब पे है भारी अरे आपके ही सर पे आपके ही सर पे तो चौबिस का ताज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दावाद कितने फूसे एक गरवाल साथ के यहां वहां दूसरा सुनो के राम का मंदिर बना के धारा सत्तर को हटा के घर में दुश्मन हां जी दुश्मन को यूं हरा के आपने बचाई ये भारत की लाज है मोदी जी ओ मोदी तुम जिन्दाबाद मोदी जी ओ मोदी तुम जिन्दाबाद यहां वहां सारे जहां में ये आवाज है आज कल क्या है भाजपा ने अपना कद इतना उंचा सोच लिया है कि बहुत नजदीक से भी देखने पर बड़ी से बड़ी जी भी छोटी दिखाई देती है यह नो गठभंधन की एक पार्टी है आमादमी पार्टी बाजपा कि कई नेताओं को मैंने सुना उनको कहरे जी सुपारी जैसी पार्टी है तब कवीता पढ़ता हूं आनन लेना सुनना मजा आएगा इस सुपारी ने 2015 से चैलेंज ले आई नहीं जबडे में दर्द अलग दे रखा है दिल्ली हो या पंजाब इसी सुपारी के चक्कर में भाजपा अपना वजूद खो रही है देखिएगा कहीं ये सुपारी चुइंगं तो नहीं आठ साल से चबाए जारें खतमी नहीं हो रही है और एक पंक्ती देता हूँ आप सब तर्क के बच्चे हैं उसको पकड़ना आप कोई खतमी नहीं हो रही है छोटी चीजों को हलके में नहीं लेना चाहिए वरना परिणाम बाद में नज़र आता है आदमी पहाड पर तो बैठ सकता है पर चोटी सी सुईपर नहीं बैठ पाता है आपको ज्यादा वोट मिले अब ये दिल्ली वाले मुद्दे पे आपको ज्यादा वोट मिले वो तो मिल नहीं थे क्योंकि संख्या के आधार पे आप बड़े हैं पर ये भी तो सच है कि इत्ती सी पार्टी के पक्ष में भी 103 वोट पड़े हैं बाजपा ने तो मजाक उड़ा दिया जबकि 24 में सीधी लड़ाई भी नहीं है और NDA में जिन-जिन को शामिल किया है उनमें से कई पार्टियां तो सुपारी की एक चौथाई भी नहीं है सुपारी की एक चौथाई भी नहीं है और अंतिम पंति दे रहा हूं पार्टी छोटी है तो क्या हुआ पॉलिटिक्स में किसी को इग्नोर नहीं किया जाता है चीटी हाती की सून में घुस जाए तो हाती भी परेशान हो जाता है भाँ भाँ धन्यवाद बहुत आवाँ देखे हमारी लडाई ना आप से ना कॉंग्रेस से ना किसी अपोजिशन के और किसी पार्टी से इनकी आपस की लडाई है इन में पहले तै होने दीजे कि कौन सुपारी है कौन आती है कौन चीटी है तब फिर हमारे सामने लडाई ह यहां पर तो गोपाल जी हम तो लड़ेंगे भी भिड़ेंगे भी और जीतेंगे भी पुरानी सी बात थी ना कि करते भी चलो बढ़ते भी चलो बाजू भी बहुत है सर भी बहुत और चलते ही चलो कि अब डेरे मंजिल पर ही डाले जाएंगे क्या बात बढ़िया बहुत बढ़िया कमल नाज जी को देखा आपने वो शरन में पहुच गए उनके तो मैं कॉंग्रेस से मुखातिफ होता हूं कि बागेश्वर सरकार का दामन थामे तो अंग निकले हैं नतमस तक दिख रहे हैं डाले भगवा सा रंग निकले हैं राजद क तो ये डर है कि तूट न जाए गठ बंधन कमल नाज जी कमल खिलाने वाले के संग निकले हैं थोड़ा कंफ्यूजन है तो मैं आदर्नी से पूछना चाहता हूं कि कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंद्र सास्त्री से मिली आप इस गटना पे मन्थन करेंगे क्या नहीं करेंगे कमल जी की कॉंग्रेस कमल जी की कॉंग्रेस मैं पूछ रहा हूं कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंद्र सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मन्थन करेंगे क्या या चुनाव जीतने की रणीती है हुजूर जूट मूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या जूट मूट गंगा से आच्मन करेंगे क्या सिर्फ हिंदुयों को भर्माने का ही सोचे hija सच यहां मन से समर्पन करेंगे क्या नेता जी बताईए कि वोट पाने के लिए ही आप दुरारश्ट का समर्थन करेंगे अरह आ अ अ भारत एक संविधान के से संपन्न रास्ट है हमारे देश का धर्म संविधान है सबसे बड़ी बात ये कि हमारे देश का धर्म संविधान है और भगवा रंग भगवा रंग किसी की बपोती नहीं है किसी की भी बपोती नहीं है भगवा रंग सांती का प्रेम का महबत का संतत्तु का सुफिज्म का प्रतीक है इसलिए रंगों की राजनीती मंच पर नहीं होनी चाहिए कमल नाज जी भी आध्यात्मिक है आप भी आध्यात्मिक हो और हम आध्यात्मिक है आध्यात्मिक राष्ट की तरफ चलिए समयधानिक राष्ट की तरफ चलिए बागी सब बात हैं हिंदू और मुसलमान की मत कीजिए लेकिन बजरंग बली को गला गालिया देंगे एक जगह जन्युधारण कर लेंगे दूसरी जगह यह जो कन्फ्यूजन है ना यह कन्फ्यूजन देश के लिए आज के समय में जन्ता इसको एकसेप्ट नहीं करती है चलिए आप स्पष्ट रूप से अपनी बात को अपने विचारों को रखिए अगर आप क्या आपके विबिन पहलूँओं पे क्या विचार है उसमें डिल्डॉल करत चलिए तो अब मैं कन्फ्यूजन वाली बात नहीं करता हूं कोई धार्मिक बात नहीं करता हूं सीधे सीधे कुछ सवाल जो पूछना चाहिए उधर से भी पूछे जाते हैं और इधर भी हम लोग सिर्फ इसलिए बैठें से लिए शो का नाम है लपेटे में नेताजी लप सवार्फत कहता हूं तो आपकी तबज्यों चाहिए दाद तो मिलेगी नहीं दाद इधर सुरेंसर आपसे चाहिए सुनिया चला सियासत से जो है वोटर छका ना डाले सवाल ये है कमिंग इलेक्शन में ये हुकूमत गिरा ना डाले सवाल ये है सवाल ये है और एक शेर पूरे देश का बहुत दिन हो गए करीब दो महीने से इस समस्या से जूज रहे हैं तो आज रिपीट कर रहा हूं इसको ये जो टमाटर उतर के नीचे ना आ रहा है कई दिनों से यही टमाटर तुम्हारी चटनी बनाना डाले सवाल ये यही टमाटर तुम्हारी चटनी बनाना डाले सवाल ये है और एक सवाल और भी ऐसे टमाटर ही नहीं जान ले रहा है कुछ चीजें और ले रहे हैं ये मिर्च तीखी अभी एक बड़ा बड़ा फोटो आया था उसमें एक दिवाल में मिर्च लगी थी किसी ने बड़ा अच्छा लिखा कि मिर्च में ये खासियत होती कहीं भी लग जाती है यहां भी लग सकती है यहां भी लगेगी यह मिर्च तीखी यह जर्द जीरा 800 रुपए किलो ऐसर हम लोग तो लही नहीं पा रहे यह मिर्च तीखी यह जर्द जीरा यह सर्द लहसुन यह कुद्ध अदरक यही मसाला चुनाव को संसना न डाले सवाल यह है थाजिस को रोका वो शेर बबबर पलट के संसद में आ गया है थाजिस को रोका वो शेर बबबर पलट के संसद में आ गया है वो शेर बबबर तुम्हारी कुरसी हिला न डाले सवाल यह है वो शेर बबबर एक द्रस मैंने यह देखा था कि कांगरेश के अद्धक्ष जवता कड़े रहे जवता के वो बैठने गए रावल जी पहां और एक कुर्सी भी ढूंडी गई तिया कुर्सी भी ढूंडी गई और अवेश्वाज पर आप मत बोला आपके भी आलत यही हैं मैं बोलूंगा और अवेश्वाज परस्ताप पर भी कुछ में कहूंगा अब सुनिए तेरा जवाब है पहले जब से सुप्रीम कोट का फैसला आया है जब से सुप्रीम कोट का फैसला आया है कांगरेशी जस्न मना रही हैं मिठाईयों के दोर चल नहीं हैं चमचे पॉपकॉर्ण की तरह पॉपकॉर्ण की तरह उचलें सुरे राजपू जी कितना धमाल मचाया है बाई कोट ने राहुल को जेल जाने से रोका है प्रदान मंत्री नहीं बनाया है साधारन मेंबर बड़ा या अदक्ष बड़े रहे राउल जब तक बैठ नहीं गए तब तक खडगेजी खड़े रहे तो यह कांगरेशी एक बड़िया बात लाता हूं तारीख और उस पर ज्यान दखना एक भ्यंग है तो कांगरेशी बोला आप भाजपा के बेद नहीं खोलते यह कांगरेशी बोला यह कांगरेशी बोला बाजपा के बेद नहीं खोलते मोधी जी के आगे नड़ा जी भी त नहीं बोलते, मैं नहीं मैंने कहा कांगरेशी तुमारे भ्रहम के बादल बहुत गने हैं कांगरेशी हो तुमारे भ्रहम के बादल बहुत गने हैं मोदी जी तो 2014 से पी एपन राउल जीritis चार अगस्त 2023 को MP बने कर जाएंकर बात कि अवही हैं यह कभी कितना पसीना बहा हैं एगी कांगरेस के अद्यक्ष हैं यह बात भी अब उनको हम बताने जाएं सुरेनी घी में हूं आभी मैं कुछ मेनट हूं और उनको जवाब मैं देता हूं यह दरसल ने की अंदर का ड्र बूल रहा है हुई सुनु वाई देखो बैख हुआ भाई नए जोश में अब की दफा कहीं न कर दे सफा कहीं न कर दे सफा डरी हुई है भाजपा डरी हुई है भाजपा फ़रा सबूर और ये कर गया रहे हैं अपने विकास कार नहीं किना रहे हैं राहुल को कोसने के चकर में दिन रात राहुल का नाम जपा कहीं न कर दे सफा कहीं न कर दे सफा, डरी हुई है भाज़पा सुन लिजे, ये कांग्रेसी बोल ला है कि गर जेगा रोज तुम पर, संसद में तुम फसोगे जितना उचल रहे हो, उतना ही तुम धसोगे ओ सावा कि सदमे में सब तुम्हारा, घर अब तो दिख रहा है चेहरे पे हार वाला, डर अब तो दिख रहा है ओ शावा, ओ शावा, ओ शावा, ओ शावा फिर से देखिए जनता है तंग बुरे आपके है ढंग सब जूटी लगे बतियां बुझने लगी है सतावालिये तुम्हारी अब सारी मुम्बतियां कहीं न कर दे सफा, कहीं न कर दे सफा हाँ, दर हुई है वाजपा दर हुई है वाजपा आपने बोला, तेंक्यू, तेंक्यू, तेंक्यू आपकी आद तेना बदल पाएंगी जो मिलेगा वही आप चर जाओगे और सुनिए, जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हें कितने गढ़ बंदन बना लो जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हें अपनी कमियों को ना ढूंड पाए कभी इसलिए जन्ताने है नकारा तुम्हें इसलिए जन्ताने है नकारा तुम्हें देखो आपको बताओं, हम लोग डरने वाले लोग नहीं है, डराने वाले लोग है आज तक अगर डराया है एक पाकिस्तान के दो पाकिस्तान बनाए गोवा को अपने में शामिल किया, सिक्कम को अपने में शामिल किया और जिस चीन की आप बात कर रहे थे, जिस चीन की आप बात कर रहे थे कि वहाँ पे लालालाखे दिखाएंगे, हमने उनको जूला नहीं जूलाया मैं कुछ बाते बताता हूँ, बीजेपी को और किन किन चीजों की उम्मीद नहीं है, जो हो रहा है, वो सुनो आप सर बीजेपी ने सोचा सदस्यता खत्म हुई, अब कॉंग्रेस की इज़त धुल जाएगी, पर भाजपा को उम्मीद नहीं थी कि रहुल जी की वापसी होगी और मोहबद की दुकान फिर से खुल जाएगी फिर से खुल जाएगी, उम्मीद तो ये भी नहीं थी कि महंगाई जैसी चवनी बात मुद्दों की लिस्ट में जुड सकती है और इड्डिया गठबंधन की मजबूती देखकर बीजेपी की नींद उड सकती है बीजेपी की नींद उड सकती है क्या पता नाराज साथी भी एक एक कर बिछुडने लग जाएं अभी तो सिर्फ नींद उड रही है हो सकता है इलेक्षन तक तोते उडने लग जाएं भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी एक पंक्ती कहता हूँ बात अच्छी लगा तो समर्थन जरूर करना इसका भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी पर अवकाद दिखाना, बेटे को सेट, दामाद को भेंट जैसी भाषा की उम्मीद भी नहीं रही होगी उम्मीद भी नहीं रही होगी, भाजपा सोच रही होगी कि हवाबाजी से ही काम चल जाएगा पर जनता की उम्मीद पे खरे नहीं उतरे, तो चुनाओं में परिणाम भी उम्मीद के मुताबिक नहीं आएगा बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत आबाद अभी एक खोटा सा वीडियो वाइरल हुआ था, उसमें प्रेस कॉंफरेंस चल लगी है और नितीज जी बार-बार राहूल जी को कह रहा है कि थोड़ा बोल दीजिये ना कि अगुआ बनने का शौक छूटा है नितीज जी का घूट अपमान का वो घोट के ही रह गए सोचते हैं गलती हुई जो कहा बोलने को प्रेस कॉंफरेंस में जो राहूल जी से कह गए राहूल जी तो कुछ भी न बोले रिक्वेस्ट पे भी सभी अर्मान जो थे दिल के वो बैह गए आप बोल दीजिये ना थोड़ा बोल दीजिये ना प्लीज बोल दीजिये ना कहते हैं रहे घुझा गोरों नहीं प्रताप ना आघाज नया होगा पिर किस तरह से आपका अंजाम नया होगा गोरों नहीं प्रताप ना आघाज नया होगा फिर किस तरह से आपका अंजाम नया होगा 24 के चुनाओं में विपक्षियों के पास सब काम पुराने रहेंगे नाम नया होगा अचा इन लोगों के काम भारती जनता पालिटिक कैसे है शोर तो बहुत मस्ता है यह हो गया वह हो गया लाइन से गिनाएंगे लेकिन एक्चुली होता क्या है वो मैं आपको बता रहा हूं सुरेंजी आपका साथ चाहिए बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस और इस पंक्ति पर आप सब की तालियां जोरदार उठें बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस कि जैसे घुंगट में कोई दुलहन हसीन हो ऐसे काम है बस दिखते नहीं है दिखता कुछ भी नहीं है कि जैसे घुंगट में कोई दुलहन हसीन हो ऐसे काम है बस आवाज करती हो खूब लेकिन जो काम करती नहीं हो बिलकुल बहुत घटारा पुरानी कोई मशीन हो ऐसे काम है ना बेल बूटे महबतों के ना पेड़ पौधे मुरवतों के के जैसे बंजर उजाड कोई जमीन हो ऐसे काम है पढ़े लिखोंसा कोई सलीका कोई नतीजा नजर ना आए के बाद दस्मीं के पास मेट्रिक जहीन हो ऐसे काम है आपको दर की बाती पसंद नहीं आरे ती जरी आजाओ अब चुना प्रजार शुरू ही हो चुगा दो तीन चारे स्टेटों में जो है सिवराज चवांजी आया थे बुंदेल खंड और उन्होंने ये कहा था के बुंदेल खंड का बिकास कांगरेस ने रोका था अब सुनिए भाजपा जूट पर पैर गारती है बरतमान में कामजीरों है इसलिए गड़े मुद्दे उखारती है पंपाज है क्वोम करने जंताकी इतनी पतली गली अ क्रुण कितनी पतली गली राहुल की सद्सिता की खबर 20 मिनिट में मिल गई और बुंदेल खंड का बिकास कांग्रेस ने रोका था ये खबर 20 साल बाद मिली भाजपा फिर वही गाना पाकिस्तान ये वो फिर वही गाना नेरू का जमाना कांग्रेस का बहाना बात बात में पाकिस्तान हिंदू मुसल्मान यार पुरानी ही कैसिट बज रही है पुरानी ही कैसिट बाजपा पुरानी ही और एक बात कहता हूं समझ में आज़ा तो हो करके पुरानी ही कैसिट बजा रही है भाई उसमें कुछ नए जुमलेई बना लो वो मेक इन इंडिया किस काम आ रही है इस बार वही तीन पात डाक एक मौाबरा है ना आप समझते होंगे धाक के तीन पात इस बार वही तीन पात डाक करोगे तो नए जुमले तक तो गड़ नहीं पा रही हो विकास क्या खार करो महीं बहुत अफिक और अंत में यहीं कौँगा चारो और त्राह त्राह दंगों के भजीते नहीं बचा सके और तारी बैयाना तुम और किसको कहां बचाओगे तुम अपने लाये हुए चीते नहीं बचा सके यही सच है और वो सचाने वाला है सुनिए समर्दें युवा पीडी का है सच के लिए देश डूबा डूबा कांगरेस के बादों में खूब लूटा लूटा इनकी फरेभी बातों ने दम जिसके पसीने में चपन इन्ची सीने में देश में तरक्की की फसलें जिसने बोधी मुदी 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 मुद अभी sleeping करे, वो किस flying करे ऐसे ही इशारों से, दूर है किनारों से हरकतों को देख कर सारी जनता रोदी मोदी, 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 हाँ इंडिया पे नाम रख देने से ना कुछ होना सुनो, है बस रोना सुनो ब्रश्टा चारी मिले हैं आपस में ना कुछ पाना सुनो, है बस खोना सुनो अरे खामखा है चकर में, कोई न जिसके ठकर में फिर से अंगा में के लिए तयार खामखा है चकर में, कोई न जिसके ठकर में जिसने धंग से अपोजीशन की इजद्धो दी मोदी, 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 हाँ बस्ती की पैरोडी सुनिया साथ और आपके चेरे पे मुस्कुराट की गारंटी है, सुनिएगा के बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो कभी लाल किले से भाशन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो बोले और क्या होगा के इंदिया गेट पे अगले बरस हम जन्गन मन गाएंगे चीफ्गेस्ट सिरी बाइडन होंगे पुतिन भी संग आएंगे चीफ गेश्ट सिरी बाइडन होंगे पुतिन भी संग आएंगे नएवाला संसद भवन होगा राहुल थोड़ी धीरी धरो बोले कैसे जीतेंगे केजु ममता लालू टीपू सब हैं अपने साथ उद्धव के संग नितिस चलेंगे सब से आगे हात और पनजे के संग जन जन होगा राहुल थोली भी भी धने फील कैसी आती है फील मैंना फील बताई पीछे पीछे कैबिनेट और आगे आप चलोगे पीछे पीछे कैबिनेट और आगे आप चलोगे रोज रोज फीते काटोगे मन की बात करोगे हाथों में भारत रतन होगा राहू थोड़ी धीर धरो अंती मोर्थुलो साब एक राय विशेस दिये मैंने उनको के जीत के तुम सबसे पहले शिरिधाम अयोध्या जाना यह काम कर ले ना यह promise है के जीत के तुम सबसे पहले शिरिधाम अयोध्या जाना काशी जाकर भोले बाबा का दर्शन कर आना और शिरी शाम प्रेभू का किर्टन होगा राहुल थोड़ी धीर धर बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहुल जी थोड़ी धीर धर इन्हों ने तो राहुल जी पर भविश्वानी कर दी एक भविश्वानी राहुल जी पर और है वो आप सुनो आपको आनन्द आएगा सजा हुई बाहर गए रोक लगी अंदर आए फिर बाहर हो गए तो उनका दिल क्या कहेगा चौबिस तक प्राब्लम सॉल्व होगी कि ये इनकमिंग आउट गोइंग लगा रहेगा ये लगा रहेगा आप बड़ा दम भर रहे थे कि वोटिंग में एक ता दिखाएंगे यहां साथियों ने पहले ही मौके पर गोली दे दी बाद में क्या-क्या गुल खिलाएंगे बात में क्या-क्या गुन खिलाएंगे अच्छे एक बात आपको बताता हूँ बड़ी मैज़दार बात है जी नेताओं के followers होते हैं लेकिन राहुल जी के fans हैं उनके fans हैं मैं बता रहूँ आपको ये नई थे तो मज़ा नहीं आ रहा था उनके आते ही fans का चहरा खिल गया भाई ने एक बाशन क्या दिया लोगों को कितना मसाला मिल गया कितना कितना मसाला मिल गया राहुल जी का तो ठीक है पर दूसरे नेताओं को खामियाजा भरना पड़ रहा है सोचा था ये आएंगे तो हम आटेक करेंगे यहां तो पहले ही दिन से defend करना पड़ रहा है defend करना पड़ रहा है और उनका पुराना बयान याद करना defend करना पड़ रहा है उन्होंने कहा था भाशन से भूकं पाएगा उनके भाशन से उन्होंने कहा था उनके भाशन से भूकम पाएगा अभी तो पूरा गठबंधन हिलेगा जप्पी देना आख मारना फ्लाइंग किस्तों देख लिया भगवान जाने यह मुहबत की दुकान में क्या-क्या देखने को मिलेगा बहुत है गठबंधन बहुत है ऐसा है मित्र बिलकुल सही कही महबत की दुकान में महबत ही देखने को मिलेगी जहाँ पर एक बड़ा सा पुराना सा गाना था कि आचल के तुझे मैं लेके चलू इस ऐसे गगन के तले जहां गम भी नहूं, आसू भी नहूं, बस प्यार ही प्यार पले ये राहुल जी का गाना है, ये महबत की दुकान है और आगे आने वाले समय में सब लोगों को ऐसे गगन के तले ले जाएंगे जहां मणीपूर नहीं होगा ये जो है ना गाना, जो प्यार किया तो ठीक किया, इजहार किया तो ठीक किया वही इजहार संसद में बार बार कर रहे है अगर आप लोग प्यार ही कर लेते हैं, गुपाल जी तो सच बात ये है, फिर तो महबत की दुकान खोलने की जरौतर नहीं पड़ते है आप छोड़िये बाई साब ये तो आपने 60 साल किया होता तो इतने ये दिन देखने को मिलते ही नहीं आपको सिर्फ बाते हैं बाई साब सिर्फ बातों के बताशे फैकती है भाजपा सिर्फ बातों के बताशे फैकती है भाजपा सिर्फ बातों के बताशे फेकती है भाजपा राजनीतिक रोटियां बस सेकती है भाजपा ध्यान भगुला भगत बन गिध्ध द्रिष्टी से सदा किसी तरह गद्दी मिले ये देखती है भाजपा किस तरह गद्धी मिले यह देखती है बाद बार बार साहब कर रहे थे किसीं फ्लाइंग फ्लाइंग किसीं पता नहीं कहा क्या अंड बन मैं एक छंद देता हूं सुनिएगा ये इंडिया की भी चर्चा कर रहे थे जीतने के लिए साम दाम दंड भेद होगा फिर लोगतंत्र का खयाल कब लाओगे राहूल जी के पीछे हाथ धोके ही पड़े रहे तो देश को समस्याओं का हल कब दिलाओगे कहा कहा कौन कौन फ्लाइंग करेगा और किस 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 पे सवाल यू उठाओगे कहा कहा कौन कौन फ्लाइंग करेगा और किस किस पे सवाल यू उठाओगे चाहे जितना लगा लो जोर कुछ होगा नहीं पर चॉप्समें इंडिया को रोक नहीं है और यह जो इंडिया बनी है इसमें कैसे कैसे लोग है मैं कुछ शेर सुना करता हूं जित्ती तालियां बच्चियों सब बजा ले ना क्योंकि इसके वाश्चों खत्त मन में कुछ के डल हौजी कुछ अंदर से मैकाले हैं गट बंधन के नए दौर में काफी गड़बड जाले हैं अब जो बात हमारे गोपाल भाई साब कह रहे तो से मैं उसी बात को नए अंदाज में कहता हूं नाम इंडिया रखकर कोई आर्या वर्त नहीं होता जरा इशारे देखो लक्षण अब भी इटिली वाले इंडिया रखकर कोई आर्या वर्त नहीं होता जरा बाई साब आप इतना बुरा में क्यों बना रहे हों जरा इशारे देखो अब भी लक्षण इटिली वाले हैं उन्जा करता जिन्पत के पास है अच्छा मार सके मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद मिसर गट बंधन वाले मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद गट बंधन के सारे योद्धा सच में बड़े निराले हैं दोशेर और सिंदीजे फिर आपके जवाब मेरे गाउं के बूढ़े कहते हैं गट बंधन अच्छा है नई लड़के तो मोदी मोदी कर रह है बस चीटी भर सच्चाई है हाथी भर गोटा लें अब शुक्रिया और शेर आफिर इसको दूर कर लीजेगा कि ताल मेल की कमी नजर आती है सर जी आपस में ताल मेल की कमी नजर आती है सर जी आपस में ऐसे तो 24 चुनाओं में राज तिलक के लाले दो नाइने सुन लीजे फहमिदार याज ने लिखी थी मैंने नहीं कुछ लोग तुमें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने रहजन चोरों को कहते हैं यो बात आगई मोदी जी वाली इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहां हो सकता है कुछ लोग तुमें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहां हो सकता है कुछ और तो अकसर होता है पर इसका जवाब सुन लिजे इंडिया से पर हम इस पल में जि आप स्वागत कर रहे हैं सर मैं करूंगा दरसल क्या है आज कर लोग बेवफा बहुत हो गया है अब गोपाल जी तब का इसारा कर गए थे अब लोटे मैं इंतजार में बूड़ा हो गया हूं लग नहीं रहें लेकिन आप बुड़े हैं सर अभी राजबू जी आपके संदीप दीक्षित जी ने एक बात कही पत्रकार ने पूछा गठमंदन के बारे में तो उन्होंने का जी का वो जंगल की तरह से जिसमें आती भी होते हैं सेर भी होते हैं और गीदड़ भी होते हैं और केजरीवाल कि आप पाइटी को दम गीदड़ भी नहीं मानते हैं यह कहा उन्हें बैसे बात यह ताली की थी पर तुम कब बजाओगे मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूं मेरी कही बात फलेगी मैंने इसी सो में कह दिया था कांगरेस और आप पार्टी में सबसे पहले जूतों में दाले बटेगी का टे कि जूतों आहा क्या पात्र चुना ये Одन दोझा घस और खुदको शेर मानकर मूझह तानते हो जनगल में शेर भी है यह है ौत्फुदको शेर मानकर मूझ। तांते हो चलो आप पार्टी को तो गीधड़ भी नहीं मानने पर बाकी सबको गीधड़ ही मानते हो तो भाई एकटी होने का पाल तो रहे हो घमंड अब इसमें एक सब्दा आएगा फलाने भू समझ लेना में का कह रहा हूं एकटे होने का पाल तो रहे हो घमंड क्या सेर का सिकार कर लेगा ये फलानों का जुंड ये फलानों का जुंड दोनों आप बच्चे जाजा समझेंगे दोनों कि आप बताता हूं कैसी है भाजपा लुकलुक कांग्रेश धुख धुख बाजपा लुकलुक कांग्रेश धुख धुख भाजपा पबजी और कांग्रेश फेस्टुक बताता हूं कैसे खेल नकली लेकन रेजल्ट असली है खेल नकली लेकन रेजल्ट असली है पबजी पर तो साधी बिवा होने लग गए लेकिन फेश उबुक पर तो पता ही नहीं चला है कि यह बबलू है कि बबली है अच्छा है रही बाद गठ बंदन की तो वो मजधार में है सर अगर मैं शुरू आत में ओपनर को ज्यादा टाइम बिलता है मैं एक मिनट लेता हूं मजधार मैंने सब्द लिया है एक नाव में तीन बैठे थे एक श्याणा बैठा था एक बंदर था एक उंट था श्याणे ने सुबाब के अनुसार बंदल को उंगली की बंदर सुबाब के अनुरूप उंट पे जा बैठा उंट सुबाब से करवट ले गया और नाप डूब गई तो इस बात का ध्यान रखना गटबंदन की नहप मजदार में हैं दूर दूर तक जमी नहीं है और कांग्रेस में भी स्याणों की कमी नहीं है पाल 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 दो मैं लाश्ट में कहता हूं मैं नखीव लेना। तो देख लेना उसे कोई कांग्रेसी श्यानाई डुबाएगा आपने कहा कांग्रेस में स्यानों की कमीनिये जरा स्यानिये की उनकी डेफिनेशन तो बता दो अभी उंगली करी थी सुनी नहीं थे क्या पहली चीज तो उन्होंने गडबंधन की बात कर दी बना कैसे तो लोग कहते हैं कि फिराक ने कहा था और फिराक का नाम रगुपती सहय था कोई मौमिन खान नहीं थे पहले बता तो ठीक है कि सर जमीने हिंद पर अक्वाम आलम के फिराक काफिले बस्ते गए हिंदुस्ता बन बच्चों यह गडबंधन हमारा ऐसे हैं कि फौसदार जी कभी है तो कभी के रूप में जबाब दे रहे हैं दूसरा आपने का फलित जोट्सी हो तो आपके अंदर तो वही मोधी वाला हैंकार आ गया कि मुझसे मोहतात होके गुफ्तगू करना मुझसे मोहतात होके गुफ गडबंधन की तो चिंता छोड़ दो हमारा गडबंधन तो अभी तक एक है लेकिन आप यह जो इनका गडबंधन है जिनकी तरह बाब बैठे हो इनके गडबंधन ने अभी चार दिन पहले एक पार्टी भाग गई 38 थी 37 रहे गई मनिपूर वाली एक पार्टी कुकी नेशनल अलाइंस जो है वो भाग गया तो नाव में इनकी छेद हो रहा है 24 के चुनाओं में आपको यही बात कहनी पड़ेगी लेकिन आप हमारी तरफ से कहो गई गट बंदन जो गट बंदन है वो पूरी तरह से अगर पिछला इतिहास अगर आप देखेंगे तो ठक बंदन के अलावा कुछ नहीं है गोपाल जी आज मुझे आपको सचेत करने के लिए बिठाए गया नहीं मैं कांग्रेस की तरफ हूँ आज और मैं सही मुद्व पर इतना क्यों इसके चारों बोलते है इसके दिल है कि मानता नहीं मैं कभी हो तो संतुल बनाने ज़रूरी है सुनिए गोपाल जी जादा कॉंफिटेंस पर रहना भी नहीं चाहिए और मेरे युवा साथियों बहुत अच्छा गाना है इंजॉय करना और आपको पहली बार लगेगा कि राजनीती में भी इंजॉय होता है अब सुना राय बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी लिके ले लो लिके ले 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 राय बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी अब ना जादा अहम में बहना मत्मोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा रे अगे जो लाइन आगी पूरा अंगा मा अबना सादा अहम में बहना मत्मोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा रे जटका लगा रे मोदी जी की सरकार में जटका लगा रोज नहीं मिस्टेक है जी वादा प्रोमिस फेक है जी है खड़े काठके गोडे की तरह मुश्किल में बाजार देखो महगाई की मार देखो पड़ रही पीठ पे कोड़े की तरह गट बंधन को है मौका अब मार रही है चोका जितनी गलती करोगे उसका लाब इनको मिले जा अरे देखो आप गट बंधन को है मौका अब मार रही है चोका फिर मत कहना जनता ने क्यों दिया दगारे अरे जटका लगारे मोदी जी की सरकार में जटका लगारे सावधान रही है जटका जटका लग सकता आपको देखो मोदी जी और हमारी सरकार जो भी है पूरी तरह से जनता के समवाद के साथ काम करती है अगर पिछले देड़ मैंने के काम को देखें जब 9 साल पूरे हुए थे जिस तरह से एक-एक कारेकरता एक-एक पदादिकारी एक एक-एक मंत्री एक-एक MP कॉंस्ट्वेंसी में जा लोगों उसके साथ मिल के काम कर रहे हैं उनसे समवाद कर रहे हैं और यही बात स्टेटेजी के रूप में हम 2024 के लिए आगे लेके जाएंगे एक मेरे मित्र ने कविता लिखी थी मैं दो दोहा सुना देता हूं आम आदम जी को में सिरब एक साहित्रिक माध्यम से जबाब दे रहा हूं कि जब कश्टी साबितो सालिम थी साहिल की तमन्ना किसको थी अब एसी शिकस्ता कस्ती में साहिल की तमन्ना कौन थी अब ये कश्टी सिकस्ता हो गई है महगाई की मार है दूपती सरकार है महिलाएं नगन होकर के क्या वो हो रहा है मनिपूर में आपके सामने कह नहीं सकते इन बच्चों के सामने पूरा देश शर्मसार है और मोदी जी को हैंकार है और किसी को बोलना ओ तो ठीक है नहीं मैं खरू शुरू तो हिंसा का इसा बन जागा चल सुरू यह कह रहा है मोदी जी का नाम नहीं तरह वो क्या पता सुनो कि यहां वहां सारे जहां में यह आवाज है अरे यहां वहां सारे जहां में ये आवाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद मोदी जी तुम जिन्दाबाद अरे सारे देश वासियों को मोदी जी पे नाज है सारे देश वासियों को मोदी जी पे नाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद के कहती है दुनिया ये सारी हो रही चर्चा तुम्हारी एक मोदी हाँ हाँ मोदी सब पे है भारी अरे आपके ही सर पे आपके ही सर पे तो 24 का ताज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दावाद कितने फूसें अगरवाल साब के यहां वहां दूसरा सुनो के राम का मंदिर बना के धारा सत्तर को हटा के घर में दुश्मन हाँ जी दुश्मन को यूं हरा के आपने बचाई ये भारत की लाज है मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद यहां वहां सारे जहां में ये आवाज है यहां वहां सारे बहुत नजदीक से भी देखने पर बड़ी से बड़ी चीज भी छोटी दिखाई देती है गठबंदन की एक पार्टी है आमाजमी पार्टी बाजपा के कई नेताओं को मैंने सुना उनको कह रहें जी सुपारी जैसी पार्टी है इस सुपारी ने 2015 से चैलेंज ले रखा है तूट तो रही नहीं जबडे में दर्द अलग दे रखा है दर्द अलग दे रखा है दिल्ली हो या पंजाब इसी सुपारी के चक्कर में भाजपा अपना वजूद खो रही है देखिएगा कहीं ये सुपारी चुइंगन तो नहीं आठ साल से चबाए जा रहे हैं खतमी नहीं हो रही है और एक पंक्ती देता हूँ आप सब तरक के बच्चे हैं उसको पकड़ना आप कोई खतमी नहीं हो रही है छोटी चीजों को हलके में नहीं लेना चाहिए वरना परिणाम बाद में नजर आता है आदमी पहाड पर तो बैट सकता है पर छोटी सी सुई पर नहीं बैठ पाता है चोटी सी सुईपर नहीं बैठ पाता है आपको ज्यादा वोट मिले अभी ये दिल्ली वाले मुद्दे पे आपको ज्यादा वोट मिले वो तो मिल नहीं थे क्योंकि संख्या के आधार पे आप बड़े हैं पर ये भी तो सच है कि इत्ती सी पार्टी के पक्ष में भी 103 वोट वोट पड़े हैं और एक तथ्य बताता हूं बहुत आनंद आएगा आपको सुनके भाजपा ने तो मजाग उड़ा दिया जबकि 24 में सीधी लडाई भी नहीं है और NDA में जिन-जिन को शामिल किया है उनमें से कई पार्टियां तो सुपारी की एक चौथाई भी नहीं है सुपारी की एक चौथाई भी नहीं है और अंतिम पंति दे रहा हूं पार्टी छोटी है तो क्या हुआ पॉलिटिक्स में किसी को इग्नोर नहीं किया जाता है चीटी हाती की सून में घुस जाए तो हाती भी परेशान हो जाता है देखे हमारी लडाई ना आप से ना कॉंग्रेस से ना किसी अपोजिशन के और किसी पार्टी से इनकी आपस की लडाई है इन में पहले तै होने दीजे कि कौन सुपारी है कौन आती है कौन चीटी है तब फिर हमारे सामने लडाई होगे यहाँ पर तो गुपाल जी हम तो लडएंगे भी भिडएंगे भी और जीतेंगे भी पुरानी सी बात थी ना कि करते भी चलो बढ़ते भी चलो बाजू भी बहुत रोप और चलते ही चलो कि अब देरे मंजिल पे है मनजिल डाले जाएंगे क्या बात बढ़िया बहुत बढ़िया कमल नाज जी को देखा आपने वो शरन में पहुच गए उनके तो मैं कॉंग्रेस से मुखातिफ होता हूं कि बागेश्वर सरकार का दामन थामे तो अंग निकले हैं नतमस तक दिख रहे हैं डाले भगवा सा रंग निकले हैं राजद क तो ये डर है कि टूटन जाये गठ बंधन कमल नाज जी कमल खिलाने वाले के संग निकले हैं थोड़ा कंफ्यूजन है तो मैं आदर्णी से पूछना चाहता हूं कि कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंद्र सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मन्थन करेंगे क्या नहीं करेंगे करेंगे कमल जी की कॉंग्रेस कमल जी की कॉंग्रेस मैं पूछ रहा हूं कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंद्र सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मन्थन करेंगे क्या या चुनाव जीतने की रणीती है हुजूर जूट मूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या जूट मूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या सिर्फ हिंदूओं को भर्माने का ही सोचे हैं या सच यहां मन से समर्पन करेंगे क्या नेता जी बताईए कि वोट पाने के लिए ही आप हिंदू राष्ट का समर्थन करेंगे क्या भारत एक संब्धान के से संपन्न रास्ट है हमारे देश का धर्म संब्धान है सबसे बड़ी बात यह हमारे देश का धर्म संब्धान है और भगवा रंग भगवा रंग किसी की बपोती नहीं है किसी की भी बपोती नहीं है भगवा रंग भगवा रंग सांती का प्रेम का महबत का संतत्तु का सुफिज्म का प्रतीक है इसलिए रंगों की राजनीती मंच पर नहीं होनी चाहिए कमल नाज जी भी आध्यात्मिक है आप भी आध्यात है आध्यात्मिक राष्ट की तरफ चलिए समयधानिक राष्ट की तरफ चलिए बागी सब बात हैं हिंदू और मुसल्मान की मत कीजिए लेकिन बजरन बली को गला गालिया देंगे एक जगह जन्यू धारण कर लेंगे दूसरी जगह यह जो कंफ्यूजन है ना यह अपनी बात को अपने विचारों को रखिए अगर आप क्या आपके विबिन पहलूओं पे क्या विचार है उसमें डिलडॉल करते हैं तो वही कंफ्यूज कर देते जल्दा चलिए तो अब मैं कंफ्यूजन वाली बात नहीं करता हूं कोई धार्मिक बात नहीं करता हूं अब देते जल्के मारफत कहता हूं तो आपकी तबज्ज्व चाहिए दाद तो मिलेगी निए दाद इधर सुरेंसर आप से चाहिए सुनिया चला सियासत से जो है वोटर छका ना डाले सवाल ये है कमिंग इलेक्शन में ये हुकूमत गिरा ना डाले सवाल ये है डाले सवाल ये है और एक शेर पूरे देश का बहुत दिन हो गए करीब दो महीने से इस समस्या से जूज रहे हैं तो आज रिपीट कर रहा हूं इसको ये जो टमाटर उतर के नीचे न आ रहा है कई दिनों से यही टमाटर तुम्हारी चटनी बनाना डाले सवाल रहा हुआ रहा है यही टमाटर तुम्हारी चटनी बनाना डाले सवाल ये और एक सवाल और बिए सिर्ट नहीं जान ले रहा है कुछ चीजें और ले रही है यह ये मिर्च तीखी अभी एक बड़ा बढ़िया फोटो आया था उसमें एक दिवाल में बेश लगी थी किसी ने बड़ा एंचा लिखा की मिर्च में ये खासियत होती कहीं भी लग जाती है ये मिर्च तीखी यहां भी लगा इए यह मिर्च तीखी यह जर्द जीरा यह सर्द लहसुन्हे कुई अद्रक यही मसाला चुनाव को संसना ना डाले सवाल हुआ था जिसको रोका वो शेर बबर पलट के संसद में आ गया है था जिसको रोका वो शेर बबर पलट के संसद में आ गया है वो शेर बबर तुम्हारी कुर्सी हिला न डाले सवाल ये वो शेर बबर एक द्रस मैंने ये देखा था कि कांगरेस के अध्रक्ष जब तक कड़े रहे जब तक के वो बैठ नहीं गई रावल जी पहां और एक कुर्सी भी ढूंडी गई और अवेश्वाज पर आप मत बोला आपके भी आलत यही हैं मैं बोलूगा और अवेश्वाज प्रस्ताप पर भी कुछ में कहूंगा अब सुनिए तेरा जवाब है पहले जब से सुप्रीम कोट का फैसला आया है जब से सुप्रीम कोट का फैसला आया है कांगरेसी जस्न मना रही हैं मिठाईयों के दोर चल रही हैं चमचे पॉपकॉर्ण की तरह उचल रही है पॉपकॉर्ण की तरह उचल ने सुरे राजपू जी कितना धमाल मचाया है बाई कोट ने राहुल को जेल जाने से रोका है प्रदान मंत्री नहीं बनाया है साधारन मेंबर बड़ा या अदक्छ बड़े रहे राउल जब तक बैठ नहीं गए तब तक खड़े जी खड़े रहे तो यह कांगरेशी एक बड़िया बात लाता हूं तारीख और उस पर जान दखना एक ब्यंग है तो कांगरेशी बोला आप भाजपा के बेद नहीं खोलते यह कांगरेशी बोला यह कांगरेशी बोला यह कांगरेशी बोला भाजपा के बेद नहीं खोलते मोदी जी के आग नडड़ाबी जी तो नहीं बोलते, मैंने कहा, कंगरेशी, तुम्हारे ब्रह्म के बादल बहुत घने हैं, बाई, मोदी जी तो 2014 से PM है, राउल जी तो 4 अगस्त 2023 को MP बने, कर दो अपर अच्छे सुरेंजी समझ गए बातों भाई यह नहीं आप बताई यह अमीज अप्पिकर रहे थे वह भी कर रहे थे यह कभी कितना पशीना बाहा है यह कभी कितना पशीना बाहा हैं खड़गे जीए कांगरेस के अध्यक्च हैं यह बात भी अब उनको हम बताने सुरेंजी मैं हूं अभी मैं कुछ मिनट हूं और यह दरसलन की अंदर का डर बोला है हूँ अब की दपा हूँ हुई सुनुवाई दे को बैख हुआ भाई नए जोश में अपकी तफ़ा कहीं न कर दे सफा कहीं न कर दे सफा हाँ प्ध्रा सभूर रहे हैं अपने विकास कारनी गिना रहे हैं राहुलू को कोसने के चकर में दिन रत राहुलू का नाम जपा राहुल को कोसने के चकर में दिन रात राहुल का नाम जपा कहीं न कर दे सफा कहीं न कर दे सफा हाँ डरी हुई है भाज़ पाज़ अब सुन लिजे ये कांग्रेसी बोला है कि गर जे गरोज तुम पर संसद में तुम फसोगे जितना उचल रहे हो उतना ही तुम धसोगे ओ सावा ओ मुझे देखो कि सदमे में सब तुम्हारा घर अब तो दिख रहा है चेहरे पे हार वाला डर अब तो दिख रहा है ओ शावा ओ शावा ओ शावा ओ शावा फिर से देखिए जनता है तंग बुरे आपके है ढंग सब जूटी लगे बतियां बुझने लगी है सतावालिये तुम्हारी अब सारी मुम्बतियां कहीं न कर दे सफा कहीं न कर दे सफा हां धर िखी अब दिख रहे थे थेकार कुरसी पे जाー के भी कुछ न कर पाओगे कि才 कुरसी पे जाके भी कुछ न कर पाओगे जो डराये पडो सी तो डर जा kay आपकी आद तेना बदल पाएंगी, जो मिलेगा वही आप चर जाओगे, जो मिलेगा वही आप चर जाओगे, जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हें, कितने गढ़ बंदन बना लो, जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हें, ना एजन्डा जिताए ना नारा तुम्हें, अपनी कमियों को ना ढूंड पाए कभी, इसलिए जन्ताने है नकारा तुम्हें, इसलिए जन्ताने है नकारा तुम्हें, आपको बताऊँ हम लोग डरने वाले लोग नहीं हैं डराने वाले लोग हैं सुन लीजिए आज तक अगर डराया है एक पाकिस्तान के dot बनाए गोवा को अपने में शामिल किया सिक्कम को अपने में शामिल किया और जिस चीन की आप बात कर रहे थे कि वहाँ पे लाला लाके दिखाएंगे हमने उनको जूला नहीं जूलाया मैं कुछ बाते बताता हूँ बीजेपी को और किन-किन चीजों की उम्मीद नहीं है जो हो रहा है वो सुनो आप से बीजेपी ने सोचा सदस्यता खत्म हुई अब कॉंग्रेस की इज़त धुल जाएगी पर भाजपा को उम्मीद नहीं थी के रहुल जी की वापसी होगी और मोहबत की दुकान फिर से खुल जाएगी फिर से खुल जाएगी उम्मीद तो ये भी नहीं थी कि महंगाई जैसी चवनी बात मुद्दों की लिस्ट में जुड़ सकती है और इड्डिया गठबंधन की मजबूती देखकर बीजेपी की नीद उड़ सकती है बीजेपी की नीद उड़ सकती है क्या पता नाराज साथी भी एक एक कर बिछुड़ने लग जाएं अभी तो सिर्फ नीद उड़ रही है हो सकता है इलेक्षन तक तोते उड़ने लग जाएं भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी एक पंक्ती कहता हूँ बात अच्छी लगा तो समर्थन जरूर करना इसका भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी पर अवकाद दिखाना, बेटे को सेट, दामाद को भेंट जैसी भाषा की उम्मीद भी नहीं रही होगी उम्मीद भी नहीं रही होगी, भाजपा सोच रही होगी कि हवाबाजी से ही काम चल जाएगा पर जनता की उम्मीद पे खरे नहीं उतरे, तो चुनाओं में परिणाम भी उम्मीद के मुताबिक नहीं आएगा बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत आबाद अभी एक थोटा था वीडियो वाइरल हुआ था, उसमें प्रेस कॉन्फरेंस चल लगी है और नितीज जी बार-बार राहूल जी को कह रहा है कि थोड़ा बोल दीजिए ना कि अगुआ बनने का शौक छूटा है नितीज जी का घूट अपमान का वो घोट के ही रह गए सोचते हैं गलती हुई जो कहा बोलने को प्रेस कॉन्फरेंस में जो राहूल जी से कह गए राहूल जी तो कुछ भी न बोले रिक्वेस्ट पे भी सभी अर्मान जो थे दिल के वो बह गए आप बोल दीजिए ना थोड़ा बोल दीजिए ना प्लीज बोल दीजिए ना कहते ही रह गए आइज प्रताप न आघाज नया होगा यहां फिर किस तरह से आपका अन्gov exceptional के पास सबस्थ मृण village ने रहे ऐओ गाहां शक्रालोन प्रताप न आघाजन नया होगार पिर किस तरह से आपका अंजाम नया होगा सब काम पूराने रहे नाम नया होगा उन लोगों की काम भारती जनता पालिटिक कैसे है शोर तो बहुत मस्ता है यह हो गया वह गया लाइन से गिनाएंगे लेकिन एक्चुली होता क्या है वह मैं आपको बता रहा हूं सुरेंजी आपका साथ साथ चाहिए बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस और इस पंक्ति पर आप सब की तालियां जोरदार उठें बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस के जैसे घूंगट में कोई दुलहन हसीन हो ऐसे काम है बस दिखते नहीं है दिखता कुछ भी नहीं है कि जैसे घुंगट में कोई दुलहन हसीन हो ऐसे काम हैं बस आवाज करती हो खूब लेकिन जो काम करती नहीं हो बिलकुल बहुत घटारा पुरानी कोई मशीन हो ऐसे काम हैं बस ना बेल बूटे महबतों के ना पेड़ पौधे मुरवतों के के जैसे बंजर उजाड कोई जमीन हो ऐसे काम है बस पढ़े लिखोंसा कोई सली का कोई नतीजा नजर ना आए के बाद दस्वी के पास मेट्रिक जहीन हो ऐसे काम है आपको दर की बाती पसंद नहीं आरे ती जरी आजाओ आप अब चुना प्रजार सुरूई हो चुगा है दो तीन चार स्टेटों में चुगा है सिवराज चवांजी आई थे बुंदेल खंड और उन्होंने यह का था कि के बुंदेल खंड का बिकास कांगरेस ने रोका था अब सुनिए भाजपा जूंट पर पैरगारती है बरतमान में कामजीरों है इसलिए गड़े मुद्दे उखारती है वह पुराणी वह कैसे वह मामा जी वह वह मामा जी वह जनता की ख़वर की इतनी पतली गली राहुल की सदसिता की खवर 20 मिनिट में मिल गई और बुंदेल खंड का विकास कांग्रेस ने रोका था ये खवर 20 साल बाद मिली भाजपा फिर वही गाना पाकिस्तान ये वो फिर वही गाना नेरू का जमाना कांग्रेस का बहाना बात बात में पाकिस्तान हिंदू मुसल्मान यार पुरानी ही कैसेट बज रही हैं। पुरानी ही कैसेट बाजपा पुरानी ही और एक बात कहता हूं समझ में आज़ा तो हो करके पुरानी ही कैसेट बजा रही हैं। भाई उसमें कुछ नए जुमलेई बना लो वो मेक इन इंडिया किस काम आ रही है। इस बार वही तीन पात ढाक एक मौवरा है ना आप समझते होंगे ढाक के तीन पात इस बार वही तीन पात ढाक करोगे तुम नए जुमले तक तो गड़ नहीं पा रही हों। विकास क्या खाक करोगे तुम और अच्छे प्रका भाई है। और अन्तमे मैं यही कहूंगा चारों और तरह तरह दंगों की भजीते नहीं बचा सके। और तारी बजाना तुम और किसको कहां बचाओगे तुम अपने लाए हुए चीते नहीं बचाओगे। बहुत बढ़िया पाजी। बहुत बढ़िया। देश डू-बडू-बकांगरेस के वादों में। यही सच है और वो सचाने वाला है। सुनिये, समर्दन युवापीडी का है सच के लिए। देश डू-बडू-बकांगरेस के वादों में। खूब लूटा-लूटा इनकी फरेभी बातों ने। दम जिसके पसीने में, छपन इंची सीने में। देश में तरक्की की फसलें, जिसने बोधी... मोधी, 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 مोधी... खुछछेता है आप बिल्कुल बढ़िया कह रहे हैं.re विदेशों में जाकर, बड़ी प्लानिंग करें, गलट्या ताकिं करें संसद में चलाएं, अक्हियां कभी अभी स्लीपिंग करें," वो किस प्लाइंग करें," अईसे ही इशारों से दूर है किनारों से हरकतों को देख कर सारी जंता रोदी मोदी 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 हाँ इंडिया पर नाम रख देने से ना कुछ हो ना सुनो है बस रोना सुनो ब्रश्टाचारी मिले हैं आपस में ना कुछ पाना सुनो है बस खोना सुनो अरे खामखा है चकर में कोई न जिसके ठकर में फिर से अंगा में के लिए तो यार खामखा है चकर में कोई न जिसके ठकर में जिसने धंग से अप पोजीशन की इज़त धो दी मोधी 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 हां बस्ती की पैरोडी सुनिया साथ और आपके चेरे पे मुस्कुराट की गारंटी है सुनिएगा के बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहूल थोड़ी धीर घरो कभी लाल किले से भाशन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो बोले और क्या होगा के इंडिया गेट पे अगले बरस हम जनगन मन गाएंगे चबी जन्मरी को के अगले इंडिया गेट पे अगले बरस हम जनगन मन गाएंगे चीफ गेश्ट सिरी बाइडन होंगे पुतिन भी संग आएंगे नए वाला संसद भवन होगा राहुल थोड़ी धीर धरो नए वाला संसद भवन होगा राहुल थोड़ी धीर धरो बोले कैसे जीतेंगे केजू ममता लालू टीपू सब है अपने साथ उद्धव के संग नितिस चलेंगे सब से आगे हाथ और पंजे के संग जन जन होगा राहुल थोड़ी धरो और एक बात और कहीं मैंने फील कैसी आती है फील मैंने फील बताईए पीछे पीछे कैबिनेट और आगे आप चलोगे रोज रोज फीते काटोगे मन की बात करोगे हाथों में भारत रतन होगा राहुल थोड़ी धीर धरो अंतिम और सुलो साब एक राय विशेश दिये मैंने उनको बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहुल जी थोड़ी धीर धरो इन्होंने तो राहुल जी पर भविश्यवानी कर दी एक भविश्यवानी राहुल जी पर और है वह आप सुनो आपको आनन्द आएगा सजा हुई बाहर गए रोक लगी अंदर आए फिर बाहर हो गए तो उनका दिल क्या कहेगा 24 तक प्रॉब्लम सॉल्व होगी कि यह इनकमिंग आउट गोइंग लगा रहेगा यह लगा रहेगा आप बड़ा दम भर रहे थे कि वोटिंग में एकता दिखाएंगे 10 साथियों ने पहले ही मौके पर गोली दे दी बाद में क्या-क्या मत्तिक नेच एक यह इक बात आपको वताता हुँ बड़ी मज़ार बात था जी मैं नेताओं को फॉल्लोर्स होते हें लिकिन राहुली के उनके फैन्स हैं, उनके फैन्स हैं, मैं बता रहूँ आपको, ये नई थे तो मजा नहीं आ रहा था, उनके आते ही फैन्स का चहरा खिल गया, भाई ने एक भाशन क्या दिया, लोगों को कितना मसाला मिल गया, कितना कितना मसाला मिल गया, राहूल जी का तो ठीक है, पर दूसरे नेताओं को खामियाजा भरना पड़ रहा है, सोचा था ये आएंगे तो हम अटेक करेंगे, यहां तो पहले ही दिन से डिफेंड करना पड़ रहा है, इनका पुराना बयान याद करना, डिफेंड करना पड़ रहा है, उन्होंने कहा था भाशन से भूकम पाएगा, उनके भाशन से, उन्होंने कहा था, उनके भाशन से भूकम पाएगा, अभी तो पूरा गठ बंधन हिलेगा, जपी देना, आँख मारना, फ्लाइंग किस तो देख लिया, भगवान जाने या म महब्बत की दुकान में क्या क्या देखने को मिलेंगा। दुकान है और आगे आने वाले समय में सब लोगों को ऐसे गगन के तले ले जाएंगे जहां मणईपूर नहीं होगा यह जो है ना गाना जो प्यार किया तो ठीक किया इजार किया तो ठीक किया वो इजार संसद में बार-बार कर रहे हैं अगर आप लोग प्यारी कर लेते गुपाल जी तो सच बात यह है फिर तो महबत की दुकान खोलने की जरूरती नहीं पड़ती है आप छोड़िये भाई साब यह तो आपने 60 साल किया होता तो इतने यह दिन देखने को मिलते ही नहीं आपको सिर्फ बाते हैं भाई साब सिर्फ बातों के बताशे फैंकती है भाजपा सिर्फ बातों के बताशे फैंकती है भाजपा राजनीतिक रोटियां बस सेंकती है भाजपा सिर्फ बातों के बताशे फैंकती है भाजपा राजनीतिक रोटियां बस सेखती है भाजपा ध्यान बगुला भगत बन गिध द्रिष्टी से सदा किसी तरह गद्धी मिले ये देखती है भाजपा इस तरह गद्दी मिले यह देखती है बाद बार बार साहब कर रहे थे किसी फ्लाइंग फ्लाइंग किसी पता नहीं कहा क्या अंड बन मैं एक छंद देता हूं सुनिएगा यह इंडिया की भी चर्चा कर रहे थे जीतने के लिए साम दाम दंड भेद होगा फिर लोगतंत्र का खयाल कब लाओगे राहूल जी के पीछे हाथ धोके ही पड़े रहे तो देश को समस्याओं का हल कब दिलाओगे कहा कहा कौन कौन फ्लाइंग करेगा और किस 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 पे सवाल यू उठाओगे कहा कहा कौन कौन फ्लाइंग करेगा और किस किस पे सवाल यू उठाओगे जाहे जितना लगा लो जो और कुछ होगा नहीं 24 में इंडिया को रोक नहीं पाओगे इंडिया को रोकना है ना आज रोकना है इन्हें नाम बदलने से कुछ नहीं होगा हम तो भारत के इंडिया के साथ बिलकुल सही बात है और यह जो इंडिया बनी है इसमें कैसे कैसे लोग हैं मैं कुछ शेर सुना करके समाप करता हूँ मन में कुछ के डलहौजी कुछ अंदर से मैकाले हैं गट बंधन के नए दौर में काफी गडबड जाले हैं और जो बात हमारे गोपाल भाई साब कह रहे तो मैं उसी बात को नए अंदाज में कहता हूं नाम इंडिया रखकर कोई आर्या वर्त नहीं होता जरा इशारे देखो लक्षण अब भी इटली वाले हैं मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद मिसरा सुनो तुकला के मुझ से मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद गटबंधन के सारे योधा सच में बड़े निराले हैं दो शेर और सिंदी जे फिर आपके जवाब मेरे गाउं के बुढ़े कहते हैं गटबंधन अच्छा है नए लड़के तो मोधी मोधी कर रहे हैं मेरे गाउं के बुढ़े कहते हैं गटबंधन अच्छा है बस चीटी भर सच्चाई है हाथी भर गोटा लें बस चीटी भर सच्चाई है बहुत शुक्रिया और शेर आफिर और इसको दूर कर लीजेगा कि ताल मेल की कमी नजर आती है सर जी आपस में ऐसे तो 24 चुनाओं में राज तिलक के लाले बहुत शुक्रिया दो नाइने सुन लीजे फहमिदा रियाज ने लिखी थी मैंने नहीं कुछ लोग तुम्हें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने रहजन चोरों को कहते है यो बात आगी मोदी जी वाली पर इसका जवाब सुन लिजे इंडिया से पर हम इस पल में जिन्दा है ये पल हम में जिन्दा है ये वक्त नहीं फिर आएगा तुम अपनी करनी कर गुजरो जो होगा देखा जाए क्या बाता है ये मैं तो इसना कह रहा हूं नाम बदलने से खुछ हुआ जी आप स्वागत कर रहे हैं सर मैं करूंगा दरसल क्या है आज कर लोग बेवफा बहुत हो गया है अब गोपाल जी तब का इसारा कर गए थे अब लोटे मैं इंतजार में बूड़ा हो गया हूं लग दी रह लेकिन आप बूड़े हैं सर अभी राजबू जी आपके संदीप दीक्षित जी ने एक बात कही पत्रकार ने पूछा गठमंदन के बारे में तो उन्होंने का जेगा वो जंगल की तरह से है जिसमें आती भी होते हैं श कहा उनने हैं वैसे बात यह ताली की थी पर तुम कब बजाओगे मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूं मेरी कही बात फलेगी मैंने इसी सो में कह दिया था कांगरेस और आप पार्टी में सबसे पहले जूतों में दाले बटेगी कहां बटेगी जूतों में आहां क्या पात्र चुना है यह वावराय वे अच्छा चुछ खुद को शेर मानकर मूछे तांते हो यह जंगल में शेर भी है कुछ खुद को शेर मानकर मूछे तांते हो चलो आप पार्टी को तो गीधड़ भी नहीं मानने पर बाकी सब को है cambies और fresh एकथी होने का पाल तो रहे हो गमंद अब इसमें एक सब्द अइगा फलाने मी भी समझ ले ना मैं का जह नहıı हूं एकथे होने का पाल तो रहे ओ घमंद क्या सेर का सिकार कर लेगा ये फलानों का जोंड पऌलानों का जोट दोनों कती है ठोल tbsp पच्gebaut उसके समझेने डोनों को में चट्वण हूलेतग मतता था हूँ कैसी है ज़ुक टोटक कांग्रेश् भुखुखुग कांग्रेश भुख्च भाजठा पभजी ओठावड़ चफेश्बुखुग वहुझ पबजी पर तो साधी भीवा होने लग गए लेकिन फेस म्बक पर तो पता ही नहीं चला है का ये बबलू है का बबली है न ích जो बब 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 अच्छा है रही बात गठबंदन की तो वो मजधार में है सर अगर मैं सुरुआत में ओपिनर को ज्यादा टाइम बिलता है मैं एक मिनट लेता हूं मजधार मैंने सब्द लिया है एक नाव में तीन बैठे थे एक स्याना बैठा था एक बंदर था एक उंट था श्याने ने जबाब के नरूप उंट पे जा बैठा उंट सुबाब से करवट ले गया और नाप डूब गई तो इस बात का ध्यान रखना गठा गठबंदन की नहप मजधार में है दूर दूर तक जमी नहीं है और कांग्रेज में भी श्यानों की कमी नहीं है और लास्ट में कहता हूं मैं फल्त जोतिस का जोतिसी हूं ताली वजाना भी जी रंग से मैं फल्त जोतिस का जोतिसी हूं चौबीस में यद गठबंदन गोता खाएगा तो देख लेना उसे कोई क्ञवी स्याना ही डूबायें ह। आपने कहा कॉंग्रेस में स्यानों की कमीनिये जरा स्यानिये की उनकी डेफिनेशन तो बता दो अब ये उंगली करी थी सुनी नहीं ते क्या आप सुनिये पौजदार जी ने बहुत शांदार बाते हैं पहली चीज तो उन्होंने गड़बंधन की बात कर दी बना कैसे तो लोग कहते हैं कि फिराक ने कहा था और फिराक का नम रगुपती सहाय था कोई मौमिन खान नहीं थे पहले बता तो ठीक है कि सर जमीने हिंद पर अक्वाम आलम के फिराक काफिले बसते गए हिंदुस्ता बनता गया बच्चो ये गड़बंधन अवारा ऐसे बना पॉसदार जी कभी हैं तो कभी के रूप में जबाब दे रहे हैं दूसरा आपने का आप फलित जोट्सी हो तो आपके अंदर तो वही मोदी वाला हैंकार आ गया कि मुझसे मोहतात होके गुफ्तगू करना मेरा एक मेरा सिलसिला अल्लामिया तक है अल्लामिया कई मोरी जी हो गया वात आप समझो पॉसदार जी हमारे गड़बंधन की तो चिंता छोड़ दो हमारा गड़बंधन तो अभी तक एक है लेकिन आप यह जो इनका गड़बंधन है जिनकी तरह बाप बैठे हो इनके दिन पहले एक पार्टी भाग गई 38 थी 37 गई मनिपूर वाली एक पार्टी कुकी नेशनल अलाइंस जो है वह भाग गया तो नाव में इनकी छेद हो रहा है कि 24 के चुनाओं में आपको यही बात कहनी पड़ेगी लेकिन आप हमारी तरफ से कहो गई गट बंदन जो गट बंदन है वो पूरी तरह से अगर पिछला इतिहास अगर आप देखेंगे तो ठक बंदन के अलावा कुछ नहीं है गोपाल जी आज मुझे आपको सचेत करने के लिए बिठाए गया नहीं मैं कांग्रेस की तरफ हूँ आज और मैं सही मुद्व पर इतना क्यों इसकी चारों बोले है अज़िए दिल है कि मानता नहीं मैं कभी हो तो संतुरल बनाने ज़रूरी है सुने गोपाल जी ज्यादा कॉंफिदेंस पर रहना भी नीच चाहिए और मेरे युवा साथियों बहुत अच्छा गाना है इंजॉय करना और आपको पहली बार लगेगा कि राजनीती में भी इंजॉय होता है अब सुना राय बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी लिके ले लो लिके ले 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 राय बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी अब ना जादा अहम में बहना मत्मोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा रे आगे आगे जो लाइन आगे पूरा अंगा मा अब ना स्यदा अहम में बहना मत्मोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो पिर्ना केहना जटका लगा रे मोदी जी की सरकार में जटका लगा रोज नहीं मिस्टेक है जी बाधा प्रोमस फेक है जी है खड़े काथ के घोड़े की तरह मुश्किल में बाजार देखो महंगाई की मार देखो पड़ रही पीठ पे कोड़े की तरह ह। गतबंधन को है मौका अब मार रही है चोका जितनी गलती करोगी उसका यह उसका उनको मिलेगा अरे देखो आप गट बंदन को है मोका अब मार रही है चोका फिर मत कहना जनता ने क्यों दिया दगारे अरे जटका लगारे मोदी जी की सरकार में जटका लगारे सावधान रही है जटका जटका लग सकता आपको देखो मोधी जी और हमारी सरकार जो भी है पूरी तरह से सरकार जनता के समवाद के साथ काम करती है अगर पिछले देड़ मैंने के काम को देखें जब 9 साल पूरे हुए थे जिस तरह से एक-एक कारकरता एक-एक पदादिकारी एक-एक मंत्री एक-एक MP कॉंस्ट्वेंसी में जा लोगों उसके साथ मिलके काम कर रहे हैं उनसे समवाद कर रहे हैं और यही बात स्टेटेजी के रूप में हम 2024 के लिए आगे लेके जाएंगे एक मेरे मित्र ने कविता लिखी थी मैं दो दोहा सुना देता हूं आम आदमी की अगर नहीं सुनोगे बात तो जनता ही समझा देगी क्या है अपनी ओकार अब गोपाल जी को मैं सिरफ एक साहित्तिक माध्यम से जबाब दे रहा हूं कि जब कश्ती साबितो सालिम थी साहिल की तमन्ना किश्कों थी वावावावावावावावाव जब कश्ती यानि मोदी जब 14 वाले मोदी जी 19 वाले थे जब कश्ती साबितो सालिम थी साहिल की तमन्ना किसको थी अब ऐसी शिकष्टा कस्ती में साहिल की तमन्ना क्यों थी अब ये कश्टी सिकस्ता हो गई है महगाई की मार है डूपती सरकार है महिलाएं नगन होकर के क्या वो हो रहा है मनिपूर में आपके सामने कह नहीं सकते इन बच्चों के सामने पूरा देश चर्मसार है और मोदी जी को हैंकार है और किसी को बोलना हो तो ठीक है नहीं मैं खरूँ शुरू तो हिंसा का हिसा बन जागा चल शुरू यह कह रहा था मोदी जी का नाम नहीं है मोदी जी का नाम नहीं है तिरे वो क्या पता सुनो के यहां वहां सारे जहां में यह आवाज है अरे यहां वहां सारे जहां में यह आ अरे सारे देशवासियों को मोदी जी पे नाज है के कहती है दुनिया ये सारी हो रही चर्चा तुम्हारी एक मोदी हाँ हाँ मोदी सब पे है भारी अरे आपके ही सर पे तो चौबिस का ताज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दावाद कितने फूसे अगरवाल साब के यहाँ वहाँ दूसरा सुनो के राम का मंदिर बना के धारा सत्तर को हटा के घर में दुश्मन हाँ जी दुश्मन को यूं हरा के आपने बचाई ये भारत की लाज है मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद यहाँ वहाँ सारे जहां में ये आवाज है यहाँ वहाँ सारे आज कल क्या है भाजपा ने अपना कद इतना उंचा सोच लिया है कि बहुत नजदीक से भी देखने पर बड़ी से बड़ी चीज भी छोटी दिखाई देती है यहाँ गठबंदन की एक पार्टी है आमादमी पार्टी बाजपा के कई नेताओं को मैंने सुना उनको कहरे जी सुपारी जैसी पार्टी है तब कविता पढ़ता हूँ आनन लेना सुनना मज़ा आएगा इस सुपारी ने 2015 से चैलेंज ले रखा है तूट तो रही नहीं जबडे में दर्द अलग दे रखा है दर्द अलग दे रखा है दिल्ली हो या पंजाब इसी सुपारी के चक्कर में भाजपा अपना वजूद खो रही है देखियेगा कहीं ये सुपारी चुइंगं तो नहीं आठ साल से चबाए जा रहे हैं खतमी नहीं हो रही है और एक पंग्ती देता हूँ आप सब तर्क के बच्चे हैं उसको पकड़ना आप कोई खतमी नहीं हो रही है छोटी चीजों को हलके में नहीं लेना चाहिए वरना परिणाम बाद में नजर आता है आदमी पहाड पर तो बैठ सकता है पर छोटी सी सुई पर नहीं बैठ पाता है छोटी सी सुई पर नहीं बैठ पाता है आपको ज्यादा वोट मिले अभी ये दिल्ली वाले मुद्दे पर आपको ज्यादा वोट मिले वो तो मिल नहीं थे क्योंकि संख्या के आधार पे आप बड़े हैं पर ये भी तो सच है कि इत्ती सी पार्टी के पक्ष में भी 103 वोट पड़े हैं और एक तथ्य बताता हूं बहुत आनंद आएगा आपको सुनके भाजपा ने तो मजाक उड़ा दिया जबकि 24 में सीधी लडाई भी नहीं है और NDA में जिन जिन को शामिल किया है उनमें से कई पार्टीयां तो सुपारी की ए सुपारी की एक चोथाई भी नहीं है और अंतिम पंति दे रहा हूं पार्टी छोटी है तो क्या हुआ पॉलिटिक्स में किसी को इग्नोर नहीं किया जाता है चीटी हाथी की सून में घुस जाए तो हाथी भी परेशान हो जाता है बहुत धन्यवाद बहुत अबहुत अब देखें हमारी लडाई ना आप से है ना कॉंग्रेस से ना किसी अपोजिशन के और किसी पार्टी से इनकी आपस की लडाई है इन में पहले तै होने दीजे कि कौन सुपारी है कौन आती है कौन चीटी है तब फिर हमारे सामने लडाई होगे यहाँ पर तो गोपाल जी हम त जलते ही चलो के अब डेरे मंजिल पर ही डाले जाएंगे क्या बात बढ़िया बहुत बढ़िया कमल नाज जी को देखा आपने वह शरन में पहुंच गया उनके तो मैं कॉंग्रेस से मुखातिफ होता हूं कि बागेश्वर सरकार का दामन थामे तो अंग निकले हैं नतमस दिख रहे हैं डाले भगवासा रंग निकले हैं राजद को ये डर है कि तूटन जाए गठ बंधन कमल नाज जी कमल खिलाने वाले के संग निकले हैं कमल नाज जी कमल खिलाने वाले के संग निकले हैं थोड़ा कंफ्यूजन है तो मैं आदर्णी से पूछना चाहता हूं कि कमल जी की कॉंग्रेस दिरेंद्र सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मन्थन करेंगे क्या कमल जी की कॉंग्रेस कमल जी की कॉंग्रेस मैं पूछ रहा हूं कमल जी की कॉंग्रेस दिरेंद्र सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मन्थन करेंगे क्या या चुनाव जीतने की रणीती है हुजूर जूट मूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या जूट मूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या सिर्फ हिंदूओं को भर्माने का ही सोचे हैं या सच यहां मन से समर्पन करेंगे क्या नेता जी बताईए कि वोट पाने के लिए ही आप हिंदू राष्ट का समर्थन करेंगे जाए भारत एक सम्विधान के से संपन्न राष्ट है हमारे देश का धर्म सम्मिधान है सबसे बड़ी बात ये कि हमारे देश का धर्म सम्मिधान है और भगवा रंग किसी की बपोती नहीं है किसी की भी बपोती नहीं है भगवा रंग भगवा रंग सांती का प्रेम का महबत का संतत्तु का सुफिज्म का प्रतीक है इसलिए रंगों की राजनीती मंच पर नहीं होनी चाहिए कमल नाज जी भी आध्यात्मिक है आप भी आध्यात्मिक हो और हम भी आध्यात्मिक है आध्यात्मिक राष्ट की तरफ चलिए सम्मेधानिक राष्ट की तरफ चलिए बागी सब बात हैं हिंदू और मुसल्मान की मत कीजिए लेकिन बजरन बली को गालिया देंगे एक जगह जन्युधारण कर लेंगे दूसरी जगह यह जो confusion है ना यह confusion देश के लिए आज के समय में जनता इसको accept नहीं करती है आप स्पश्च रूप से अपनी बात को अपने व बिन पहलों पे क्या विचार है उसमें डिल्डॉल करते हैं तो वही confusion कर देते हैं चलिए तो अब मैं confusion वाली बात नहीं करता हूं कोई धार्मिक बात नहीं करता हूं सीधे सीधे को सवाल जो पूछना चाहिए उधर से भी पूछा जाते हैं और इधर भी हम लोग सिर्प इ चला सियासत से जो है वोटर छका न डाले सवाल यह है 24 द्यान में शुकरिया चला सियासत से जो है वोटर छका न डाले सवाल यह है coming election में ये हुकूमत गिरा न डाले सवाल ये है और एक शेर पूरे देश का बहुत दिन हो गए करीब दो महिने से इस समस्या से जूज रहे हैं तो आज रिपीट कर रहा हूं इसको ये जो टमाटर उतर के नीचे न आ रहा है कई दिनों से ये जो टमाटर उतर के नीचे न आ रहा है कई दिनों से यही टमाटर तुम्हारी चटनी बनाना डाले सवाल यही तमाटर तुम्हारी चटनी बनाना डाले सवाल यही तमाटर तुम्हारी चटनी बनाना डाले सवाल यह है कुछ चीजें और ले रहे हैं ये मिर्च तीखी अभी एक बड़ा फोटो आया था उसमें दिवाल में मिर्च लगी थी किसी ने बड़ा अच्छा लिखा कि मिर्च में ये खासियत होती कहीं भी लग जाती है ये मिर्च तीखी ये जर्द जीरा आट सु रुपए किलो ऐसर हम लोग तो लहीं नहीं पा रहे हैं ये मिर्च तीखी ये जर्द जीरा ये सर्द लहसुन ये कुद्ध अधरक यही मसाला चुनाव को संसना न डाले सवाल ये है थाजिस को रोका वो शेर बबबर पलट के संसद में आ गया है वो शेर बबबर तुम्हारी कुरसी हिला न डाले सवाल ये है वो शेर बबबर एक द्रस मैंने ये देखा था कि कांगरेस के अधरक्ष जवतक कड़े रहे जवतके वो बैठने गई रावल जी पहां और एक कुर्सी भी ढूंडी गई थी आपके भी आलत ये हैं मैं बोलूँगा और अविस्वाज प्रस्ताप पर भी कुछ मैं कहूंगा अब सुनिए तेरा जवाब है पहले जब से सुप्रीम कोट का फैसला आया है कांग रेसी जस्न मना रही है मिठाईयों के दोर चल रही है चमचे पॉपकॉर्ण की तरह उचल रही है कितना दमाल मचाया है बाई कोट ने राहुल को जेल जाने से रोका है प्रदान मंत्री नहीं बनाया है साधारन मेंबर बड़ा या अदक्ष बड़े रही रावल जब तक बैठ नहीं गए तब तक खडगे जी खड़े रही कोर्ष कमालो बा तो यह कांगरेश हैं बड़िया बात लाता हूं तारीख और उसके जिदागना ँ हीच्राज घन थकना फारिए तो कांगरेश. बोला अब भाजपा के बेद नहीं खुलते यह कांगरेशी बोला, भाजपा के भेद नहीं खोलते, मोदी जी के आगे नड़ा जी भी तो नहीं बोलते, मैंने कहा, कांगरेशी तुम्हारे भ्रह्म के बादल बहुत गने हैं। भाई मोदी जी तो 2014 से पीए में, राउल जी तो 4 अगस्त 2023 को MP बनें। कितना पसीना भाएं। यह कभी कितना पसीना भाएं। खड़गे जी कांगरेश के अध्यक्ष हैं। यह बात भी अब उनको हम बताने जाएं। सुरेन जी मैं हूँ। अभी मैं खुछ मिनट हूँ। और उनको जवाब मैं देता हूँ। यह दरसलने की अंदर का डर बोल रहा है। डरी हुई है भाजपा। फ़रा सबूट। और यह कर गया रहे हैं। अपने विकास कार नहीं कर देता है। राहल को कोसने के चकर में दिन रात राहल का नाम जपा। कहीं न कर दे सफा। कहीं न कर दे सफा, हाँ, डरी हुई है भाज़ता, हाँ, सुन लिजे, ये कांग्रेसी बोल ला है, हाँ, कि गर जेगा रोज तुम पर, संसद में तुम फसोगे, जितना उछल रहे हो, उतना ही तुम धसोगे, ओ सावा, ओ सावा, ओ, मुझे देखो, कि सदमे में सब तुम्हारा, घर अब तो दिख रहा है, चेहरे पे हार वाला, डर अब तो दिख रहा है, ओ शावा, ओ शावा, ओ शावा, ओ शावा, फिर से देखिए, जनता है तंग बुरे, आपके है ढंग, सब जूटी लगे बतियां, वाह, फिर से ता आपके हैं ढंग सब जूति लगे बतियां बुझने लगी है सत्था वाली है तुम्हारी अब सारी मुम्बतियां कहीं न कर दे सफा कहीं न कर दे सफा हां हां धरी हुई है अ किसे बहुने हो आब कि कुरसी पे जाके भी कुछ ना कर पाओगे जो डराए पड़ोशी तो डर जाओगे आपकी आद तेना बदल पाएंगी जो मिलेगा वही आप चर जाओगे जो मिलेगा वही आप चर जाओगे और सुनिए जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हे कितने गढ़ बंदन बना लो जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हे ना एजन्डा जिताए ना नारा तुम्हे अपनी कमियों को ना ढूंड पाए कभी इसलिए जन्ता ने है नकारा तुम्हे इसलिए जन्ता ने है नकारा तुम्हे देखो आपको बताओं हम लोग डरने वाले लोग नहीं है डराने वाले लोग है अज तक अगर डराया है एक पाकिस्तान के दो पाकिस्तान बनाए गोवा को अपने में शामिल किया सिक्कम को अपने में शामिल किया और जिस चीन की आप बात कर रहे थे जिस चीन की आप बात कर रहे थे कि वहाँ पर लाला लाखे दिखाएंगे हमने उनको जूला नहीं जूलाया मैं कुछ बाते बताता हूँ बीजेपी को और किन किन चीजों के उम्मीद नहीं है जो हो रहा है वो सुनो आप सर बीजेपी ने सोचा सदस्यता खत्म हुई अब कॉंग्रेस की इज़त धुल जाएगी पर भाजपा को उम्मीद नहीं थी कि राहुल जी की वापसी होगी और मोहबद की दुकान फिर से खुल जाएगी फिर से खुल जाएगी उम्मीद तो ये भी नहीं थी कि महंगाई जैसी चवन्नी बात मुद्दों की लिस्ट में जुड सकती है और इड्डिया गठबंधन की मजबूती देखकर बीजेपी की नींद उड सकती है बीजेपी की नींद उड सकती है क्या पता नाराज साथी भी एक एक कर बिछुडने लग जाएए अभी तो सिर्फ नींद उड रही है हो सकता है इलेक्षन तक तोते उडने लग जाएए भाजपा द्वारा संसद में विपख्ष को उट्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी एक पंक्ती कहता हूँ बात अच्छी लगा तो समर्थन जरूर करना इसका भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रन्नीती जाने क्या रही होगी पर उकाद दिखाना, बेटे को सेट, दामाद को भेंट जैसी भाषा की उम्मीद भी नहीं रही होगी उम्मीद भी नहीं रही होगी, भाजपा सोच रही होगी कि हवाबाजी से ही काम चल जाएगा पर जन्ता की उम्मीद पे खरे नहीं उतरे, तो चुनाओं में परिणाम भी उम्मीद के मुताबिक नहीं आएगा बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत आबाद अभी एक खोटा सा वीडियो वाइरल हुआ था, उसमें प्रेस कॉंफरेंस चल लगी है और नितीज जी बार बार राहूल जी को कह रहा है कि थोड़ा बोल दीजिये ना कि अगुआ बनने का शौक छूटा है नितीज जी का घूट अपमान का वो घोट के ही रह गए सोचते हैं गलती हुई जो कहा बोलने को प्रेस कॉंफरेंस में जो राहूल जी से कह गए राहूल जी तो कुछ भी न बोले रिक्वेस्ट पे भी सभी अर्मान जो थे डिल के वो बैह गए आप बोल दीजिये ना थोड़ा बोल दीजिये ना कहते ही रह गया गया है अच्छा एक बोल नहीं प्रतापना आघाज नया होगा का से होगा गवरों नहीं प्रताप ना आगाज नया होगा फिर किस तरह से आपका अंजाम नया होगा फिर किस तरह से आपका अंजाम नया होगा चौबीस के चुनाओं में विपक्षियों के पास सब काम पुराने रहेंगे नाम नया होगा अच्छा इन लोगों के काम भारती जनता पालिटिक कैसे है शोर तो बहुत मसता है यह हो गया वो हो गया लाइन से गिनाएंगे लेकिन एक्चुली होता क्या है वो मैं आपको बता रहा हूं सुरेंजी आपका साथ चाहिए बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस और इस पंक्ती पर आप सब की तालियां जोरदार उठें बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस के जैसे घूंगट में कोई दुलहन हसीन हो ऐसे काम है बस आवाज करती हो खूब लेकिन जो काम करती नहीं हो बिलकुल बहुत घटारा पुरानी कोई मशीन हो ऐसे काम है बस ना बेल बूटे महबबतों के ना पेड़पोधे मुरवतों के के जैसे बंजर उजाड कोई जमीन हो ऐसे काम है बस पढ़े लिखोंसा कोई सलीका कोई नतीजा नजर ना आए के बाद दस्वी के पास मेट्रिक जहीन हो ऐसे काम है आपको तो कि बाती पसंद नहीं आरी ति इधर ही आजाओ अब चुना प्रचार शुरूई हो चुगा दो तीन चार श्टेटों में चुहाए सिवराज चवांजी आया थे बुंदेल खंड और उन्होंने यह का था के बुंदेल खंड का विकास कांगरेस ने रोका था अब अब सुनिये लुपाल जी भाजपा जूट पर पैर गारती है भाजपा जूट पर पैर गारती है बरतमान में काम जीरों है इसलिए गड़े मुद्दे उखारती है वो ही पुराणी वो कैसे था वह मामा जी वह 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 मामा जी वह जनता की ख़वर की इतनी पतली गली राहुल की सदसिता की ख़वर 20 मिनिट में मिल गई और बुंदेल खंड का बिकास कांग्रेस ने रोका था ये ख़वर 20 साल बाद मिली भाजपा फिर वही गाना पाकिस्तान ये वो फिर वही गाना नेरू का जमाना कांग्रेस का बहाना बात बात में पाकिस्तान हिंदू मुसलमान यार पुरानी ही कैसेट बज रही है पुरानी ही कैसेट बाजपा पुरानी ही और एक बात कहता हूं समझ में आज़ा तो हो करके पुरानी ही कैसेट बजा रही है भाई उसमें कुछ नए जुमलेई बना लो वो मेक इन इंडिया किसकाम आ रही है इस बार वही तीन पात ढाक एक मौबरा है ना आप समझते होंगे ढाक के तीन पात इस बार वही तीन पात ढाक करोगे तुम नए जुमले तक तो गड़ नहीं पा रही हो विकास क्या खाक करोगे तुम और अच्छे प्रकाम बहुता और अन्तमें में यही करूँगा चारो और तरह तरह जासके और तारी बजाना तुम और किसको कहां बचाओगे तुम अपने लाए हुए चीते नहीं बचाओगे कि यहीं सच है और वो सचाने वाला है सुनिए समर्थे व्युवा पीडी का है सच के लिए देश डूबा डूबा कांगरेस के वादों में कूब लूटा लूटा इनकी फरे भी बातों ने दम जिसके पसीने में चपन इन्ची सीने में देश में तरक्की की फसलें जिसने बोधी कुछ नहीं कह रहा आप बल्कुल बढ़िया कह रहा भस मोदी कि चींगा पारी ३विजर के बड़ी प्लानिंग करे, गलट टाकिंग करे, संसद में चलाएं अखियां कभी, अभी स्लीपिंग करे, वो किस फ्लाइंग करे, ऐसे ही इशारों से, दूर हैं किनारों से, हरकतों को देख कर सारी जनता रोदी, मोदी, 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 मोदी हां, इंडिया पे नाम रख देने से, ना कुछ होना सुनो, है बस रोना सुनो, ब्रष्टाचारी मिले हैं आपस में, ना कुछ पाना सुनो, है बस खोना सुनो, अरे खामुखा है चकर में कोई न जिसके ठकर में फिर से अंगा में के लिए तयार खामुखा है चकर में कोई न जिसके ठकर में जिसने धंग से अपोजीशन की इजद्धो दी मोदी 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 हाँ मस्ति की पैरोडी सुनिये साथ और आपके चेरों पर मुस्कुराट की गारंटी है सुनिएगा के बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो कभी लाल किले से भाशन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो बोले और क्या होगा के इंडिया गेट पे अगले बरस हम जनगन मन गाएंगे चीफ गेश्ट सिरी बाइडन होंगे पुतिन भी संग आएंगे नयवाला संसद भवन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो बोले कैसे जीतेंगे केजू ममता लालू टीपू सब है अपने साथ उद्धव के संग नितिस चलेंगे सबसे आगे हात और पंजे के संग जन जन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो और एक बात और कहीं मैंने फील कैसी आती है फील मैंने फील बताईए पीछे पीछे कैबिनेट और आगे आप चलोगे रोज रोज फीते काटोगे मन की बात करोगे हाथों में भारत रतन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो अंति मोर सुल्लो साब एक राय विश्येस दिए मैंने उनको के जीत के तुम सبसे पहले शिरिधाम आयोध्या जाना काशी जाकर भोले बाबा का दर्शन कर आना और शिरी शाम प्रेभु का किर्तन होगा राहुल थोड़ी धीर धर बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहुल जी थोड़ी धीर धर इन्हों ने तो राहुल जी पर भविश्वानी कर दी एक भविश्वानी राहुल जी पर और है वो आप सुनो आपको आनन्द आएगा सजा हुई बाहर गए रोक लगी अंदर आए फिर बाहर हो गए तो उनका दिल क्या कहेगा चौबिस तक प्रॉब्लम सॉल्व होगी कि ये इनकमिंग आउट गोइंग लगा रहेगा ये लगा रहेगा आप बड़ा दम भर रहे थे कि वोटिंग में एकता दिखाएंगे यहां साथियों ने पहले ही मौके पर गोली दे दी बाद में क्या-क्या गुल खिलाएंगे बाद में क्या-क्या गुल खिलाएंगे अच्छे एक बात आपको बताता हूँ बड़ी मैज़दार बात था जी नेताओं के फॉलोवर्स होते हैं लेकिन राहुल जी के फैंस हैं उनके फैंस हैं मैं बता रहूँ आपको ये नई थे तो मजा नहीं आ रहा था उनके आते ही फैंस का चहरा खिल गया भाई ने एक भाशन क्या दिया लोगों को कितना मसाला मिल गया कितना कितना मसाला मिल गया राहुल जी का तो ठीक है पर दूसरे नेताओं को खामियाजा भरना पड़ रहा है सोचा था ये आएंगे तो हम अटेक करेंगे यहां तो पहले ही दिन से डिफेंड करना पड़ रहा है अई जबाल बहुत अच्छे डिफेंड करना पड़ रहा है और इनका पुराना बयान याद करना डिफेंड करना पड़ रहा है उन्होंने कहा था भाशन से भूकम पाएगा उनके भाशन से उन्होंने कहा था उनके भाशन से भूकम पाएगा अभी तो पूरा गठबंधन हिलेगा जप्पी देना आख मारना फ्लाइंग किस्तो देख लिया भगवान जाने ये मोहबत की दुकान में क्या-क्या देखने को मिलेगा इसा है मित्र बिल्कुल सही कई महबबब की दुकान में इसमें महबबती देखने को मिलेगी जहां पर एक बड़ा सा पुराना सा गाना था कि आचल के तुझे मैं लेके चलूं इस ऐसे गगन के तले जहां गम भी नहूं आसू भी नहूं बस प्यार ही प्यार पले ये राहुल जी का गाना है ये महबत की दुकान है और आगे आने वाले समय में सब लोगों को ऐसे गगन के तले ले जाएंगे जहां मणीपूर नहीं होगा यह जो है ना गाना जो प्यार किया तो ठीक किया इजहार किया तो ठीक किया वह इजहार वह संसद में बार-बार कर रहे हैं अगर आप लोग प्यारी कर लेते गुपाल जी तो सच बात यह है फिर तो महबत की दुकान खोलने की जरूरत ही नहीं पड़ती है आप छोड़िये ये तो आपने 60 साल किया होता तो इतने ये दिन देखने को मिलते ही नहीं आपको सिर्फ बातों के बताशे फैकती है भाजपा राजनीतिक रोटियां बस सेकती है भाजपा ध्यान बगुला भगत बन गिध द्रिश्टी से सदा किसी तरह गदी मिले ये देखती है भाजपा किस तरह गदी मिले ये देखती है भाजपा ये बार बार साहब कह रहे थे किसीं फ्लाइंग फ्लाइंग किसीं पता नहीं कहा क्या अंड बन मैं एक छंद देता हूं सुनिएगा ये इंडिया की भी चर्चा कर रहे थे जीतने के लिए सामदाम दंड भेद होगा फिर लोगतंत्र का खयाल कब लाओगे राहूल जी के पीछे हाथ धोके ही पड़े रहे तो देश को समस्याओं का हल कब दिलाओगे कहा कहा कौन कौन फ्लाइंग करेगा और किस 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 पे सवाल यू उठाओगे कहा कहा कौन कौन फ्लाइंग करेगा और किस किस पे सवाल यू उठाओगे चाहे जितना लगा लो जोर कुछ होगा नहीं चवबिस में इंडिया को रोक नहीं पाओगे चवबिस में आज रोकना है इनने ना नाम बदलने से कुछ नहीं होगा हम तो भारत के इंडिया के साथ बिल्कुल सही बात है और ये जो इंडिया बनी है इसमें कैसे कैसे लोग हैं मैं कुछ शेर सुना करके समाथ करता हूँ जित्ती तालियां बच्चियों सब बजा ले ना क्योंकि इसके वाश्योखत मन में कुछ के डल होजी कुछ अंदर से मैकाले हैं गट बंधन के नए दौर में काफी गड़बड जाले हैं अब जो बात हमारे गोपाल भाई साब कह रहे तो मैं उसी बात को नए अंदाज में कहता हूँ नाम इंडिया रखकर कोई आर्या वर्त नहीं होता जरा इशारे देखो लक्षण अब भी इटिली वाले हैं जरा इशारे देखो अब भी लक्षण इटिली वाले हैं मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद मिसरा सुनो तुकला के मुझ से मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद गटबंधन वाले गट बंधन के सारे जोगा सच में बड़े निराले हैं दोशेर और सुन्दीजे फिर आपके जवाब मेरे गाउं के बूढ़े कहते हैं गट बंधन अच्छा है नई लड़के तो मोधी मोधी कर रहे हैं मेरे गाउं के बुढ़े कहते हैं गठबंधन अच्छा है बस चीटी भर सच्चाई है हाथी भर गोटा लें बस चीटी भर सच्चाई है बहुत शुक्रिया और शुक्रिया और शुरे आफिर और इसको दूर कर लीजेगा कि ताल मेल की कमी नजर आती है सरजी आपस में ऐसे तो 24 चुनाओं में राज तिलक के लाले बहुत शुक्रिया दो नाइने सुन लीजे फहमिदार याज ने लिखी थी मैंने नहीं कुछ लोग तुम्हें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने रहजन चोरों को कहते हैं यो बात आगी मोदी जी वाली इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहाँ हो सकता है पर इसका जवाब सुन लिजे इं पलहम में जिन्दा है ये वक्त नहीं फिर आएगा तुम अपनी करनी कर गुजरो जो होगा देखा जाए तो इतना कह रहा हूं नाम बदलने से खुछ हुआ है अजी सदार जी आप शौकत कर रहे हैं सर मैं करूंगा दरसल क्या है आज कर लोग बेवफा बहुत हो गया है अब गोपाल जी तब का इसारा कर गए थे अब लोटे मैं इंतजार में बूड़ा हो गया हूं लग नहीं रहे लेकिन आप बूड़े हैं सर अभी राजबू जी आपके संदीप दीक्षित जी ने एक बात कही पत्रकार ने पूछा गठमंदन के बारे में तो उन्होंने का जेका वो जंगल की तरह से है जिसमें आती भी होते हैं सेर भी होते हैं और गीदड़ भी होते हैं और केजरी वाल कि आप पाइटी को दम गीदड़ भी नहीं मानते हैं यह यह कहा उन्हें बैसे बात यह ताली की थी पर तुम कब बजाओगे मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूं मेरी कही बात फलेगी मैंने इसी सो में कह दिया था कांगरेस और आप पार्टी में सबसे पहले जूतों में दाले बटेगी कहां बटेगी जूतों है क्या पात्र चुना यह वावरा एब आए बे खुद को सेर मानकर मूझे तांते हो यह जंगल में शेर भी है यह को खुद को शेर मानकर मूझे तांते हो चलो आप पार्टी को तो गीदड़ नहीं मानने पर बाकी सब को गीदड़ ही मानते हो तो भाई एकठी होने का पाल तो रहे हो गमंड अब इसमें एक सब्दा आएगा फलाने वो समझ लेना मैं का कह रहा हूं एकठे होने का पाल तो रहे हो गमंड क्या सेर का सिकार कर लेगा ये फलानों का जुंड आप बच्चे जाओ समझेंगे दोनों कठबन की आधा पताता हूं कैसी है बाजपा लुक-लुक, कांग्रेश धुक-दुक एक बाजपा लुक-लुक, कांग्रेश धुक-दुक, भाजपा पबजी और कांग्रेश पेस्टुक कौए बताता कैसे खेल नकली लेकन रेजर्ट असली है खेल नकली लेकन रेजल्ट असली है पबजी पर तो साथी बेवा होने लग गये लेकन फेश कब अब अठीड स्पेश खया अइसा ला कि यह बबलू है कि अबबली है honest ακली वो वो अच्छा है रही बाद गठ बंदन की तो वो मजधार में है सर अगर मैं सुरू आत में ओपिनर को ज्यादा टाइम बिलता है मैं एक मिनिट लेता हूं मैजधार मैंने सब्द लिया है एक नाव में तीन बैठे थे एक श्याना बैठा था एक बंदर था एक उंट था श्याने सुबाब के अनुसार बंदल को उंगली की बंदर सुबाब के अनुरूप उंट पे जा बैठा उंट सुबाब से करवट ले गया और नाब डूब गई तो इस बात का त्यां रखना गटबंदन की नहाप मजदार में है दूर दूर तक जमी नहीं है और कांगरेस में भी श्यानों की कमी नहीं है मैं लास्ट में कहता हूं मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूं ताली वजाना को पाल जी रंग से मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूं चोबीस में यद गठ बंदन गोता खाएगा तो देख लेना उसे कोई कांगरेसी श्याना ही डुबाएगा वाँ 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 आपने कहा कॉंग्रेस में स्यानों की कमीनिये जरा स्यानिये की उनकी डेफिनेशन तो बता दो अभी उंगली करी थी सुनी नहीं थे क्या आप सुनिये पॉसदार जी ने बहुत शांदार बाते पहली चीज तो उन्होंने गड़बंधन की बात कर दी बना कैसे तो लोग कहते हैं कि फिराक ने कहा था और फिराक का नम रगुपती सहाय था कोई मौमिन खान नहीं थे पहले बता तो ठीक है कि सरजमीने हिंद पर अक्वाम आलम के फिराक काफिले बस्ते गए हिंदुस्ता बनता गया बच्चों ये गड़बंधन हमारा ऐसे बातार जी कभी हैं तो कभ मुझसे मोहताथ होके गुफ्तगु करना मेरा सिलसला अल्ला मिया तक है अल्ला मिया मोदी जी हो गए क्या अब आप समझोब फॉसदार जी हमारे गड़बंधन की तो चिनता छोड़ दो हमारा गड़बंधन तो अभी तक एक है लेकिन आप यह जो इनका गड़बंधन है जिनकी तरह आप बैठे हो इनके गटबंधन ने अभी चार दिन पहले एक पार्टी भाग गई 38 थी, 37 रह गई मनिपूर वाली एक पार्टी कुकी नेशनल अलाइंस जो है वो भाग गया तो नाव में इनकी छेद हो रहा है 24 के चुनाओं में आपको यही बात कहनी पड़ेगी लेकिन आप हमारी तरफ से कहोगे गट बंदन जो गट बंदन है वो पूरी तरह से अगर पिछला इतिहास अगर आप देखेंगे तो ठक बंदन के अलावा कुछ नहीं है गोपाल जी आज मुझे आपको सचेत करने के लिए बिठाए गया ने मैं कांग्रेस की तरफ हूं आज और मैं सही मुत्व पर इतना क्यों इसकी चारों बोल दो दिल है कि मानता नहीं है अ मैं कभी हो तो संतुल बनाने ज़रूरी है सुने गोपाल जी जादा कॉंफिटेंस पर रहना भी नहीं चाहिए और मेरे युवा साथियों बहुत अच्छा गाना है इंजॉय करना और आपको पहली बार लगेगा कि राजनीती में भी इंजॉय होता है अब सुना राय बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी लिके ले लो लिके ले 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 राय बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी अब ना जादा अहम में बहना मत्मोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा रे आगे आगे जो लाइन आगी पूरा अंगा मा अबना सादा अहम में बहना मत्मोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा रे हाई जटका ओए जटका जटका अरे जटका लगा रे मोदी जी की सरकार में जटका लगा रे मोदी जी की सरकार में जटका लगा तगडा लगा जटका लगा हाई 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 जटका लगा रोज नहीं मिस्टेक है जी वादा प्रोमिस फेक है जी है खड़े काठके घोडे की तरह मुश्किल में बाजार देखो महगाई की मार देखो पड़ रही पीठ पे कोड़े की तरह गट बंधन को है मौका अब मार रही है चोका जितनी गलती करोगे उसका लाब इनको मिलेगा अरे देखो आप गट बंधन को है मौका अब मार रही है चोका फिर मत कहना जनता ने क्यों दिया दगारे अर जटका लगारे मोदी जी की सरकार में जटका लगारे साफदान रही है जटका जटका लग सकता आपको देखो मोदी जी और हमारी सरकार जो भी है पूरी तरह से सरकार जनता के समवाद के साथ काम करती है अगर पिछले देड़ मैंने के काम को देखें जब 9 साल पूरे हुए थे जिस तरह से एक-एक कारेकरता एक-एक पदादिकारी एक-एक मंत्री एक-एक MP साथ मिल के काम कर रहे हैं उनसे समवाद कर रहे हैं और यहीं बात स्टेटेजी के रूप में हम 2024 के लिए आगे लेके जाएंगे एक मेरे मित्र ने कविता लिखी थी मैं दो दोहा सुना देता हूं आम आदमी की अगर नहीं सुनोगे बात तो जनता ही समझा देगी क्या है अब गोपाल जी को मैं सिरफ एक साहित्तिक माध्यम से जबाब दे रहा हूं कि जब कष्टी साबितो सालिम थी साहिल की तमन्ना किसको थी जब कष्टी यानि मोदी जब 14 वाले मोदी जी 19 वाले थे जब कष्टी साबितो सालिम थी साहिल की तमन्ना किसको थी अब ऐसी शिक कि माइक की मारें नुपती सरकार है महिलाए नगन हो करके क्या वो हो रहा है मनिपूर में आपके सामने पूरा देश तर्मसार है और मोधी और किसी को बोलना हो तो ठीक है नहीं मैं खरू शुरू तो रहा लिए और मोदी घृवास अरे और यहां वहां सारे जाहां में यह आवाज है और यहां वहाँ सारे जाहां में ये आवाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद अरे सारे देशवासियों पे सारे देशवासियों को मोदी जी पे नाज है सारे देशवासियों को मोदी जी पे नाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाब के कहती है दुनिया ये सारी हो रही चर्चा तुम्हारी एक मोदी हाँ हाँ मोदी सब पे है भारी अरे आपके ही सर पे तो 24 का ताज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाब कितने फूसे अगरवाल साब के यहां वहां दूसरा सुनो के राम का मंदिर बना के धारा सत्तर को हटा के घर में दुश्मन हाँ जी दुश्मन को यूं हरा के आपने बचाई ये भारत की लाज है मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद यहां वहां सारे जहां में ये आवाज है यहां वहां सारे इस सुपारी ने 2015 से चैलेंज ले रखा है तूट तो रही नहीं जबड़े में दर्द अलग दे रखा है दिल्ली हो या पंजाब इसी सुपारी के चक्कर में भाजपा अपना वजूद खो रही है देखिएगा कहीं ये सुपारी चुइंगन तो नहीं आठ साल से चबाए जा रहे हैं खतमी नहीं हो रही है और एक पंग्ती देता हूँ आप सब तरक के बच्चे हैं इसको पकड़ना आप कोई खतमी नहीं हो रही है छोटी चीजों को हलके में नहीं लेना चाहिए वरना परिणाम बाद में नजर आता है आदमी पहाड पर तो बैठ सकता है पर छोटी सी सुई पर नहीं बैठ पाता है छोटी सी सुई पर नहीं बैठ पाता है आपको ज्यादा वोट मिले अभी ये दिल्ली वाले मुद्दे पे आपको ज्यादा वोट मिले वो तो मिल नहीं थे क्योंकि संख्या के आधार पे आप बड़े हैं पर ये भी तो सच है कि इत्ती सी पार्टी के पक्ष में भी एक सो तीन वोट पड़े हैं और एक तथ्य बताता हूं बहुत आनंद आएगा आपको सुनके भाजपा ने तो मजाग उड़ा दिया जबकि 24 में सीधी लडाई भी नहीं है और NDA में जिन-जिन को शामिल किया है उनमें से कई पार्टियां तो सुपारी की एक चोथाई भी नहीं है सुपारी की एक चोथाई भी नहीं है और अंतिम पंति दे रहा हूं पार्टी छोटी है तो क्या हुआ पॉलिटिक्स में किसी को इग्नोर नहीं किया जाता है चीटी हाती की सून में घुस जाए तो हाती भी परेशान हो जाता है बहुत भुत धन्यवाद कि हमारी लड़ाई ना आप से हैं ना कॉंग्रेस से ना किसी अपोजिशन के और किसी पार्टी से इनकी आपस की लड़ाई है इन में पहले तै होने दीजे कि कौन सुपारी है कौन आती है कौन चीटी है तब फिर हमारे सामने लड़ाई होगी यहां पर तो गोपाल जी हम लड़ेंगे भी भिड़ेंगे भी और जीतेंगे भी वो पुरानी सी बात थी ना कि करते भी चलो बढ़ते भी चलो बाजू भी बहुत है सर भी बहुत और चलते ही चलो कि अब डेरे मंजिल पर ही डाले जाएंगे क्या बात बढ़िया बहुत बढ़िया कमल नाज जी को देखा आपने वो शरन में पहुच गये उनके तो मैं कॉंग्रेस से मुखाटिफ होता हूं कि बागेश्वर सरकार का दामन थामे तो अंग निकले हैं नतमस तक दिख रहे हैं हैं डाले भगवा सा रंग निकले हैं र कमल खुलाने वाले के संग निकले हैं थोड़ा कंफ्यूजन है तो मैं आदर्नी से पूछना चाहता हूं कि कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंद्र सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मन्थन करेंगे क्या नहीं करेंगे करेंगे कमल जी की कॉंग्रेस कमल जी की कॉंग्रेस मैं पूख रहा हूँ कमल जी की कॉंग्रेस दिरेंदर सास्त्री से मिली आप इस घटना पर म roaming करेंगे क्या या चुनाव जीतने की रणीती है हुजर। जूट मूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या जूट मूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या सिर्फ हिंदूओं को भर्माने का ही सोचे हैं या सच यहां मन से समर्पन करेंगे क्या नेता जी बताईए कि वोट पाने के लिए ही आप हिंदू राष्ट का समर्थन करेंगे क् भारत एक संब्धान के से संपन्द रास्ट है हमारे देश का धर्म संब्धान है सबसे बड़ी बात ये कि हमारे देश का धर्म संब्धान है और भगवा रंग भगवा रंग किसी की बपोती नहीं है किसी की भी बपोती नहीं है भगवा रंग भगवा रंग सांती का प्रेम का महबत का संतत्तु का सुफिज्म का प्रतीक है इसलिए रंगों की राजनीती मंच पर नहीं होनी चाहिए कमल नाज जी भी आध्यात्मिक है आप भी आध्यात है आध्यात्मिक राष्ट की तरफ चलिए समयधानिक राष्ट की तरफ चलिए बागी सब बात हैं हिंदू और मुसल्मान की मत कीजिए लेकिन बजरन बली को गला गालिया देंगे एक जगह जन्यू धारण कर लेंगे दूसरी जगह यह जो कंफ्यूजन है ना यह इस तो छूब से अपनी बात को अपने विचारों को रखिए अगर आप क्या आपके विबिन पहलूँओं पर क्या विचार है उसमें डिलडॉल करते हैं तो वहीं कन्फ्यूज कर देते जल्दा चलिए तो अब मैं कन्फ्यूजन वाली बात नहीं करता हूं कोई धार्मिक बात नहीं करता हूं सीधे सीधे कुछ सवाल जो पूछना चाहिए उधर से भी पूछे जाते हैं और इधर भी हम लोग सिर्फ इसलिए बैठें से लिए शो का नाम है लपेटे में नेता जी लपेटे में आये और गजल के मारिफत कहता हूं तो आपकी तबज्यों चाहिए द चला सियासत से जो है वोटर छका न डाले सवाल ये है कमिंग इलेक्षन में ये हुकूमत गिरा न डाले सवाल ये है और एक शेर पूरे देश का बहुत दिन हो गए करीब दो महीने से इस समस्या से जूज रहे हैं तो आज रिपीट कर रहा हूं इसको ये जो टमाटर उतर क नीचे न आ रहा है कई दिनों से यही टमाटर तुम्हारी चटनी बनान डाले सवाल ये हैं यही तुम्हारी चटनी बनाना डाले जान ले रहा है कुछ शी और ले रहे हैं ये मिर्च तीखी है अभी एक बड़ा बड़ा फोटो आया था उसमें दिवाल में निर्च लगी थी किसी ने बड़ा अच्छा लेखा कि मिर्च में ये खासियत होती कहीं भी लग जाती है यहां भी लग सकती है यहां भी लगेगी यह मिर्च तीखी यह जर्द जीरा 800 रूपए किलो ऐसर हम लोग तो लही नहीं पा रहे यह मिर्च तीखी यह जर्द जीरा यह सर्द लहसुन यह कुद्ध अधरक यही मसाला चुनाव को संसना न डाले था जिस को रोका वो शेर बबर पलट के संसद में आ गया है वो शेर बबर तुम्हारी कुरसी हिला न डाले सवाल ये वो शेर बबर एक द्रस मैंने ये देखा था कि कांगरेस के अध्रक्ष जवता कड़े रहे जवता के वो बैठने गई रावल जी पहां और एक कुर्सी भी ढूंडी गई और अविस्वाज पर आप मत बोला आपके भी आलत यहीं हैं मैं बोलूंगा और अविस्वाज प्रस्ताप पर भी कुछ में कहूंगा अब सुनिए तेरा जवाब है पहले जब से सुप्रीम कोट का फैसला आया है कांगरेसी जस्न मना रही हैं मिठाईयों के दोर चल रही हैं चमचे पॉपकॉर्ण की तरह उचल रही हैं कितना धमाल मचाया है बाई कोट ने राहूल को जेल जाने से रोका है प्रदान मंत्री नहीं बनाया है साधारन मेंबर बड़ा या अदक्छ बड़े रही राहूल जब तक बैठ नहीं गए तब तक खडगे जी खड़े रही आप पार इसले होना है बहुत है तक व्हालह nap तो एक कांगरेशी एक बढ़िया बात लाता हून तारीख और उस पर ड्यां दखना लाए ब्यांग है तो कांगरेशी बोला आप भाजपां के बहद नहीं खोनते हम यह कांगरेशी बोला, भाजपा के भेद नहीं खोलते, मोदी जी के आगे नड़ा जी भी तो नहीं बोलते, मैंने कहा, कांगरेशी तुम्हारे ब्रह्म के बादल बहुत गने हैं। भाई मोदी जी तो 2014 से पीए में, राउल जी तो 4 अगस्त 2023 को MP बनें। यह कभी कितना पशीना भाई हैं, खड़गे जी कांगरेश के अध्यक्ष हैं, यह बात भी अब उनको हम बताने जाएं। सुरेंडर जी मैं हूँ, अभी मैं कुछ मिनट हूँ और उनको जवाब मैं देता हूँ, यह दरसल निकी अंदर का डर बोल रहा है। हुई सुनवाई देखो बैक हुआ भाई नए जोश में अब की दफा, कहीं न कर दे सफा, कहीं न कर दे सफा, हाँ, डरी हुई है भाजपा, डरी हुई है भाजपा कहीं न कर दे सफा, कहीं न कर दे सफा, डरी हुई है बाद बाद अब सुलीजे ये कांग्रेसी बोल ला है कि गर जेगा रोज तुम पर संसद में तुम फसोगे जितना उचल रहे हो उतना ही तुम धसोगे ओ सावा ओ सावा मुझे देखो कि सदमे में सब तुम्हारा घर अब तो दिख रहा है चेहरे पे हारवाला डर अब तो दिख रहा है ओ शावा ओ शावा ओ शावा ओ शावा फिर से देखिए जनता है तंग बुरे आपके है धंग सब जूटी लगे बतियां फिर से ताली बजा ना जब अच्छी लाएना जनता है तंग बुरे आपके है ढंग सब जूटी लगे बतियां बुझने लगी है सत्था वालिये तुम्हारी अब सारी मुंबतियां कहीं न कर दे सफा कहीं न कर दे सफा हाँ धरी हुई है वाजपा धरी हुई है वाजपा धरी हुई है वाजपा धरी हुई है वाजपा पन के कुरसी पे जाके भी कुछ ना कर पाओगे जो डराए पडोसी तो डर जाओगे आपकी आदते ना बदल पाएंगी जो मिलेगा वही आप चर जाओगे जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हें कितने गढ़ बंदन बना लो जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हें ना एजंडा जिताए ना नारा तुम्हें अपनी कमियों को ना ढूंड पाए कभी इसलिए जनताने है नकारा तुम्हें इसलिए जनताने है नकारा तुम्हें देखो आपको बताओं हम लोग डरने वाले लोग नहीं हैं डराने वाले लोग हैं सुन लीजिए आज तक अगर डराया है एक पाकिस्तान के दो पाकिस्तान बनाए गोवा को अपने में शामिल किया सिक्कम को अपने में शामिल किया और जिस चीन की आप बात कर रहे थे जिस चीन की आप बात कर रहे थे कि वहाँ पर लाला लाके दिखाएंगे हमने उनको जूला नहीं जूलाया मैं कुछ बाते बताता हूँ बीजेपी को और किन-किन चीजों की उम्मीद नहीं है जो हो रहा है वो सुनो आप सर बीजेपी ने सोचा सदस्यता खत्म हुई अब कॉंग्रेस की इज़त धुल जाएगी पर भाजपा को उम्मीद नहीं थी के रहुल जी की वापसी होगी और मोहबद की दुकान फिर से खुल जाएगी फिर से खुल जाएगी उम्मीद तो ये भी नहीं थी कि महेंगाई जैसी चवन्नी बात मुद्दों की लिस्ट में जुड सकती है और इड्डिया गठबंधन की मजबूती देखकर बीजेपी की नींद उड सकती है बीजेपी की नींद उड सकती है क्या पता नाराज साथी भी एक एक कर बिछुडने लग जाएए अभी तो सिर्फ नींद उड रही है हो सकता है इलेक्षन तक तोते उडने लग जाएं भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी पर ओकाद दिखाना बेटे को सेट दामाद को भेंट जैसी भाशा की उम्मीद भी नहीं रही होगी उम्मीद भी नहीं रही होगी भाजपा सोच रही होगी कि हवाबाजी से ही काम चल जाएगा पर जनता की उम्मीद पर खरे नहीं उतरे तो चुनाओं में परिणाम भी उम्मीद के मुताबिक नहीं आएगा बहुत बहुत धन्यवाज बहुत आबाद अभी एक ठोटा सा वीडियो वाइरल हुआ था उसमें प्रेस कॉन्फरेंस चल लही है और नितीश जी बार-बार राहुल जी को कह रहा है कि थोड़ा बोल दीजिए ना कि अगुआ बनने का शौक छूटा है नितीश जी का घूट अपमान का वो घोट के ही रह गए सोचते हैं गलती हुई जो कहा बोलने को प्रेस कॉन्फरेंस में जो राहुल जी से कह गए राहुल जी तो कुछ भी न बोले रिक्वेस्ट पे भी सभी अर्मान जो थे दिल के वो बह गए आप बोल दीजिए ना थोड़ा बोल दीजिए ना प्लीज बोल दीजिए ना कहते गौरव नहीं प्रताप न आघाज नया होगा का से ओगाव नहीं प्रताप न आघाज नया होगा फिर किस तरह से आपका अंजाम नया होगा प्रताब ना आगाज नया होगा फिर किस तरह से आपका हंजाम नया होगा 24 के चुनाओं में विपक्षियों के पास सब काम पुराने रहेंगे नाम नया होगा अचा इन लोगों के काम भारती जनता पालिटी कैसे है शोर तो बहुत मसता है ये हो गया वो हो गया लाइन से गिनाएंगे लेकिन एक्चुली होता क्या है वो मैं आपको बता रहा हूं सुरेंजी आपका साथ साथ चाहिए बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस और इस पंक्ति पर आप सब की तालिया जोर दार उठें बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस के जैसे घूंगट में कोई दुलहन हसीन हो ऐसे काम है बस आवाज करती हो खूब लेकिन जो काम करती नहीं हो बिल्कुल बहुत घटारा पुरानी कोई मशीन हो ऐसे काम है बस आवाज करती हो खूब लेकिन जो काम करती नहीं हो बिल्कुल बहुत घटारा पुराणी कोई मशीन हो ना पेड़ पौधे मुरवतों के के जैसे बंजर उजाड कोई जमीन हो ऐसे काम है बस पढ़े लिखोंसा पढ़े लिखोंसा कोई सलीका कोई नतीजा नजर ना आए के बाद दस्वी के पास मेट्रिक जहीन हो ऐसे काम है अब बढ़े आपको दो की बाती पसंद नहीं आरे ती इधर ही आजाओ आप अब चुना प्रजार शुरू ही हो चुगा दो तीन चारी स्टेटों में चुहाए शिवराज चवांजी आया थे बंदेल खंड और उन्होंने ये का था के बंदेल खंड का विकास कांगरेस ने रोका था अब अब सुनिये भाजपा जूट पर पैरगाडती है भाजपा जूट पर पैरगाडती है बरतमान में कामजीरो हैं इसलिए गड़े मुद्दे उखारती है इसलिए और भी पुराणी वो वो कैसे ठति वहां मामा जी वहां आ मामा जी वहां जनता की ख़वर की इतनी पतली गली जनता की खबर की इतनी पतली गली राहुल की सदसिता की खबर 20 मिनिट में मिल गई और बुंदेल खंड का बिकास कांग्रेस ने रोका था ये खबर 20 साल बाद मिली भाजपा फिर वही गाना पाकिस्तान ये वह फिर वही गाना नेरू का जमाना कांग्रेस का बहाना बात बात में पाकिस्तान हिंदू मुसल्मान यार पुरानी ही कैसिट बज रही है पुरानी ही कैसिट बाजपा पुरानी ही और एक बात कहता हूं समझ में आज़ा तो हो करके पुरानी ही कैसिट बजा रही है भाई उसमें कुछ नए जुमलेई बना लो वो मेक इन इंडिया किस काम आ रही है इस बार वही तीन पात ढाक ओ एक मौवरा है ना आप समझते होंगे ढाक के तीन पात इस बार वही तीन पात ढाक करोगे तुम नए जुमले तक तो गड़ नहीं पा रही हो विकास क्या अब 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 आधा और अन्त में मैं यह कोँगा चारो और तरह तरह दंगों की भजीते नहीं बचा सके और तारी बजाना तुम और किसको कहां बचाओगे तुम अपने लाए हुए चीते नहीं बचा सके तुम यही वहादों में यही सच है और वो सचाने वाला है सुनिए समर्ते न युवापीडी का सच के लिए है देशडू बडू बडू बकांग रेस के बादों में कूब लूटा लूटा इनकी फरे भी बातों ने दम जिसके पसीने में छपन इंची सीने में देश में तरक्की की फसलें जिसने बोधी मोधी कुछ नहीं कह रहा है आप बिल्कुल बढ़िया कह रहा है आप बस मोधी की चाहिए गोधी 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 राहुल जी विदेशो में जाकर बड़ी प्लानिंग करें गलत टाकिंग करें संसद में चलाएं अखिया कभी अभी स्लीपिंग करें वो किस फ्लाइं करें ऐसे ही इशारों से दूर है किनारों से हरकतों को देख कर सारी जनता रोदी मोदी, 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 हाँ इंडिया पे नाम रख देने से न कुछ हो न सुनो, है बस रोना सुनो ब्रश्टाचारी मिले हैं आपस में ना कुछ पाना सुनो, है बस खोना सुनो अरे खामखा है चकर में, कोई न जिसके ठकर में फिर से अंगा में के लिए तो यार खामखा है चकर में, कोई न जिसके ठकर में जिसने धंग से अप पोजीशन की इज़त धो दी मोधी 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 हां बस्ती की पैरोडी सुनिया साथ और आपके चेरे पे मुस्कुराट की गारंटी है सुनिएगा के बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो कभी लाल किले से भाशन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो बोले और क्या होगा के इंडिया गेट पे अगले बरस हम जनगन मन गाएंगे चबी जन्वरी को के अगले इंडिया गेट पे अगले बरस हम जनगन मन गाएंगे चीफ गेश्ट सिरी बाइडन होंगे पुतिन भी संग आएंगे नए वाला संसद भवन होगा राहुल थोड़ी धीर धरो नए वाला संसद भवन होगा राहुल थोड़ी धीर धरो बोले कैसे जीतेंगे केजू ममता लालू टीपू सब हैं अपने साथ उद्धव के संग नितिस चलेंगे सबसे आगे हाथ और पंजे के संग जन जन होगा राहुल थोड़ी धरो और एक बात और कहीं मैंने फील कैसी आती है फील मैंने फील बताईए पीछे पीछे कैबिनेट और आगे आप चलोगे रोज रोज फीते काटोगे मन की बात करोगे हाथों में भारत रतन होगा राहुल थोड़ी धीर धरो अंतिम और सुल्व साहब एक राय विशेश दिये मैंने उनको के जीत के तुम सबसे पहले शिरिधाम अयोध्या जाना काशी जाकर भोले बाबा का दर्शन कर आना और शिरिशाम प्रेभू का किर्तन होगा राहुल थोड़ी धीर धरो बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहुल जी थोड़ी धीर धरो इन्होंने तो राहुल जी पर भविश्यवानी कर दी एक भविश्यवानी राहुल जी पर और है वो आप सुनो आपको आनन्द आएगा सजा हुई बाहर गए रोक लगी अंदर आए फिर बाहर हो गए तो उनका दिल क्या कहेगा 24 तक प्राब्लम सॉल्व होगी कि ये इनकमिंग आउट गोइंग लगा रहेगा ये लगा रहेगा आप बड़ा दम भर रहे थे कि वोटिंग में एक ता दिखाएंगे यहां साथियों ने पहले ही मौके पर गोली दे दी बाद में क्या-क्या गुल खिलाएंगे बात में क्या-क्या गुन खिलाएंगे अच्छे एक बात आपको बताता हूँ बड़ी मैज़दार बात है जी नेताओं के फॉलोवर्स होते हैं लेकिन राहुल जी के फैंस हैं उनके फैंस हैं बता रहू आपको ये नई थे तो मजा नहीं आ रहा था उनके आते ही फैंस का चहरा खिल गया भाई ने एक बाशन क्या दिया लोगों को कितना मसाला मिल गया कितना कितना मसाला मिल गया राहुल जी का तो ठीक है पर दूसरे नेताओं को खामियाजा भरना पड़ रहा है सोचा था ये आएंगे तो हम अटेक करेंगे यहां तो पहले ही दिन से डिफेंड करना पड़ रहा है डिफेंड करना पड़ रहा है और इनका पुराना बयान याद करना डिफेंड करना पड़ रहा है उन्होंने कहा था भाशन से भूकम पाएगा उनके भाशन से उन्होंने का था उनके भाशन से भूकम पाएगा अभी तो पूरा गठबंधन हिलेगा जपी देना आँख मारना फ्लाइंग किस तो देख लिया भगवान जाने या मुभबत की दुकान में क्या क्या देखने को मिलेगा बहुत हब गठबंधन ऐसा है मित्र बिल्कुल सही कही महबत की दुकान में महबती देखने को मिलेगी जहां पर एक बड़ा सा पुराना सा गाना था कि आचल के तुझे मैं लेके चलू इस ऐसे गगन के तले जहां गम भी नहूं आसू भी नहूं बस प्यार ही प्यार पले य आगे आने वाले समय में सब लोगों को ऐसे गगन के तले ले जाएंगे जहां मणईपूर नहीं होगा यह जो है ना गाना जो प्यार किया तो ठीक किया इजहार किया तो ठीक किया वह इजहार वह संसद में बार बार कर रहे हैं अगर आप लोग प्यारी कर लेते गुपाल जी तो सच बात यह है फिर तो मुख्बत की दुकान खोलने की जरूरती नहीं पड़ती है आप छोड़िये बाई साब ये तो आपने 60 साल किया होता तो इतने ये दिन देखने को मिलते ही नहीं आपको सिर्फ बाते हैं बाई साब सिर्फ बातों के बताशे फैकती है भाजपा सिर्फ बातों के बताशे फैकती है भाजपा राजनीतिक रोटियां बस सेकती है भाजपा सिर्फ बातों के बताशे फैकती है भाजपा राजनीतिक रोटियां बस सेकती है भाजपा जियान बगुला भगत बन गिद्ध द्रिश्टी से सदा किसी तरह गद्धी मिले ये देखती है भाज बार बार साहब कहा रहे थे किसे फलाइंग किसे पता नहीं पता नहीं क्या क्या आndर बन मैं एक छंद देता हूं सुनिएगा ये इंडिया की भी चर्चा कर रहे थे जीतने के लिए साम दाम दंड भेध होगा फिर लोक तंत्र का खयाल कब लाओगे राहुल जी के पीछे हाथ धोके ही पड़े रहे तो देश को समस्याओं का हल कब दिलाओगे कहा कहा कौन कौन फ्लाइंग करेगा और किस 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 पे सवाल यू उठाओगे कहा कहा कौन कौन फ्लाइंग करेगा और किस किस पे सवाल यू उठाओगे चाहे जितना लगा लो जोर कुछ होगा नहीं ही 24 में इंडिया को रोक नहीं पाओगे शूर इसमें रोकना इन आज रोकना है इन्हें ना नाम बदलने से कुछ नहीं होगा हम तो भारत के इंडिया के साथ बिल्कुल सही बात है और यह जो इंडिया बनी है इसमें कैसे कैसे लोग हैं मैं कुछ शेर सुना करके सुना करता हूं जित्ती तालियां बच्चियों सब बजा ले ना क्योंकि इसके वाश्चो खत्त मन में कुछ कुछ अंदर से मैकाले हैं मन में कुछ के डलहाओजी कुछ अंदर से मैकाले हैं गट बंधन के नए दौर में काफी गड़बड झाले जहां हैं और जो बात हमारे गोपाल भाईसाब कह रहे तो मैं उसी बात को नए अंदाज में कहता हूं नाम इंडिया रखकर कोई आर्यावर्त नहीं होता जरा इशारे देखो लक्षण अभी इतली वाले इंडिया रखकर कोई आर्यावर्त नहीं होता जरा बाई साब आप इतना बुरा में क्यों बना रहे हों जरा इशारे देखो अब भी लक्षण इटली वाले हैं उन्जा गर्था जिन्पत के पास है अच्छा मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद मिसरा सुनो तुकला के मूं से अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद गटबंधन के सारे योद्धा सच में बड़े निराले हैं दो शेर और चलीजे फिर आपके जवाब मेरे गाउं के बुढ़े कहते हैं गट्भन धन अच्छा है नई लड़के तो मोधी मोधी कर रहे हैं मेरे गाउं के बुढ़े कहते हैं गठबंधन अच्छा है बस चीटी भर सच्चाई है हाथी भर गोटा लें बस चीटी भर सच्चाई है बहुत शुक्रिया और शेरे आफिर इसको दूर कर लीजिएगा कि ताल मेल की कमी नजर आती है सर जी आपस में ऐसे तो 24 चुनाओं में राज तिलक के लाले बहुत शुक्रिया दो नाइने सुन लीजे फहमिदा रियाज ने लिखी थी मैंने नहीं कुछ लोग तुमें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने रहजन चोरों को कहते हैं यो बात आगी मोदीजी वाली इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहां हो सकता है कुछ लोग तुमें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहां हो सकता है कुछ और तो अकसर होता है पर इसका जवाब सुन लिजे इंडिया से पर हम इस पल में जि आप स्वागत कर रहे हैं सर मैं करूंगा दरसल क्या है आज कर लोग बेवफा बहुत हो गया है अब गोपाल जी तब का इसारा कर गए थे अब लोटे मैं इंतजार में बूड़ा हो गया हूं सर अभी राजभू जी आपके संदीप दीक्षित जी ने एक बात कही पत्रकार ने पूछा गठमंदन के बारे में तो उन्होंने का जी कि वो जंगल की तरह से जिसमें आती भी होते हैं शेर भी होते हैं और गीदड़ भी होते हैं और केजरी वाल कि आप पाईटी को दम तुम कब बजाओगे मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूं मेरी कही बात फलेगी मैंने इसी सो में कह दिया था कांगरेस और आप पार्टी में सबसे पहले जूतों में दाले बटेगी कर दृूतों में अहां क्या पातर चुना है यह आबराः वे झाहिए पुद को सेर मानकर मुछे तानते हो यह जंगल में शेर भी है है झुढ को चुद को सेर मानकर मुछे तानते ओ चलो आप पारटी को तो गीधाड़ भी नहीं इन संपर बाकि आपकी सबको गीधाड़ मानते हो तो भाई इकटी होने का पाल तो रहे हो घमंड क्या सेर का सिकार कर लेगा ये फलानों का जुंड पलानों का जुटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूटूट एड हो बताता हूं कैसे खेलनकली, लेकन रजल्ट असली है खेलनकली, लेकन रजल्ट असली है पब जी पर तो साधी ब्यभा होने लग गए लेकन फेज खुपक पर तो पता yup कम जेख्यों भूल्प स्वब्लु थे बबली हु! अच्छा है रही बात गठबंदन की तो वो मजधार में है सर अगर मैं सुरुआत में ओपिनल को यादा टाइम बिलता है मैं एक मिनट लेता हूं मजधार मैंने सब्द लिया है एक नाव में तीन बैठे थे एक श्याना बैठा था एक बंदर था एक उंठता श्याने ने सुबाब के अनुसार बंदल को उंगली की बंदर सुबाब के अनुरूप उंट पे जा बैठा उंट सुबाब से करवट ले गया और नाव डूब गई तो इस बात का ध्यान रखना गटबंदन की नाव मजधार में है दूर दूर तक जमी नहीं है और कांगरेज में भी श मैं लास्ट में कहता हूं मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूं ताली वजाना कोपाल जी रंग से मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूं चोबीस में यद गठ बंदन गोता खाएगा तो देख ले ना उसे कोई कांगरेशी स्याना ही डुबाएगा आपने कांगरेश में स्यानों की कम अब ये उंगली करी थी सुनी नहीं थे क्या अब सुनिए पौजदार जी ने बहुत शांदार बाते हैं पहली चीज तो उन्होंने गडबंधन की बात कर दी बना कैसे तो लोग कहते हैं कि फिराक ने कहा था और फिराक का नाम रगुपती सहाय था कोई मौमिन खान नहीं थे पहले बता तो ठीक है कि सरजमीने हिंद पर अक्वामे आलम के फिराक काफिले बस्ते गए हिंदुस्ता बनता गया तो बच्चों ये गडबंधन हमारा ऐसे बनता है भौजदार जी कभी हैं तो कभी के रूप में जबाब दे रहे हैं दूसरा आपने का फलित जोट्सी हो तो आपके अंदर तो वही मोदी वाला हैंकार आ गया कि मुझसे मोहताथ होके गुफ्तगू करना मेरा सिलसिला अल्लामिया तक है अल्लामिया गई मोदी जी हो गए क्या बात आप समझो फौसदार जी हमारे गडबंधन की तो चिंता छोड़ दो हमारा गडबंधन तो अभ सेले एक पार्टी भाग गई 38 थी 37 रहे गई मनिपूर वाली एक पार्टी कुकी नेशनल अलाइंस जो है वह भाग गया तो नाव में इनकी छेद हो रहा है को सचेत करने के लिए बिठाए गया है ने मैं कांग्रेस की तरफ हूं आज और मैं सही मुद्व पर यह इतना क्यों इसके चारों पुल लोगा है दिल है कि मानता नहीं मैं कभी हो तो संतुल बनाने ज़रूरी है सुनिए गोपाल जी जादो कॉंफिटेंस पर रहना भी नहीं चाहिए और मेरे युवा साथियों बहुत अच्छा गाना है इंजॉय करना और आपको पहली बार लगेगा कि राजनीती में भी इंजॉय होता है अब सुना फिर राय बिगड़ गई जंता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी अबना जादा अहम बहना मतमोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा रे आगे जो लाइन आगी पूरा अंगा मा अबना सादा अहम में बहना मतमोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा रे हाई जटका ओए जटका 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 अरे जटका लगा रे मोदी जी की सरकार में जटका लगा रे मोदी जी की सरकार में जटका लगा तगड़ा लगा जटका लगा हाई हाई जटका लगा रे रोज नहीं मिस्टेक है जी बादा प्रोमिस फेक है जी है खड़े काठके घोड़े की तरह मुश्किल में बाजार देखो महगाई की मार देखो पड़ रही पीठ पे कोड़े की तरह गट बंधन को है मौका अब मार रही है चोका जितनी गलती करोगे उसका लाब इनको मिलेगा अरे देखो आप गट बंधन को है मौका अब मार रही है चोका फिर मत कहना जनता ने क्यों दिया दगारे अरे जटका लगारे मोदी जी की सरकार में साबदान नोहीं है जटका जटका लग सकता है आपको देखो मोदी जी और हमारी सरकार जो भी है पूरी तरह से सरकार जनता के संववाद के साथ काम करती हैं अगर पिछले देड़ मैंने के काम को देखें जब 9 साल पूरे हुए थे जिस तरह से एक-एक कारेकरता एक-एक पदादिकारी एक-एक मंत्री एक-एक MP कॉंस्ट्वेंसी में जा लोगों उसके साथ मिल के काम कर रहे हैं उनसे समवाद कर रहे हैं और यही बात स्ट्रेटेजी के रूप में हम 2024 के लिए आगे लेके जाएंगे एक मेरे मित्र ने कविता लिखी थी मैं दो दोहा सुना देता हूं आम आदमी की अगर नहीं सुनोगे बात तो जनता ही समझा देगी क्या है अपनी ओकार अब गोपाल जी को मैं सिरफ एक साहितिक माध्यम से जबाब दे रहा हूं कि जब कष्टी साबितो सालिम थी साहिल की तमना किसको थी अब एसी शिकष्टा कष्टी में साहिल की तमना कौन है अब ये टश्टी सिकस्ता हो गई है महगाई की मार है डूपती सरकार है महिलाएं नगन होकर के क्या वो हो रहा है मणीपूर में आपके सामने कह नहीं सकते इन बच्चों के सामने पूरा देश शर्मसार है और मोदी जी को हैंकार है और किसी को बोलना हो तो ठीक है नहीं मैं खरूँ शुरू तो हिंसा का हिस्सा बन जागा चल शुरू यह कह रहा था मोदी जी का नाम नहीं है मोदी जी का नाम नहीं है तिरे वो क्या पता सुनो के यहां वहां सारे जहां में यह आवाज है अरे यहां वहां सारे जहां में ये आवाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद अरे सारे देशवासियों को मोदी जी पे नाज है सारे देश वासियों को मोदी जी पे नाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाब के कहती है दुनिया ये सारी हो रही चर्चा तुम्हारी एक मोदी हां हां मोदी सब पे है भारी अरे आपके ही सर पे तो 24 का ताज है आपके ही सर पे तो 24 का ताज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद कितने फूसे अगरवाल साब के यहां वहां दूसरा सुनो के राम का मंदिर बना के धारा सतर को हटा के घर में दुश्मन हां जी दुश्मन को यू हरा के आपने बचाई ये भारत की लाज है आपने बचाई ये भारत की लाज है मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद, जाहां वहां सारे जहां में ये आवाज है यहां वहां सारे आज कल कह वाजपा ने अपना कद इतना उंचा सोच लिया है कि बहुत नस्दीक से भी देखने पे बड़ी से बड़ी चीज भी छोटी दिखाई देती आती है गठबंदन की एक पार्टी है आमादमी पार्टी बाजपा के कई नेताओं को मैंने सुना उनको कह रहे जी सुपारी जैसी पार्टी है इतीसी पार्टी है तब कविता पढ़ता हूँ आनंद लेना सुनना मज़ा आएगा इस सुपारी ने 2015 से चैलेंज ले रखा है तूट त दर्द अलग दे रखा है दिल्ली हो या पंजाब इसी सुपारी के चक्कर में भाजपा अपना वजूद खो रही है देखिएगा कहीं ये सुपारी चुइंगं तो नहीं आठ साल से चबाए जा रहे हैं खतमी नहीं हो रही है और एक पंग्ती देता हूँ आप सब तर्क के बच्चे हैं उसको पकड़ना आप कोई खतमी नहीं हो रही है छोटी चीजों को हलके में नहीं लेना चाहिए वरना परिणाम बाद में नजर आता है आदमी पहाड पर तो बैठ सकता है पर छोटी सी सुई पर नहीं बैठ पाता है आपको ज्यादा वोट मिले अभी ये दिल्ली वाले मुद्दे पे आपको ज्यादा वोट मिले वो तो मिल नहीं थे क्योंकि संख्या के आधार पे आप बड़े हैं पर ये भी तो सच है कि इत्ती सी पार्टी के पक्ष में भी एक सो तीन वोट पड़े हैं और एक तथ्य बताता हूं बहुत आनंदा है का आपको सुनके भाजपा ने तो मजाक उड़ा दिया जबकि 24 में सीधी लड़ाई भी नहीं है और NDA में जिन जिन को शामिल किया है उनमें से कई पार्टियां तो सुपारी की एक चौथाई भी नहीं है और अंतिमपंती दे रहा हूं पार्टी छोटी है तो क्या हुआ पॉलिटिक्स में किसी को इगनोर नहीं किया जाता है चीटी हाती की सून में घुस जाए तो हाती भी परेशान हो जाता है भाब भाब धन्यवाद बहुत आवाद देखे हमारी लड़ाई ना आप से है ना कॉंग्रेस से ना किसी अपोजिशन के और किसी पार्टी से इनकी पहले तै होने दीजे कि कौन सुपारी है कौन आती है कौन चीटी है तब फिर हमारे सामने लड़ाई होगे यहां पर तो गुपाल जी हम तो लड़ेंगे भी भिड़ेंगे भी और जीतेंगे भी पुरानी सी बात थी ना कि करते भी चलो बढ़ते भी चलो बाजू भी बहुत बढ़िया कमल नाज जी को देखा आपने वो शरन में पहुच गए उनके तो मैं कॉंग्रेस से मुखातिफ होता हूं कि बागेश्वर सरकार का दामन था में तो अंग निकले हैं नतमस तक दिख रहे हैं डाले भगवा सा रंग निकले हैं कमल नाज जी कमल खिलाने वाले के संग निकले हैं थोड़ा कंफ्यूजन है तो मैं आदर्णी से पूछना चाहता हूं कि कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंद्र सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मन्थन करेंगे क्या कमल जी की कॉंग्रेस कमल जी की कॉंग्रेस मैं पूछ रहा हूं कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंद्र सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मन्थन करेंगे क्या या चुनाव जीतने की रणीती है हुजूर जूटमूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या सिर्फ हिंदूों को भ्रमाने का ही सोचे हैं या सच यहां मन्थ समर्फन करेंगे क्या नेता जी बताईए कि वोट पाने के लिए ही आप हिंदू राष्ट का समर्थन करेंगे जाए भारत एक संब्धान के से संपन्न रास्ट है हमारे देश का धर्म संब्धान है भगवारंग किसी की बपौती नहीं है कमल नाज जी भी आध्यात्मिक है आप भी आध्यात्मिक हो और हम भी आध्यात्मिक है आध्यात्मिक रास्ट्री की तरफ चलिए, सम्मेधानिक रास्ट्री की तरफ चलिए, बागी सब बात हैं हिंदू और मुसल्मान की मत कीजिए लेकिन बजरन बली को गालिया देंगे, एक जगह जन्युधारन कर लेंगे दूसी जगह, यह जो कन्फ्यूजन है ना, यह कन्फ्यूजन देश के लिए आज के समय में जन्ता इसको एकसेप्ट नहीं करती है आप स्पष्ट रूप से अपनी बात को, अपने विचारों को रखिए, अगर आप क्या आपके विबिन पहलूँओं पे क्या विचार है, उसमें डिल्डॉल करते हैं तो वो ही कन्फ्यूजज कर देते हैं चलिए, तो अब मैं कन्फ्यूजन वाली बात नहीं करता हूँ, कोई धार्मिक बात नहीं करता हूँ, सीधे-सीधे को सवाल जो पूछना चाहिए, उधर से भी पूछे जाते हैं और इधर भी हम लोग सिर्फ इसलिए बठें, इसलिए शो का नाम है लपेटे में नेता जी लपेटे में आईए, और गजल के मार्फत कहता हूँ, तो आपकी तबज्यों चाहिए, दाद तो मिलेगी नहीं, दाद इधर सुरेंसर आप से चाहिए, सुनियाए, चला सियासत से जो है वोटर छका न डाले सवाल ये है, कमिंग इलेक्षन में ये हुकूमत गिरा न डाले सवाल ये है, और एक शेर पूरे देश का बहुत दिन हो गए, करीब दो महिने से इस समस्या से जूज रहे हैं, तो आज रिपीट कर रहा हूं इसको, ये जो टमाटर उतर के नीचे न आ रहा है कई दिनों से, ये जो टमाटर उतर के नीचे न आ रहा है कई दिनों से, यही यही तमाटर तुम्हारी चटनी बना न डाले सवाल यह है और एक सवाल और भी ऐसे टमाटर ही नहीं जान ले रहा है कुछ चीजें और ले रहे हैं यह मिर्च तीखी अभी एक बड़ा फोटो आया था उसमें दिवाल पे मिर्च लगी थी किसी ने बड़ा अच्छा लिखा क कि मिर्च में यह खासियत होती कहीं भी लग जाती है यह मिर्च तीखी यह जर्द जीरा यह सर्द लहसुन यह कुद्ध अधरक यही मसाला चुनाव को संसना न डाले सवाल यह है था जिस को रोका वो शेर बबबर पलट के संसद में आ गया है वो शेर बबबर तुम्हारी कुरसी हिला न डाले सवाल यह वो शेर बबबर एक द्रस मैंने यह देखा था कि कांगरेस के अध्रक्ष जब तक कड़े रहे जब तक वो बैठ नहीं गए रावल जी और एक कुर्शी भी ढूंडी गई और अविस्वाज पर आप मत बोला आपके भी आलत यह हैं मैं बोलूगा और अविस्वाज प्रस्ताप पर भी कुछ में कहूंगा अब सुनिए तेरा जवाब है पहले जब से सुप्रीम कोट का फैसला आया है कांग रेसी जस्न मना रही हैं मिठाईयों के दोर चल रही हैं चमचे पॉपकॉर्ण की तरह उचल रही हैं सुरे राजपू जी कितना धमाल मचाया है बाई कोट ने राहूल को जेल जाने से रोका है प्रदान मंत्री नहीं बनाया है साधारन मेंबर बड़ा या अदक्छ बड़े रही रावल जब तक बैठ नहीं गए तब तक खडगे जी खड़े रही तो यह कांगरेशी एक बड़िया बात लाता हूं तारीख और उस पर ज्यान दखना एक भ्यंग है तो कांगरेशी बोला आप भाजपा के बेद नहीं खोलते यह कांगरेशी बोला यह कांगरेशी बोला बाजपा के बेद नहीं खोलते मोधी जी के आगे नड़ा जी भी त नहीं बोलते मैंने कहा कांगरेशी तुम्हारे भ्रह्म के बादल बहुत घने हैं राओल जी तो चार अगस्त दो हजार ते इसको MP बने सुरेंजी समझ कहे बातों बाइए आप बताईये कई起 llega अपर आ भी कर रहे तई यह कभी कितना पसीना वा gen यह कभी कितना पसीना बाहे हैं खड़िए कंगरेस के हमात्या हैं यह बात भी अब उनको अवन को हम बताने जाए जाब भाज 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 भाजी सुरेंर जी मैं हूँ अभी मैं خुछ मिनट हूँ और उनको जभाब मैं देता हूँ यह दरसल निकी अंदर कड़ बोल कि रॉय при आए नये जोश में अब कि दफा है हुई डेको बैख हुआ भाई नए जोश में अपकी तफा कहीं न कर दे सफा कहीं न कर दे सफा हां डरी हुई है भाजपा डरी हुई है भाजपा फ़रा सबोर्ट और ये कर दे हैं अपने विकास कार नहीं कि ना रहे हैं राहुल को कोसने के चकर में दिन रात राहुल का नाम जपा कहीं न कर दे सफा डरी हुई है भाज़पा सुन लिजे यह कांग्रेसी बोला है कि गर जेगा रोज तुम पर संसद में तुम फसोगे जितना उचल रहे हो उतना ही तुम धसोगे ओ सावा मज़ देखो कि सदमे में सब तुम्हारा घर अब तो दिख रहा है चेहरे पे हार वाला डर अब तो दिख रहा है ओ शावा ओ शावा फिर से देखिए जनता है तंग बुरे आपके है ढंग सब जूटी लगे बतियां फिर चेह कलना जब अच्छी लाए नाए हां कुरसी पे जाकेभी कुछ ना कर पाओगे किसे बहुति के कुरसी पे जाकेभी कुछ ना कर पाओगे जो डराए पडोसी तो डर जाओगे आपकी आदते ना बदल पाएंगी जो मिलेगा वही आप चर जाओगे जो मिलेगा वही आप चर जाओगे ओर सुनिए जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हे कितने गढ़ बंदन बना लो जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हे ना एजंडा जिताए ना नारा तुम्हें अपनी कमियों को ना धूंड पाए कभी इसलिए जनता ने है नकारा तुम्हें देखो आपको बताऊं हम लोग डरने वाले लोग नहीं है डराने वाले लोग हैं सुन लिजिए आज तक अगर डराया है एक पाकिस्तान के दो पाकिस्तान बनाए गोवा को अपने में शामिल किया सिक्कम को अपने में शामिल किया और जिस चीन की आप बात कर रहे थे कि वहां पर लाला लाखे दिखाएंगे हमने उनको जूला नहीं जूलाया मैं कुछ बाते बताता हूँ बीजेपी को और किन-किन चीजों की उम्मीद नहीं है जो हो रहा है वो सुनो आप सर बीजेपी ने सोचा सदस्यता खत्म हुई राहुल जी की बीजेपी ने सोचा सदस्यता खत्म हुई अब कॉंग्रेस की इज़त धुल जाएगी पर भाजपा को उम्मीद नहीं थी के राहूल जी की वापसी होगी और मुहबद की दुकान फिर से खुल जाएगी फिर से खुल जाएगी उम्मीद तो ये भी नहीं थी कि महंगाई जैसी चवनी बात मुद्दों की लिस्ट में जुड़ सकती है और इडिया गठबंधन की मजबूती कर बीजेपी की नींद उड़ सकती है क्या पता नाराज साथी भी एक एक कर बिछुड़ने लग जाएं अभी तो सिर्फ नींद उड़ रही है हो सकता है इलेक्षन तक तोते उड़ने लग जाएं भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी एक पंक्ती कहता हूँ बात अच्छी लगा तो समर्थन जरूर करना इसका भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी पर अवकाद दिखाना बेटे को सेट दामाद को भेंट जैसी भाषा की उम्मीद भी नहीं रही होगी उम्मीद भी नहीं रही होगी भाजपा सोच रही होगी कि हवाबाजी से ही काम चल जाएगा पर जनता की उम्मीद पर खरे नहीं उतरे तो चुनाओं में परिणाम भी उम्मीद के मुताबिक नहीं आएगा बहुत बहुत धन्यवाज बहुत आबाद अभी एक फोटा सा वीडियो वाइरल हुआ था उसमें प्रेस कॉंफरेंस चल लही है और नितीश जी बार-बार राहुल जी को कह रहा है कि थोड़ा बोल दीजिए ना कि अगुआ बनने का शौक छूटा है नितीश जी का घूट अपमान का वो घोट के ही रह गए तो आप प्रेस कॉंफरेंस में जो राहुल जी से कह गए राहुल जी तो कुछ भी न बोले रिक्वेश्ट पे भी सभी अर्मान जो whenfeld बह गये आप बोल दीजिए ना थोड़ा बोल दीजिए ना कहते ही प्रताप ना आघाज नया होगा कांशे होगा गौरों नहीं प्रताप ना आघाज नया होगा फिर किस तरह से आपका अंजाम नया होगा प्रताब ना आगाज नया होगा फिर किस तरह से आपका हंजाम नया होगा 24 के चुनाओं में विपक्षियों के पास सब काम पुराने रहेंगे नाम नया होगा अच्छा इन लोगों के काम भारती जन्ता पालिटिक कैसे है शोर तो बहुत मसता है ये हो गया वो हो गया लाइन से गिनाएंगे लेकिन एक्चुली होता क्या है वो मैं आपको बता रहा हूं सुरेंजी आपका साथ साथ चाहिए बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस और इस पंक्ति पर आप सब की तालिया जोरदार उठें बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस के जैसे घूंगट में कोई दुलहन हसीन हो ऐसे काम है बस दिखते नहीं है दिखता कुछ बहुत खटारा पुरानी कोई मशीन हो ऐसे काम है बस ना बेल बूटे महबतों के ना पेड़ पौधे मुरवतों के के जैसे बंजर उजाड कोई जमीन हो ऐसे काम है बस पढ़े लिखोंसा कोई सली का कोई नतीजा नजर ना आए के बाद दस्वी के पास मेट्रिक जहीन हो ऐसे काम है अब इजी हमारे बी करें इस बात है बहुत बढ़िया आपको तो इसकी बाती पसंद नहीं आरी ति इधर ही आजाओ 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 अब चुना प्रचार सुरू ही हो चुगा है दो तीन चार स्टेटों में चुगा है जो है सिवराज चवान जी आया थे बुंदेल खंड और उन्हों नहीं यह का था के बुंदेल खंड का विकास कांगरेस ने रोका था अब अब सुनिये लुपाल जी भाजपा जूट पर पैर गारती है बाजपा जूट पर पैर गारती है बर्तमान में काम जीरों है इसलिए गड़े मुद्दे उखारती है वही पुराणी वह कैसिट वह मामा जी वह वह मामा जी वह जनता की खबर की इतनी पतली गली जनता की खबर की इतनी पतली गली राहुल की सदसिता की खबर 20 मिनिट में मिल गई और बुंदेल खंड का विकास कांगरेस ने रोका था ये खबर 20 साल बाद मिली भाजपा फिर वही गाना पाकिस्तान ये वह फिर वही गाना नेरू का जमाना कांगरेस का बहाना बात बात में पाकिस्तान हिंदू मुसलमान यार पुरानी ही कैसिट बज रही है पुरानी ही कैसिट बाजपा पुरानी ही और एक बात कहता हूं समझ में आजा तो हो करके पुरानी ही कैसिट बजा रही है भाई उसमें कुछ नए जुमलेई बना लो वो मेक इन इंडिया किस काम आ रही है किस काम आ रही है इस वार वही तीन पात ठाक एक एक मुआबरा है ना आप समझते होंगे ठाक के तीन पात इस वार वही तीन पात ठाक करोगे तुम नए जुमले तक तो गड़ नहीं पा रही हो जा रहा और अंत करोगे तुम्हिं फॉआक सके यह शेम का रही है और अंत मैं में यहीं कहुंगा चारों और तुराय तुराय दंगों के भजीते नहीं बचा सके है अ справ tuna तुम और बिजाना तुम और सुको कहा बचाओंगे तुम अपने लाए हुए चीते नहीं देश डूबाडूबा कांग रेस के वादों में यही सच है और वो सचाने वाला है सुनिए समर्दें युवा पीडी का है सच के लिए देश डूबाडूबा कांग रेस के वादों में कूब लूटा लूटा इनकी फरेभी बातों ने दम जिसके पसीने में छपन इंची सीने में देश में तरक्की की फसलें जिसने बोधी ज़ए ज़ए भधी मोधी हाँ कुछ नहीं कहरा आप बिल्कुल बढ़िया कहरें आपस मोधी की ज़ए === सर रहुल जी विदेशो में जाकर बड़ी प्लानिंग करे गलट टाकिंग करे संसद में चलाएं अखिया कभी अभी स्लीपिंग करे वो किस फ्लाइन desire ऐसे ही इशारों से दूर है किनारों से हरकतों को देख कर सारी जनता रोदी मोदी, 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 हाँ इंदिया पे नाम रख देने से ना कुछ हो ना सुनो, है बस रोना सुनो ब्रश्टाचारी मिले हैं आपस में ना कुछ पा ना सुनो है बस खो ना सुनो अरे खामखा है चकर में कोई न जिसके ठकर में फिर से अंगा में के लिए तो यार खामखा है चकर में कोई न जिसके ठकर में जिसने धंग से अपोजीशन की इज़त धो दी मोधी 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 हां मस्ती की पैरोडी सुनिये साथ और आपके चेरों पर मुस्कुराट की गारंटी है सुनिएगा के बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो कभी लाल किले से भाशन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो बोले और क्या होगा के इंडिया गेट पे अगले बरस हम जनगन मन गाएंगे चबी जनवरी को के अगले इंडिया गेट पे अगले बरस हम जनगन मन गाएंगे चीफ गेष्ट सिरी बाइडन होंगे, पुतिन भी संग आएंगे नए वाला संसद भवन होगा, राहुल थोड़ी धीर धरो नए वाला संसद भवन होगा, राहुल थोड़ी धीर धरो बोले कैसे जीतेंगे, केजू ममता लालू टीपू सब हैं अपने साथ उद्धव के संग नितिस चलेंगे सब से आगे हाथ और पंजे के संग जन जन होगा, राहुल थोड़ी धरो और एक बात और कहीं मैंने, फील कैसी आती है, मैंने फील बताई, पीछे पीछे कैबिनेट और आगे आप चलोगे रोज रोज फीते काटोगे, मन की बात करोगे, हाथों में भारत रतन होगा, राहुल थोड़ी धीर धरो अंतिमोर सुलो साब, एक राय विशेश दिये मैंने उनको, के जीत के तुम सबसे पहले शिरिधाम अयोध्या जाना ये काम कर ले ना, ये प्रॉमिस है, के जीत के तुम सबसे पहले शिरिधाम अयोध्या जाना काशी जाकर भोले बाबा का दर्शन कर आना और शिरीशाम प्रेभू का किरतन होगा राहुल थोड़ी धीर धर बहु मत से तुम्हारा मिलन होगा राहुल जी थोड़ी धीर धर इन्हों ने तो राहुल जी पर भविश्वानी कर दी, एक भविश्वानी राहुल जी पर और है, वो आप सुनो आपको आनन्द आएगा सजा हुई, बाहर गए, रोक लगी, अंदर आए, फिर बाहर हो गए तो उनका दिल क्या कहेगा 24 तक प्रॉब्लम सॉल्व होगी, कि ये इनकमिंग आउट गोइंग लगा रहेगा ये लगा रहेगा, आप बड़ा दम भर रहे थे, कि वोटिंग में एकता दिखाएंगे यहां साथियों ने पहले ही मौके पर गोली दे दी, बाद में क्या-क्या गुल खिलाएंगे बाद में क्या-क्या गुन खिलाएंगे, अच्छे एक बात आपको बताता हूँ, बड़ी मैज़दार बात है नेताओं के फॉलोवर्स होते हैं, लेकिन राहुल जी के फैन्स हैं, उनके फैन्स हैं मैं बता रहूँ आपको, ये नई थे तो मजा नहीं आ रहा था उनके आते ही फैन्स का चहरा खिल गया, भाई ने एक बाशन क्या दिया, लोगों को कितना मसाला मिल गया कितना कितना मसाला मिल गया, राहुल जी का तो ठीक है, पर दूसरे नेताओं को खामियाजा भरना पड़ रहा है, सोचा था ये आएंगे तो हम अटेक करेंगे, यहां तो पहले ही दिन से डिफेंड करना पड़ रहा है है किष्ओ वड़ दिफेंड करना पड़ रहा है और इनका पुराना बयान याद करना इनोंने कहा था, भाशन से भूकम पाए गा, अभी तो पूरा गठबंधन हिलेगा जप्पी देना, आख मारना, फ्लाइंग किस्टों देख लिया, भगवान जाने या मुहबत की दुकान में क्या-क्या देखने को मिलेगा। इसा है मित्र बिल्कुल सही कई महबत की दुकान में महबती देखने को मिलेगी जहां पर एक बड़ा सा पुराना सा गाना था कि आचल के तुझे मैं लेके चलू इस ऐसे गगन के तले जहां गम भी नहूं आसू भी नहूं बस प्यार ही प्यार पले यह राहुल जी का गाना है यह महबत की दुकान है और आगे आने वाले समय में सब लोगों को ऐसे गगन के तले ले जाएंगे जहां मनिपूर नहीं होगा यह जो है ना गाना जो प्यार किया तो ठीक किया इजहार किया तो ठीक किया वह इजहार वह संसद में बार-बार कर रहे हैं अगर आप लोग प्यारी कर लेते गुपाल जी तो सच बात यह है फिर तो महबत की दुकान खोलने की जरूरत ही नहीं पड़ती है आप छोड़िये बाइसाब यह तो आपने 60 साल किया होता तो इतने यह दिन देखने को मिलते ही नहीं आपको सिर्फ बाते हैं बईसाब सिर्फ बातों के बताशे फैकती है भाजपा राजनीतिक रोटियां बस सेकती है भाजपा द्यान बगुला भगत बन गिध द्रिश्टी से सदा किसी तरह गदी मिले यह देखती है भाजपा किस तरह गद्दी मिले यह देखती है बार बार साहब कह रहे थे किसींग फ्लाइंग फ्लाइंग किसींग पता नहीं कहा क्या अंड बन मैं एक छंद देता हूं सुनिएगा यह इंडिया की भी चर्चा कर रहे थे जीतने के लिए साम दाम दंड भेद होगा फिर लोगतंत्र का खयाल कब लाओगे राहूल जी के पीछे हाथ धोके ही पड़े रहे तो देश को समस्याओं का हल कब दिलाओगे कहा कहा कौन कौन फ्लाइंग करेगा और किस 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 पे सवाल यू उठाओगे कहा कहा कौन कौन फ्लाइंग करेगा और किस किस पे सवाल यू उठाओगे चाहे जितना लगा लो जोर कुछ होगा नहीं 24 में इंडिया को रोक नहीं पाओगे इसमें रोकना है न आज रोकना है इनने नाम बदलने से कुछ नहीं होगा हम तो भारत के इंडिया के साथ बिल्कुल सही बात है और यह जो इंडिया बनी है इसमें कैसे-बो है मैं कुछ शेर सुना करके समाफ करता हूं जित्ती तालियां बचीयों सब बजा ले ना क्योंकि इसके वाश्यों खत्त मन में कुछ के डलहौजी कुछ अंदर से मैकाले हैं गट बंधन के नए दौर में काफी गडबड जाले हैं अब जो बात हमारे गोपाल भाई साब कह रहे नाम इंडिया रखकर कोई आर्या वर्त नहीं होता जरा इशारे देखो लक्षण अब भी इटली वाले हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद मिसरा सुनो तुकला के मूँ से मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद गट बंधन के सारे योद्धा सच में बड़े निराले हैं दो शेर और सुन्दी जे फिर आपके जवाब मेरे गाउं के बुढ़े कहते हैं गट बंधन अच्छा है बस चीटी भर सचाई है हाथी बर गोटा लें बस चीटी भर सचाई है बहुत शुक्रिया और शेर आफिर और इसको दूर कर लीजेगा कि ताल मेल की कमी नजर आती है सर जी आपस में ताल मेल की कमी नजर आती है सर जी आपस में ऐसे तो 24 चुनाओं में राज तिलक के लाले बहुत शुक्रिया दो लाइने सुन लीजे इर्शाद फहमिदार याज ने लिखी थी मैंने नहीं कुछ लोग तुम्हें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने रहजन चोरों को कहते है यो बात आगी मोधी जी वाली इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहां हो सकता है इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहां हो सकता है कुछ और तो अक्सर होता है पर इसका जवाब सुन लिजे इंडिया से पर हम इस पल में जिन्दा है ये पल हम में जिन्दा है ये वक्त नहीं फिर आएगा तुम अपनी करनी कर गुजरो जो होगा देखा जाए क्या बाता है तो इसना कह रहा हूं नाम बदलने से खुछ हुआ जी आप सौगत कर रहे हैं सर मैं करूंगा दरसल क्या है आज कर लोग बेवफा बहुत हो गया है अब गोपाल जी तब का इसारा कर गए थे अब लोटे हैं मैं इंतजार में बूड़ा हो गया हूं लग नहीं रहे लेकिन आप बूड़े हैं सर अभी राजबू जी आपके संदीप दीक्षित जी ने एक बात कही पत्रकार ने पूछा गठमंदन के बारे में तो उन्होंने का जेगा वो जंगल की तरह से है जिसमें आती भी होते है हैं सेर भी होते हैं और गीदड़ भी होते हैं और केजरी वाल कि आप पाइटी को दम गीदड़ भी नहीं मानते हैं यह यह कहा उन्हें बैसे बात यह ताली की थी पर तुम कब बजाओगे मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूं मेरी कही बात फलेगी मैंने इसी सो में कह दिया था कांगरेस और आप पार्टी में सबसे पहले जूतों में दाले बटेगी कि कहा पदेगी की हो यह बthank पातरा चुना एं आब हुए यह अबर आ अच्छा थिह कुदको शेर मानकर झांते ऊ कि जांगल में अशेर भीो हाई कुछ खुदको शेर मानकर झांते हो चलो आप पारटी को तो घीदर मी नहीं मंने पर बाकि सब को घीदरी इंबनते हो अ पाप गजी तो भाई एकत होने का पाल तो रहे हो गमंद अभी इसमें सब्द आएगा फलाने वो समझ लेना मैreme का कह रहा हूं इकत होने का पाल तो रहे हो गमंड क्या सेर का सिकार कर लेगा यह फलानों का जुंड दोनों गठमदन की आप बच्चे जाजा समझेंगे दोनों कठमदन की आप बताता हूं कैसी है भाजपा लुकलुक, कांग्रेश दुक्तुक, भाजपा लुकलुक, कांग्रेश दुक्तुक, भाजपा पबजी और कांग्रेश फेसबुक, बताता हूं कैसे, खेल नकली लेकन रेजल्ट असली है, खेल नकली लेकन रेजल्ट असली है, पबजी पर तो साधी बिवा उने प लग गए लेकिन फेश उबक पर तो पता ही नहीं चला है कि यह बबलू है कि बबली है अच्छा है रही बात गठ बंदन की तो वो मजधार में है सर अगर मैं शुरू आत में ओपनर को ज्यादा टाइम बिलता है मैं एक मिनट लेता हूं मजधार मैंने सब्द लिया है एक नाव में तीन बैठे थे एक स्याणा बैटा था एक बंदर था एक उंट था श्याड़े ने सबाब के अनुसार बंदल को उंगली की बंदर सबाब के अनुरूप उंट पे जा बैठा उंट सबाब से करवट ले गया और नाप डूब गई तो इस बात का त्यान रखना गटबंधन की नहप मजदार में हैं दूर दूर तक जमी नहीं है और कांगरेश में भी श्यानों की कमी नहीं है मैं लास्ट में कहता हूँ मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूँ ताली वजाना को पाल जी रंग से मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूँ चोबीस में यद गठबंधन गोता खाएगा तो देख लेना उसे कोई कांगरेशी श्याना ही डुबाएगा आपने कहा कॉंग्रेस में स्यानों की कमीनिये जरा स्यानिये की उनकी डेफिनेशन तो बता दो अब ये उंगली करी थी सुनी नहीं ते क्या पॉसदार जी ने बहुत शांदार बाते हैं पहली चीज तो उन्होंने गड़बंधन की बात कर दी बना कैसे तो लोग कहते हैं कि फिराक ने कहा था और फिराक का नम रगपती सहाय था कोई मौमिन खान नहीं थे पहले बता तो कि सरजमीने हिंद पर अक्वाम आलम के फिराक काफिले बस्ते गए हिंदुस्ता बनता गया तो बच्चो ये गड़बंधन रवारा ऐसे बना पौशडार जी कभी है तो कभी के रूप में जबाब दे रहे हैं दूसरा आपने का फलित जोट्सी हो तो आपके अंदर तो वही मोदी वाला हैंकार आ कि मुझसे मोहताथ होके गुफ्तगू करना मेरा सिलसिला अल्लामिया तक है अल्लामिया कई मोरी जी हो गए क्या बात आप समझो फॉसदार जी हमारे गटबंधन की तो चिंता छोड़ दो हमारा गटबंधन तो अभी तक एक है लेकिन आप यह जो इनका गटबंधन है जिनकी गटबंधन ने अभी चार दिन पहले एक पार्टी भाग गई 38 थी 37 रह गई मनिपूर वाली एक पार्टी कुकी नेशनल अलाइंस जो है वो भाग गया तो नाव में इनकी छेद हो रहा है चौबिस के चुनाओं में आपको यही बात कहनी पड़ेगी लेकिन आप हमारी तरफ से कहो गई गटबंधन जो गटबंधन है वो पूरी तरह से अगर पिछला इतिहास अगर आप देखेंगे तो ठक बंधन के अलावा कुछ नहीं है गोपाल जी आज मुझे आपको चारों बुल दिल है कि मानता नहीं मैं कभी हो तो संतुल बनाने ज़रूरी है सुनिए गोपाल जी जादो कॉन्फिटेंस पर रहना भी नहीं चाहिए और मेरे युवा साथियों बहुत अच्छा गाना है इंजॉय करना और आपको पहली बार लगेगा कि राजनीती में भी कि आप सुना राएं बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गटबंदन की गांट गले की फासबड़ी बन जायेगी लिए लेgressया कि राए बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी अब ना जादा अहम में बहना मतमोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा रे आगे आगे जो लाइन आगी पूरा अंगा मा अबना सादा अहम में बहना मतमोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा रे हाई जटका ओए जटका जटका अरे जटका लगा रे मोदी जी की सरकार में जटका लगा रे रोज नहीं मिस्टेक है जी बादा प्रोमिस फेक है जी है खड़े काठके घोड़े की तरह मुश्किल में बाजार देखो महगाई की मार देखो पड़ रही पीठ पे कोड़े की तरह गट बंधन को है मौका अब मार रही है चोका जितनी गलती करोगे उसका लाब इनको मिलेगा अरे देखो आप गट बंधन को है मौका अब मार रही है चोका फिर मत कहना जनता ने क्यों दिया दगारे अरे जटका लगारे मोदी जी की सरकार में जटका लगारे साफ़दान रही है जटका जटका लग सकता आपको देखो मोदी जी और हमारी सरकार जो भी है पूरी तरह से सरकार जनता के समवाद के साथ काम करती है अगर पिछले देड़ मैंने के काम को देखें जब नौ साल पूरे हुए थे जिस तरह से एक-एक कारेकरता एक-एक पदादिकारी एक-एक मंत्री एक-एक एम-पी कॉंस्ट्रेंसी में जा लोगों उसके साथ मिल के काम कर रहे हैं उनसे समवाद कर रहे हैं और यहीं बात स्ट्रेटेजी के रूप में हम 2024 के लिए आगे लेके जाएंगे एक मेरे मित्र ने कविता लिखी थी मैं दो दोहा सुना देता हूं आम आदमी की अगर नहीं तो जनता ही समझा देगी क्या है अपनी अवकार अब गोपाल जी को मैं सिरफ एक साहित्तिक माध्यम से जबाब दे रहा हूं कि जब कश्टी सावितों सालिम थी साहिल की तमन्ना किसको थी वाँ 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 जब कश्टी यानि मोदी जब 14 वाले मोदी जी 19 वाले थे जब कश्ती साबितों सालים थी साहिल की तमना किसको थी अब ऐसी शिक्ष्ता कश्ती में कि तमना को भाज अब यह को घगाई की मार है जूबती सरकार है महिलाए कियाaches क्याना मनीपूर में आपके सामने कह नहीं सकते इन बच्चों के सामने पुरा देश। चर्मसार है और मोदी जी को हमकार है और किसी को बोलना हो तो ठीक है नहीं मैं खरूँ सुरू को हिंसा का हिसा बन जागा जला जूरू यह कह रहा था मोदी जी का मोदी जी तुम जिन्दाबाद अरे सारे देशवासियों को मोदी जी पे नाज है सारे देशवासियों को मोदी जी पे नाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद के कहती है दुनिया ये सारी हो रही चर्चा तुम्हारी एक मोदी हां हां मोदी सब पे है भारी अरे आपके ही सर पे तो 24 का ताज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दावाद कितने फूसे अगरवाल साब के यहां वहां दूसरा सुनो के राम का मंदिर बना के धारा सतर को हटा के घर में दुश्मन हां जी दुश्मन को यूं हरा के आपने बचाई ये भारत की लाज है आपने बचाई ये भारत की लाज है मोदी जी ओ मोदी तुम जिन्दाबाद यहां वहां सारे जहां में ये आवाज है यहां वहां सारे आज कल कहा है भाजपा ने अपना कद इतना उचा सोच लिया है कि बहुत नजदीक से भी देखने पर बड़ी से बड़ी चीज भी छोटी दिखाई देती है गठबंदन की एक पार्टी है आमादमी पार्टी बाजपा की कई नेताओं को मैंने सुना उनको कह रहे जी सुपारी जैसी पार्टी है टीसी पार्टी है तब कविता पढ़ता हूं आनंद लेना सुनना मज़ा आएगा इस सुपारी ने 2015 से चैलेंज ले रखा है तूट तो रही नहीं जबड़े में दर्द अलग दे रखा है दिल्ली हो या पंजाब इसी सुपारी के चक्कर में भाजपा अपना वजूद खो रही है देखिएगा कहीं ये सुपारी चुइंगन तो नहीं आठ साल से चबाए जा रहे हैं खतमी नहीं हो रही है और एक पंग्ती देता हूँ आप सब तर्क के बच्चे हैं उसको पकड़ना आप कोई खतमी नहीं हो रही है छोटी चीजों को हलके में नहीं लेना चाहिए वरना परिणाम बाद में नजर आता है आदमी पहाल पर तो बैठ सकता है पर छोटी सी सुई पर नहीं बैठ पाता है चोटी सी सुईपर नहीं बैठ पाता है आपको ज्यादा वोट मिले अभी ये दिल्ली वाले मुद्दे पे आपको ज्यादा वोट मिले वो तो मिल नहीं थे क्योंकि संख्या के आधार पे आप बड़े हैं पर ये भी तो सच है कि इत्ती सी पार्टी के पक्ष में भी एक सो तीन वोट पड़े हैं और एक तथ्य बताता हूं बहुत आनंद आएगा आपको सुनके भाजपा ने तो मजाग उड़ा दिया जबकि 24 में सीधी लड़ाई भी नहीं है और NDA में जिन जिन को शामिल किया है उनमें से कई पार्टीय या तो सुपारी की एक चोथाई भी नहीं है और अंतिमपंति दे रहा हूं पार्टी छोटी है तो क्या हुआ पॉलिटिक्स में किसी को इग्नोर नहीं किया जाता है चीटी हाती की सून में घुस जाए तो हाती भी परेशान हो जाता है बहुत धन्यवाद बहुत अबहुत देखें हमारी लड़ाई ना आप से है ना कॉंग्रेस से ना किसी अपोजिशन के और किसी पार्टी से इनकी आपस की लड़ाई है इन में पहले तै होने दीजे कि कौन सुपारी है कौन आती है कौन चीटी है तब फिर हमारे सामने लड़ाई होगे यहाँ पर तो गोपाल जी हम तो लड़ेंगे भी भिड़ेंगे भी और जीतेंगे भी पुरानी सी बात थी ना कि करते भी चलो बढ़ते भी चलो बाजू भी बहुत है सर भी बहुत और चलते ही चलो कि अब डेरे मंजिल पर ही डाले जाएंगे नतमस तक दिख रहे हैं डाले भगवासा रंग निकले हैं राजद को ये डर है कि टूट न जाए गठ बंधन कमल नाथ जी कमल खिलाने वाले के संग निकले हैं कमल नाथ जी कमल खिलाने वाले के संग निकले हैं थोड़ा कंफ्यूजन है तो मैं आदर्णी से पूछना चाहता हूं कि कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंद्र सास्त्री से मिली आप इस घटना पर मन्थन करेंगे क्या कमल जी की कॉंग्रेस कमल जी की कॉंग्रेस मैं पूछ रहा हूं कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंद्र सास्त्री से मिली आप इस घटना पर मन्थन करेंगे क्या या चुनाव जीतने की रणीती है हुजूर जूट मूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या जूट मूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या सिर्फ हिंदूों को भरमाने का ही सोचे हैं या सच यहां मन से समर्पन करेंगे क्या नेता जी बताईए कि वोट पाने के लिए ही आप हिंदू राष्ट का समर्थन करेंगे जा। यह और भगवा रंग किसी की भपौति नहीं डिने कि बीपिटी नहीं से आप वी आधियात्म हो और हम भी आध्यात्मिक राश्ट की तरफ चलिए समयदानीक राष्ट की तरफ चलिए बारगी सा बात है हिंदू और मुसल्मान की मत कीजिए लेकिन बजरन बली को गला गालिया देंगे एक जगह जन्युधारण कर लेंगे दूसरी जगह यह जो कन्फ्यूजन है ना यह कन्फ्यूजन देश के लिए आज के समय में जन्ता इसको एकसेप्ट नहीं करती है आप स्पश्ट रूप से अपनी बात को अपने विचारों को रखिए अगर आप क्या आपके विबिन पहलूँओं पे क्या विचार है उसमें डिल्डॉल करते हैं त सिर्फ इसलिए बठें से लिए शो का नाम है लपेटे में नेताजी लपेटे में आए और गजल के मारफत कहता हूं तो आपकी तबज्यों चाहिए दाद तो में लेगी नहीं दाद इधर सुरेंसर आप से चाहिए सुनिया च्छला सियासत से जो है वोटर छका न डाले सव सवाल यह है कमिंग इलेक्शन में यह हुकूमत गिरा न डाले सवाल यह है और एक शेर पूरे देश का बहुत दिन हो गए करीब दो महीने से इस समस्या से जूज रहे हैं तो आज रिपीट कर रहा हूं इसको यह जो टमाटर उतर के नीचे ना आ रहा है कई दिनों से यही तुम्हारी चटनी बनान डाले सवाल यह है और एक सवाल और प्यसे इस तौमाटर है नहीं जान ले रहे है कुछ चीजे और ले रहे हैं यह मिर्च तीक ही अभी एक बड़ा बड़ा फोटो आया था उसमें दिवाल में मिर्च लगी थी किसी ने बड़ा अच्छा लिखा क यही मसाला चुनाव को संसना ना डाले सवाल यह है थाजिस को रोका वो शेर बबबर पलट के संसद में आ गया है वो शेर बबबर तुम्हारी कुरसी हिला न डाले सवाल यह वो शेर बबबर एक द्रस मैंने यह देखा था कि कांगरेस के अध्रक्ष जब तक कड़े रहे जब तके वो बैठने गए रावल जी पहां और एक कुर्सी भी ढूंडी गई और अविस्वाज पर आप मत बोला आपके वी आलत यही हैं मैं बोलूगा और अविस्वाज प्रस्ताप पर भी कुछ में कहूंगा अब सुनिए तेरा जवाब है पहले जब से सुप्रीम कोट का फैसला आया है कांग रेसी जस्न मना रही हैं मिठाईयों के दोर चल रही हैं चमचे पॉपकॉर्ण की तरह उचल रही हैं सुरे राजपू जी कितना धमाल मचाया है बाई कोट ने राहूल को जेल जाने से रोका है प्रदान मंत्री नहीं बनाया है साधारन मेंबर बड़ा या अदक्छ बड़े रही रावल जब तक बैठ नहीं गए तब तक खडगे जी खड़े रही तो यह कांगरेशी बोला आप भाजपा के बेद नहीं खोलते यह कांगरेशी बोला भाजपा के बेद नहीं खोलते मोदी जी के आगे नड़ा जी भी तो नहीं बोलते मैंने कहा कांगरेशी तुमारे ब्रह्म के बादल बहुत गने हैं अगस्त दो हजार तेईस को MP बनें सुरेंजी समझ गएं बातों बाई यह नहीं आप बताएए हमी से उम्मीद आप भी कर रहे थे वो भी कर रहे थे यह कभी कितना पशीना बहाएं यह कभी कितना पशीना बहाएं हैं खड़े जी कांगरेस के अध्यक्ष हैं यह बात भी अब उनको हम बताने जाएं सुरेंजी मैं हूँ अभी मैं कुछ मिनट हूँ और उनको जवाब मैं देता हूँ यह दरसलने की अंदर का डर बोल रहा है हुई सुनवाई देखो बैख हुआ भाई नए जोश में अब की दफा हुई सुनवाई देखो बैख हुआ भाई नए जोश में अपकी तफा कहीं न कर दे सफा कहीं न कर दे सफा हां डरी हुई है भाजपा अपने विकास कार नहीं गिना रहे हैं राहुल को कोसने के चकर में दिन रात राहुल का नाम जपा कहीं न कर दे सफा कहीं न कर दे सफा डरी हुई है वाजपा असुन लिजे यह कांग्रेसी बोल ला है कि गर जे गरोज तुम पर संसद में तुम फसोगे जितना उचल रहे हो उतना ही तुम धसोगे ओ सावा मुझे देखो कि सदमे में सब तुम्हारा घर अब तो दिख रहा है चेहरे पे हार वाला डर अब तो दिख रहा है ओ शावा ओ शावा फिर चेह देखिए जनता है तंग बूरे आपके है ढग सब झूटी लगे बतियां बुझने लगी है सत्था वालिये तुम्हारी अब सारी मुंबतियां कहीं न कर दे सफा, कहीं न कर दे सफा हाँ, धरी हुई है वाजपा धरी हुई है वाजपा आपने बोना तेंक्यू, तेंक्यू, तेंक्यू कुरसी पे जाके भी कुछ न कर पाओगे किसे बोले हो के कुरसी पे जा के भी कुछ ना कर पाओगे जो डराए पडोसी तो डर जाओगे आपकी आदते ना बदल पाएंगी जो मिलेगा वही आप चर जाओगे जो मिलेगा वही आप चर जाओगे जो मिलेगा वही आप चर जाओगे और सुनिए जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हें कितने गढ़ बंदन बना लो जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हें ना एजन्डा जिताए ना नारा तुम्हें अपनी कमियों को ना ढूंड पाए कभी इसलिए जन्ताने है नकारा तुम्हें इसलिए जन्ताने है नकारा तुम्हें देखो आपको बताऊं हम लोग डरने वाले लोग नहीं हैं डराने वाले लोग हैं सुन लीजिए आज तक अगर डराया है एक पाकिस्तान के दो पाकिस्तान बनाए गोवा को अपने में शामिल किया सिक्कम को अपने में शामिल किया और जिस चीन की आप बात कर रहे थे कि वहाँ पे लाला लाखे दिखाएंगे हमने उनको जूला नहीं जूलाया मैं कुछ बाते बताता हूँ बीजेपी को और किन-किन चीजों की उम्मीद नहीं है जो हो रहा है वो सुनो आप सर बीजेपी ने सोचा सदस्यता खत्म हुई बीजेपी ने सोचा सदस्यता खत्म हुई अब कॉंग्रेस की इज़त धुल जायेगी पर भाजपा को उम्मीद नहीं थी कि राहुल जी की वापसी होगी और मोहबबत की दुकान फिर से खुल जाएगी फिर से खुल जाएगी उम्मीद तो ये भी नहीं थी कि महंगाई जैसी चवनी बात मुद्दों की लिस्ट में जुड सकती है और इड्डिया गठबंदन की मजबूती देखकर बीजेपी की नींद उड सकती है क्या पता नाराज साथि भी एक एक कर बिछुडने लग जाएं अभी तो सिर्फ नींद उड रहे है हो सकता है इलेक्षन तक तो ते उडने लग जाएं वाह किल के हैं तो ते उडने लग जाएं भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी एक पंक्ती कहता हूं बात अच्छी लगा तो समर्थन जरूर करना इसका भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी पर अवकाद अब एक लाइज उम्मीद भी नहीं रही होगी भाजपा सोच रही होगी कि हवाबाजी से ही काम चल जाएगा पर जनता की उम्मीद पे खरे नहीं उतरे तो चुनाओं में परिणाम भी उम्मीद के मुताबिक नहीं आएगा बहुत बहुत धन्यवाज बहुत आब अभी एक फोटा सा वीडियो वाइरल हुआ था उसमें प्रेस कॉंफरेंस चल लही है और नितीश जी बार-बार राहुल जी को कह रहा है कि थोड़ा बोल दीजिए ना कि अगुआ बनने का शौक छूटा है नितीश जी का घूट अपमान का वो घोट के ही रह गए सोचते हैं गलती हुई जो कहा बोलने को प्रेस कॉंफरेंस में जो राहुल जी से कह गए रहुल जी तो कुछ भी नबोले रिक्वेस्ट पे भी सभी अरमान जो थे दिल के वो बैह गए आप बोल दीजिए ना थोड़ा बोल दीजिए ना प्लीज बोल दीजिए ना कहते हैं आई गवरों नहीं प्रताप ना आघाज नया होगा, फिर किस तरह से आपका अंजाम नया होगा, प्रताब ना आगाज नया होगा फिर किस तरह से आपका हंजाम नया होगा 24 के चुनाओं में विपक्षियों के पास सब काम पुराने रहेंगे नाम नया होगा अचा इन लोगों के काम भारती जनता पालिटिक कैसे है शोर तो बहुत मसता है यह हो गया वह हो गया लाइन से गिनाएंगे लेकिन एक्चुली होता क्या है वो मैं आपको बता रहा हूँ सुरेंजी आपका साथ चाहिए बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस और इस पंक्ति पर आप सब की तालियां जोरदार उठें बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस के जैसे घूंगट में कोई दुलहन हसीन हो ऐसे काम है बस दिखते नहीं है दिखता कुछ भी नहीं है कि जैसे भूंगट में कोई दुलहन हसीन हो ऐसे काम हैं बस आवाज करती हो खूब लेकिन जो काम करती नहीं हो बिलकुल बहुत घटारा पुरानी कोई मशीन हो ऐसे काम है बस ना बेल बूटे महबबतों के ना पेड़ पौधे मुरवतों के के जैसे बंजर उजाड कोई जमीन हो ऐसे काम है बस पढ़े लिखोंसा कोई सली का कोई नतीजा नजर ना आए के बाद दस्वी के पास मेट्रिक जहीन हो ऐसे काम है कि अजर प्रचार शुरूई हो चुका दो तीन चार स्टेटों चुहाँ सिवराज चवांजी आया थे बुंदेल खंड और उन्हों ने यह का था कि के बुंदेल खंड का विकास कांगरेस ने रोका था अब सुनिये भाजपा जूट पर पैरगारती है बरतमान में कामजीरों है इसलिए गड़े मुद्दे उखारती है वो ही पुराणी वो कैसे वाह मामा जी वाह वाह मामा जी वाह जनता की ख़वर की इतनी पतली गली राहुल की सदसिता की ख़वर 20 मिनिट में मिल गई और बुंदेल खंड का विकास कांगरेस ने रोका था ये ख़वर 20 साल बाद मिली भाजपा फिर वही गाना पाकिस्तान ये वो फिर वही गाना नेरू का जमाना कांगरेस का बहाना बात बात में पाकिस्तान हिंदू मुसलमान यार पुरानी ही कैसेट बज रही है पुरानी ही कैसेट बाजपा पुरानी ही और एक बात कहता हूं समझ में आजा तो हो करके पुरानी ही कैसेट बजा रही है भाई उसमें कुछ नए जुमलेई बना लो वो मेक इन इंडिया किस काम आ रही है किस काम आ रही है इस वार वही तीन पात ढाक एक एक मुआबरा है ना आप समझते होंगे ढाक के तीन पात इस वार वही तीन पात ढाक करोगे तुम नए जुमले तक तो गड़ नहीं पा रही हो दिकास क्या खाक करोगे और अंत में यही कौँगा चारो और तरह तरह दंगों की भजीते नहीं बचा सके और तारी बजाना तुम और किसको कहां बचाओगे तुम अपने लाए हुए चीते नहीं बचा सके बहुत बढ़िया पाजी बहुत बढ़िया देश डू बढ़ू बकांग रेस के वादों में यही सच है और मों सचाने वाला है सुनिये असली चेहरा यही है सुनिये समर्थे मिवा पीडी का है सच के लिए देश डूबा डूबा कांग रेस के वादों में कूब लूटा लूटा इनकी फरे भी बातों ने दम जिसके पसीने में छपन इंची सीने में देश में तरक्की की फसलें जिसने बोधी मुदी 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 कुछ नहीं कह रहा आप बिल्कुल बढ़िया कह रहे आप बस मुदी की चेह गोदी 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 राहुल जी विदेशों में जाकर बड़ी प्लानिंग करें गलट टाकिंग करें संसद में चलाएं अखियां कभी अभी स्लीपिंग करें वो किस फ्लाइंग करें ऐसे ही इशारों से दूर हैं किनारों से हरकतों को देख कर सारी जनता रोदी मोदी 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 हाँ इंडिया पे नाम रख देने से ना कुछ हो ना सुनो है बस रोना सुनो भरिश्टाचारी मिले हैं आपस में ना कुछ पाना सुनो है बस खोना सुनो अरे खामखा है चकर में कोई न जिसके ठकर में फिर से अंगा में के लिए तो यार खामखा है चकर में कोई न जिसके ठकर में जिसने धंग से अप पोजीशन की इजद्धो दी मोदी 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 हाँ मस्ति की पैरोडी सुनिये साथ और आपके चेरों पर मुस्कुराट की गारंटी है सुनिएगा के बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो कभी लाल किले से भाशन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो बोले और क्या होगा के इंडिया गेट पे अगले बरस हम जनगन मन गाएंगे चीफ गेश्ट सिरी बाइडन होंगे पुतिन भी संग आएंगे नएवाला संसद भवन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो बोले कैसे जीतेंगे केजू ममता लालू टीपू सब है अपने साथ उद्धव के संग निति से चलेंगे सब से आगे हाथ और पंजे के संग जन जन होगा राहूल थोड़ी धरो और एक बात और कहीं मैंने फील कैसी आती है फील मैंने फील बताईए पीछे पीछे कैबिनेट और आगे आप चलोगे रोज रोज फीते काटोगे मन की बात करोगे हाथों में भारत रतन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो अंतिम और सुल्व साहब एक राय विशेश दिये मैंने उनको के जीत के तुम सब से पहले शिरिधाम अयोध्या जाना काशी जाकर भोले बाबा का दर्शन कर आना और शिरिशाम प्रेभू का किरतन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहूल जी थोड़ी धीर धरो इन्हों ने तो राहूल जी पर भविश्वानी कर दी एक भविश्वानी राहूल जी पर और है वह आप सुनो आपको आनंद आएगा सजा हुई बाहर गए रोक लगी अंदर आए फिर बाहर हो गए तो उनका दिल क्या कहेगा 24 तक प्रॉब्लम सॉल्व होगी कि ये इनकमिंग आउट गोइंग लगा रहेगा लगा रहेगा आप बड़ा दम भर रहे थे कि वोटिंग में एकता दिखाएंगे यहां साथियों ने पहले ही मौके पर गोली दे दी बाद में क्या-क्या गुल खिलाएंगे अच्छे एक बात आपको बताता हूं बड़ी मेज़दार बात था जी नेताओं के फॉलोवर्स होते हैं लेकिन राहुल जी के फैंस हैं उनके फैंस हैं मैं बता रहूं आपको यह नई थे तो मजा नहीं आ रहा था उनके आते ही फैंस का चहरा खिल गया भाई ने एक भाशन क्या दिया लोगों को कितना मसाला मिल गया कितना कितना मसाला मिल गया राहुल जी का तो ठीक है पर दूसरे नेताओं को खामियाजा भरना पड़ रहा है सोचा था यह आएंगे तो हम अटेक करेंगे यहां तो पहले ही दिन से डिफेंड करना पड़ रहा है और इनका पुराना बयान याद करना पड़ रहा है उन्होंने कहा था भाशन से भूकम पाएगा उनके भाशन से उनके भाशन से भूकम पाएगा अभी तो पूरा गठबंधन हिलेगा जपी देना आँख मारना फलाइंग किस्तो देख लिया भगवान जाने या मुखबत की दुकान में क्या-क्या देखने को मिलेगा इसा है मित्र बिल्कुल सही कई महबबत की दुकान में महबबती देखने को मिलेगी जहां पर एक बड़ा सा पुराना सा गाना था कि आचल के तुझे मैं लेके चलू इस ऐसे गगन के तले जहां गम भी नहूं आसू भी नहूं बस प्यार ही प्यार पले यह राहुल जी का गाना है यह महबबत की दुकान है और आगे आने वाले समय में सब लोगों को ऐसे गगन के तले ले जाएंगे जहां मणीपूर नहीं होगा यह जो है ना गाना जो प्यार किया तो ठीक किया इजहार किया तो ठीक किया वह इजहार वह संसद में बार-बार कर रहे हैं अगर आप लोग प्यारी कर लेते गुपाल जी तो सच बात यह है फिर तो महबत की दुकान खोलने की जरूरत ही नहीं पड़ती है आप छोड़िये बाइसाब यह तो आपने 60 साल किया होता तो इतने यह दिन देखने को मिलते ही नहीं आपको सिर्फ बाते हैं बाईसाब सिर्फ बातों के बताशे फैकती है भाजपा और राजनीतिक रोटियां बस सेकती है भाजपा सिर्फ बातों के बताशे फैकती है भाजपा राजनीतिक रोटियां बस सेकती है भाजपा ध्यान बगुला भगत बन गिध द्रिष्टी से सदा किसी तरह गदी मिले यह देखती है भाजपा किस तरह गदी मिले यह देखती है भाजपा यह बार बार सहब कह रहे थे किसींग फ्लाइंग फ्लाइंग किसींग पता नहीं कहा क्या अंडबन मैं एक छंद देता हूं सुनिएगा यह इंडिया की भी चर्चा कर रहे थे जीतने के लिए सामदाम दंड भेद होगा फिर ल दिलाओगे राहुल जी के पीछे हाथ धोके ही पड़े रहे तो देश को समस्याओं का हल कब दिलाओगे कहा कहा कौन कौन फ्लाइंग करेगा और किस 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 पे सवाल यू उठाओगे कहा कहा कौन कौन फ्लाइंग करेगा और किस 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 पे सवाल यू उठाओगे चाहे जितना लगा लो जो और कुछ होगा नहीं चवबिस में इंडिया को रोक नहीं पाओगे चवबिस में इंडिया को रोक नहीं पाओगे कुछ अंदर से मैकाले हैं गट बंधन के नए दौर में काफी गडबड जाले हैं और जो बात हमारे गोपाल भाई साब कह रहे तो मैं उसी बात को नए अंदाज में कहता हूं नाम इंडिया रखकर कोई आर्या वर्त नहीं होता जरा इशारे देखो लक्षण अब भी इटली वाले हैं मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद मिसरा सुनो तुकला के मुझ से मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद गट बंधन वाले हमारी रहे हैं शुरू हो गए मेरे गाउं के बुढ़े कहते हैं गटबंधन अच्छा है नई लड़के तो मोधी मोधी कर रहे हैं मेरे गाउं के बुढ़े कहते हैं गटबंधन अच्छा है बस चीटी भर सच्चाई है हाथी भर गोटा ले बहुत शुक्रिया और शेरे आफिर और इसको दूर कर लीजिएगा कि ताल मेल की कमी नजर आती है सर जी आपस में ऐसे तो 24 चुनाओं में राज तिलक के ला ले बहुत शुक्रिया दो लाइने सुन लीजिए फहमिदार याज ने लिखी थी मैंने नहीं कुछ लोग तुमें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने रहजन चोरों को कहते हैं यो बात आगी मोदी जी वाली इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहां हो सकता है कुछ लोग तुमें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहां हो सकता है कुछ और तो अकसर होता है पर इसका जवाब सुन लिजे इंडिया से पर हम इस पल में जि करेंगा दरसल क्या है आज कर लोग बेवफा बहुत हो गया है अब गोपाल जी तब का इसारा कर गए थे अब लोटे मैं इंतिजार में बूड़ा हो गया हूं लग नहीं रहें लेकिन आप बुड़े हैं सर अभी राजबू जी आपके संदीप दिक्षित जी ने एक बात कही पत्रकार ने पूछा गठमंदन के बारे में तो उन्होंने का जेगा वो जंगल की तरह से जिसमें आती भी होते हैं शेर भी होते हैं और गीदड़ भी होते है और केजरी वाल कि आप पाइटी को दमगीदड़ भी नहीं मानते हैं यह कहा उन्हें पैसे बात यह ताली की थी पर तुम कब बजाओगे मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूं मेरी कही बात फलेगी मैंने इसी सो में कह दिया था कांगरेस और आप पार्टी में सबसे पहले जूतों में दाले बटेगी कहां बटेगी जूतो पातर चुना है यह वावन आई भेक हुद को सेर मानकर मूछत तांते हूं तह dewए जंगल में शेर भी हूं कोछ खुद को शेर मानकर मुझे तानते हो, चलो, आप पार्टी को तो गीधड़ भी नहीं मानने, पर बाकी सब को गीधड़ ही मानते हो, तो भाई, एकठी होने का पाल तो रहे हो, घमंड, अब इसमें एक सब्दा आएगा, फलाने भू समझ लेना, मैं का कह रहा हूं, एकठी हो पाल तो रहे हो, घमंड, क्या सेर का सिकार कर लेगा, ये फलानों का जुंड, ये फलानों का जुंड, दोनों, आप बच्चे ज्यादा समझेंगे, दोनों गठबंदन की अहालत बताता हूं, कैसी है, भाजपा लुक-लुक, कांग्रेज धुक-दुक, भाजपा लुक-लुक, कांग्रेज धुक-दुक, भाजपा पपजी और कांग्रेज फेस्बुक, बताता हूं कैसे, खेल नकली, लेकन रेजल्ट असली है, खेल नकली, लेकन रेजल्ट असली है, पपजी पर तो साधी बिवा होने लग गए, लेकन फेस्बुक पर तो पता नहीं चलना है कि यह बबलू है कि बबली है अच्छा है रही बाद गठबंदन की तो वो मजधार में है सरे अगर मैं सुरू आत में ओपिनर को ज्यादा टाइम बिलता है मैं एक मिनट लेता हूं मैं ने सब्सक्राइब लिया है एक नाव में तीन बैठे ते एक स्याना बैठ ता एक बंदर था एक उंट था श्याडे ने सुभाब के अनुसार बंदल को उंगली की बंदर सुभाब के अनुरू उंट पे जा बैठा उंट सुभाब से करवट ले गया और नाप डूब गई तो इस बात का त्यां रखना गटबंदन की नहाप मजधार में है दूर तक जमीं नहीं है और कांगरेस में भी श्याणों की कमी नहीं है युँँट के आ लास्ट में कहता हूँ میں फलित जोतिस का जोतिस हूं ताली وजाना भी घुपाल गवा जी रंग से मैं फलित जोतिस युँँट आ जोतिस हूं जोबीश में यद गटबंदन गोता खाएगा तो देख लेना उसे कोई कांग्रेसी श्याना ही डुबाएगा आपने कांग्रेस में स्यानों की कमीनिये जरा स्यानिये की उनकी डेफिनेशन तो बता दो अभी उंगली करी थी सुनी नहीं थे क्या पौजदार जी ने बहुत शांदार बाते हैं पहली चीज तो उन्होंने गड़बंधन की बात कर दी बना कैसे तो लोग कहते हैं कि फिराक ने कहा था और फिराक का नम रगपती सहाय था कोई मौमिन खान नहीं थे पहले बता तो ठीक है कि सरजमीने हिंद पर अक्वामे आलम के फिराक काफिले बसते गए हिंदुस्ता बनता गया तो बच्चो ये गड़बंधन नवारा ऐसे हैं पौजदार जी कभी हैं तो कभी के रूप में जबाब दे रहे हैं दूसरा आपने का फलित जोट्सी हो तो आपके अंदर तो वही मोदी वाला हैंकार आ गया कि मुझस से महताद होके गुफ्तगू करना मेरा सिलसिला अल्लामिया तक है अल्लामिया मोरी जी हो गया वात आप समझो फॉसदार जी हमारे गड़बंधन की तो चिंता छोड़ दो हमारा गड़बंधन तो अभी तक एक है लेकिन आप यह जो इनका गड़बंधन है जिनकी तरह बा है वह भाग गया तो नाओं में इनकी छेद हो रहा है कि 24 के चुनाओं में आपको यही बात कहनी पड़ेगी लेकिन आप हमारी तरफ से कहो गड़बंधन जो गड़बंधन है वह पूरी तरह से अगर पिछला इतिहास अगर आप देखेंगे तो ठक बंदन के अलावा इतना क्यों इसकी चारों बोले है तो इस दिल है कि मानता नहीं मैं कभी हो तो संतुल बनाने ज़रूरी है सुनिये गुपाजी ज्यादा कॉन्फिटेंस पे रहना भी नीची है और मेरे युवासाथियों बहुत अच्छा गाना है इंजॉय करना और आपको पहली बार लग अब सुना राय बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी लिके लेलो लिके लेलो राए बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी अब ना जादा अहम में बहना मतमोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा रे अगे आगे जो लाएं आगी पूरा अगा माँ OUT अब ना जादा अहम में बहना मत मोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा रे जटका लगा रे मोदी जी की सरकार में जटका लगा टगड़ा लगा जटका लगा हाइ जटका लगा रे रोज नहीं मिस्टेक है जी वादा प्रोमिस फेक है जी है खड़े काठके घोड़े की तरह मुश्किल में बाजार देखो महगाई की मार देखो पड़ रही पीठ पे कोड़े की तरह गट बंधन को है मौका अब मार रही है चौका जितनी गलती करोगे उसका लाब इनको मिलेगा अरो देखो आप गट बंधन को है मौका अब मार रही है चौका फिर मत कहना जनता ने क्यों दिया दगारे अरे जटका लगारे मोदी जी की सरकार में जटका लगारे सापदान रही है जटका जटका लग सकता आपको देखो मुधी जी और हमारी सरकार जो भी पूरी तरह से सरकार्ञ जनता के संवाथ के साथ काम करती है अगर पिछले मेने के काम को देखें जब 9 साल पूरे वोगे थै जिस तरह से एक-क यारकरता एक-एक Badhi कारी एक-एक मंतरी एक-एक MP कॉंस्ट्वेंसी में जा लोगों उसके साथ मिल के काम कर रहे हैं उनसे सवाद कर रहे हैं और यहीं बात स्ट्रेटेजी के रूप में हम 2024 के लिए आगे लेके जाएंगे एक मेरे मित्र ने कविता लिखी ती मैं दो दोहा सुना देता हूं आम आ एक सहित्तिक माध्यम से जबाब दे रहा हूं कि जब कष्टी सावितो सालिम थी साहिल की तमन्ना किसको थी अब ऐसी जी शिकष्टा कस्ति में साहिल की तमन्ना कौन अब यह किस्त आ गई है भूंगाई की नावहर हैं 請 정확्ति महिलाएं नगन होकर के क्या रह Meyer मढीपूर में आपके सामने कह नहीं सकतेक्थ इन बच्चों के सामने पूरा देश ठर्मसार है और मोधी जी को ideal है और किसी को ौन जो ठीक निमेक, खरू शुरू इतर के यहां वहां सारे जहां में यह आवाज है अरे यहां वहां सारे जहां में यह आवाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद अरे सारे देशवासियों को मोदी जी पे नाज है सारे देशवासियों को मोदी जी पे नाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद के कहती है दुनिया ये सारी हो रही चर्चा तुम्हारी एक मोदी हाँ हाँ मोदी सब पे है भारी अरे आपके ही सर पे तो चौबिस का ताज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद कितने फूसे अगरवाल साब के यहां वहां दूसरा सुनो के राम का मंदिर बना के धारा सत्तर को हटा के घर में दुश्मन हाँ जी दुश्मन को यूं हरा के आपने बचाई ये भारत की लाज है आपने बचाई ये भारत की लाज है मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद यहां वहां सारे जहां में ये आवाज है यहां वहां सारे बहुत नजदीक से भी देखने पर बड़ी से बड़ी चीज भी छोटी दिखाई देती है गठबंदन की एक पार्टी है आमादमी पार्टी भाजपा के कई नेताओं को मैंने सुना उनको कह रहें जी सुपारी जैसी पार्टी है इस सुपारी ने 2015 से चैलेंज ले रखा है तूट तो रही नहीं जबडे में दर्द अलग दे रखा है दिल्ली हो या पंजाब इसी सुपारी के चक्कर में भाजपा अपना वजूद खो रही है देखिएगा कहीं ये सुपारी चुइंगं तो नहीं आठ साल से चबाए जा रहे हैं खतमी नहीं हो रही है और एक पंक्ती देता हूँ आप सब तरक के बच्चे हैं उसको पकड़ना आप कोई खतमी नहीं हो रही है छोटी चीजों को हलके में नहीं लेना चाहिए वरना परिणाम बाद में नजर आता है आदमी पहाड पर तो बैठ सकता है पर छोटी सी सुई पर नहीं बैठ पाता है छोटी सी स्वीपर नहीं बैठ पाता है आपको ज्यादा वोट मिले अभी ये दिली वाले मुद्दे पे आपको ज्यादा वोट मिले वो तो मिल नहीं थे क्योंके संख्या के आधार पे आप बड़े हैं पर ये भी तो सच है कि इत्ती सी पार्टी के पक्ष में भी 103 वोट पड़े हैं और एक तथ्य बताता हूं बहुत आनंदा हैगा आपको सुनके भाजपा ने तो मजाक उड़ा दिया जबकि 24 में सीधी लडाई भी नहीं है और NDA में जिन जिन को शामिल किया है उनमें से कई प सुपारी की एक चोथाई भी नहीं है और अंतिमपंती दे रहा हूं पार्टी छोटी है तो क्या हुआ पॉलिटिक्स में किसी को इग्नोर नहीं किया जाता है चीटी हाती की सून में घुस जाए तो हाती भी परेशान हो जाता है बहुत धन्यवाद बहुत आबाद देखें हमारी लडाई ना आप से हैं ना कॉंग्रेस से ना किसी अपोसिशन के और किसी पार्टी इनकी आपस की लडाई है इनमें पहले तैख होने दिजिए कि कौन सुपारी है कौन आती है कौन चीटी है तब फिर हमारे सामने लडाई होगे यहां पर तो गोपाल जी हम कि अब डेरे मंजिल पर ही डाले जाएंगे कामल नाज जी को देखा आपने वो शरन में पहुंच गए उनके तो मैं कॉंग्रेस से मुखातिफ होता हूं कि बागेश्वर सरकार का दामन थामे तो अंग निकले हैं नतमस तक दिख रहे हैं डाले भगवासा रंग निकले हैं कमल नाज जी कमल खिलाने वाले के संग निकले हैं थोड़ा कंफ्यूजन है तो मैं आदर्नी से पूछना चाहता हूं कि कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंदर सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मन्थन करेंगे क्या कमल जी की कॉंग्रेस कमल जी की कॉंग्रेस मैं पूछ रहा हूं कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंदर सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मन्थन करेंगे क्या या चुनाव जीतने की रणीती है हुजूर जूट मूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या जूट मूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या सिर्फ हिंदूओं को भर्माने का ही सोचे हैं या सच यहां मन से समर्पन करेंगे क्या नेता जी बताइए कि वोट पाने के ल भारत एक संविधान के से संपन्रास्ट है हमारे देश का धर्म संविधान है सबसे बड़ी बात ये कि हमारे देश का धर्म संविधान है और भगवा रंग भगवा रंग किसी की बपोती नहीं है किसी की भी बपोती नहीं है भगवा रंग सांती का प्रेम का महबत का संतत्तु का सुफिज्म का प्रतीक है इसलिए रंगों की राजनीती मंच पर नहीं होनी चाहिए कमल नाज जी भी आध्यात्मिक है आप भी आध्यात्मिक हो और हम आध्यात्मिक है आध्यात्मिक राष्ट की तरफ चलिए सम्मेधानिक राष्ट की तरफ चलिए बागी सब बात हैं हिंदू और मुसलमान की मत की दिये लेकिन बजरनग बली को गला गालिया देंगे एक जगह जनेव धारण कर लेंगे दूसरी जगह यह जो कंफ्यूजन है यह कंफ्यूजन देश के लिए आज के समय में जनता इसको एकसेप्ट नहीं करती है चलिए आप स्पश्ट रूप से अपनी बात को अपने विचारों को रखिए अगर आप क्या आपके विबिन पहलूँ पे क्या विचार है उसमें डिलडॉल करते हैं तो वहीं बठे से लिए शो का नाम है लपेटे में नेता जी लपेटे में आये और गजल के मार्फत कहता हूं तो आपकी तबज्यों चाहिए दाद तो में लेगी नहीं दाद इधर सुरेंसर आप से चाहिए सुनिया च्छला सियासत से जो है वोटर छका न डाले सवाल ये है हाँ हा इलेक्षन में ये हुकूमत गिरा न डाले सवाल ये है और एक शेर पूरे देश का बहुत दिन हो गए करीब दो महिने से इस समस्या से जूज रहे हैं तो आज रिपीट कर रहा हूं इसको ये जो टमाटर उतर के नीचे न आ रहा है कई दिनों से यही टमाटर तुम्हारी चटनी बनाना डाले सवाल ये है और एक सवाल और ये जान ले रहा है कुछ चीजें और ले रहे हैं ये मिर्च तीखी अभी एक बड़ा फोटो आया था उसमें दिवाल में बेर चलगी थी किसी ने बड़ा अच्छा लिखा कि मिर्च में ये खासियत होती कहीं भी लग जा यहां भी लगेगी ये मिर्च तीखी ये जर्द जीरा आठसर रुपए किलो ऐसर हम लोग तो लहीं नहीं पा रहे हैं ये मिर्च तीखी ये जर्द जीरा ये सर्द लहसुन ये कुद्ध अधरक यही मसाला चुनाव को संसना न डाले सवाल ये है थाजिस को रोका वो शेर बबबर पलट के संसद में आ गया है वो शेर बबबर तुम्हारी कुरसी हिला न डाले सवाल ये वो शेर बबबर एक द्रस मैंने ये देखा था कि कांगरेस के अधरक्ष जब तक कड़े रहे जब तके वो बैठने गई रावल जी पहां और एक कुरसी भी ढूंडी गई और अविस्वाज पर आप मत बोला आपके भी आलत यही हैं मैं बोलूँगा और अविस्वाज प्रस्ताप पर भी कुछ में कहूंगा अब सुनिए तेरा जवाब है पहले जब से सुप्रीम कोट का फैसला आया है कांग रेसी जस्न मना रही हैं मिठाईयों के दोर चल रही हैं चमचे पॉपकॉर्ण की तरह उचल रही हैं बाई कोट ने राहूल को जेल जाने से रोका है प्रदान मंत्री नहीं बनाया है साधारन मेंबर बड़ा या अधक्छ बड़े रही राहूल जब तक बैठ नहीं गए तब तक खड़गे जी खड़े रही तो यह कांगरेशी बोला आप भाजपा के बेद नहीं खोलते यह कांगरेशी बोला यह कांगरेशी बोला भाजपा के बेद नहीं खोलते मोदी जी के आगे नड़ा जी भी तो नहीं बोलते मैंने कहा कांगरेशी तुमारे ब्रह्म के बादल बहुत गने हैं मेज्ट बोलते में आगस्त ऑगस्त दो हजारतेईस को एंपी बनेology सुरेन जी समझ गए बातों भाई ये नहीं आप बताईए हमी से उम्मीद आप भी कर रहे थे ये कभी कितना पशीना बहा हैं ये कभी कितना पशीना बहा हैं खड़े जी कांगरेस के अध्यक्ष हैं ये बात भी अब उनको हम बताने जाएं सुरेन जी मैं हूँ अभी मैं कुछ मिनट हूँ और उनको जवाब मैं देता हूँ ये दरसल निकी अंदर का डर बोल रहा है हुई सुनवाई देखो बैख हुआ भाई नए जोश में अब की दफा कहीं न कर दे सफा कहीं न कर दे सफा डरी हुई है भाजपा फड़ा सबूर और ये कर क्या रहे है अपने विकास कार नहीं किना रहे हैं राहुल को कोसने के चकर में दिन रात राहुल का नाम जपा कहीं न कर दे सफा कहीं न कर दे सफा डरी हुई है भाजपा कि गर जेगा रोज तुम पर संसद में तुम फसोगे जितना उचल रहे हो उतना ही तुम धसोगे ओ सावा कि सदमे में सब तुम्हारा घर अब तो दिख रहा है चेहरे पे हार वाला डर अब तो दिख रहा है ओ शावा ओ शावा ओ शावा ओ शावा फिर से देखिए जनता है तंग बुरे आपके है ढंग सब जूटी लगे बतियां बुझने लगी है सता वाली ये तुम्हारी अब सारी मुम्बतियां कहीं न कर दे सफा कहीं न कर दे सफा कुरसी पे जाके भी कुछ न कर पाओगे जो डर आए पडोसी तो डर जाओगे आपकी आद तेना बदल पाएंगी जो मिलेगा वही आप चर जाओगे जो मिलेगा वही आप चर जाओगे जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हें कितने गढ़ बंदन बना लो जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हें न एजंडा जिताए न नारा तुम्हें अपनी कमियों को ना ढूंड पाए कभी इसलिए जंता ने है नकारा तुम्हें देखो आपको बताओं हम लोग डरने वाले लोग नहीं है डराने वाले लोग है आज तक अगर डराया है एक पाकिस्तान के दो पाकिस्तान बनाए गोवा को अपने में शामिल किया सिक्कम को अपने में शामिल किया और जिस चीन की आप बात कर रहे थे जिस चीन की आप बात कर रहे थे कि वहाँ पर लाला लाखे दिखाएंगे हमने उनको जूला नहीं जूलाया मैं कुछ बाते बताता हूँ बीजेपी को और किन किन चीजों के उम्मीद नहीं है जो हो रहा है वो सुनो आप सर बीजेपी ने सोचा सदस्यता खत्म हुई रहुल जी की बीजेपी ने सोचा सदस्यता खत्म हुई अब कॉंग्रेस की इज़त धुल जाएगी पर भाजपा को उम्मीद नहीं थी कि रहुल जी की वापसी होगी और मोहबबत की दुकान फिर से खुल जाएगी फिर से खुल जाएगी उम्मीद तो ये भी नहीं थी कि महंगाई जैसी चवनी बात मुद्दों की लिस्ट में जुड सकती है और इड्डिया गठबंदन की मजबूती देखकर बीजेपी की नींद उढ़ सकती है क्या पता नाराज साथी भी एक एक कर बिछुड़ने लग जाएं अभी तो सिर्फ नींद उढ़ रही है हो सकता है इलेक्शन तक तोते उढ़ने लग जाएं वह उलेक्शन तोते उढ़ने लग जाएं भाझपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी एक पंक्ती कहता हूँ बात अच्छी लगा तो समर्थन जरूर करना इसका भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रन्नीती जाने क्या रही होगी पर अवकाद दिखाना बेटे को सेट दामाद को भेंट जैसी भाषा की उम्मीद भी नहीं रही होगी उम्मीद भी नहीं रही होगी भाजपा सोच रही होगी कि हवाबाजी से ही काम चल जाएगा पर जन्ता की उम्मीद पे खरे नहीं उतरे तो चुनाओं में परिणाम भी उम्मीद के मुताबिक नहीं आएगा बहुत बहुत धन्यवाद बहुत आबाद वीडियो वाइरल हुआ था उसमें प्रेस कॉंफरेंस चल लगी है और नितीज जी बार बार राहूल जी को कह रहा है कि थोड़ा बोल दीजिए ना कि अगुआ बनने का शौक छूटा है नितीज जी का घूट अपमान का वो घोट के ही रह गए सोचते हैं गलती हुई जो कहा बोलने को प्रेस कॉंफरेंस में जो राहूल जी से कह गए राहूल जी तो कुछ भी न बोले रिक्वेस्ट पे भी सभी अर्मान जो थे दिल के वो बह गए आप बोल दीजिए ना थोड़ा बोल दीजिए ना प्लीज बोल दीजिए ना कहते हैं रहते हैं गवरों नहीं प्रताप न आगाज नया होगा कांसे होगा गवरों नहीं प्रताप न आगाज नया होगा फिर किस तरह से आपका अंजाम नया होगा प्रताब ना आगाज नया होगा फिर किस तरह से आपका हंजाम नया होगा 24 के चुनाओं में विपक्षियों के पास सब काम पुराने रहेंगे नाम नया होगा अच्छा इन लोगों के काम भारती जन्ता पालिटिक कैसे है शोर तो बहुत मसता है ये हो गया वो हो गया लाइन से गिनाएंगे लेकिन एक्चुली होता क्या है वो मैं आपको बता रहा हूं सुरेंजी आपका साथ चाहिए बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस और इस पंक्ति पर आप सब की तालिया जोरदार उठें बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस दिखते नहीं है दिखता कुछ भी नहीं है कि जैसे भूंगट में कोई दुलहन हसीन हो ऐसे काम है बस आवाज करती हो खूब लेकिन जो काम करती नहीं हो बिलकुल बहुत खटारा पुरानी कोई मशीन हो ऐसे काम है बस ना बेल बूटे महबबतों के ना पेड़ पौधे मुरवतों के के जैसे बंजर उजाड कोई जमीन हो ऐसे काम है बस पढ़े लिखोंसा कोई सली का कोई नतीजा नजर ना आए के बाद दस्वी के पास मेट्रिक जहीन हो ऐसे काम है आपको दो कि बाती पसंद नहीं आरे ति इधर ही आजाओ अब चुना प्रचार शुरूई हो चुगा दो तीन चार स्टेटों में चुए शिवराज चवांजी आया थे बुंदेल खंड और उन्होंने यह का था के बुंदेल खंड का विकास कांगरेस ने रोका था अब सुनिए भाजपा जूट पर पैर गारती है बरतमान में कामजीरों है इसलिए गड़े मुद्दे उखारती है वो ही पुराणी वो वो कैसे था वा मामा जी वा वा मामा जी वा जनता की खवर की इतनी पतली गली राहुल की सदसिता की खवर 20 मिनिट में मिल गई और बुंदेल खंड का विकास कांगरेस ने रोका था ये खवर 20 साल बाद मिली भाजपा फिर वही गाना पाकिस्तान ये वो फिर वही गाना नेरू का जमाना कांगरेस का बहाना बात बात में पाकिस्तान हिंदू मुसल्मान यार पुरानी ही कैसिट बज रही है पुरानी ही कैसिट बाजपा पुरानी ही और एक बात कहता हूं समझ में आजा तो हो करके पुरानी ही कैसिट बजा रही है भाई उसमें कुछ नए जुमलेई बना लो वो मेक इन इंडिया किस काम आ रही है इस बार वही तीन पात ढाक एक मौबरा है ना आप समझते होंगे ढाक के तीन पात इस बार वही तीन पात ढाक करोगे तुम नए जुमले तक तो गड़ नहीं पा रही हो है दिकास का करोगे अब आप आप अच्छे परका भाई उसमें और अन्तमे में यह कोऊँगा चारो और त्रह त्रह दंगों की भजीते नहीं बचा सके और तारी बजाना तुम और किसको कहां बचाओगे तुम अपने लाय हुए चीते नहीं बचा सके बहुत बढ़िया पाजी बहुत बढ़िया देश डू बडू बकांग रेस के वादों में यही सच है और वो सचाने वाला है सुनिये असली चेहरा यही है सुनिये समर्थे म्युवा पीडी का है सच के लिए देश डूबा डूबा कांग रेस के वादों में खूब लूटा लूटा इनकी फरेभी बातों ने दम जिसके पसीने में चपन इन्ची सीने में देश में तरक्की की फसलें जिसने बोधी करें जिसने माथ publi आफिए जिसने मोधी कशुक्ति नहीं करें आप बलकुल बढ़ीया करें आप स्मोधी की छे सघागें जिसांक शची विदेशों में जाकर बड़ी प्लानिंग करें गलटटा कें संसद में चलाएं अखियां कभी कभी स्लीपिंग करे वो किस फ्लाइंग करे ऐसे ही इशारों से दूर है किनारों से हरकतों को देख कर सारी जनता रोदी मोदी, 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 हाँ इंडिया पे नाम रख देने से ना कुछ हो ना सुनो है बस रोना सुनो ब्रश्टाचारी मिले हैं आपस में ना कुछ पाना सुनो है बस खोना सुनो अरे खामखा है चकर में कोई न जिसके ठकर में फिर से एंगा में के लिए तयार खामखा है चक्कर में कोई न जिसके ठक्कर में जिसने धंग से अप पोजीशन की इजद्धो दी मोदी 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 हाँ बस्ती की पैरोडी सुनिये साथ और आपके चेरो पे मुस्कुराट की गारंटी है सुनियेगा के बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो कभी लाल किले से भाशन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो बोले और क्या होगा के इंडिया गेट पे अगले बरस हम जनगन मन गाएंगे चीफ गेश्ट सिरी बाइडन होंगे पुतिन भी संग आएंगे नयवाला संसद भवन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो बोले कैसे जीतेंगे के केजू ममता लालू टीपू सब हैं अपने साथ उद्धव के संग निति से चलेंगे सब से आगे हाथ और पंजे के संग जन जन होगा राहूल थोड़ी धरो और एक बात और कहीं मैंने फील कैसी आती है फील मैंने फील बताईए पीछे पीछे कैबिनेट और आगे आप चलोगे रोज रोज फीते काटोगे मन की बात करोगे हाथों में भारत रतन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो अंति मोरसलो साब एक राय विशेश दिये मैंने उनको के जीत के तुम सब से पहले शिरिधाम अयोध्या जाना काशी जाकर भोले बाबा का दर्षण कर आना और शिरिशाम प्रेभू का किर्तन होगा राहुल थोड़ी धीर धर बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहुल जी थोड़ी धीर धर इन्हों ने तो राहुल जी पर भविश्वानी कर दी एक भविश्वानी राहुल जी पर और है वो आप सुनो आपको आनन्द आएगा सजा हुई बाहर गए रोक लगी अंदर आए फिर बाहर हो गए तो उनका दिल क्या कहेगा चौबिस तक प्रॉब्लम सॉल्व होगी कि ये इनकमिंग आउट गोइंग लगा रहेगा ये लगा रहेगा आप बड़ा दम भर रहे थे कि वोटिंग में एकता दिखाएंगे यहां साथियों ने पहले ही मौके पर गोली दे दी बाद में क्या-क्या गुल खिलाएंगे अच्छे एक बात आपको बताता हूँ बड़ी मैज़दार बात था जी नेताओं के फॉलोवर्स होते हैं लेकिन राहुल जी के फैंस हैं उनके फैंस हैं मैं बता रहूँ आपको ये नई थे तो मज़ा नहीं आ रहा था उनके आते ही फैंस का चहरा खिल गया भाई ने एक भाशन क्या दिया लोगों को कितना मसाला मिल गया कितना कितना मसाला मिल गया राहुल जी का तो ठीक है पर दूसरे नेताओं को खामियाजा भरना पड़ रहा है सोचा था ये आएंगे तो हम अटेक करेंगे यहां तो पहले ही दिन से डिफेंड करना पड़ रहा है और इनका पुराना बयान याद करना पड़ रहा है उन्होंने कहा था भाशन से भूकम पाएगा अभी तो पूरा गठबंधन हिलेगा जप्पी देना आँख मारना फ्लाइंग किस तो देख लिया भगवान जाने या मुहबबत की दुकान में क्या क्या देखने को मिलेगा ऐसा है मित्र बिल्कुल सही कई मोहबबत की दुकान में मोहबबती देखने को मिलेगी जहां पर एक बड़ा सा पुराना सा गाना था कि आचल के तुझे मैं लेके चलू इस ऐसे गगन के तले जहां गम भी नहूं आसू भी नहूं बस प्यार ही प्यार पले यह राहुल जी का गाना है, यह महबत की दुकान है और आगे आने वाले समय में सब लोगों को ऐसे गगन के तले ले जाएंगे जहां मनशन्म पूर नहीं होगा यह जो है ना गाना, जो प्यार किया तो ठीक किया इजहार किया तो ठीक किया वो इजहार वो संसद में बार-बार कर रहे हैं अगर आप लोग प्यारी कर लेते हैं गुपाल जी तो सच बात यह है फिर तो महबत की दुकान खोलने की जरूरती नहीं पड़ती है आप छोड़िए बाइसाब यह तो आपने 60 साल किया होता तो इत इतने ये दिन देखने को मिलते ही नहीं आपको? सिर्फ बाते हैं भईसाब, सिर्फ बातों के बताशे फ्हेकती है भाजपा, राजनीतिक रोटियां बस सेàngती है भाजपा, सिर्फ बातों के बताशे फेकती है भाजपा राजनीतिक रोटियां बस सेखती है भाजपा ध्यान बगुला भगत बन गिध द्रिष्टी से सदा किसी तरह गद्धी मिले ये देखती है भाजपा किस तरह गद्धी मिले ये देखती है भाजपा ये बार बार साहब कह रहे थे किसीं फ्लाइंग फ्लाइंग किसीं पता नहीं कहा क्या अंड बन मैं एक छंद देता हूं सुनिएगा ये इंडिया की भी चर्चा कर रहे थे जीतने के लिए सामदाम दंड भेद होगा फिर लोकतंत्र का खयाल कब लाओगे राहुल जी के पीछे हाथ धोके ही पड़े रहे तो देश को समस्याओं का हल कब दिलाओगे कहा कहा कौन कौन फुलाइंग करेगा और कहा कहा कौन कौन फुलाइंग करेगा और किस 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 पे सवाल यू उठाओगे कहा कहा कौन कौन फुलाइंग करेगा और किस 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 पे सवाल यू उठाओगे चाहे जितना लगा लो जोर कुछ होगा नहीं 24 में इंडिया को रोख नहीं पाओगे क्या हैं इन्हें नाम बदलने से कुछ नहीं होगा हम तो भारत के इंडिया के साथ बिल्कुल सही बात है और यह जो इंडिया बनी है इसमें कैसे कैसे लोग हैं मैं कुछ शेर सुना करता हूं जित्ती तालियां बचीयों सब बजा ले ना क्योंकि इसके वाश्यो खत्त मन में कुछ के डलहौजी कुछ अंदर से मैकाले हैं गट बंधन के नए दौर में काफी गड़बड जाले हैं अब जो बात हमारे गोपाल भाई साब कह रहे तो मैं उसी बात को नए अंदाज में कहता हूं नाम इंडिया रखकर कोई आर्या वर्त नहीं होता जरा इशारे देखो लक्षण अभी इटिली वाले इंडिया रखकर कोई आर्या वर्त नहीं होता जरा बाई साब आप इतना बुरा में क्यों बना रहे हों जरा इशारे देखो अब भी लक्षण इटिली वाले हैं उन्जा करता जिन्पत के पास है अच्छा मार सके हैं अपने दलके पहलवान को लंगडी खुद मिसरा सुनो तुकला के मुझ से अपने दलके पहलवान को लंगडी खुद गटबंधन वाले मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद गटबंधन के सारे योद्धा सच में बड़े निराले हैं दोशेर और सिंदीजे फिर आपके जवाब मेरे गाउं के बूढ़े कहते हैं गटबंधन अच्छा है नए लड़के तो मोधी मोधी कर रहे हैं मेरे गाउं के बूढ़े कहते हैं गटबंधन अच्छा है बस चीटी भर सचाई है हाथी भर गोटा लें बस चीटी भर सचाई है बहुत शुक्रिया और शेर आफिर और इसको दूर कर लीजेगा कि ताल मेल की कमी नजर आती है सर जी आपस में ताल मेल की कमी नजर आती है सर जी आपस में ऐसे तो 24 चुनाओं में राज तिलक के लाले बहुत शुक्रिया दो नाइने सुन लीजे फहमिदार याज ने लिखी थी मैंने नहीं कुछ लोग तुम्हें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने रहजन चोरों को कहते हैं यो बात आगी मोदीजी वाली इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहां हो सकता है कुछ लोग तुम्हें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहां हो सकता है कुछ और तो अकसर होता है पर इसका जवाब सुन लिजे इंडिया से पर हम इस पल में जिन्दा है ये पल हम में जिन्दा है ये वक्त नहीं फिर आएगा तुम अपनी करनी कर गुजरो जो होगा देखा जाए क्या बाता है तो इतना कह रहा हूं नाम बदलने से खुछ हुआ है आजी सदार जी आप सौगत कर रहे हैं सर मैं करूंगा दरसल क्या है आज कर लोग बेवफा बहुत हो गया है अब गोपाल जी तब का इसारा कर गए थे अब लोटे मैं इंतजार में बूड़ा हो गया हूं लग नहीं रहे लेकिन आप बूड़े हैं सर अभी राजबुजी आपके संदीप दीक्षित जी ने एक बात कही पत्रकार ने पूछा गठमंदन के बारे में तो उन्होंने का जेगा वो जंगल की तरह से है जिसमें आती भी होते है हैं शेर भी होते हैं और गीदड़ भी होते हैं और केजरी वाल कि आप पाइटी को दम गीदड़ भी नहीं मानते हैं यह यह कहा उन्हें बैसे बात यह ताली की थी पर तुम कब बजाओगे मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूं मेरी कही बात फलेगी मैंने इसी सो में कह दिया था कांगरेस और आप पार्टी में सबसे पहले जूतों में दाले बटेगी पर यह बठेगी जूतों होता है यह बशर्म आप रांकर चुण टांते हूं नीजगल में सबस्राक मछल मी है कुछ ग्युक्त को शेर मांकर तांते हो चलो आप पार्टी को दो घीधड़ भी नहीं मानने पर बाकी सब को घीधड ंहाए बाइजान वहत अछे, तो भाई, एकठी होने का पाल तो रहे ऋ गमंड मैं इसमें आपक अगा सब्ड़ुन берों we एकठी होने का पाल तो रहे हो गमंड क्या सेर का सिकार कर लेगा ये फलानों का जुंड तो आप बच्चे जाज हमें ऑने की हलता हूं कैसी यह बाजपा लुकलुक मरँ कांगरेज दुक Cont Alabama depressability भाजपा पभजी और कांगरेज Facebook रचसे है और बटाता हूं कैसे खेल नकली लेकन रेजल्ट असली है, खेल नकली लेकन रेजल्ट असली है, पबजी पर तो साधी बिवा होने लग गए। लेकन फेस उबुख पर तो पता ही नहीं चल ला है कंचे यह बबलू है, कि बबली है। अच्छा है वाह रही बात गठ बंदन की तो वो मजधार में है सर अगर मैं सुरुआत में ओपनर को ज्यादा टाइम बिलता है मैं एक मिनट लेता हूं मजधार मैंने सब्द लिया है एक नाव में तीन बेटे थे एक श्याना बेटा था एक बंदर था एक उंट था श्याने सुबाब के अनुसार बंदल को उंगली की बंदर सुबाब के अनुरूप उंट पे जा बैठा उंट सुबाब से करवट ले गया और नाब डूब गई तो इस बात का ध्यान रखना गटबंदन की नहप मजदार में है दूर दूर तक जमी नहीं है और कांगरेश में भी श्यानों की कमी नहीं है आए वाँ वाँ पा से कि अध्याश्ट में कहता हूं मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूं तालीव जाना को पाल जी रंग से मैं फलित जोतिसי का जोतिसी हूं 24 में यद गठ बंदन गोता खाएगा तो देख लेना उसे कोई कांग्रेसी स्याना ही डुबाएगा आपने कहा कांग्रेस में स्यानों की कमीनिये जरा स्यानिये की उनकी डेफिनेशन तो बता दो अब ये उंगली करी थी सुनी नहीं थे क्या है अब सुनिए पौजदार जी ने बहुत शांदार बाते हैं पहली चीज तो उन्होंने गडबंदन की बात कर दी बना कैसे तो लोग कहते हैं कि फिराक ने कहा था और फिराक का नाम रगुपती सहाय था कोई मौमिन खान नहीं थे पहले बता तो ठीक है कि सर जमीने हिंद पर अक्वाम आलम के फिराक काफिले बस्ते गए हिंदुस्ता बनता गया तो बच्चो ये गडबंदन हमारा ऐसे बना पौदी वाला हैंकार आ गया कि मुझसे मोहताथ होके गुफ्तगू करना मेरा सिलसिला अल्लामिया तक है अल्लामिया कहीं मोरी जी हो गए क्या बात आप समझो फौसदार जी हमारे गडबंधन की तो चिंता छोड़ दो हमारा गडबंधन तो अभी तक एक है लेकिन आप य अभी चार दिन पहले एक पार्टी भग गई 38 थी 37 रह गई मनिपूर वाली एक पार्टी कुकी नेशनल अलाइंस जो है वह भाग गया तो नाव में इनकी छेद हो रहा है कि 24 के चुनाओं में आपको यही बात कहनी पड़ेगी लेकिन आप हमारी तरफ से को गई गट बंदन जो गट बंदन है वो पूरी तरह से अगर पिछला इतिहास अगर आप देखेंगे तो ठक बंदन के अलावा कुछ नहीं है गोपाल जी आज मुझे आपको सचेत करने के लिए बिठाए गया नहीं मैं कांग्रेस की तरफ हूं आज और मैं सही मुद्व पर इतना क्यों इसके चारों बुल नहीं इसके ज़रूरी है दिल है कि मानता नहीं मैं कभी हो तो यह संतुरल बनाने ज़रूरी है और मेरे युवा साथियों बहुत अच्छा गाना है इंजॉय करना और आपको पहली बार लगेगा कि राजनीती में भी इंजॉय होता है आप सुना राय बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी लिके ले लो लिके ले लिके राए बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी अब ना जादा अहम में बहना मतमोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा रे आगे आगे जो लाइन आगी पूरा अंगा मा अबना सादा अहम में बहना मतमोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा रे जटका लगा रे मोदी जी की सरकार में जटका लगा रोज नहीं मिस्टेक है जी वादा प्रोमिस फेक है जी है खड़े काठके घोड़े की तरह मुश्किल में बाजार देखो महगाई की मार देखो पड़ रही पीठ पे कोड़े की तरह गट बंधन को है मौका अब मार रही है चौका जितनी गलती करोगे उसका लाब इनको मिलेगा देखो अब मार रही है चौका फिर मत कहना जनता ने क्यों दिया रह जटका लगारे मोधि जी की सरकार में इषन N साबदान रहें आपको देखो मोधि जी और हमारी सरकार जो भी है पूरी तरह से सरकार जनता के समवाद के साथ काम करती है अगर पिछले देड़ मैंने के काम को देखें जब नौ साल पूरे हुए थे जिस तरह से एक-एक कारेकरता एक-एक पदादिकारी एक-एक मंत्री एक-एक में लोगों उसके साथ मिल के काम कर रहे हैं उनसे समवाद कर रहे हैं और यहीं बात स्टेटेजी के रूप में हम 2024 के लिए आगे लेके जाएंगे एक मेरे मित्र ने कविता लिखी थी मैं दो दोहा सुना देता हूं आम आदमी की अगर नहीं सुनोगे बात तो जनता ही समझा देगी क्या है अपनी ओकार अब गोपाल जी को मैं सिरफ एक साहितिक माध्यम से जबाब दे रहा हूं कि जब क कश्ति साबितो सालिम थी साहिल की तमना किसको थी वाँ वाँ बाँ जब कश्ती यानि मोदी जिए जब 14 वाले मोदी तो यहां वहां सारे जहां में ये आवाज है अरे यहां वहां सारे जहां में यह आवाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिंदाबाद मोदी जी तुम जिन्दाबाद अरे सारे देशवासियों को मोदी जी पे नाज है सारे देशवासियों को मोदी जी पे नाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद के कहती है दुनिया ये सारी हो रही चर्चा तुम्हारी एक मोदी हाँ हाँ मोदी सब पे है भारी अरे आपके ही सर पे आपके ही सर पे तो 24 का ताज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दावाद कितने फूसें अगरवाल साब के यहां वहां दूसरा सुनो के राम का मंदिर बना के धारा सत्तर को हटा के घर में दुश्मन हाँ जी दुश्मन को यूं हरा के आपने बचाई ये भारत की लाज है मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद यहां वहां सारे जहां में यह आवाज है यहां वहां सारे बहुत नजदीक से भी देखने पर बड़ी से बड़ी चीज भी छोटी दिखाई देती है इनो गठबंदन की एक पार्टी है आमाजमी पार्टी बाजपा के कई नेताओं को मैंने सुना उनको कह रहें जी सुपारी जैसी पार्टी है इतीसी पार्टी है इस सुपारी ने 2015 से चैलेंज ले रखा है तूट तो रही नहीं जबडे में दर्द अलग दे रखा है दर्द अलग दे रखा है दिल्ली हो या पंजाब इसी सुपारी के चक्कर में भाजपा अपना वजूद खो रही है देखिएगा कहीं ये सुपारी चुइंगं तो नह नहीं आठ साल से चबाए जा रहे हैं खतमी नहीं हो रही है और और एक पंग्ति देता हूं आप सब तरक के बच्चे हैं इसको पकड़ना आपको ही खतमी नहीं हो रही है छोटी चीजों को हलके में नहीं लेना चाहिए वरना परिणाम बाद में नजर आता है आदमी पर तो बैठ सकता है पर छोटी सी सुई पर नहीं बैठ पाता है आपको ज्यादा वोट मिले अभी ये दिल्ली वाले मुद्दे पर आपको ज्यादा वोट मिले वो तो मिल नहीं थे क्योंकि संख्या के आधार पे आप बड़े हैं पर ये भी तो सच है कि इत्ती सी पार्ट के पक्ष में भी 103 वोट पड़े हैं और एक तथ्य बताता हूं बहुत आनंद आएगा आपको सुनके भाजपा ने तो मजाग उड़ा दिया जबकि 24 में सीधी लडाई भी नहीं है और NDA में जिन-जिन को शामिल किया है उनमें से कई पार्टियां तो सुपारी की एक चोथाई भी नहीं है और अंतिमपंति दे रहा हूं पार्टी छोटी है तो क्या हुआ पॉलिटिक्स में किसी को इग्नोर नहीं किया जाता है चीटी हाती की सून में घुस जाए तो हाती भी परेशान हो जाता है बहुत धन्यवाद देखें हमारी लड़ाई ना आप से है ना कॉंग्रेस से ना किसी अपोजिशन के और किसी पार्टी से इनकी आपस की लड़ाई है इन में पहले तै होने दीजे कि कौन सुपारी है कौन आती है कौन चीटी है तब फिर हमारे सामने लड़ाई होगे यहाँ पर तो गोपाल जी हम तो लड़ेंगे भी भिड़ेंगे भी और जीतेंगे भी वो पुरानी सी बात थी ना कि करते भी चलो बढ़ते भी चलो बाजू भी बहुत है सर भी बहुत और चलते ही चलो कि अब डेरे मंजिल पर ही डाले जाएंगे क्या बात बढ़िया बहुत बढ़िया कमल नाज जी को देखा आपने वो शरन में पहुच गए उनके तो मैं कॉंग्रेस से मुखातिफ होता हूं कि बागेश्वर सरकार का दामन थामे तो अंग निकले हैं नतमस तक दिख रहे हैं डाले भगवा सा रंग निकले हैं राजद क तो ये डर है कि तूटन जाए गठ बंधन कमल नाज जी कमल खिलाने वाले के संग निकले हैं थोड़ा कंफ्यूजन है तो मैं आदर्णी से पूछना चाहता हूं कि कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंद्र सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मन्थन करेंगे क्या नहीं करेंगे करेंगे कमल जी की कॉंग्रेस कमल जी की कॉंग्रेस मैं पूछ रहा हूं कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंद्र सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मन्थन करेंगे क्या या चुनाव जीतने की रणीती है हुजूर जूट मूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या जूट मूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या सिर्फ हिंदूओं को भर्माने का ही सोचे हैं या सच यहां मन से समर्पन करेंगे क्या नेता जी बताईए कि वोट पाने के लिए ही आप हिंदू राष्ट का समर्थन करेंगे क्या भारत एक संब्धान के से संपन्न रास्ट है हमारे देश का धर्म संब्धान है सबसे बड़ी बात ये कि हमारे देश का धर्म संब्धान है और भगवा रंग भगवा रंग किसी की बपोती नहीं है किसी की भी बपोती नहीं है भगवा रंग भगवा रंग सांती का प्रेम का महबत का संतत्तु का सुफिज्म का प्रतीक है इसलिए रंगों की राजनीती मंच पर नहीं होनी चाहिए कमल नाज जी भी आध्यात्मिक है आप भी आध्यात है आध्यात्मिक राष्ट की तरफ चलिए समयधानिक राष्ट की तरफ चलिए बागी सब बात हैं हिंदू और मुसल्मान की मत कीजिए लेकिन बजरन बली को गला गालिया देंगे एक जगह जन्युधारण कर लेंगे दूसरी जगह यह जो कंफ्यूजन है ना यह पसे अपनी बात को अपने विचारों को रखिए अगर आप क्या आपके विबिन पहलूँओं पे क्या विचार है उसमें डिलडाॉल करते हैं तो वहीं कंफ्यूज कर देते जल्दा चलिए तो अब मैं कंफ्यूजन वाली बात नहीं करता हूं कोई धार्मिक बात नहीं करत कहता हूं तो आपकी तबज्यों चाहिए दाद तो मिलेगी निए दाद इधर सुरेंसर आप से चाहिए सुनिया चला सियासत से जो है वोटर च्छका न डाले सवाल ये है कमिंग इलेक्शन में ये हुकूमत गिरा न डाले सवाल ये है सवाल ये है और एक शेर पूरे देश का बहुत दिन हो गए करीब दो महिने से इस समस्या से जूज रहे हैं तो आज रिपीट कर रहा हूं इसको ये जो टमाटर उतर के नीचे न आ रहा है कई दिनों से यही टमाटर तुम्हारी चटनी बनाना डाले सवाल ये यही टमाटर तुम्हारी चटनी बनाना डाले सवाल ये है और एक सवाल और बिया सिर्फ टमाटर ही नहीं जान ले रहा है कुछ चीजें और ले रहे हैं ये मिर्च तीखी अभी एक बड़ा बढ़िया फोटो आया था उसमें एक दिवाल पे मिर्च लगी थी किसी ने बड़ा अच्छा लेखा कि मिर्च में ये खासियत होती कहीं भी लग जाती है ये मिर्च तीखी ये जर्द जीरा ये सर्द लहसुन ये कृद्ध अधरक यही मसाला चुनाव को संसना न डाले सवाल ये है जिसको रोका वो शेर बबर पलट के संसद में आ गया है वो शेर बबर तुम्हारी कुरसी कांगरेस के अधक्ष जव तक कड़े रहे, जव तक के वो बैठ नहीं गई, रावल जी, और एक कुर्सी भी ढूंडी गई, और अविस्वास पर आप मत बोला, आपके भी आलत यही है, मैं बोलूँगा, और अविस्वास प्रस्ताप पे भी कुछ में कहूंगा, अब सुनिए, तेरा जबसे सुप्रीम कोट का फैसला आया है, कांगरेसी जस्न मना रही है, मिठाईयों के दोर चल रही है, चमचे पॉपकॉर्ण की तरह उछल रही है, यह किसकी तीन लाव देगा, चमचे पॉपकॉर्ण की तरह उछल लें, सुरे राजपू जी, कितना धमाल मचाया है, कोट ने राहूल को जेल जाने से रोका है, प्रदान मंत्री नहीं बनाया है, साधारन मेंबर बड़ा, यह अधक्छ बड़े रही, राहूल जब तक बैठ नहीं गए, तब तक खड़गे जी खड़े रही, तो यह कांगरेसी एक बढ़िया बात लाता हूं, तारीख और उस अ mirror जेकर जेख ना एक ब्यांग है, तो कांगरेसी बोला आप भाजपा के बेद नहीं खोलते, यह कांगरेसी बोला बाता हूं, थमौ जी तो नहीं बोलते, मोधी जी के आगे नड़ा जी भी तो नहीं बोलते. तुम्हारे ब्रह्म के बादल बहुत गने हैं बाई मोदी जी तो दो हजार चौदे से पीए में राउल जी तो चार अगस्त दो हजार तेईस को MP बने है को दो से कुटने कर रहे हैं भाई आप बताईे आप भी कर रहे थे यह कभी कितना परीना वाहं है जो बाया है खड़गे जी कांगरेस के अध्यक्ष हैं ये बात भी अब उनको हम बताने जाएं सुरेंद जी मैं हूँ अभी मैं कुछ मिनट हूँ और उनको जवाब मैं देता हूँ यह दरसल निकी अंदर का डर बोल रहा है हुई सुनुवाई देखो बैख हुआ भाई नए जोश में अब की तफा नक नकर दे सफा और प्हूर परेंगे हुई है बाजबा भा लाँ इस राहरे हैं अपने विकासकार नहीं गिना रहे हैं राहुल को कोसने के चकर में दिन रात राहुल का नाम जपा कहीं न कर दे सफा कहीं न कर दे सफा डरी हुई है भाज़ा कि गर जे गरोज तुम पर संसद में तुम फसोगे जितना उचल रहे हो उतना ही तुम धसोगे ओ सावा कि सद्मे में सब तुम्हारा घर अब तो दिख रहा है चेहरे पे हार वाला डर अब तो दिख रहा है ओ शावा ओ शावा ओ शावा फिर से देखिए जनता है तंग बुरे आपके है ढग सब जूटी लगे बतियां कहीं न कर दे सफा धरी हुई है वाजपा किसे बले हो के कुरसी पे जाके भी कुछ ना कर पाओगे जो डराए पडोसी तो डर जाओगे आपकी आद तेना बदल पाएंगी जो मिलेगा वही आप चर जाओगे जो मिलेगा वही आप चर जाओगे जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हें ना एजन्डा जिताए ना नारा तुम्हें अपनी कमियों को ना ढूंड पाए कभी इसलिए जन्ता ने है नकारा तुम्हें देखो आपको बताओं हम लोग डरने वाले लोग नहीं हैं डराने वाले लोग हैं अज तक अगर डराया है एक पाकिस्तान के दो पाकिस्तान बनाए गोवा को अपने में शामिल किया सिक्कम को अपने में शामिल किया और जिस चीन की आप बात कर रहे थे कि वहां पे लाला लाके दिखाएंगे हमने उनको जूला नहीं जूलाया मैं कुछ बाते बताता हूँ बीजेपी को और किन किन चीजों की उम्मीद नहीं है जो हो रहा है वो सुनो आप सर्व बीजेपी ने सोचा सदस्यता खत्म हुई अब कॉंग्रेस की इज़त धुल जाएगी पर भाजपा को उम्मीद नहीं थी कि राहुल जी की वापसी होगी और मोहबत की दुकान फिर से खुल जाएगी फिर से खुल जाएगी उम्मीद तो ये भी नहीं थी कि महंगाई जैसी चवनी बात मुद्दों की लिस्ट में जुड़ सकती है और इडिया गठबंधन की मजबूती देखकर बीजेपी की नीद उड़ सकती है बीजेपी की नीद उड़ सकती है क्या पता नाराज साथी भी एक एक कर बिछुड़ने लग जाएं अभी तो सिर्फ नीद उड़ रही है हो सकता है इलेक्षन तक तोते उड़ने लग जाएं भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी एक पंक्ती कहता हूँ बात अच्छी लगा तो समर्थन जरूर करना इसका भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी पर अवकाद दिखाना, बेटे को सेट, दामाद को भेंट जैसी भाषा की उम्मीद भी नहीं रही होगी उम्मीद भी नहीं रही होगी, भाजपा सोच रही होगी कि हवाबाजी से ही काम चल जाएगा पर जनता की उम्मीद पे खरे नहीं उतरे, तो चुनाओं में परिणाम भी उम्मीद के मुताबिक नहीं आएगा बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत आबाद वीडियो वाइरल हुआ था, उसमें प्रेस कॉन्फरेंस चल लगी है और नितीज जी बार-बार राहूल जी को कह रहा है कि थोड़ा बोल दीजिये ना कि अगुआ बनने का शौक छूटा है नितीज जी का घूट अपमान का वो घोट के ही रह गए सोचते हैं गलती हुई जो कहा बोलने को प्रेस कॉन्फरेंस में जो राहूल जी से कह गए गहें राहूल जी तो कुछ भी न बोले रिक्वेस्ट पर भी सभी अरमान जो थे दिल के वो बह गए आप बोल दीजिये ना प्रताप्ना आगाज नया होगा फिर किस तरह से आपका अंजाम नया और नहीं प्रताब ना आगाज नया होगा फिर किस तरह से आपका हंजाम नया होगा 24 के चुनाओं में विपक्षियों के पास सब काम पुराने रहेंगे नाम नया होगा अचा इन लोगों के काम भारती जनता पालिटी कैसे है शोर तो बहुत मसता है यह हो गया वह हो गया लाइन से गिनाएंगे लेकिन एक्चुली होता क्या है वो मैं आपको बता रहा हूं सुरेंजी आपका साथ चाहिए बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस और इस पंक मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम हैं बस के जैसे घूंगट में कोई दुलहन हसीन हो ऐसे काम हैं बस आवाज करती हो खूब लेकिन जो काम करती नहीं हो बिलकुल अवाज करती हो खूब लेकिन जो काम करती नहीं हो बिलकुल बहुत खटारा पुरानी कोई मशीन हो ऐसे काम है बस ना बेल बूटे महबतों के जैसे बंजर उजाड कोई जमीन हो ऐसे काम है बस पढ़े लिखोंसा कोई सलीका कोई नतीजा नजर ना आए के बाद दस्वी के पास मैट्रिक जहीन हो ऐसे काम है आपको दो कि बाती पसंद नहीं आरे ती जरी आजाओ अब चुना प्रजार सुरूई हो चुगा दो तीन चार स्टेटों में चुहाए सिवराज चवांजी आया थे बुंदेल खंड और उन्होंने यह का था के बुंदेल खंड का विकास कांगरेस ने रोका था हाँ अब अब सुनिये लुपाल जी भाजपा जूट पर पैरगारती है अच्छा जी भाजपा जूट पर पैरगारती है बर्तमान में काम जीरो है इसलिए गड़े मुद्दे उखारती है वो ही पुराणी वो कैसे वाह मामा जी वाह वाह मामा जी वाह जनता की ख़वर की इतनी पतली गली राहुल की सदसिता की ख़वर बीस मिनिट में मिल गई और बुंदेल खंड का बिकास कांग्रेस ने रोका था ये ख़वर बीस साल बाद मिली भाजपा फिर वही गाना पाकिस्तान ये वो फिर वही गाना नेहरू का जमाना कांग्रेस का बहाना बात बात में पाकिस्तान हिंदू मुसलमान यार पुरानी ही कैसिट बज रही है पुरानी ही कैसिट बाजपा पुरानी ही और एक बात कहता हूं समझ में आजया तो हो करके पुरानी ही कैसिट बजा रही है भाई उसमें कुछ नए जुमलेई बना लो वो मेक इन इंडिया किस काम आ रही है इस बार वही तीन पात ढाक एक मौवरा है ना आप समझते होंगे ढाक के तीन पात इस बार वही तीन पात ढाक करोगे तुम नए जुमले तक तो गड़ नहीं पा रही हो विकास क्या खाक करोगे और अन्त में मैं यही कहूंगा चारों और तरह तरह दंगों की भजीते नहीं बचा सके और ताड़ी बजाना तुम और किसको कहां बचाओगे तुम अपने लाए हुए चीते नहीं बचा सके और यहीं सच है और वो सचाने वाला है सुनिए असली चेहरा यहीं सुनिए समर्दम युवापीडी का इस सच के लिए देश डूबा डूबा कांगरेस के बादों में खूब लूटा लूटा इनकी फरेभी बातों ने दम जिसके पसीने में चपन इन्ची सीने में देश में तरक्की की फसलें जिसने बोधी मुदी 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 मुद अभी sleeping करे, वो किस flying करे ऐसे ही इशारों से, दूर है किनारों से हरकतों को देख कर सारी जनता रोदी मोदी, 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 हाँ इंडिया पे नाम रख देने से ना कुछ होना सुनो, है बस रोना सुनो ब्रश्टाचारी मिले हैं आपस में ना कुछ पाना सुनो, है बस खोना सुनो अरे खामखा है चकर में, कोई ना जिसके ठकर में फिर से अंगा में के लिए तो यार खामखा है चकर में, कोई ना जिसके ठकर में जिसने धंग से अपोजीशन की इजद्धो दी मोदी, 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 हाँ बस्ती की पैरोडी सुनिया साथ और आपके चेरे पे मुस्कुराट की गारंटी है, सुनिएगा के बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहुल थोड़ी धीर धरो कभी लाल किले से भाशन होगा राहुल थोड़ी धीर धरो बोले और क्या होगा के इंडिया गेट पे अगले बरस हम जनगन मन गाएंगे चबी जन्वरी को के अगले इंडिया गेट पे अगले बरस हम जनगन मन गाएंगे चीफ गेस्ट सिरी बाइडन होंगे गेश्ट सिरी बाइडन होंगे पुतिन भी संग आएंगे नए वाला संसद भवन होगा राहुल थोड़ी धीरी धरों कैसे जीतेंगे केजू ममता लालू टीपू सब हैं अपने साथ उद्धव के संग नितिस चलेंगे सबसे आगे हाथ और पंजे के संग जन जन होगा राहुल थोड़ी धरों और एक बात और कई ओ एक ऑने एक लोस्ते से सब्सक्राइब कैसे आती एक लिए फील मैंने फील बताईए पीछे लाती यह कै Calling हो यह पीछे केबीनेट और आगे आप चलोंगे लोज रोज फीते काटोंगे मन की बात करोंगे हाथों में भारत रतन एक राय विशेश दिये मैंने उनको के जीत के तुम सबसे पहले शीरी धाम अयोध्या जाना यह काम कर ले ना यह promise है के जीत के तुम सबसे पहले शीरी धाम अयोध्या जाना काशी जाकर भोले बाबा का दर्शन कर आना और शिरी शाम प्रेभू का किर्टन होगा राहुल थोड़ी धीर धर बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहुल जी थोड़ी धीर धर इन्हों ने तो राहुल जी पर भविश्वानी कर दी एक भविश्वानी राहुल जी पर ओर है वह आप सुनो आपको आनन्द आएगा सजा हुई बाहर गए रोक लगी अंदर आए फिर बाहर हो गए तो उनका दिल क्या कहेगा 24 तक प्राब्लम सॉल्व होगी कि ये इनकमिंग आउट गोइंग लगा रहेगा यह लगा रहेगा आप बड़ा दम भर रहे थे कि वोटिंग में एक ता दिखाएंगे यहां सातियों ने पहले ही मौके पर गोली दे दी बाद में क्या क्या गुल खिलाएंगे बात में क्या-क्या कुन खिलाएंगे, अच्छे एक बात आपको बताता हूँ, बड़ी मैज़दार बात है, नेताओं के फॉलोवर्स होते हैं, लेकिन राहुल जी के फैंस हैं, उनके फैंस हैं, मैं बता रहूँ आपको, ये नई थे तो मजा नहीं आ रहा था, उनके आते ही फैंस का चहरा खिल गया, भाई ने एक बाशन क्या दिया, लोगों को कितना मसाला मिल गया, कितना कितना मसाला मिल गया, राहुल जी का तो ठीक है, पर दूसरे नेताओं को खामियाजा भरना पड़ रहा है, सोचा था ये आएंगे तो हम अटेक करेंगे, या तो पहले ही द इन से डिफेंड करना पड़ रहा है, डिफेंड करना पड़ रहा है, और इनका पुराना बयान याद करना, डिफेंड करना पड़ रहा है, उन्होंने कहा था भाशन से भूकम पाएगा, उनके भाशन से, उन्होंने कहा था, उनके भाशन से भूकम पाएगा, अभी तो या मुहब्बत की दुकान में क्या-क्या देखने को मिलेगा इसा है मित्र बिल्कुल सही कई मुहब्बत की दुकान में मुहब्बती देखने को मिलेगी जहां पर एक बड़ा सा पुराना सा गाना था कि आचल के तुझे मैं लेके चलू इस ऐसे गगन के तले जहां गम भी नहूं आसू भी नहूं बस प्यार ही प्यार पले ये राहुल जी का गाना है ये महबत की दुकान है और आगे आने वाले समय में सब लोगों को ऐसे गगन के तले ले जाएंगे जहां मनेपूर नहीं होगा गाना जो प्यार किया तो ठीक किया इजार किया तो ठीक किया वो इजार वो तो संसद में बार-बार कर रहे अगर आप लोग प्यारी कर लेते गुपाल जी तो सच बात यह है फिर तो महबत की दुकान खोल JEFF तो इतने ये दिन देखने को मिलते ही नहीं आपको सिर्फ बातों के बताशे फैंकती है भाजपा सिर्फ बातों के बताशे फैंकती है भाजपा राजनीतिक रोटियां बस सेंकती है भाजपा सिर्फ बातों के बताशे फेकती है भाजपा, राजनीतिक रोटियां बस सेकती है भाजपा, ध्यान बगुला भगत बन, गिद्ध द्रिष्टी से सदा, किसी तरह गद्धी मिले ये देखती है भाजपा, किस तरह गद्धी मिले ये देखती है भाजपा, ये बार बार साहब क मैं एक छंद देता हूं सुनिएगा ये इंडिया की भी चर्चा कर रहे थे जीतने के लिए सामदाम दंड भेद होगा फिर लोकतंत्र का खयाल कब लाओगे प्रस्टन है जीतने के लिए सामदाम दंड भेद होगा फिर लोकतंत्र का खयाल कब लाओगे राहुल जी के पीछे हाथ धो के ही पड़े रहे तो देश को समस्याओं का हल कब दिलाओगे कहा कहा कौन-कौन फॉलाइं करेगा और किस-किस-किस-किस-पे- करेगा और तालिया जोड़दार देना कहा कहा कौन कौन फ्लाइंग करेगा और किस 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 पे सवाल यू उठाओगे चाहे जितना लगा लो जोर कुछ होगा नहीं 24 में इंडिया को रोक नहीं पाओगे इंडिया को रोक नहीं पाओगे इसमें रोकना है ना आज रोकना है इन्हें नाम बदलने से कुछ नहीं होगा हम तो भारत के इंडिया के साथ बिल्कुल सही बात है और यह जो इंडिया बनी है इसमें कैसे कैसे लोग हैं मैं कुछ शेर सुना करके सुना करता हूँ जित्ती न नाम-इंडिया रखकर कोई आरेया वर्त नहीं होता जरा इशारे देखो लक्षण अब भी इटिलीवाले इंडिया रखकर कोई आर्यावर्त नहीं होता जरा बाई साब आप इतना बुरा में क्यों बना रहे हों जरा इशारे देखो अब भी लक्षण इटली वाले हैं मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगड़ी खुद मिसरा सुनो तुकला के मूँ से मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगड़ी खुद गटबंधन के सारे योधा सचमे बड़े निराले हैं दोशेर और सिंदीजे फिर आपके जवाब मेरे गाउं के बुढ़े कहते हैं गटबंधन अच्छा है बस चीटी भर सचाई है हाथी भर गोटा लें बस ठीटी भर सचाई है पर घूप शेरे भर बहुत शुक्रियां और शेरे आफिर अफिर और इसको दूर कर लिजेगा कि ताल मेल की कमी नजर आती है सर जी आपस में ऐसे तो 24 चुनाओं में राज तिलक के लाले राज तिलक के लाले दो नाइने सुन लीजे फहमिदार याज ने लिखी थी मैंने नहीं कुछ लोग तुमें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने रहजन चोरों को कहते है यो बात आगी मोदीजी वाली इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहां हो सकता है कुछ लोग तुमें समझाएंगे कुछ तुम को जिन्दा है यह वक्त नहीं फिर आएगा तुम अपनी करने कर गुजरो जो होगा देखा जाए तो इतना कह रहा हूं नाम बदलने से खुछ हुआ जी आप स्वागत कर रहे हैं सर मैं करूंगा दरसल क्या है आज कर लोग बेवफा बहुत हो गया है अब गोपाल जी तब का इसारा कर गए थे अब लोटे मैं इंतजार में बूड़ा हो गया हूं लग नहीं रहे लेकिन आप बूड़े हैं सर अभी राजबू जी आपके संदीप दीक्षित जी ने एक बा कारे में तो उन्होंने कहा जे कि वो जंगल की तरह से है जिसमें साती भी होते हैं शेर भी होते हैं और गीदड़ भी होते हैं और केजरी वाल कि आप पाईटी को दम गीदड़ भी नहीं मानते हैं यह यह कहा उनने बैसे बात यह ताली की थी पर तुम कब बजाओगे मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूँ मेरी कही बात फलेगी मैंने इसी सो में कह दिया था कांगरेस और आप पार्टी में सबसे पहले जूतों में दाले बटेगी कहा बटेगी जोतों में पात्रक्स नष्छे जanting और मतंग है वहाँ थे तो भाई एकटी होने का पाल तो रहे हो घमंड अब इसमें एक सब्दा आएगा फलाने भू समझ लेना मैं कहा कह रहा हूं एकटे होने का पाल तो रहे हो घमंड क्या सेर का सिकार कर लेगा ये फलानों का जुंड पलानों का जुण defence का लुथा फलानों का औरग। भाषे लुक लुक लूख कांग्रेस धुक अब कांग्रेस धुक लुक advocate और पवजपाप लुक बताता हूँ कैसे खेल नकली लेकन रजल्ट असली है. खेल नकली, लेकिन रेजल्ट असली है, पबजी पर तो साधी बिवा होने लग गए, लेकिन फेश उबुक पर तो पता ही नहीं चलना है, कि ये बबलू है, कि बबली है, रही बाद गठ बंदन की, तो वो मजधार में है, सर, अगर मैं सुरुआत में ओपिनर को ज्यादा टाइम बिलता है, मैं एक मिनट लेता हूं, मैंजधार मैंने सब्द लिया है, एक नाव में तीन बैठे थे, एक स्याना बैठा था, एक बंदर था, एक उंट था, श्याने ने सुभाब के अनुसार बंदल को उंगली की, गठ बंदन की नहप मजदार में है, दूर दूर तक जमी नहीं है, और कांगरेज में भी श्यानों की कमी नहीं है, वाँ, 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 तो देख लेना उसे कोई कांग्रेसी स्याना ही डुबाएगा आपने कहा कांग्रेस में स्यानों की कमीनिये जरा स्यानिये की उनकी डेफिनेशन तो बता दो अभी उंगली करी थी सुनी नहीं थे क्या है अब सुनिये पौजदार जी ने बहुत शांदार बाते हैं पहली चीज तो उन्होंने गडबंधन की बात कर दी बना कैसे तो लोग कहते हैं कि फिराक ने कहा था और फिराक का नाम रगुपती सहाय था कोई मौमिन खान नहीं थे पहले बता तो ठीक है कि सरजमीने हिंद पर अक्वामे आलम के फिराक काफिले बस्ते गए हिंदुस्ता बनता गया तो बच्चों ये गडबंधन हमारा ऐसे बहुत कभी हैं तो कभी के रूप में जबाब दे रहे हैं दूसरा आपने का फलित जोट्सी हो तो आपके अंदर तो वही मोदी वाला हैंकार आ गया कि मुझसे मोहताद होके गुफ्तगू करना मेरा सिलसिला अल्ला मिया तक है अल्ला मिया कभी मोदी जी हो गए क्या बात आप समझो फॉसदार जी हमारे गडबंधन की तो चिंता छोड़ दो हमारा गडबंधन तो अभी तक एक है लेकिन आप यह जो इनका गडबंधन है जिनकी तरह बाप बैठे हो इनके गडबंधन ने अभी चार दिन पहले एक पार्टी भाग गई 38 थी 37 रह गई मनिपूर वाली एक पार्टी कुकी नेशनल अलाइंस जो है वह भाग गया तो नाव में इनकी छेद हो रहा है 24 के चुनाओं में आपको यही बात कहनी पड़ेगी लेकिन आप हमारी तरफ से खाओ गडबंधन जो गडबंधन है वो पूरी तरह से अगर पिछला इतिहास अगर आप देखेंगे तो ठक बंदन के अलावा कुछ नहीं है गोपाल जी आज मुझे आपको सचेत करने के लिए बिठाए गया है नहीं मैं कांग्रेस की तरफ हूँ आज और मैं सही मुद्व पर इतना क्यों इसके चारों बोलते हैं इस दिल है कि मानता नहीं मैं कभी हो तो संतुल बनाने ज़रूरी है सुनिए गोपाल जी जादा कॉंफिटेंस पर रहना भी नहीं चाहिए और मेरे युवा साथियों बहुत अच्छा गाना है इंजॉय करना और आपको पहली बार लगेगा कि राजनीती में भी इंजॉय होता है अब सुना राय बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी लिके ले लो लिके ले लिके ले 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 अगे जो लाइन आगी पूरा अंगा मा अब ना साधा अहम में बहना मतमोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगारे हाई जटका ओए जटका ओए जटका जटका अरे जटका लगा रे मोदी जी की सरकार में जटका लगा रे मोदी जी की सरकार में जटका लगा तगड़ा लगा जटका लगा हाई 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 जटका लगा रोज नहीं मिस्टेक है जी बादा प्रोमिस फेक है जी है खड़े मुश्किल में बाजार देखो महंगाई की मार देखो पड़ रही पीठ पे कोड़े की तरह गट बंधनको है मौका अब मार रही है चोका कें जितनी गलती करोगे उसका लाव इनको मिले मैं आर्इट आप गट बंधनको है मोका अब मार रही है चौका फिर मत कहना जनता ने क्यों दिया दगारे अर जटका लगारे मोदी जी की सरकार में जटका लगारे साफदान रही है जटका जटका लग सकता आपको देखो मोदी जी और हमारी सरकार जो भी है पूरी तरह से सरकार जनता के समवाद के साथ काम करती है अगर पिछले देड़ मैंने के काम को देखें जब नौ साल पूरे हुए थे जिस तरह से एक-एक कारेकरता एक-एक पदाधिकारी एक-एक मंत्री एक-एक MP साथ मिल के काम कर रहे हैं उनसे समवाद कर रहे हैं और यहीं बात स्ट्रेटेजी के रूप में हम 2024 के लिए आगे लेके जाएंगे एक मेरे मित्र ने कविता लिखी थी मैं दोहा सुना देता हूं आम आदमी की अगर नहीं सुनोगे बात तो जनता ही समझा देगी क्या है अप गोपाल जी को मैं सिरफ एक साहित्तिक माध्यम से जबाब दे रहा हूं कि जब कष्टी साबितो सालिम थी साहिल की तमन्ना किसको थी अब ऐसी शिकष्टा कस्ती में साहिल की तमन्ना कौन अब यह कष्टी शिकष्टा हो गई है कि अधन के इमार है डूबती सरकार है महिलाएं नग्न हो करके आप क्या वो हुरा है मणिपूर में आपके सामने कहना है नहीं सकते इन बच्चों के सामने पूरा देश चर्मसार है और मोदी जी को लेक और किसी को बोलना हो तो ठीक है नहीं मैं खरूँ शुरूँ तो हिंसा का हिस्सा बन जागा चल शुरूँ यह कह रहा था मोदी जी का नाम नहीं है मोदी जी का नाम नहीं तो क्या पता सुनो कि यहां वहां सारे जहां में ये आवाज है अरे मोदी जी तुम जिन्दाबाद कि कहती है दुनिया ये सारी हो रही चर्चा तुम्हारी एक मोदी हां हां मोदी सब पे है भारी अरे आपके ही सर पे तो 24 का ताज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद कितने फूसें अगरवाल साब के यहां वहां दूसरा सुनों के राम का मंदिर बना के धारा सत्तर को हटा के घर में दुश्मन हां जी दुश्मन को यूं हरा के आपने बचाई ये भारत की लाज है मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद मोदी जी तुम जिन्दाबाद यहां वहां सारे जहां में ये आवाज है यहां वहां सारे आज कल क्या है भाजपा ने अपना कद इतना उंचा सोच लिया है कि बहुत नजदीक से भी देखने पर बड़ी से बड़ी चीज भी छोटी दिखाई देती है गठबंदन की एक पार्टी है आमादमी पार्टी बाजपा की कई नेताओं को मैंने सुना उनको कह रहे जी सुपारी जैसी पार्टी है तब कविता पढ़ता हूं आनंद लेना सुनना मज़ा आएगा इस सुपारी ने 2015 से चैलेंज ले रखा है तूट तो रही नहीं जबडे में दर्द अलग दे रखा है दर्द अलग दे रखा है दिल्ली हो या पंजाब इसी सुपारी के चक्कर में भाजपा अपना वजूद खो रही है देखिएगा कहीं ये सुपारी चुइंगन तो नहीं आठ साल से चबाए जा रहे हैं खतमी नहीं हो रही है और एक पंक्ती देता हूँ आप सब तर्क के बच्चे हैं उसको पकड़ना आप कोई खतमी नहीं हो रही है छोटी चीजों को हलके में नहीं लेना चाहिए वरना परिणाम बाद में नजर आता है आदमी पहाड पर तो बैट सकता है पर छोटी सी सूई पर नहीं बैठ पाता है आपको ज्यादा वोट मिले अभी ये दिल्ली वाले मुद्धे पे आपको ज्यादा वोट मिले वो तो मिल नहीं थे क्योंकि संख्या के आधार पे आप बड़े हैं पर ये भी तो सच है कि इत्तिसी पार्टी के पक्ष में भी 103 वोट पड़े हैं बाजपा ने तो मजाग उड़ा दिया जबकि 24 में सीधी लड़ाई भी नहीं है और NDA में जिन-जिन को शामिल किया है उनमें से कई पार्टियां तो सुपारी की एक चौथाई भी नहीं है पार्टी छोटी है तो क्या हुआ पॉलिटिक्स में किसी को इग्नोर नहीं किया जाता है चीटी हाती की सून में घुस जाए तो हाती भी परेशान हो जाता है देखे हमारी लड़ाई ना आप से है ना कॉंग्रेस से ना किसी अपोजिशन के और किसी पार्टी से इनकी आपस की लड़ाई है इन में पहले तै होने दीजे कि कौन सुपारी है कौन आती है कौन चीटी है तब फिर हमारे सामने लड़ाई होगे यहां पर तो गौपाल जी हम तो लड़ेंगे भी भिड़ेंगे भी और जीतेंगे भी वो एक पुरानी सी बात थी ना कि करते भी चलो बढ़ते भी चलो बाजु भी बहुत है सर भी बहुत और चलते ही चलो कि अप डेरे मंजिल पे ही डाले जाえंगे क्या बात बढ़िया बहुत बढ़िया कमल नाज जी को देखा आपने वो शरन में पहुच गए उनके तो मैं कॉंग्रेस से मुखातिफ होता हूं कि बागेश्वर सरकार का दामन थामे तो अंग निकले हैं नतमस तक दिख रहे हैं डाले भगवा सा रंग निकले हैं राजद क तो ये डर है कि तूटन जाए गठ बंधन कमल नाज जी कमल खिलाने वाले के संग निकले हैं थोड़ा कंफ्यूजन है तो मैं आदर्णी से पूछना चाहता हूं कि कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंद्र सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मन्थन करेंगे क्या नहीं करेंगे कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंद्र सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मंथन करेंगे क्या या चुनाव जीतने की रणीती है हुजूर जूट मूट गंगाजी से आचमन करेंगे गंगा जी से आचमन करेंगे क्या सिर्फ हिंदूों को भर्माने का ही सोचे हैं या सच यहां मन से समर्पन करेंगे क्या नेता जी बताईए कि वोट पाने के लिए ही आप हिंदू राष्ट का समर्थन करेंगे भारत एक संब्धान के से संपन्द रास्ट है हमारे देश का धर्म संब्धान है सबसे बड़ी बात ये कि हमारे देश का धर्म संब्धान है और भगवा रंग कि भगवा रंग किसी की बपोती नहीं किसी की भी बपोती नहीं भगवा रंग सांती का प्रेम का महबद का संतत्य का सूफिज् helping है इसलिए रंगों की राजनिती मंच पर नहीं हूनी चाहिए कमल अब्धापी अपर है आप भी अध्यात्मीक हो और हम भी अध्यात्मीक अध्यात्म रास्ट की तरफ चलिए खाल्वन QUE एक जगह जन्युद दारन कर लेंगे दूसरी जगा यह जो confusion है ना यह confusion देश के लिए आज के समय में जनता इसको accept नहीं करती है आप स्पश्च रूप से अपनी बात को अपने विचारों को रखिए अगर आप क्या आपके विबिन पहलूं पे क्या विचार है उसमें डिल डॉल करते हैं तो वो ही confuse कर देते जनता चलिए तो अब मैं confusion वाली बात नहीं करता हूँ कोई धर्मिक बात नहीं करता हूँ सीधे सीधे कुछ सवाल जो पूछना चाहिए उधर से भी पूछे जाते हैं और इधर भी हम लोग सिर्फ इसलिए बठें से लिए शो का नाम है लपेटे में नेता जी लपेटे में आई गाले सवाल ये है हाँ कमींg इलेक्सन में ये हुकूमत गिरा नादाले सवाल लिए है और एक महीने से इस समस्या से जूज रहे हैं तो आज रिपीट कर रहा हूं इसको यह जो टमाटर उतर के नीचे न आ रहा है कई दिनों से यही टमाटर तुम्हारी चटनी बना न डाले यही टमाटर तुम्हारी चटनी बना न डाले जान ले रहा है कुछ शीजें और ले रहे हैं यह मिर्च तीखी अभी एक बड़ा बढ़िया फोटो आया था उसमें दिवाल पे मिर्च लगी थी किसी ने बड़ा अच्छा लिखा कि मिर्च में यह खासियत होती कहीं भी लग यह जर्द जीरा आठसर रुपए किलो आसर हम लोग तो लहीं नहीं बारे यह मिर्च तीखी यह जर्द जीरा यह सर्द लहसुन यह कुद्ध अदरक यही मसाला चुनाव को संसना न डाले सवाल यह है फजिस को रोका वो शेर बबबर पलट के संसद में आ गया है वो शेर बबबर तुम्हारी कुरसी हिला न डाले सवाल यह वो शेर बबबर एक द्रस मैंने यह देखा था कि कांगरेस के अध्रक्ष जवता कड़े रहे जवता के वो बैठने गई राउल जी आपके भी आलत यही हैं मैं बोलूगा और अविस्वाज प्रस्ताप पर भी कुछ में कहूंगा अब सुनिए तेरा जवाब है पहले जब से सुप्रीम कोट का फैसला आया है कांगरेशी जस्न मना रही है मिठाईयों के दोर चल रही है चमचे पॉपकॉर्ण की तरह उचल रही है यह किसकी तीन लाव देगा चमचे पॉपकॉर्ण की तरह उचल लें सुरे राजपू जी कितना धमाल मचाया है बाई कोट ने राहूल को जेल जाने से रोका है प्रदान मंत्री नहीं बनाया है साधारन मेंबर बड़ा यह अधर्च बड़े रहे राहूल जब तक बैठ नहीं गए तब तक खड़गे जी खड़े रहे तो यह कांगरेशी एक बड़ी बात लाता हूँ तारीख और उस पर ज्यान गए तो कांगरेशी बोला आप भाजपा के बेद नहीं खोलते यह कांगरेशी बोला, भाजपा के भेद नहीं खोलते, मोधी जी के आगे नड़ा जी भी तो नहीं बोलते, मैंने कहा, कांगरेशी तुम्हारे ब्रह्म के बादल बहुत गने हैं। कांगरेशी यो, तुम्हारे ब्रह्म के बादल बहुत गने हैं। भाई, मोधी जी तो 2014 से पीए में, राउल जी तो 4 अगस्त 2023 को MP बने हैं। सुरेंजी समझ गए हैं बातों। भाई, यह नहीं आप बताइए, हमी से उम्मीद आप भी कर रहे थे, वो भी कर रहे थे। यह कभी कितना पसीना भाए हैं। खड़गे जी कांगरेश के अध्यक्ष हैं। यह बात भी अब उनको हम बताने जाएं। सुरेंजी मैं हूँ, अभी मैं कुछ मिनट हूँ, और उनको जवाब मैं देता हूँ। यह दरसल निकी अंदर का डर बूल रहा है। हुई सुनवाई देखो बैख हुआ भाई नए जोश में अब की दफा। कहीं न कर दे सफा। डरी हुई है भाजपा। फ़रा सबूल। और यह कर क्या रहे हैं। अपने विकास कार नहीं किना रहे हैं। राहुल को कोसने के चकर में दिन रात राहुल का नाम जपा। कहीं न कर दे सफा। डरी हुई है भाजपा। सुलीजे यह कांग्रेसी बोल ला है। कि गरजे गरोज तुम पर संसद में तुम फसोगे। जितना उचल रहे हो उतना ही तुम धसोगे। ओ सावा, ओ सावा। घर अब तो दिख रहा है चेहरे पे हार वाला। डर अब तो दिख रहा है ओ सावा, ओ सावा, ओ सावा। फिर चर देखिए। जनता है तंग बुरे आपके है धंग सब जूटी लगे बतियां। फिर चर ताली बजाना जब अच्छी लाएना ही। जनता है तंग बुरे आपके है धंग सब जूटी लगे बतियां। बुझने लगी है सत्था वाली है तुम्हारी अब सारी मौंबतियां। कही न कर दे सफा, कही न कर दे सफा, हाँ धरी हुई है वाधपा्दूना। आपने कोना थैंक्य। करसी पे जाके भी कुछ न कर पाऊ। किसे भल ले हो kate कुरसी पे जाके भी कुछ न कर पाऊ। जो डराए पड़ो सी तो डर जाओगे आपकी आद तेना बदल पाएंगी जो मिलेगा वही आप चर जाओगे जो मिलेगा वही आप चर जाओगे और सुनिए जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हें कितने गढ़ बंदन बना लो जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हें ना एजंडा जिताए ना नारा तुम्हें अपनी कमियों को ना ढूंड पाए कभी इसलिए जनताने है नकारा तुम्हें देखो आपको बताउं जी सरॉ हम लोग डरने वाले लोग नहीं हैं डराने वाले लोग हैं अज तक अगर डराया है एक पाकिस्तान के दो पाकिस्तान बनाए गोवा को अपने में शामिल किया सिक्कम को अपने में शामिल किया और जिस चीन की आप बात कर रहे थे जिस चीन की आप बात कर रहे थे कि वहाँ पर लाला लाखे दिखाएंगे हमने उनको जूला नहीं जूलाया मैं कुछ बाते बताता हूँ बीजेपी को और किन किन चीजों के उम्मीद नहीं है जो हो रहा है वो सुनो आप सर बीजेपी ने सोचा सदस्यता खत्म हुई अब कॉंग्रेस की इज़त धुल जाएगी पर भाजपा को उम्मीद नहीं थी कि राहुल जी की वापसी होगी और मुहबद की दुकान फिर से खुल जाएगी फिर से खुल जाएगी उम्मीद तो ये भी नहीं थी कि महंगाई जैसी चवन्नी बात मुद्दों की लिस्ट में जुड सकती है और इड्डिया गठबंधन की मजबूती देखकर बीजेपी की नींद उड सकती है बीजेपी की नींद उड सकती है क्या पता नाराज साथी भी एक एक कर बिछुडने लग जाएए अभी तो सिर्फ नींद उड रही है हो सकता है इलेक्षन तक तोते उडने लग जाएं भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी एक पंक्ती कहता हूँ बात अच्छी लगा तो समर्थन जरूर करना इसका भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी पर अवकाद दिखाना, बेटे को सेट, दामाद को भेंट जैसी भाषा की उम्मीद भी नहीं रही होगी उम्मीद भी नहीं रही होगी, भाजपा सोच रही होगी कि हवाबाजी से ही काम चल जाएगा पर जनता की उम्मीद पे खरे नहीं उतरे, तो चुनाओं में परिणाम भी उम्मीद के मुताबिक नहीं आएगा बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत आबाद वीडियो वाइरल हुआ था, उसमें प्रेस कॉंफरेंस चल लगी है और नितीज जी बार बार राहूल जी को कह रहा है कि थोड़ा बोल दीजिए ना कि अगुआ बनने का शौक छूटा है नितीज जी का घूट अपमान का वो घोट के ही रह गए सोचते हैं गलती हुई जो कहा बोलने को प्रेस कॉंफरेंस में जो राहूल जी से कह गए राहूल जी तो कुछ भी न बोले रिक्वेश्ट पे भी सबी अर्मान जो थे दिल के वो बह गए आप बोल दीजिए ना थोड़ा बोल दीजिए ना please गँरों नहीं प्रताप्ना आघाज नया होगा का से होगा Lean गऌरों नहीं प्रताप्ना आगाज नया होगा फिर किस तरह से आपका अंजाम नया होगा जोबीस के चुनाओं में विपक्षियों के पास सब काम पुराने रहेंगे नाम नया होगा अचा इन लोगों के काम भारती जनता पालिटिक कैसे है शोर तो बहुत मस्ता है यह हो गया वह हो गया लाइन से गिनाएंगे लेकिन एक्चुली होता क्या है वह मैं आपको बता रहा हूं सुरेंजी आपका साथ चाहिए बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस और इस प मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस के जैसे घूंगट में कोई दुलहन हसीन हो ऐसे काम है बस आवाज करती हो खूब लेकिन जो काम करती नहीं हो बिलकुल अवाज करती हो खुब लेकिन जो काम करती नहीं हो बिल्कुल बहुत घटारा पुरानी कोई मशीन हो ऐसे काम है बस पढ़े लिखोंसा कोई सली का कोई नतीजा नजर नजर ना आए पढ़े लिखोंसा कोई सली का कोई नतीजा नजर ना आए के बाद दस्वी के पास मेट्रिक जहीन हो ऐसे काम है अब इजी हमारे भी करें जबात है बहुत बढ़िया आपको तो इसकी बाती पसंद नहीं आ रही ति इधर ही आजाओ आजाओ अब तुना प्रचार सुरू ही हो चुगा है दो तीन चार स्टेटों में चुगा है जो है सिवराज चवान जी आया थे बुंदेल खंड और उन्हों नहीं यह का था के बुंदेल खंड का विकास कांगरेस ने रोका था अब अब सुनिये भाजपा जूट पर पैर गारती है बरतमान में कामजीरों है इसलिए गड़े मुद्दे उखारती है जूट पुराणी वह कैसे बाहर मामा जी वह जनता की खवर की इतनी पतली घली जनता की खवर की इतनी पतली घली राहुल की सदसिता की खबर 20 मिनिट में मिल गई और बुंदेल खंड का बिकास कांग्रेस ने रोका था ये खबर 20 साल बाद मिली भाजपा फिर वही गाना पाकिस्तान ये वो फिर वही गाना नेहरू का जमाना कांग्रेस का बहाना बात बात में पाकिस्तान हिंदू मुसलमान यार पुरानी ही कैसिट बज़ रही है पुरानी ही कैसिट बाजपा पुरानी ही और एक बात कहता हूं समझ में आज़ा तो हो करके पुरानी ही कैसिट बज़ा रही है भाई उसमें कुछ नए जुमलेई बना लो वो मेक इन इंडिया किस काम आ रही है रही है अब करें कि इस वार वही तीन पात ठाक एक मौबरा है ना आप समझते होंगे ढाक के तीन पात इस वार वही तीन पात ठाक करोगे तुम नए जुमले तक तो गड़ नहीं पा रही हो विकास क्या खाक करोगे और अन्त में मैं यही कहूंगा चारो और तरह तरह दंगों की भजीते नहीं बचा सके और तारी बजाना तुम और किसको कहां बचाओगे तुम अपने लाए हुए चीते नहीं बचा सके अच्छा बात है शुलिए बहुत बढ़िया पाजी बहुत बढ़िया देश डू बडू बकांग रेस के वादों में यही सच है और वो सचाने वाला है सुनिए असली चेहरा यही है सुनिए समर्दें युवा पीडी का है सच के लिए देश डूबा डूबा कांग रेस के वादों में खूब लूटा लूटा इनकी फरे भी बातों ने दम जिसके पसीने में चपन इन्ची सीने में देश में तरक्की की फसलें जिसने बोधी मोधी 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 हां कुछ नहीं कह रहा आप बिलकुल बढ़िया कह रहें आपस मोधी की चेहरा गोधी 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 अभी स्लीपिंग करे, वो किस फ्लाइंग करे ऐसे ही इशारों से, दूर है किनारों से हरकतों को देख कर सारी जनता रोदी मोदी, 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 हाँ इंडिया पे नाम रख देने से ना कुछ होना सुनो, है बस रोना सुनो ब्रष्टाचारी मिले हैं आपस में ना कुछ पाना सुनो, है बस खोना सुनो अरे खामखा है चकर में, कोई न जिसके ठकर में फिर से एंगा में के लिए तो यार खामखा है चकर में, कोई न जिसके ठकर में जिसने धंग से अपोजीशन की इजद्धो दी मोदी, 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 हाँ मस्ती की पैरोडी सुनिये साथ और आपके चेरों पर मुस्कुराट की गारंटी है, सुनिएगा के बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहुल थोड़ी धीर धरू कभी लाल किले से भाशन होगा राहुल थोड़ी धीर धरू बोले और क्या होगा के इंडिया गेट पे अगले बरस हम जनगन मन गायेंगे हम जनगन मन गायेंगे चीफ गेश्ट सिरी बाइडन होंगे पुतिन भी संड आएगे चीफ गेश्ट सिरी बाइडन होंगे, पुतिन भी संग आएंगे, नए वाला संसद भवन होगा, राहुल थोड़ी धीरी धरो, बोले कैसे जीतेंगे? केजू, ममता, लालू, टीपू सब हैं अपने साथ, उद्धव के संग निति से चलेंगे सब से आगे हाथ, और पंजे के संग जन जन होगा, राहुल थोड़ी धरो, बढ़िया, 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 और एक बात और कहीं मैंने, फील कैसी आती है, मैंने फील पीछे, पीछे, कैबिनेट और आगे आप चलोगे, रोज-रोज फीते काटोगे, मन की बात करोगे, हाथो में भारत रतन होगा, राहुल थोड़ी धील धरो, बढ़िया, बढ़िया, करो एक राय विशेस दिये मैंने उनको, के जीत के तुम सबसे पहले शिरिधाम अयोध्या जाना काशी जाकर भोले बाबा का दर्शन कर आना और शिरिशाम प्रेभू का किर्टन होगा राहुल थोड़ी धीर धर बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहुल जी थोड़ी धीर धर बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहुल जी थोड़ी धीर धर बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहुल जी थोड़ी धीर धर बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा अंदर आए फिर बाहर हो गए तो उनका दिल क्या कहेगा 24 तक problem solve होगी कि ये incoming out going लगा रहेगा ये लगा रहेगा आप बड़ा दम भर रहे थे कि वोटिंग में एकता दिखाएंगे यहां साथियों ने पहले ही मौके पर गोली दे दी बाद में क्या-क्या गुल खिलाएंगे अच्छे एक बात आपको बताता हूँ बड़ी मैज़दार बात अजी नेताओं के followers होते हैं लेकिन राहुल जी के fans हैं उनके fans हैं मैं बता रहूं आपको ये नई थे तो मजा नहीं आ रहा था उनके आते ही fans का चहरा खिल गया भाई ने एक बाशन क्या दिया लोगों को कितना मसाला मिल गया कितना कितना मसाला मिल गया राहुल जी का तो ठीक है पर दूसरे नेताओं को खामियाजा भरना पड़ रहा है सोचा था ये आएंगे तो हम अटेक करेंगे यह तो पहले ही दिन से डिफेंड करना पड़ रहा है और इनका पुराना बयान याद करना डिफेंड करना पड़ रहा है उन्होंने कहा था भाशन से भूकम पाएगा उनके भाशन से उन्होंने कहा था उनके भाशन से भूकम पाएगा अभी तो पूरा गठ बंधन हिलेगा जपी देना आख मारन फ्लाइंग किस्तों देख लिया भगवान जाने या मुखबत की दुकान में क्या क्या देखने को मिलेगा ऐसा है मित्र बिल्कुल सही कही मुखबत की दुकान में मुखबत ही देखने को मिलेगी जहां पर एक बड़ा सा पुराना सा गाना था कि आचल के तुझे मैं लेके चलू इस ऐसे गगन के तले जहां गम भी नहूं आसू भी नहूं बस प्यार ही प्यार पले यह राहुल जी का गाना है यह महबत की दुकान है और आगे आने वाले समय में सब लोगों को ऐसे गगन के तले ले जाएंगे जहां मनःपूर नहीं होगा जो है ना गाना जो प्यार किया तो ठीक किया इजार किया तो ठीक ही वही इजार संसद में बार बार कर रहे हैं अगर आप लोग प्यारी कर लेते गुपाल जी तो सच बात यह है फिर तो महबत की दुकान खोलने की जरूरती नहीं पड़ती है आप छोड़िये भाई साब यह तो आपने साथ साल किया होता तो इतने यह दिन देखने को मिलते ही नहीं आपको सिर्फ बाते हैं भैसाब सिर्फ बातों के बताशे फैंकती है भाजपा राजनीतिक रोटियां बस सेंकती है भाजपा सिर्फ बातों के बताशे फेकती है भाजपा, राजनीतिक रोटियां बस सेकती है भाजपा, ध्यान बगुला भगत बन, गिध द्रिष्टी से सदा, किसी तरह गद्धी मिले ये देखती है भाजपा, किस तरह गद्धी मिले ये देखती है भाजपा, ये बार बार साहब कह र प्रश्चा कर रहते जीतने के लिए सामदाम दंड भेद होगा फिर लोक तंत्र का खयाल कब लाओगे राहुल जी के पीछे हाथ धोके ही पड़े रहे तो देश को समस्याओं का हल कब दिलाओगे कहा कहा कौन कौन फ्लाइंग करेगा और किस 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 पे सवाल यू उठाओगे कहां कहां कौन کौन फ्लाइंग करेगा और किस किस पर सवाल यह उठाओगे चाहे जתना लगालो जोर कुछ होगा नहीं 24 में इंडिया को रोक नहीं पाओगे 24 में आज रोकना है ना आज रोकना है इन्हें ना नाम बदलने से कुछ नहीं होगा हम तो भारत के इंडिया के साथ बिल्कुल सही बात है और ये जो इंडिया बनी है इसमें कैसे कैसे लोग हैं मैं कुछ शेर सुना करके समाथ करता हूं जित्ती तालियां बचीओं सब बजा ले ना क्योंकि इसके वाश्योखत मन में कुछ के डलहौजी कुछ अंदर से मैकाले हैं मन में कुछ के डलहौजी कुछ अंदर से मैकाले हैं गट बंधन के नए दौर में काफी गड़बड जाले हैं और जो बात हमारे गोपाल भाई साब कह रहे तो मैं उसी बात को नए अंदाज में कहता हूं नाम इंडिया रखकर कोई आर्या वर्त नहीं होता नाम इंडि अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद मिसरा सुनों तुकला के मूं से मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद गड़बंधन के सारे योद्धा सच में बड़े निराले हैं दो शेर और सिंदी जे फिर आपके जवाब मेरे गाउं के बूढ़े कहते हैं गड़बंधन अच्छा है नई लड़के तो मोदी मोदी कर रहे हैं बहुत शुक्रिया और से रहे आफिर और इसको दूर कर लीजेगा कि ताल मेल की कमी नजर आती है सर जी आपस में ताल मेल की कमी नजर आती है सर जी आपस में ऐसे तो 24 चुनाओं में राज तिलक के लाले बहुत बहुत शुक्रिया दो लाइने सुन लीजे फहमिदार याज ने लिखी थी मैंने नहीं कुछ लोग तुम्हें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने रहजन चोरों को कहते हैं यो बात आगी मोदी जी वाली इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहां हो सकता है कुछ लोग तुम्हें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने कुछ और कुछ आ यहां नाम बदलने से खुछ हुआ है अजी सदार जी आप स्वागत कर रहे है सर मैं करूंगा दरसल क्या है आज कर लोग बेवफा बहुत हो गया है अब गोपाल जी तब का इसारा कर गए थे अब लोटे मैं इंतजार में बूड़ा हो गया हूं लग नहीं रह लेकिन आप राजबुज जी आपके संदीप दिक्षित जी ने एक बात कही पत्रकार ने पूछा गठमंदन के बारे में तो उन्होंने का जी का वो जंगल की तरह से है जिसमें आती भी होते हैं शेर भी होते हैं और गीदड़ भी होते हैं और केजरी वाल कि आप पाईटी को दम गीद होगे मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूं मेरी कही बात फलेगी मैंने इसी सो में कह दिया था कांगरेस और आप पार्टी में सबसे पहले जूतों में दाले बटेगी कि अचरा कि कहां बटेगे जूतों रहए था क्या पात्र चुना है एव भाबर आई और आए भे खुद को शेर मान कर आ सब गीदड़ भी नें और जन्गल में शेर भी है कुछ स्क्रुं को शेर मान कर counseling नें पार्टी को ढाल ठोन महां नहीं माने कर बा Hugेbi तो भाई एकठी होने का पाल तो रहे हो गमंड अब इसमें एक सब्दाइगा फलाने भू समझ लेना मैं कह रहा हूं एकठी होने का पाल तो रहे हो गमंड क्या सेर का सिकार कर लेगा ये फलानों का जुंड तो घृष दोनों का अचा डौन वडेयार की याले ऐ बताता हूं कैसी यह बाजपा लुकलुक कांगरेश धुक्तुक अधकर फाजपा लुकलुक कांगरेश धुक्तुक भाजपा पवजी ओंगरेश पेस्टुक बताता हूं कैसे, खेल नकली लेकन रेजल्ट असली है, खेल नकली लेकन रेजल्ट असली है, पबजी पर तो साधी बिवा होने लग गए, लेकन फेष भुक पर तो पता ही नहीं चला है के यह बबलू है, के बबली है अच्छा है, रही बाद गठबंदन की, तो वो मजधार में है, सर अगर मैं सुरुआत में ओपिनर को ज्यादा टाइम बिलता है, मैं एक मिनट लेता हूं, मजधार मैंने सब्द लिया है, एक नाव में तीन बैठे थे, एक श्याना बैठा था, एक बंदर था, एक उंट था, श्याडे ने सुभाब के अनुसार बंदल को उंगली की, बंदर सुभाब के अनुरूप उंट पे जा बैठा, उंट सुभाब से करवट ले गया और नाप डूब गई, तो इस बात का त्यां रखना, गठबंदन की नाप मजधार में है, दूर दूर तक जमी नहीं है, और तो कांगरेस में भी श्याणों की कमी नहीं है, वाँ, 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 लास्ट में कहता हूं, मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूं, ताली वजाना को पाल जी रंग से, मैं फलित जोतिस का जोतिसी हूं, चौबीस में यद गठ बंदन गोता खाएगा तो देख लेना उसे कोई कांग्रेशी श्याना ही डुबाएगा आपने कांग्रेश में स्यानों की कमीनिये जरा स्यानिये की उनकी डेफिनेशन तो बता दो अभी उंगली करी थी सुनी नहीं थे क्या पौजदार जी ने बहुत शांदार बाते हैं पहली चीज तो उन्होंने गड़बंधन की बात कर दी बना कैसे तो लोग कहते हैं कि फिराक ने कहा था और फिराक का नाम रगपती सहाय था कोई मौमिन खान नहीं थे पहले बता तो ठीक है कि सर जमीने हिंद पर अक्वाम आलम के फिराक काफिले बस्ते गए हिंदुस्ता बनता गया तो बच्चों ये गड़बंधन नवारा ऐसे हैं मुझसे मोहताद होके गुफ्तगू करना मेरा सिलसिला अल्लामिया तक है अल्लामिया कई मोरी जी हो गए क्या बात आप समझो फॉसदार जी हमारे गड़बंधन की तो चिंता छोड़ दो हमारा गड़बंधन तो अभी तक एक है लेकिन आप ये जो इनका गड़बंधन है जिनकी तरह बाब बैठे हो इनके गड़बंधन ने अभी चार दिन पहले एक पार्टी भाग गई 38 थी 37 रहे गई मनिपूर वाली एक पार्टी कुकी नेशनल अलाइंस जो है वह भाग गया तो नाव में इनकी छेद हो रहा है चौबिस के चुनाओं में आपको यही बात कहनी पड़ेगी लेकिन आप हमारी तरफ से को गड़बंधन जो गड़बंधन है वो पूरी तरह से अगर पिछला इतिहास अगर आप देखेंगे तो ठक बंदन के अलावा कुछ नहीं है गोपाल जी आज मुझे आपको सचेत क करने के लिए बिठाए गया नहीं मैं कांग्रेस की तरफ हूं आज और मैं सही मुद्व पर इतना क्यों इसकी चारों बलें आप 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 दिल है कि मानता नहीं मैं कभी हो तो संत्रल बनाने ज़रूरी है सुनिए गोपाल जी जादा कॉन्फिदेंस पर रहना भी बहुत अच्छा गाना है इंजोई करना और आपको पहली बार लगेगा कि राजनीती में भी इंजोई होता है अब सुनना राय बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी लिके ले लो लिके ले लिके ल बड़ी बन जाएगी अब ना जादा अहम में बहना मतमोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगारे आगे आगे जो लाइन आगी पूरा अंगामा अपना जादा अहम में बहना मत मोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगारे हाई जटका ओए जटका जटका अरे जटका लगा रे मोदी जी की सरकार में जटका लगा रे रोज नहीं मिस्टेक है जी वादा प्रोमिस फेक है जी है खड़े काठके घोड़े की तरह मुश्किल में बाजार देखो महगाई की मार देखो पड़ रही पीठ पे कोड़े की तरह गट बंधन को है मौका अब मार रही है चौका जितनी गलती करोगे उसका लाब इनको मिले जा देखो आप गट बंधन को है मौका अब मार रही है चौका फिर मत कहना जनता ने क्यों दिया दगारे अर जटका लगारे मोधी जी की सरकार में जटका लगारे सावदान रही है धटका धटका लग सकता आपको देखो मोधी जी और हमारी सरकार जो भी है पूरी तरह से जनता के समवाद के साथ काम करती है अगर पिछले देड़ मैंने के काम को देखें जब 9 साल पूरे हुए थे जिस तरह से एक-एक कारकर्ता एक-एक पदाधिकारी एक एक मंतरी एक एक MP कॉंस्ट्वेंसी में जा लोगों उसके साथ मिल के काम कर रहे हैं उनसे सवाद कर रहे हैं और यही बात स्ट्रेटेजी के रूप में हम 2024 के लिए आगे लेके जाएंगे एक मेरे मित्र ने कविता लिखी थी मैं दोहा सुना देता हूं आम आदमी की अगर न आहित्तिक माध्यम से जबाब दे रहा हूं कि जब कश्टी साबितो सालिम थी साहिल की तमन्ना किसको थी अब ऐसी शिकष्टा कस्ती में साहिल की तमन्ना कौन थी अब यह कश्टी शिकष्टा हो गई है महगाई की मार है डूपती सरकार है महिलाये नगन होकर के क्या वो हो रहा है मनीपूर में आपके सामने कह नहीं सकते इन बच्चों के सामने पूरा देश ठर्मसार है और मोदी जी को हैंकार है और किसी को बोलना हो तो ठीक है नहीं मैं खरूँ शुरू तो हिंसा का हिस्सा बन जागा चल शुरू यह कह रहा था मोदी जी का नाम नहीं है मोदी जी का नाम नहीं है तरह क्या पता सुनो के यहां वहां सारे जहां में ये आवाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद सारे देश वासियों को मोदी जी पे नाज है सारे देश वासियों को मोदी जी पे नाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद के कहती है दुनिया ये सारी हो रही चर्चा तुम्हारी एक मोदी हां हां मोदी सब पे है भारी अरे आपके ही सर पे तो चौबिस का ताज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद कितने फूसे अगरवाल साब के यहां वहां दूसरा सुनो किराम का मंदिर बना के धारा सत्तर को हटा के घर में दुश्मन हां जी दुश्मन को यूं हरा के आपने बचाई ये भारत की लाज है आपने बचाई ये भारत की लाज है मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद यहां वहां सारे जहां में ये आवाज है यहां वहां सारे आज कल क्या है भाजपा ने अपना कद इतना उंचा सोच लिया है कि बहुत नजदीक से भी देखने पर बड़ी से बड़ी चीज भी छोटी दिखाई देती है यहनों गठबंदन की एक पार्टी है आमादमी पार्टी बाजपा के कई नेताओं को मैंने सुना उनको कहरे जी सुपारी जैसी पार्टी है तब कविता पढ़ता हूँ आनन लेना सुनना मज़ा आएगा इस सुपारी ने 2015 से चैलेंज ले रखा है तूट तो रही नहीं जबड़े में दर्द अलग दे रखा है दर्द अलग दे रखा है दिल्ली हो या पंजाब इसी सुपारी के चक्कर में भाजपा अपना वजूद खो रही है देखिएगा कहीं ये सुपारी चुइंगं तो नहीं आट साल से चबाए जा रहे खतमी नहीं हो रही है और एक पंक्ति देता हूँ आप सब तरक के बच्चे हैं उसको पकड़ना आप कोई खतमी नहीं हो रही है छोटी चीजों को हलके में नहीं लेना चाहिए वरना परिणाम बाद में नजर आता है आदमी पहाड पर तो बैठ सकता है पर छोटी सी सुई पर नहीं बैठ पाता है छोटी सी सुई पर नहीं बैठ पाता है आपको ज्यादा वोट मिले अभी यह दिली वाले मुद्धे पे आपको ज्यादा वोट मिले वो तो मिल नहीं थे क्योंकि संख्या के आधार पे आप बड़े हैं पर ये भी तो सच है कि इत्तिसी पार्टी के पक्ष में भी एक सो त वोट पड़े हैं और एक तथ्य बताता हूं बहुत आनंद आएगा आपको सुनके भाजपा ने तो मजाक उड़ा दिया जबकि 24 में सीधी लडाई भी नहीं है और NDA में जिन-जिन को शामिल किया है उनमें से कई पार्टियां तो सुपारी की एक चौथाई भी नहीं है सुपारी की एक चौथाई भी नहीं है और अंतिमपंती दे रहा हूं पार्टि छोटी है तो क्या हुआ पॉलिटिक्स में किसी को इग्नोर नहीं किया जाता है चीटी हाती की सून में घुस जाए तो हाती भी परेशान हो जाता है देखे हमारी लड़ाई ना आप से ना कॉंग्रेस से ना किसी अपोजिशन के और किसी पार्टी से इनकी आपस की लड़ाई है इन में पहले तै होने दीजे कि कौन सुपारी है कौन आती है कौन चीटी है तब फिर हमारे सामने लड़ाई होगे यहां पर तो गुपाल जी हम तो लड़ेंगे भी भिड़ेंगे भी और जीतेंगे भी यूए पुरानी सी बात थी ना कि कि करते भी चलो बढ़ते भी चलो बाजू भी बहुत है सर भी बहुत है अब देरे मंजिल पर ही डाले जाएंगे क्या बात बढ़िया बहुत बढ़िया कमल नाज जी को देखा आपने वो शरन में पहुंच गए उनके तो मैं कॉंग्रेस से मुखातिफ होता हूं कि बागेश्वर सरकार का दामन थामे तो अंग निकले हैं नतमस तक दिख रहे हैं दाले भगवा सा रंग निकले हैं राजद को ये डर है कि तूट न जाए गठ बंधन कमल नाज जी कमल खिलाने वाले के संग निकले हैं थोड़ा कंफ्यूजन है तो मैं आदर्नी से पूछना चाहता हूं कि कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंदर सास्त्री से मिली आप इस घटन करेंगे क्या नहीं करेंगे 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 कमल जी की कॉंग्रेस कमल जी की कॉंग्रेस मैं पूछ रहा हूं कमल जी की कॉंग्रेस धिरेंदर सास्त्री से मिली आप इस घटना पे मन्थन करेंगे क्या या चुनाव जीतने की रणीती है हुजूर जूट मूट गंगा जी स करेंगे क्या सिर्फ हिंदू को भर्माने का ही सोचे हैं या सच यहां मन से समर्पन करेंगे क्या नेता जी बताइए कि वोट पाने के लिए ही आप हिंदू राष्ट का समर्थन करेंगे भारत एक सम्मिधान के से संपन्रास्ट है हमारे देश का धर्म सम्मिधान है सबसे बड़ी बात यह कि हमारे देश का धर्म सम्मिधान है और भगवा रंग भगवा रंग किसी की बपोती नहीं है किसी की भी बपोती नहीं है भगवा रंग भगवा रंग सांती का प्रेम का महबबत का संतत्तु का सुफिज्म का प्रतीक है इसलिए रंगों की राजनीती मंच पर नहीं होनी चाहिए कमल नाज जी भी आध्यात्म हो और हम भी आध्यात्मिक है आध्यात्मिक राष्ट की तरफ चलिए समयधानिक राष्ट की तरफ चलिए बागी सब बात हैं हिंदू और मुसल्मान की मत कीजिए लेकिन बजरंग बली को गला गालिया देंगे एक जगह जन्युधारण कर लेंगे दूसरी जगह यह जो confusion देश के लिए आज के समय में जनता इसको एकसेप्ट नहीं करती है चलिए आप स्पष्ट रूप से अपनी बात को अपने विचारों को रखिए अगर आप क्या आपके विबिन पहलूं पे क्या विचार है उसमें डिल्डॉल करते हैं तो वही कन्फ्यूज कर देते हैं चलि ने जमें और गजल के मार guard कहता हूं तो आपकी तवज्यों चाहिए दाद तो में लेगी निकाश शला सियासते हूप से जो है वोटर चपना डाले सवाल यह New 2024 द्यान में शुक्रिया चला सियासत से जो है वोटर छका न डाले सवाल ये है कमिंग इलेक्षन में ये हुकूमत गिरा न डाले सवाल ये है और एक शेर पूरे देश का बहुत दिन हो गए करीब दो महीने से इस समस्या से जूज रहे हैं तो आज रिपीट कर रहा हूं इसको ये जो टमाटर उतर के नीचे न आ रहा है कई दिनों से ये जो टमाटर उतर के नीचे न आ रहा है कई दिनों से यही टमाटर तुम्हारी चटनी बना न डाले सवाल ये यही तमाटर तुम्हारी चटनी बना ना डाले और एक सवाल और भी ऐसे टमाटर ही नहीं जान ले रहा है कुछ चीजें और ले रही है यह मिर्च तीखी अभी एक बड़ा फोटो आया था उसमें दिवाल पे मिर्च लगी थी किसी ने बड़ा अच्छा लिखा कि मिर्च में यह खासियत होती है कहीं भी लग जाती है यह भी लगेगी यह मिर्च तीखी यह जर्द जीरा आठ सो रुपए किलो ऐसर हम लोग तो लहीं नहीं पा रहे यह मिर्च तीखी यह जर्द जीरा यह सर्द लहसुन यह कुद्ध अदरक caf। था जिस को रोका वो शेर बबर पलट के संसद में आ गया है वो शेर बबर तुम्हारी कुर्सी हिला न डाले सवाल ये वो शेर बबर एक द्रस मैंने ये देखा था कि कांगरेस के अध्रक्ष जब तक कड़े रहे जब तरके वो बैठने गए रावल जी पहां और एक कुर्सी भी ढूंडी गई और अविस्वाज पर आप मत बोला आपके भी आलत यही हैं मैं बोलूगा और अविस्वाज प्रस्ताप पर भी कुछ में कहूंगा अब सुनिए तेरा जवाब है पहले जब से सुप्रीम कोट का फैसला आया है कांग रेसी जस्न मना रही है मिठाईयों के दोर चल रही है चमचे पॉपकॉर्ण की तरह उचल रही है कितना दमाल मचाया है बाई कोट ने राहुल को जेल जाने से रोका है प्रदान मंत्री नहीं बनाया है साधारन मेंबर बड़ा या अदक्ष बड़े रही रावल जब तक बैठ नहीं गए तब तक खडगे जी खड़े रही प्रोड कर late तो कांगरेसी नहीं बहुते हैं तारिक और उस पर ज्यान दकना यह तो कांगरेसी बोला आप भजपा के भेध नहीं खोलते मोदी जी के आगे ओड़गा जी भी तो नहीं बोलते मैंने कहा कांगरेशी तुम्हारे ब्रह्म के बादल बहुत गणे हैं, तुम्हारे ब्रह्म के बादल बहुत गणे हैं, भाई, मोधी जी तो 2014 से पीए में, राउल जी तो 4 अगस्त 2023 सो को MP बने ही, मिलाका शुरेंजी समझ गए बातों, भाइ ये अब बताइए अब फीये से उम्मिद आप आप भी कर रहे थे ये कभी कितना पसीना बहाएं ये कभी कितना पसीना बहाएं घड़ें जी एक आप निये ये वाप शुप में आप बताने जाएं वाँ भाज वाँ भाँ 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 था पूर्ण वाँ डाव सुरेच जी मैं हूं अभी में पुछ मिनट हूँ और उनको जबंद को जबाब देता उं यह दरसल ना कि अंदर का डर बूल रहा है हुई सुन वाई देखो बैक हुआ भाई नए जोश में अब कहीं न कर दे सफा, कहीं न कर दे सफा, डरी हुई है भाजपा, डरी हुई है भाजपा, थाधा सबूर्ट, और ये कर गया रहे है, अपने विकास कार नहीं कि ना रहे हैं, राहुल को कोसने के चकर में दिन रात राहुल का नाम जपा कहीं न कर दे सफा डरी हुई है भाज़पा सुन लिजे यह कांग्रेसी बोल ला है कि गर जेगा रोज तुम पर संसद में तुम फसोगे जितना उचल रहे हो उतना ही तुम धसोगे ओ सावा मज़ देखो कि सदमे में सब तुम्हारा घर अब तो दिख रहा है चेहरे पे हार वाला डर अब तो दिख रहा है ओ शावा ओ शावा फिर चे देखिए जनता है तंग बुरे आपके है ढंग सब जूटी लगे बतियां फिर चे ताली बजाना जब अच्छी लाए ना है जनता है तंग बुरे आपके है ढंग कुरसी पे जाके भी कुछ न कर पाओगे किसे बलने हो जो मिलेगा वही आप चर जाओगे जो मिलेगा वही आप चर जाओगे और सुनिये कितने गढ़ बंदन बना लो जीत काना दिखेगा नजारा तुम्हे ना एजंडा जिताए ना नारा तुम्हे अपनी कमियों को ना ढूंड पाए कभी इसलिए जनता ने है नकारा तुम्हे इसलिए जनता है नकारा तुम्हे देखो आपको बताओं हम लोग डरने वाले लोग नहीं है डराने वाले लोग है सुन लीजिए आज तक अगर डराया है एक पाकिस्तान के दो पाकिस्तान बनाए गोवा को अपने में शामिल किया सिक्कम को अपने में शामिल किया और जिस चीन की आप बात कर रहे थे कि वहाँ पे लाला लाखे दिखाएंगे हमने उनको जूला नहीं जूलाया मैं कुछ बाते बताता हूँ बीजेपी को और किन-किन चीजों की उम्मीद नहीं है बीजेपी ने सोचा सदस्यता खत्म हुई अब कॉंग्रेस की इजद धुल जाएगी पर भाजपा को उम्मीद नहीं थी कि राहूल जी की वापसी होगी और महबत की दुकान फिर से खुल जाएगी फिर से खुल जाएगी उम्मीद तो ये भी नहीं थी कि महंगाई जैसी चवन्नी बात मुद्दों की लिस्ट में जुड सकती है और इड्डिया गठबंधन की मजबूती देखकर बीजेपी की नींद उड़ सकती है बीजेपी की नींद उड़ सकती है क्या पता नाराज साथी भी एक एक कर बिछुडने लग जाएं अभी तो सिर्फ नींद उड़ रही है हो सकता है इलेक्षन तक तोते उड़ने लग जाएं भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी एक पंक्ती कहता हूँ बात अच्छी लगा तो समर्थन जरूर करना इसका भाजपा द्वारा संसद में विपक्ष को उत्तर देने की रणनीती जाने क्या रही होगी पर अवकाद दिखाना बेटे को सेट दामाद को भेंट जैसी भाषा की उम्मीद भी नहीं रही होगी उम्मीद भी नहीं रही होगी भाजपा सोच रही होगी कि हवाबाजी से ही काम चल जाएगा पर जनता की उम्मीद पे खरे नहीं उतरे तो चुनाओं में परिणाम भी उम्मीद के मुताबिक नहीं आएगा बहुत बहुत धन्यवाद बहुत आबाद वीडियो वाइरल हुआ था उसमें प्रेस कॉंफरेंस चल लगी है और नितीश जी बार-बार राहुल जी को कह रहा है कि थोड़ा बोल दीजिए ना कि अगुआ बनने का शौक छूटा है नितीश जी का घूट अपमान का वो घोट के ही रह गए सोचते हैं गलती हुई जो कहा बोलने को प्रेस कॉंफरेंस में जो राहुल जी से कह गए राहुल जी तो कुछ भी न बोले रिक्वेस्ट पे भी सभी अर्मान जो थे दिल के वो बह गए आप बोल दीजिए ना थोड़ा बोल दीजिए ना, प्लीज बोल दीजिए ना, कहते हैं ही रहते, प्लीज बोल नहीं प्रताप ना आघाज नया होगा, कहां से होगा, फिर किस तरह से आपका अंजाम नया होगा, फिर किस तरह से आपका अंजाम नया होगा, 24 के चुनाओं में विपक्षियों के पास सब काम पुराने रहेंगे नाम नया होगा अचा इन लोगों के काम भारती जनता पालिटिक कैसे है शोर तो बहुत मस्ता है ये हो गया वो हो गया लाइन से गिनाएंगे लेकिन एक्चुली होता क्या है वो मैं आपको बता रहा हूँ जी आपका साथ चाहिए बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस और इस पंक्ति पर आप सब की तालियां जोरदार उठें बिना मका के मकीन कोई मकीन हो ऐसे काम है बस के जैसे घूंगट में कोई दुलहन हसीन हो ऐसे काम है बस आवाज करती हो खूब लेकिन जो काम करती नहीं हो बिलकुल बहुत खटारा पुरानी कोई मशीन हो ऐसे काम है बस न बेल बूटे महबतों के सुरेंसर सही है? ऐसे काम है बस पढ़े लिखोंसा कोई सली का कोई नतीजा नजर ना आए के बाद दस्वी के पास मेट्रिक जहीन हो ऐसे काम है अब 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 चुना प्रचार शुरूई हो चुगा दो तीन चार स्टेटों में जो है सिवराज चवां जी आया थे बुंदेल खंड और उन्होंने यह का था के बुंदेल खंड का विकास कांगरेस ने रोका था अब अब सुनिए भाजपा जूट पर पैर गारती है बरतमान में कामजीरों है इसलिए गड़े मुद्दे उखारती है के बुढ़े सब्सक्वाम्हाथ वो मामा जी वाह जनता की खवर की इतनी पतली गली जनता की खवर का विकास कांग्रेस ने रोका था, ये खबर 20 साल बाद मिली. भाजपा, फिर वही गाना, पाकिस्तान ये वो, फिर वही गाना, नेहरू का जमाना, कांग्रेस का बहाना, बात बात में पाकिस्तान, हिंदु मुसलमान यार पुरानी ही कैसित बज रही है, पुरानी ही कैसित बज रही है, भाई उसमें कुछ नए जूमलेई बना लो, वो मेक इन इंडिया किस काम आ रही है, इस वार वही तीन पाथ ढाक एक मुआबरा है ना आप समझते होंगे ढाक के तीन पाथ इस वार वही तीन पाथ ढाक करोगे तुम नए जुमले तक तो गड़ नहीं पा रही हो विकास क्या खाक करोगे और अन्त में यही कहूंगा चारो और तरह तरह दंगों की भजीते नहीं बचा सके और तारी बजाना तुम और किसको कहां बचाओगे तुम अपने लाए हुए चीते नहीं बचा सके अच्छा बादों में यही सच है अब मों सचाने वाला है सुनिये असली चेहरा यही है सुनिये समर्थेम युवा पीडी का है सच के लिए देश डूबा डूबा कांगरेस के बादों में खूब लूटा लूटा इनकी फरे भी बातों ने दम जिसके पसीने में चपन इंची सीने में देश में तरक्की की फसलें जिसने बोधी स्के बड़े प्लानिंग करें गलक्ताकीं करें संसद में चलाएं अखिया कभी कभी स्लीपिंग करें वो किस फ्लाइंग करें ऐसे ही इशारों से दूर है किनारों से हरकतों को देख कर सारी जनता रोदी मोदी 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 हाँ इंडिया पे नाम रख देने से ना कुछ हो ना सुनो है बस रोना सुनो ब्रश्टाचारी मिले हैं आपस में ना कुछ पाना सुनो है बस खोना सुनो अरे खामखा है चकर में कोई न जिसके ठकर में फिर से एंगा में के लिए तयार खामखा है चक्कर में कोई न जिसके ठक्कर में जिसने धंग से अप पोजीशन की इजद्धो दी मोदी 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 हाँ बस्ती की पैरोडी सुनिये साथ और आपके चेरो पे मुस्कुराट की गारंटी है सुनियेगा के बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो कभी लाल किले से भाशन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो बोले और क्या होगा के इंडिया गेट पे अगले बरस हम जनगन मन गाएंगे चीफ गेश्ट सिरी बाइडन होंगे पुतिन भी संग आएंगे नए वाला संसद भवन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो बोले कैसे जीतेंगे के केजू ममता लालू टीपू सब है अपने साथ उद्धव के संग निति से चलेंगे सब से आगे हाथ और पंजे के संग जन जन होगा राहूल थोड़ी धरो और एक बात और कहीं मैंने फील कैसी आती है फील मैंने फील बताईए पीछे पीछे कैबिनेट और आगे आप चलोगे रोज रोज फीते काटोगे मन की बात करोगे हाथों में भारत रतन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो अंतिम और सुल्दो साहब एक राय विशेश दिये मैंने उनको के जीत के तुम सब से पहले शिरिधाम अयोध्या जाना काशी जाकर भोले बाबा का दर्शन कर आना और शिरिशाम प्रेभू का किरतन होगा राहूल थोड़ी धीर धरो बहुमत से तुम्हारा मिलन होगा राहूल जी थोड़ी धीर धरो इन्होंने तो राहूल जी पर भविश्वानी कर दी एक भविश्वानी राहूल जी पर और है वो आप सुनो आपको आनन्द आएगा सजा हुई बाहर गए रोक लगी अंदर आए फिर बाहर हो गए तो उनका दिल क्या कहेगा 24 तक प्रॉब्लम सॉल्व होगी कि ये इनकमिंग आउट गोइंग लगा रहेगा ये लगा रहेगा आप बड़ा दम भर रहे थे कि वोटिंग में एकता दिखाएंगे यहां साथियों ने पहले ही मौके पर गोली दे दी बाद में क्या-क्या गुल खिलाएंगे बात में क्या-क्या गुन खिलाएंगे, अच्छे एक बात आपको बताता हूँ, बड़ी मैज़दार बात है, नेताओं के फॉलोवर्स होते हैं, लेकिन राहुल जी के फैंस हैं, उनके फैंस हैं, मैं बता रहूं आपको, ये नई थे तो मजा नहीं आ रहा था, उनके आते ही फैंस का चहरा खिल गया, भाई ने एक बाशन क्या दिया, लोगों को कितना मसाला मिल गया, कितना कितना मसाला मिल गया, राहुल जी का तो ठीक है, पर दूसरे नेताओं को खामियाजा भरना पड़ रहा है, सोचा था ये आएंगे तो हम अटेक करेंगे, यहां तो पहले ही उनका पूराना बयान याद करना, उन्होंने कहा था भाशन से भूकम पाएगा, उनके भाशन से भूकम पाएगा, अभी तो पूरा गठ बंधन हिलेगा, जपी देना, आँक्छ मारना, फ्लाइंग किस्तों देख लिया, भगवान जाने या मुहबबत की दुकान में क्या-क्या देखने को मिलेगा बहुत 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 ऐसा है मित्र बिल्कुल सही कई मुहबबत की दुकान में मुहबबती देखने को मिलेगी जहां पर एक बड़ा सा पुराना सा गाना था आचल के तुझे मैं लेके चलू इस ऐसे घगन के तले जहां गम भी नहूं आसू भी नहूं बस प्यार ही प्यार पले यह राहुल जी का गाना है यह महबत की दुकान है और आगे आने वाले समय में सब लोगों को ऐसे घगन के तले ले जाएंगे जहां मणेपूर नहीं होगा यह जो है ना गाना जो प्यार किया तो ठीक किया इजार किया तो ठीक किया वह इजार संसद में बार-बार कर रह में अगर आप लोग प्यारी कर लेते गोपाल जी तो सच बात यह है फिर तो म的话 कि दुकान प्षेकती है भाजपा. स्रिफ बातों के बताशे फैकती है भाजपा. हाडन बगुला भगत बन गिधदृ द्रिश्टी से सदा किसी गद्दी मिले यह देखती है भाज़ाने बार बार साहब कह रहे थे किसीं फ्लाइंग फ्लाइंग किसीं पता नहीं कहां यांड बन मैं एक चंद देता हूं सुनियेगा ये इंडिया की वी चर्चा कर रहतें जीतने के لिए सामडाम दंड भेध होगा फिर लोगतंत्र का खयाल कब लाओगे? राहूल जी के पीछे हाथ दोके ही पड़े रहे तो देश को समस्याओं का हल कब दिलाओगे? देश को समस्याओं का हल कब दिलाओगे कहा कहा कौन कौन फ्लाइंग करेगा और किस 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 पे सवाल यू उठाओगे कहा कहा कौन कौन फ्लाइंग करेगा और किस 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 पे सवाल यू उठाओगे चाहे जितना लगा लो जोर कुछ होगा नहीं 24 में इंडिया को रोक नहीं पाओगे इंडिया को रोक नहीं पाओगे इसमें रोकना है ना आज रोकना है इन्हें नाम बदलने से कुछ नहीं होगा हम तो भारत के इंडिया के साथ बिलकुल सही बात है और यह जो इंडिया बनी है इसमें कैसे कैसे लोग हैं मैं कुछ शेर सुना करके समाप करता हूं जित्ती नए हंदाज में नाम इंडिया रखकर कोई आरया वर्त नहीं होता जरा इशारे देखो लक्षन अब फी इटली वाले इंडिया रखकर कोई आर्या वर्त नहीं होता जरा इशारे देखो अब भी लक्षण इटिली वाले हैं मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद मिसरा सुनो तुकला के मूँ से मार सके हैं अपने दल के पहलवान को लंगडी खुद गटबंधन के सारे योद्धा सच में बड़े निराले हैं दोशेर और सुन दीजे फिर आपके जवाब मेरे गाउं के बुढ़े कहते हैं गटबंधन अच्छा है नए लड़के तो मोदी मोदी कर रहे हैं मेरे गाउं के बुढ़े कहते हैं गटबंधन अच्छा है बस चीटी भर सच्चाई है हाथी भर गोटा लें ताल मेल की कमी नजर आती है सर जी आपस में ऐसे तो 24 चुनाओं में राज तिलक के ला लें बहुत बहुत शुक्रिया दो लाइने सुन लीजे फहमिदार याज ने लिखी थी मैंने नहीं कुछ लोग तुम्हें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने रहजन चोरों को कहते है यो बात आ गई मोधीजी वाली इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहां हो सकता है कुछ लोग तुम्हें समझाएंगे कुछ तुम को खौफ दिलाएंगे जो है वो भी खो सकता है इस राह में रहजन है इतने कुछ और यहां हो सकता है कुछ और तो अक्सर होता है पर इसका जवाब सुन लिजे इंडिया से पर हम इस पल में जिन्दा है यह वक्त नहीं फिर आएगा तुम अपनी करनी कर गुजरो जो होगा देखा जाए क्या बाता है कि मैं तो इसना कह रहा हूं नाम बदलने से खुछ हुआ है अजी सदार जी आप सौगत कर रहे हैं सर मैं करूंगा दरसल क्या है आज कर लोग बेवफा बहुत हो गया है अब गोपाल जी तब का इसारा कर गए थे अब लोटे मैं इंतजार में बूडा हो गया लग नहीं रहें लेकिन आप बुड़े हैं सर अभी राजबू जी आपके संदीप दिक्षित जी ने एक बात कही पत्रकार ने पूछा गठमंदन के बारे में तो उन्होंने का जी का वो जंगल की तरह से है जिसमें आती भी होते हैं सेर भी होते हैं और गीदड़ भी होते और केजरीवाल कि आप पाइटी को दमगीदड़ भी नहीं मानते हैं यह यह कहा उन्हें पैसे बात यह ताली की थी पर तुम कब बजाओगे मैं फलित जोतस का जोतसी हूं मेरी कही बात फलेगी मैंने इसी सो में कह दिया था कांगरेस और आप पार्टी में सबसे पहले जूतों में दाले बटेगी कहां बटेगी जूतों में आप या पात्र चुना ये वावराय बे अच्छा सेंग कोद को शेर मान कर मूचे तानते हो यह जंगल में शेर भी यह वा कुछ खुद को शेर मान कर मूचे तानते हो चलो आप पार्टी को तो गीधड़ भी नहीं माननें पर बाकी सब को कि पर य्मानते हो काल तो रहे हो घमंड़ में लिए इसमें इक सब्डक आईगगा फ्लाण भू समझ ले ना किया रहा हूं एकटे रहे एक ड़कार अर्मठ टो रहे हो घमंड़ क्यशेर का सिकार कर लेगा ये फिलानों का जुन्ड़ यह बनानों का जुन्ड, दोनों का अच्छा, दोनों के ठमंदन की हालत, आप बच्चे जाजा समझेंगे, दोनों के ठमंदन की हालत बताता हूं, कैसी है, भाजपा लुकलुक, कांग्रेश धुक्तुक, भाजपा लुकलुक, कांग्रेश धुक्तुक, भाजपा पवजी, औ वहाँ खेल नकली लेकन रेजल्ट असली है, खेल नकली लेकन रेजल्ट असली है, पबजी पर तो साधी बिवा होने लग गए, लेकन फेस्बुक पर तो पता ही नहीं चला है के ये बबलू है, के बबली है अच्छा है, रही बात गठबंदन की, तो वो मजधार में है, सर अगर मैं सुरू आत में ओपिनर को ज्यादा टाइम बिलता है, मैं एक मिनट लेता हूं, मजधार मैंने सब्द लिया है, एक नाव में तीन बैठे थे, एक स्याना बैठा था, एक बंदर था, एक उंट था, श तो इस बात का ध्यान रखना, गठबंदन की नाप मजधार में है, दूर दूर तक जमी नहीं है, और कांगरेस में भी श्यानों की कमी नहीं है, बा, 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 तो देख लेना उसे कोई कांग्रेशी स्याना ही डुबाएगा आपने कांग्रेश में स्यानों की कमीनिये जरा स्यानिये की उनकी डेफिनेशन तो बता दो अभी उंगली करी थी सुनी नहीं थे क्या पौजदार जी ने बहुत शांदार बाते हैं पहली चीज तो उन्होंने गड़बंधन की बात कर दी बना कैसे तो लोग कहते हैं कि फिराक ने कहा था और फिराक का नम रगपती सहाय था कोई मौमिन खान नहीं थे पहले बता तो ठीक है कि सर जमीने हिंद पर अक्वाम आलम क के फिराक काफिले बसते गए हिंदुस्ता बनता गया तो बच्चों यह गड़बंधन नवारा ऐसे हैं पौजदार जी कवी हैं तो कवी के रूप में जबाब दे रहे हैं दूसरा आपने का आप फलित जोट्सी हो तो आपके अंदर तो वही मोदी वाला हैंकार आ गया कि म मुझसे मोहतात होके गुफ्तगू करना मेरा सिलसिला अल्ला मिया तक है अल्ला मिया मोरी जी हो गया वात आप समझो पौजदार जी हमारे गड़बंधन की तो चिंता छोड़ दो हमारा गड़बंधन तो अभी तक एक है लेकिन आप यह जो इनका गड़बंधन है जिनकी तरह बाब बैठे हो इनके गड़बंधन ने अभी चार दिन पहले एक पार्टी भाग गई 38 थी 37 गई मनिपूर वाली एक पार्टी कुकी नेशनल अलाइंस जो है वो भाग गया तो नाव में इनकी छेद हो रहा है चौबिस के चुनाओं में आपको यही बात कहनी पड़ेगी लेकिन आप हमारी तरफ से को गड़बंधन जो गड़बंधन है वो पूरी तरह से अगर पिछला इतिहास अगर आप देखेंगे तो ठक बंदन के अलावा कुछ नहीं है गोपाल जी आज मुझे आपको सचेत क करने के लिए बिठाए गया नहीं मैं कांग्रेस की तरफ हूं आज और मैं सही मुद्व पर इतना क्यों इसकी चारों बोले है कि अधिल है कि मानता नहीं मैं कभी हो तो संतुरल बनाने जरूरी है सुनिए गोपाल जी जादो कॉन्फिदेंस पे रहना भी नीची है और मेरे युवा सातियों बहुत अच्छा गाना है इंजोई करना और आपको पहली बार लगेगा कि राजनीती में भी इंजोई होता है अब सुनना राए बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी लिके ले लो राए बिगड़ गई जनता की तो मुश्किल तुमको आएगी गठ बंदन की गाठ गले की फास बड़ी बन जाएगी अब ना जादा अहम में बहना मतमोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा रे आगे उड़ी पूरा अंगा मा अब ना सादा अहम में बहना मतमोदी के नाम पे उड़ना लग जाए तो फिर ना कहना जटका लगा रे घटका ओऔर जटका जटका अरे जटका लगा रे मोदी जी की सरकार में मोदी जी की सरकार में जटका लगा तकड़ा लगा जटका लगा हाई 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 जटका लगा रे रोज नहीं मिस्टेक है जी वादा प्रोमिस फेक है जी है खड़े काठके घोडे की तरह मुश्किल में बाजार देखो महगाई की मार देखो पड़ रही पीठ पे कोड़े की तरह गट बंधन को है मौका अब मार रही है चोका जितनी गलती करोगे उसका लाब इनको मिलेगा अर देखो आप गट बंदन को है मोका अब मार रही है चोका फिर मत कहना जनता ने क्यों दिया दगारे अर जटका लगारे मोदी जी की सरकार में जटका लगारे साफ़धान रही है जटगा जटगा लग सकता आपको देखो मोधी जी और हमारी सरकार जो भी है पूरी तरह से सरकार जनता के समवाद के साथ काम करती है अगर पिछले देड़ मेने के काम को देखे जब 9 साल पूरे हुए थे जिस तरह से एक एक कारेकरता, एक एक पदादिकारी, एक एक मंतरी, एक एक MP, कॉंस्ट्वेंसी में लोगों उसके साथ मिलके काम कर रहे हैं, उनसे सवाद कर रहे हैं, और यही बात स्ट्रेटेजी के रूप में हम 2024 के लिए आगे लेके जाएंगे. एक मेरे मित्र ने कविता लिखी थी, मैं दोहा सुना देता हूँ, आम आदमी की अगर नहीं सुनोगे बात, तो जनता ही समझा देगी क्या है अपनी ओकार, अब गोपाल जी को मैं सिरफ एक साहित्तिक माध्यम से जबाब दे रहा हूँ, कि जब कष्टी साबितो सालिम थी, साहिल की तमन्ना किसको थी, जब कष्टी, यानि मोदी जी जब 14 वाले मोदी जी 19 वाले थे, जब कष्टी साबितो सालिम थी, साहिल की तमन्ना किसको थी, अब ऐसी शिकष्टा कष्टी में साहिल की तमन्ना कौन थी, अब ये कश्टी सिकस्ता हो गई है महंगाई की मार है डूपती सरकार है महिलाए नगन होकर के क्या वो हो रहा है मणीपूर में आपके सामने कह नहीं सकते इन बच्चों के सामने पूरा देश ठर्मसार है और मोदी जी को हैंकार है और किसी को बोलना हो तो ठीक है नहीं मैं खरूं शुरू तो हिंसा का हिस्सा बन जागा चल शुरू यह कह रहा था मोदी जी का नाम नहीं है तरह क्या पता सुनो के यहां वहां सारे जहां में यह आवाज है अरे यहां वहां सारे जहां में यह आवाज है मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिंदाबाद मोधी जी तुम जिन्दाबाद अरे सारे देशवासियों को मोधी जी पे नाज है सारे देश वासियों को मोदी जी पे नाज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाब के कहती है दुनिया ये सारी हो रही चर्चा तुम्हारी एक मोदी हाँ हाँ मोदी सब पे है भारी अरे आपके ही सर पे आपके ही सर पे तो चौबिस का ताज है अरे मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद कितने फूसे अगरवाल साब के यहां वहां दूसरा सुनो के राम का मंदिर बनाके धारा सतर को हटाके घर में दुश्मन हाजी दुश्मन को यूं हराके आपने बचाई ये भारत की लाज है आपने बचाई ये भारत की लाज है मोदी जी ओ मोदी जी तुम जिन्दाबाद यहां वहां सारे जाहां में ये आवाज है यहां वहां सारे बहुत नजदीक से भी देखने पर बड़ी से बड़ी चीज भी छोटी दिखाई देती है गठबंदन की एक पार्टी है आमादमी पार्टी भाजपा के कई नेताओं को मैंने सुना उनको कह रहें जी सुपारी जैसी पार्टी है इस सुपारी ने 2015 से चैलेंज ले रखा है तूट तो रही नहीं जबड़े में दर्द अलग दे रखा है दर्द अलग दे रखा है दिल्ली हो या पंजाब इसी सुपारी के चक्कर में भाजपा अपना वजूद खो रही है देखिएगा कहीं ये सुपारी चुइंगन तो नहीं आठ साल से चबाए जा रहे हैं खतमी नहीं हो रही है और एक पंग्ती देता हूँ आप सब तरक के बच्चे हैं इसको पकड़ना आप कोई खतमी नहीं हो रही है छोटी चीजों को हलके में नहीं लेना चाहिए वरना परिणाम बाद में नजर आता है आदमी पहाड पर तो बैठ सकता है पर छोटी सी सुई पर नहीं बैठ पाता है छोटी सी सुईपर नहीं बैट पाता है आपको ज्याधा वोट मिले अभी ये दिल्ली वाले मुद्दे पे आपको ज्याधा वोट मिले वो तो मिल नहीं थे क्योंकि संख्या के आधार पर आप बड़े हैं पर ये भी तो सच है कि इत्तिसी पार्टी के पक्ष में भी 103 वोट पड़े हैं और एक तथ्य बताता हूं बहुत आनंद आएगा आपको सुनके भाजपा ने तो मजाक उड़ा दिया जबकि 24 में सीधी लडाई भी नहीं है और NDA में जिन-जिन को शामिल किया है उनमें से कई पार्टियां तो सुप सुपारी की एक चौथाई भी नहीं है और अंतिमपंति दे रहा हूं पार्टी छोटी है तो क्या हुआ पॉलिटिक्स में किसी को इग्नोर नहीं किया जाता है चीटी हाती की सून में घुस जाए तो हाती भी परेशान हो जाता है बहुत धन्यवाद बहुत आप देखें हम इनकी आपस की लड़ाई है इन में पहले तय होने दीजे कि कौन सुपारी है कौन आती है कौन चीटी है तब फिर हमारे सामने लड़ाई होगे यहां पर तो गोपाल जी हम तो लड़ेंगे भी भिड़ेंगे भी और जीतेंगे भी पुरानी सी बात थी ना कि करते भी चलो बढ़ते भी चलो बाजू भी बहुत हैं सर भी बहुत और चलते ही चलो के अब डेरे मंजिल पर ही डाले जाएंगे। कमल नाच जी कमल खिलाने वाले के संग निकले हैं। जेंद्र सास्त्री से मिली आप इस घटना पर मन्थन करेंगे क्या। या चुनाव जीतने की रणीती है हुजूर जूट मूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या। जूट मूट गंगा जी से आचमन करेंगे क्या। सिर्फ हिंदूों को भर्माने का ही सोचे हैं या सच यहां मन से समर्पन करेंगे क्या। नेता जी बताइए कि वोट पाने के लिए ही आप हिंदू राष्ट का समर्थन करेंगे। भारत एक सम्मिधान से संपन राष्ट है हमारे देश का धर्म सम्मिधान है। सबसे बड़ी बात यह कि हमारे देश का धर्म सम्मिधान है और भगवा रंग किसी की बपोती नहीं है। भगवा रंग सांती का प्रेम का महबत का संतत्तु का सुफिज्म का प्रतीक है। इसलिए रंगों की राजनीती मंच पर नहीं होनी चाहिए। कमल नाज जी भी आध्यात्मिक हैं आप भी आध्यात्मिक हो और हम भी आध्यात्मिक हैं। आध्यात्मिक राष्ट की तरफ चलिए सम्मेधानिक राष्ट की तरफ चलिए। बागी सब बात हैं हिंदू और मुसल्मान की मत कीजिए लेकिन बजरंग बली को गालिया देंगे एक जगह जन्युधारण कर लेंगे दूसरी जगह यह जो कन्फ्यूजन है ना यह कन्फ्यूजन देश के लिए आज के समय में जनता इसको एकसेप्ट नहीं करती है आप स्प चाहरे उसमें डिलडॉल करते हैं तो वहीं कन्फ्यूज कर देते जलता चलिए तो अब मैं कन्फ्यूजन वाली बात नहीं करता हूं कोई धार्मिक बात नहीं करता हूं सीदे सीदे को सवाल जो पूछना चाहिए उधर से भी पूछे जाते हैं और इधर भी हम लोग लपेटे में नेता जी लपेटे में आये और गजल के मार्फत कहता हूं तो आपकी तवज्यों चाहिए दाद तो मिलेगी नहीं दाद इधर सुरेंसर आप से चाहिए सुनिया च्छला सियासत से जो है वोटर छका न डाले सवाल ये है च्छला सियासत से जो है वोटर छका न डाले सवाल ये है कमिंग इलेक्शन में ये हुकूमत गिरा न डाले सवाल ये है और एक शेर पूरे देश का बहुत दिन हो गए करीब दो महीने से इस समस्या से जूज रहे हैं तो आज रिपीट कर रहा हूं इसको बहुत ये जो टमाटर उतर के नीचे न आ रहा है कई दिनों से यही टमाटर तुम्हारी चटनी बना न डाले सवाल ये है यही तमातर तुम्हारी चटनी बनाना डाले सवाल यह है आप स्वागत कर रहे हैं सर मैं ही करूंगा दरसल क्या है आज कर लोग बेवफा बहुत हो गया है अब गोपाल जी तब का इसारा कर गए थे अब लोटे मैं इंतजार में बूड़ा हो गया हूं लग नहीं रह लेकिन सर अभी राजबू जी आपके संदीप दिक्षित जी ने एक बात कही पत्रकार ने पूछा गठमंदन के बारे में तो उन्होंने का जी का वो जंगल की तरह से है जिसमें आती भी होते हैं शेर भी होते हैं और गीदड़ भी होते हैं और केजरी वाल कि आप पाइटी को दम गीदड़ भी नहीं मानते हैं यह कहा उन्हें पैसे बात यह ताली की थी पर तुम कब बजाओगे